इसमें सुमिज हैं यूटूब चनल में तो साथ ही इस्टार्ड हो चुका है आज का A Session सभी साती आ जाएं और एक बार जन्री से वीडियो को लाइक करने हैं ठीक है बहुत ही बड़िया तरीके से नोट्स बनाए गए हैं तो जिनको भी मंगवाना है वो संपर कर सकते हैं और दोस्तो अभी एक वाफर चला है बारा सो में बारा महीने हिंदी सायद को अगर आप लाइब कलासों के माद्यम से पढ़ना चाहते हैं वो अनलाइन पढ़ना चाहते हैं तो बारा सो में बारा महीने का कोड़ चला है अब दोस्तो रतना करकरत ओदो सतक किस भासा में लिखा गया काब गरन्थ है ये आपको बताना है रतना करकरत ओदो सतक किस भासा में लिखा गया काब गरन्थ है बताइए बहुत ही अच्छा क्वस्चन यहां से पूछा ग धरूज रात्री 9 जी ठीक है तो यहाँ पर आपका पहला प्रशन पूछा गया है तो उद्धाव सतक किस भासा में लिखा गया है किस भासा में लिखा गया ये बताइए बहुत ही बड़ी कॉस्चन है उद्धाव सतक ये इसके रजना का रतना के रजी हैं और आपने वो आंसर बिल्कुल correct आंसर हो जाता है ज्यान दीप के रचनाकार कौन है ज्यान दीप के रचनाकार आपको चेन करना है अच्छा question है ज्यान दीप पूछा गया है मंझन की है, कुतवन की है उस्मान की है, फिर सेख नभी की ये रचना मानी जाती है ज्यान दीप के रचना कार आखिर हैं कौन प्रशने के रमांग टू नंबर है सबी लोग बताएंगे जितने भी हमारे साती हैं पंजाब मास्टर के डर वाले साती है जिनको भी हिंदी साइट के एक नोट समंगवाना है अपने घर पे वो नोट समंगवा सकते हैं दोस्तो और परिच्छा के time पर बहुत बढ़िया revision कर सकते हैं बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ सकते हो क्योंकि नोट सब्सक्राब के पास होंगे तो आप परिच्छा के time पर भठा पर जो भी matter आपको पढ़ना उसको पढ़ सकते हो तो ज्यान दीप के रचेता कौन माने जाते हैं और मैंने आपको बताया कि ज्यान हमें नभी नभी ज्यान प्राप्त करना है नया नया ज्यान प्राप्त करना है तो नभी से क्या हो जाएगा शेख नभी की रचना है ग्यांदी प्यानी डी नमबर हिंदी में सा धनी है मुर्धन है दंत है तालब्ब है या फिर ओस्ठ है तो ये बहुत ही बड़िया कॉस्चन पूछा जाता है देखते हैं तीन नमबर में कौन-कौन साही बताएगा इसा वाला जो है सक्कर का सा जो है ये पूछा ही जाता है दोस्तों एक कॉस्चन इसकी बताएगे उच्चान इस्थान क्या माना जाता है बहुत ही अच्चा कॉस्चन है लाइक कर दो हमारे सभी साती सेल्पिस्टेडी किलासे इस परिवार से जड़ जाओ और उत्तर आ गया है जनता जनारदन जा रही है सी क सही है तालब बाप का बिल्कु सही है ठीक है तालब सकार है सा सा हा कौन से बेंजन कहलाते हैं चार नंबर का कॉस्चन है कौन से बेंजन कहलाते हैं प्रिकमपी इस पर सी संघर सी या फिर इस पर से संघर सी प्रशने किरमांग चार में सबी लोग आंसर बताएंगे और एक बार जद्धी से लाइक कर देंगे ये कौन से बेंजन कहलाते है चार नमबर के कॉस्चन में और जनता जनार दन जारे ये सी की तरफ अनिल कुमार जी डी बता रहा इस पर संगर सी इस पर संगर सी नहीं कहलाते इस संगर सी कहलाते अनिल जी यह संगर्शी कहलाते हैं यानि कि C नंबर ठीक है यह संगर्शी कहलाते हैं जो सासा साहा यह संगर्शी यानि कि 4 नंबर आपका राइट अंसर हो जाएगा संगर्शी बेंजन कहलाते हैं ठीक है अंगला देखते हैं कौन सी कृति केसवदास की नहीं है हुआ था पंद्रा सो पच्पन में रीति काल की प्रवर्तक माना है डक्टर नगेंदर ने इनको किसको केसवदास को ठीक है और केसवदास की एक रचना है राम चंद्री का ठीक है जो की दोस्तों ब्रेज भासा में हैं लेकिन केसवदास की नहीं है पूचा गया यहां पर तो राम चंद्री का केसवदास की हो जाएगी रसिक प्रिया केसवदास की हो जाएगी बिज्ञान गीता केसवदास की हो जाएगी तो यह अनिकार्थ मंजरी किसकी है बताइए कुवानो नदी इनमेंसे किस कभी की कृति है कुवानो नदी छे नंबर का क्वेस्चन है सुनिया जी, दार्सू जी, रंजना जी, आसा जी, राजकुमार जी, कुआ नो नदी, ये कई बार अपन ने याद भी किया है, ट्रिक से भी याद किया है, कितने साती हैं जिन्हों ने अभी तक एड़िशन नहीं लिया, दस तारीक यानि कि कल, कल तो नौ तारीक है, दस तारीक पर सो दस तारिक दोस्तों आपके डिये क्या हो जाएगा बारा सो में बारा महिना दस तारिक के रात के बारा वजे तक चलेगा और फर समाप्त हो जाएगा तो जिनी भी सात्यों को उनलाइन क्लास में लाइब क्लास में एड़ीसर लेना है वो सभी साती एड़ी सन ले लेंगे कुवान और नदी इन में से किस कभी की किर्ती है छे नंबर का question आप से पूछा गया है और छे नंबर में बोलिषर कुवा और नदी का सरवे करना है सरवे से क्या वनेगा सरवे सुर्दयाल सक्षेना यानि ये नंबर आपका सही है महापुराण की रचनाकार कौन है महापुराण की रचनाकार कौन है सात नंबर का question है महापुराण अब्दुर्रह्मान उस्पदंत धनपाल या फिर सेंबू कौन माने जाते हैं महापुराण की रचनाकार बहुत अच्छा question है दोस्तों महापुरान आपसे पूचा गया है इसकी रचनाकार आपसे पूचा गया है साथ नंबर के question में और सीधा सीधा answer क्या जा रहा है पूचा बर्मा जी बचाए शुभम जी राइट अंसर क्या हो जाएका यहां पर संध्या जी देपी का सुकली जी महापुरान भूल इसकी रचनाकार नहीं लेकिन किस सतीके हैं जलनी बताव रसमन्जरी एक किस कभी की किरती है आठ नंबर का क्वेश्चण है बहुत ही बढ़ीया क्वेश्चण पूछा गया रणजीत कौरजी सभी लोग बताएगे और ये एक बार जल्दी से लाइक भी कर दो रसमन्जरी किस कभी की किरती मानी जाती है केसाओ दास की, हुसन की, नंद दास की, या फिर छीत स्वामी की, किसकी माने जाती है रसमंजरी, किस कभी की रचना है, एक अच्छा क्वेस्चन आपसे पूचा गया, वड़ियासा क्वेस्चन आपसे पूचा गया है, और सभी साती लाइक भी कर देंगे, आठ नंबर का क्या उत्तर जा रहा है, देखते हैं, रसमंजरी के रचनाकार, जनता जनार्दन, प्रतिमा बर्मा जी ये बता रही है, गलत, जनता जनार्दन, सी की तरफ जा रही है, सी की तरफ, यानि कि नंद दास, नंद दास, यानि कि दोस्तों, आपका सी नंबर बिलकुश सही है, द हैं और लाइक भी कर देना है मिरगा बती मिरगा बती तो कई बार पूछा गया मिरगा बती के रचना कार कौन मान जाती है कोस्चन भी आपका कई बार पूछा जाता है तो जल्दी से चैन करके बताएंगे और एक बार लाइक करके भी बताएंगे बताएंगे मिरगाबती के रचनाकार कौन है अच्छा question है दोस्तो शबी answer देंगे मिरगाबती के रचनाकार कौन है मंजन है आलम है तो सभी को पता है कि सर बन में कौन है कुतु बन और बन में कौन है म्रग तो म्रग से क्या वनेगा मिरगाबती और कुतुबन यानी C नंबर आपका correct answer हो जाएगा C नंबर बहुत बढ़ी आप C नंबर राइट है बनेपत्रिका की रचना किस भासा में हुई है बनेपत्रिका की रचना कार तो आपको पताई है है ना तुलिशी दाजी है लेकिन बिनैपत्रिका की जो रचना हुई है वो किस भासा में हुई है अबदी में हुई है ब्रज में हुई है मैत्री में हुई है या फिर हिंडी में हुई है ये 10 नंबर का question है सबी लोग answer बताएंगे बिनय पत्रिका की रचना किस भासा में हुई है चैन करना है सियर भी कर देना है सुभास जी, पूजा जी, नीतु जी दार्सु सर्मा जी, जस्मेल जी बिनय पत्रिका की रचना ये भासा पूछी जाती है दोस्तों कई बार एक question पूछा गया है और आपका सीधा answer जारा की सर्विनय पत्रिका पूछ रहे हो तो उल्शी रास की बहुत इस्रिष्ट किरती है ये इसकी जो रचना है ये ब्रज भासा है ब्रज यानि कि आपका जो बी नंबर है ब्रज भासा वो बिल्कुल सही है बी नंबर जनतज नारदन का answer बिल्कुल सही है ललित जी अंगला question है मदनास्टक इसके रचिता कौन है मदनास्टक के किसकी रचना है बताइए निसा बर्मा जी स्वनी देवी जी चंचलाजपुजी बीरेंद्र जी मदनास्टक के रचिता कोन मान जाते है केसव दास है रस्खान रही में आपे नरुतम दास माने जाते है question आपके हाथ में है question आपको बताना है मदनास्टक के रचिता कौन है like कर दो सबी साति मदनाश्चक के रचिता कोन माल जाते 11 नंम्बर का question है और 11 नंम्बर के question में सीधा answer जा रहा है कि मदनाश्चक के जो रचनाकार है वो है रहीम या明ि C नंम्बर आपका right answer है C नंम्बर आपका बिलकु सही है C नंम्बर सही है परोक्ष का सही बिलॉम सब्द क्या हो जाएगा बारा नंबर का कॉस्चन है जिन्वी सातियों को नोट समंगवाना हिंदी साइथ के टिर्की नोट समंगवाना वो मंगवा सकते हैं दोस्तों ठीक है बढ़िया तरीके से बनाएगा है बीच बीच में ट्रिकी भी समाहित की गई है ठीक है और बहुती बिल्कुल पूरा सार है ना आपने देखा होगा दोस्तों बहुत सारे सातियों ने मंगवाए हैं अच्छा लगा है सभी सातियों को पढ़ कर के उनको भी मजह आ रहा है परोक्ष का सही बिलोम क्या है यह आपको बताना है तो बिपक्ष है, प्रत्यक्ष है उतकर्स है या फिर आपकर्स है बारा नमबर के question में आपको chain करना है बारा नमबर का बहुत ही बढ़िया question पूछा गया है परोक्ष का बिलोम क्या हो जाएगा बारा नमबर में और जनता जनारदन जारी प्रत्यक्ष की ओर यानि कि आपका जो B number है वो तो बिल्कुल correct answer है इनमें से कौनसा उपन्यास यासपाल का नहीं है यासपाल का कौनसा नहीं है देखो ऐसे question आते है यासपाल के बारे में पढ़ा है अपने कौनसा उपन्यास नहीं है यासपाल का तेरा नमबर का question है तेरा मेरा का चकर है और तेरा नंबर के question में आपको like भी करना है ऐसे कितने साती हैं जोनोंने self study classes एप डाउनलोड नहीं करिया प्ले स्टोर में जाए ये सर्च करिए self study classes पूरा सर्च करना है self study classes ठीक है ये असपाल का कौन सा नहीं है तेरा नंबर का question में आपको बताना है और उत्तर हो जाएगा कब तक पुकारूं ये असपाल तक नहीं है ये असपाल का नहीं है फिर एक किसका है रांगे रागाव का वेयरे गोड रस्मी जी बिलकुल सही बताया कि सरी कब तक पुकारूं रांगे रागाव का है यानि वी नंबर आपका बिलकुल सही है पुस्पी की अभिलासा नामक प्रिसिद्य कविता के रचेता कौन है अच्छा question है बालकर्ण सर्मा नभीन है दिनकर है माखला चुत्रवेदी है या फिर राम नरेस्तर पाठी है पुस्पी की अभिलासा नामक प्रिसिद्य कविता के रचेता कौन है एक अच्छा question पूछा गया आलोक हिंडी जी बताइए सही answer क्या है यहाँ पर पुस्पी की अभिलासा तो बहुत दिन से पढ़ते आएं मोड़ी सर हम तो ठीक है तो उत्तर चला जाता की पुस्पी की अभिलासा यानि की इसमें माखलाल लगा दो माखला चुत्रवेदी यानि की C नमबर लगा दो 1889 में जन्म हुआ था इनका माखला चुत्रवेदी का इनके दोस्तों एक साहित्य दियोता आप पढ़ते हो साहित्य दियोता को क्या खबाना माखन इनका एक निबंद है माखला चुत्रवेदी जी का जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक सब्द क्या होगा जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए बताना है आपको कुम कुम यादव जी सबी लोग बताएंगे वो नरंतर तयारी करते रहेंगे दोस्तों एक्जाम आते रहेंगे जाते रहेंगे लेकिन तयारी नहीं रुकनी चाहिए तैयारी तो नरंतर चलनी चाहिए जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक सब्द आपको चैन करना है और ये एक सब्द कई बार पूछा जाता है जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक सब्द कौन सा है और आप लोगों ने चैन किया कि इसमार की सर उसके लिए आप अपना केंचन बोल सकते आकेंचन यानि कि ये नंबर लगाना है जिसके पास कुछ ना हो उसे क्या बोलेंगी आकेंचन ये आपका करेक्ट राइट आंसर है चिंतामणी कि रचेता कोन है चिंतामणी ये कितने भागों में प्रेकासे थे ये भी पिता दुबे जी, सही आंसर बताना है, जल्दी से बताईए, सुरीता प्रजापती जी, चिंता मनी, और चिंता की पूरी मनी तो बोले से रामचंद्र सुकल को थी, है ना, तो रामचंद्र सुकल है, कितने भागों में हैं, तो बताए आपने की सरे चार भागों में प्रकास दोस्तो आपको याद रखे सिंटा मनी किसका रामजण शुकल का सी नमबर जनमे जय का नांग यग ये किसकी कृति है जनमे जय का नांग यग ये आपको चैन करना है तनू जी बताइए लाइक करके सेर भी करिए जनमे जय का नांग यग आपको चैन करना है प्रसाद की है शेट गोविंदास की है लच्मीनारन लाल की है या पिर गोविंद पंत की मानी जाती है 17 नंबर के question में अच्छा question है शबी लोग बताएंगे जनमे जय का नाग यग इस कृती के जो लेखक है वो कौन है और आपको पताए कि सर नाग की बात आई यह तो नाग तो संकर जी के गले में पढ़ा है पढ़ा है तो यह आपका उत्तर आपने बोस पढ़ा होगा नाग बोला मैं सबसे बढ़ा बोले संकर जी के गले में क्यों पढ़ा है ना याद रखते ना यह आपका वी नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा भोजंग का परियावाची सब्द कौन सा है भोजंग का बताना है बताइए भोजंग का परियावाची बताइए तनमय जी, प्रीति पाल जी, सीता राम जी, हर्मिंदर सिंग जी 18 नंबर का क्वेस्चन है मदुकरतिर पाठी भोजंग का परियावाची आपको चैन करना है कैंचुआ है, गिरगेट है, सर्फ है या फिर, तो ता है तो भोजंग का परियावाची 18 नंबर के क्वेस्चन में 18 का उत्तर आपको चैन करना है पर आपका उत्तर की सर्फ भोजंग का परियावाची जो हो जाएगा, जनतर जनार्दन कहां जा रही सर्फ भोजंग, भोजा में बोले सर्फ ने कार दिया, भोजा भोजंग ठीक है, यानि कि आपका जो सी नंबर है, वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है अतीत के चलचित्र की रचेता कौन है अतीत के चलचित्र बताईए कुमारी जी, बताएं प्रमान्सु जी इस्टडी बित बताएं पटापट से आसा कुमावत जी 19 नंबर का कॉस्चन है लाइक कर देना है जल्दी से सुनीता प्रजापती जी मताव अतीत के चलचित्र इसके रचनाकार कौन है चैन करना है बिलकुल चन्दन बिस ब्यापत नहीं डिप्टत रहे भुजंग बिलकुल सही है तो अतीत के चलचित्र बोले ये तो बिलकुल सरल है जनता जनार्दन पोट कर रही महादेवी भरमा जी बिलकुल सही है करेक्ट आंसर है राइट आंसर है वेरी गोड आंसर है बैताल पच्चीसी के रचनाकार को ने बीस नंबर का क्वेस्चन बैताल पच्चीसी आप से पूचा गया है कनु जी हिमान सीम अदुकर जी सभी लोग आंसर चैन करेंगी अलका छाकुल जी बीस नंबर का क्वेस्चन है सेल्फ स्टडी के लासे इस एप डाउनलूट करने सभी साती है ना और जिनको भी अड़ बीस लेना रेगुलर और नरंतर अध्यन करना है तो अभी बारा सो में बारा महिने बारा सो में बारा महिने आप पढ़ सकते हो दोस्तो बैताल 25 के लेचनाकार कौन अपसे पूछा गया है बीस नंबर के इस क्वेस्चन में और आपका सीधा आंसर जा रहा है कि सर 2 अगर आप आपने पूछा है तो आप सूरती मिस्र लगा देना डी नंबर लगा देना सूरती मिस्र आपका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़ या सूरती मिस्र लगाना है डी नंबर लगाना है तनमय जी डी नंबर लगाना है सूरती मिस्र असोक के फूल इसके रचनाकार कौन है असोक के फूल आज ही पढ़ाता असरीज के फूल, असोक के फूल, यह ना विचार प्रबाह है, पढ़ातन अपने विचार वितर्क है, पढ़े थे अपने यह निबंद आजीब, असोक के फूल यह निबंद संग्रह है, और यह निबंद संग्रह किसका है, कोवेरनात रायका है, गुलाव रायका है, रामचं कार के रूप में प्रसिद्धी मानी जाती है दो वेदी जी की एक भारती आत्मा किसे कहा जाता है बहुत ही सरल कोस्चन है और आसान कोस्चन है सभी लोग बताएंगे पैड कोर्स की किलास होती है सामको पांच बजे 5 से 5 चालिस होती है और सारे 6 से 7 दस तक 40-40 मिट की दो किल चलती है नया बैच स्टार्ड हो रहा है 15 अप्रेल से तो 15 अप्रेल से दोस्तों आपको शुरुआ से पढ़ाया जाएगा हिंदी भासा से पढ़ाया जाएगा उसके बाद देव नागरी पढ़ाया जाएगा ठीक है तो जिन भी सात्यों को नए बैच में एड़िशन लेना आप ले सकते हैं एक भारती आत्मा के नाम से किसे जाना जाता है तब आपको पता है माखल लाल चत्रवेदी को ठीक है बी नमबर चिरंतन का सही बिलॉम क्या हो जाएगा इस चिरंतन तो कई बार पूचा जाता है अब बताएगे शेव कुमार जी निधी दोबे जी बताए ममतारानी जी चिरंतन का सही बिलॉम सब्द क्या है एक अचान सा क्वेश्चन है अच्छा क्वेश्चन है शबी लोगों को बताना है और लाइक भी कर देना है सबी साती लाइक भी करेंगे चिरंतन का सही बिलॉम सब्द क्या है ये क्वेश्चन आप से पूचा गया अच् question है और आपका right answer हो ज्सरा नस्बर चलंतन का सही बिलोव में नस्बर यानि कि आपका जो ये नंबर है वो बिल्कु春 सही लगाए आपने अनामदास का पोथा इसके रचेता कौन है अनामदास का पोथा चौवीस नंबर का question है चौवीस नंबर के question में आपको चेन करते हुए बताना अनामदास का पोता इसकी रचनाकार कौन माने जाते हैं लगविंदर जी चेन करिए जल्दी से सेर भी करिए अपने मित्रों को अनामदास का पोता इसकी रचेता माखनलाल है सोहनलाल हैं हजारी परसाद हैं या फिर महावीर परसाद हैं कौन हैं कमला ठाकुर जी और बोलिसरा नामदास का पोथा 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 पोथी बोलिसरा नामदास का पोथा पोथा पोथी हजार और पोथा पोथी पड़ता है तो पोथा पोथी पड़ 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 जग मा और पंडित हुआया ना कोई धाई आखर प्रेम के पढ़े अशो इह हजारी परसा दोवेदी पोथी पोथा हजारों पोथी पोथा पढ़ लिए बोले सरमने लेकिन पंडित नहीं हो पाए बीरों का कैसा हो बसंत ये इसके रचनाकार कौन है ये कभिता के रचेता कौन है बीरों का कैसा हो बसंत ये बताईए बिबेका नंद तिवारी जी 25 नंबर का कौस्चन है सिरजन कुमार जी अच्छा कौस्चन पूछा गया आपसे बताईए शबी लोग चैन करिए 25 नंबर के कौस्चन में और आपका अंसर देखते हैं कहां जारा यहां पर राइट अंसर चैन करना है और 25 में जारा की सर ये बीरों का कैसा हो बसंत यानि कि आप सुविद्रा कुमारी चोहान लगा दो बी नंबर कमेंट में लिख दो बी नंबर सही लिख दो ठीक है सुविद्रा कुमारी चोहान नेक्स्ट गुण बाचक विसेशन कौनसा है गुण बाचक विसे विसेशन की बारी में चैन करना है अच्छा सा question पूछा गया गुणबाचक विसेशन पूछा गया आपसे 26 नमBER के question में और आपने देखते हैं क्या number बतारा हैं आप 26 नमBER में बहुत ही बढ़ीया इतना अच्छा question है कि सर गुणबाचक विसेशन है नया नया सी नमबर बताया जिन्होंने उनका अंसर बिल्कु सही है बिल्कु राइट अंसर है बिल्कुल बहुत बढ़िया ठीके तो इस सी नमबर आपका गुड़ बाचक विसेशन नया हो जाएगा चंद माला की रचीता कौन है चंद माला 27 नमबर का कॉस्चन है सबी लोग बताईए चंद माला की रचीता कौन है बताईए हरमिंदर जी मोकेश कुमार जी और चंदों की माला कहां पर पहनना है मैंने आपको कई बार बताया है कि चंदों की माला कहां पहनना है बताईए जिन भी सातियोंने नोटस नहीं मंगवा अभी तक तिर्की नोट से हिंदी साइट कि वो मंगवा सकते हैं अपने घर पर दोस्तो है ना संपर कर सकते हैं छंदों की माला कहा पहननी है तो आप बताओगे कि सर केस में पहननी केस में तो केस से क्या हो जाएगा केस अधास हो जाएगा केस अधास यानि की ए नंबर आपका बिल्कु सही है मोख्च की इक्षा करने वाला के लिए एक सब्द कौन सा है मोख्च की इक्षा करने वाला इसके लिए एक सब्द आपको चैन करना है एक सब्द आपको बताना है तो बताईए रिना मंडियाल जी, अर्पिता जी, पताएं हेमा सिंग जी मोक्ष की इक्षा करने बाला इसके रिए एक सब्द चैन करना तो क्या लगाओगी तब आपको लगाना है मुमुक्षू यानि कि आपका जो डी नमबर है, डी नमबर मुमुक्षू आपका राइट अंसर है ठीक है, मसी कागद चुओ नहीं कलम गही नहीं हाथ इस प्रस्तुत पंक्यों की रचना कार कौन है, दादू दयाल है कभीर दास हैं, रेधास हैं या पिर सुन्दर दास हैं 29 नमबर का कॉस्चन बड़ी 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 कॉस्चन पूछा गया आपसे तो मसी कागद चुओ नहीं कलम गही नहीं हाथ इस पंक्यों के इन पंक्यों की रचना कार कौन है बताइए नीलम सिंग जी, अनुराग जी सही आंसर का चेहन करना है लाइक कर देना शबी लोग पीजीटी में आया था, बहुत बड़ीया पूनम जी, तो 29 नमबर का कॉस्चन है 29 में आपका उत्तर हो रहा है कभीरदास कभीरदास का जन में बताना है ठीक है, भारत भारती काब्ब की रचनाकार कौने इसका रचनाकार भी बताना है भारत भारती का, बताईए भारत भारती का रचनाकार क्या है, आपको पता है कि दोस्तों जो भारत भारती की रचनाकार है उन्होंने सबसे ज़्यादा प्रवंद काब्ब लिखे हैं उन्होंने उन्नीस तो खंड काब लिखे हैं दो महा काब भी लिखे हैं ठीक है तो प्रवंद कार के रूप में पहचान है उनकी और वो यासी कौन कभी हैं वो यासी राष्टिय कभी हैं मैत्री सारंगुप्ते जिनका जन्म 1886 को हुआ तर चरगाउं जला जहासी में ठीक है इन्होंने उन्नीस खंड काब लिखे और दो महा काब लिखे जिनका नाम है साकेत और जय भारत ठीक है और ये भारत भारती करके इनकी प्रसिद्ध काब रचना मानी जाती जो 1912 की है और 1912 की रचना बहुती प्रसिद्ध रचना मानी जाती है तो ये मैत्री स्लंगुप्त सबी लोग बताएंगे दोहा कोस की रचिता कौन मानी जाती है और 31 नम्बर का क्वेश्चन है बहुती बड़ी या क्ेश्चन है आपका राइट अंसर हो जाएगा दोहा कोस आपसे पूचा है और दोहा कोस में आपका सही आंसर है सरहपा सरहपा यानि कि आपका उरी सर दोहा सुनाओ तो दोहा कोस्ट सरहपा C नंबर आपका बिल्कुस है प्रेम सागर की रचना कार कौन है 32 नंबर का कुश्चन है प्रेम सागर पूछा है बहुती आसान कुश्चन पूछा है पिंकी वाला जी बताईये प्रेम सागर की रचना कार कौन है एक बहुत ही अच्छा क्वेस्चन लाइक कर दो सभी लोग रिद्धिका दिब्या जी अर्चना अलोधी जी और 32 नंबर का क्वेस्चन है 32 नंबर में आपका उत्तर है कि सर एक प्रेम सागर जो है एक ललू लाल की रचना है ठीक है ये C नंबर आपका करेक्ट आंसर है दक्षन का बिलोम क्या हो जाएगा दक्षन का बिलोम बताना है दक्षन का पस्चेम पूरा बाम या फिर दाया धक्षन का बिलॉम क्या हो जाएगा कल्पना वर्माजी बताईए अर्पिता दुबे जी 33 नंबर का कॉस्चन है और सेयर भी करते रही अपने सातियों को दोस्तों और यहां पर आपसे पूचा गया जो कॉस्चन है वो आपको बढ़िया तरीके से बताना है दक्षन का बिलॉम सब्द क्या हो जाएगा सभी लोग बताएंगे वड़िया सा सीरेच चल लए है दोस्तों आपकी बारा सो में बारा महीने दोस्तों आप एडबी सन ले सकते हो कोर्स में दक्षन का बिलॉम सब्द पूचा गया तो आपने उत्तर बता इन में से कोई नहीं हार की जीत कहानी एक किसकी कहानी है रितू जी बताईए सही आंसर अराधना यादो जी हार की जीत हार की जीत बताना है और हार की जीत के जो आंसर है वो तो पताईए कि सर सुदर्जन हार की जीत के दर्शन किये हैं सुदर्शन किये हैं ये नमबर करेक्ट है रानी केतकी की कहानी इसके रचेता कौन है 35 नमबर का क्वेस्चन है रानी केतकी की कहानी किसने सुनी है उन्हें सर इंसा अल्ला खां यानि की इनका नाम है इंसा अल्ला खां ने सुनी है ठीक है तो आपका उत्तर है सही नमबर क्या हो जा रहा है सही नमबर है इंसा अल्ला ख रचनाकार कुण है, 36 नंबर का question है बाबू तोता राम है, केसा उराम भठ्ठ नहीं हैं, अम्भिका दत्व्यास हैं, बालमकुंद गुप्त हैं, सेोच हमभू के चट्थे से सम्मन्दित, रचनाकार आपको चैन करना है, 36 नंबर का question है, 36 नंबर के question में आपको सभी लोगों क बताना है सेव संबू के चिठ्ठे और ये तो पता ही है किसा जो सेव संबू के चिठ्ठे आप पूछ रहे हो इससे संबंदित जो रचनाकार माने जाते हैं 36 नंबर की question में वो माने जाते हैं बाल मुकुंद गुप्त कुण माने जाते हैं बाल मुकुंद गुप्त जी माने जाते हैं दी नमबर आपका बिल्कु सही है जिस चंद के प्रत्यक चरण में 16 16 मात्राइं होती है और दोस्तों अंत में गुरू होता है उसे क्या कहते हैं उसे क्या कहते हैं 37 नमबर सभी को पता है लगबग है ना सरल कॉस्चन है और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर वो प्रादरभा बाणी का प्रादरभा हुआ है ना आलोचक रामचन सुकल का एह जो दोस्तों कतन है रीतिकाल के किस कभी के संदर्व में है रीतिकाल के किस कभी के संदर्व में गनानंद के संदर्व में है मती राम के संदर्व में है के सौदास के संदर्व में है रस निधी क संदर्व में है तो 38 नमबर का question है किसके संदर्व में है ये question आपको बताना है शबी लोग बताएंगे उत्तर बताएं प्रेम की पीर ही की लेकर की इनकी बाणि का प्रादर्व हुआ 38 नमबर के question में नीतू जी और आपका उत्तर चला ज़ा गया कि सर घनानंद घनानंद प्रेम की पीर का कभी कहा जाता है इसकी प्रेमिका का नाम था सुजान थी? तो यह सुजान याद रखड़े ना है यह नमर घनानंद रिती मुक्त कभी दमाने आते हैं रिती मुक्त काप बधारा के कभी हैं मीरा भाई की रचनाओं में किस भासा की जोंक जादा मिलती है मीरा भाई मीरा भाई की रचनाओं में अपने दोस्तों राग गोविंदिन की बहुत ही परसित रचना पड़ी थी मीरा भाई की पदा बली तो आपको पता ही है नरसी जी को मायरो आपको पता है मीरा भाई की रचनाओं में ठीक है तो ये मीरा भाई है इनको याद रख्टेना है और इनकी रचनाओं में किस भासा की जोंक मिलती है ये आपको बताना है सबसे ज़्यादा जोंक किस भासा की मिलती है 49 नंबर के क्वेस्च अब राजिस्थानी बताना है आपको किस अप्रण्स से इसका उद्भाव होता है दोस्तों बताएं इस राजिस्थानी जो है इसका किस अप्रण्स से इसका विकास होता है राजिस्थानी उप्रभासा का बताओ मताईए 49 नमबर के question में मैं उस जनपत का कभी हूँ का ब्रचना किस कभी की है 40 नमबर का question है मैं उस जनपत का कभी हूँ नागर जुन की है रांगे रागो की त्रिलोचन की अकेदारनात अगरबाल की बताएं सरब जीट जी मैं उस जनपत का कभी हूँ का बरेचना किस कभी की मानी जाती है 40 नंबर में बहुत ही बड़ीया कोस्चन आपसे पूछा गया है जल्दी से बताना है और जिन भी सात्यों को न्यू बेच में अड़ीसल लेना है बारा सो में बारा महिने आप बहुत ही अच्छी से पढ़ सकते हो जहां पर लाइब किलास है रिक्वाडेट किलास हैं टॉपिक बाई टेस्ट हर संड़े को भी टेस्ट करवाए जाता है ठीक है रिवीजन टेस्ट भी होते हैं बहुत सारी चीज़े जहां पर आपको दोस्तो भरपूर मटेरियल मिलता है मैं उस जनपत का कभी हूँ 40 नंबर के क्वेस्चन में आपको बताना है तो आपका उत्तर हो जाएगा कि सर ये जो पूछा है आपने क्वेस्चन ये त्रिलोचन त्रिलोचन का जो बास्तविक नाम तब हो क्या था ये भी बताईए त्रिलोचन आपको बताना है बोले मैं उस जनपत का कभी हूँ जहां के त्रिलोचन है जहां के कौन है त्रिलोचन त्रिलोचन का बास्तविक नाम क्या है ये आपको बताना है सौनेट लेखन के लिए जाने जाते हैं त्रिलोचन ठीक है तो C नमबर आतो आपका question सही हो जाता है लेकिन इनका दोस्तो बास्तविक नाम भी आपको बताना है उतकर्स का बिलॉम क्या होगा त्रलोचन का बास्तविक नाम क्या है बताईए सिर्जन कुमार जी बताई प्रियंक का यादो जी एक तालिस नमबर का question उतकर्स का बिलॉम क्या होगा पस्चमी राज गुजरात में सेर है बहुत बढ़िया पस्चमी राज गुजरात में सेर है अपने एक ट्रिक बनाईती तो पस्चमी हिंदी राइस्थानी और गुजराती सेर है तो सोर सेनी अप्रंस से निकली थी दोस्तों ये उपवास आएं इनका बिकास हुआ था उतकर्स का बिलॉम पूछा गया ये question कई बार आया उतकर्स का और उतकर्स का हो जाता है अपकर्स यानि कि ये नमबर आपका correct answer हो जाता है लगू मानो के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस इसके रचनाकार कौन है 42 नमबर का question लगू मानो के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस के रचनाकार कौन है 42 नमबर का question है 42 नमबर के question में आपको chain करना है तो देखते हैं right answer क्या हो जाता है लगू मानों के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस एक वस्चन आ चुका है कई बार आ चुका है ठीक है है ना बीच बीच में रहते हैं इसमें भी सरब जी जी लगू मानों के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस की रचनाकार कौन है उत्तर हो जाएगा बिजय देव नाराण साही यानि कि B नमबर आपका correct answer है B नमबर आपका साही है ललित ने बंदकार की रूप में किसी प्रिसिद्धी मिली है जिन भी सात्यों को 10,000 प्रशनों की practice series में भाग लेना है जिसमें आपको 10,000 practice से दोस्तों question की practice set मिलेंगे जिन को आप practice कर सकते हैं 599 में app में जाकर के 10,000 question की test series purchase कर सकते हो जिन भी सात्यों को पंजाब master cutter की model paper चाहिए है जिसमें 30 model paper रहेंगे और कुल मिला के 4500 question रहेंगे जिसकी PDF भी आपको मिलेगी है ना और 2000 question extra question और उसमें रखे गए है ठीक है तो ललेत निबंदकार की रूप में पिरसिद्धी किसकी है तो आपको बता है बिद्या निबास मिस्र की पिरसिद्धी है यहाँ पर बात नी रुखी दो निबंद आपको इनकी बताना है विद्या निवास मिस्र की दो निबंद बताईए जो प्रिसिद्ध हैं जो पूँचे जाते हैं परीक्षा में हिंदी में इस्त्री विमर्ज की अबधारणा को चर्चा में लाने चर्चा में लाने का जो स्रे है दोस्तो किस कथाकार को दिया जाता है इस्त्री वे मर्स को बताईे चबालिस नमबर का क्वश्चन है लगबिंदर जी रस्मी पाठक जी चैन करिये सुईता जी मताएं इंदी में इस्त्री वे मर्स की अबधारणा को चरचा में लाने का स्रे किसको है चबालिस नमबर बहुत ही बड़ या question है शबी लोग बताएंगे और आपका उत्तर देखते हैं कहां जा रहा है इस्त्री वेमर्ज की अबधारना को लाने का विद्या निवास मिस्री के दो निबंद भी लिख दीजिए कौन कौन सी निबंद है इनके ठीक है पांसो निन्यानवे सरब जी सिंग जी मॉडल पेपर की पांसो निन्यानवे तीस मॉडल पेपर रहेंगे उसमें बिद्या निवास मिस्री के निबंद किसी को नहीं है पता अर्चना जी ने बताया है अराधना जी ने मेरे राम का मुकुट भीग रहा है बहुत बढ़िया है ना मेरे राम का मुकुट भीग रहा है सब लोग ये कई तुम चंदन हम पानी, बहुत बढ़िया दिपी का जी तो इस तरीवे वर्ष में, यानि की 44 नंबर की question में और सीधा answer जा रहा है राजेंदर यादव, यानि की C आपका सही है, ठीक है मैंने सिल पहुँचाई, बहुत बढ़िया शौरप बर्मा जी, very good तुम चंदन हम पानी, very good एक पूँचा था, कई बता दिया आपने छितबन की चाओ, मेरी राम का मुकुट भीग रहा है, very good बहुत बढ़िया, बिलकुँ सही answer है, आसरानी जी, क्या भूलूं, क्या याद करूं में, किस रचना कार की, आत्म कता संकले थे और ये कितने भागों में हैं, ये भी बताना है, आपको बहुत अच्छा, अनिल कुमार जी बताईए, क्या भूलूं, क्या याद करूं में किस रचना कार की आत्म कता संकले थे हैं और ये कितने सेफाली जर रही है बहुत बढ़िया, very good मैंने एक पूचा था, आपने पाच्छे बता दिये, क्या बात है क्या भूलूं, क्या याद करूं में किस रचना कार की दोस्तो, आत्म कता है तो हरिवन्स राय बच्चन ठीक है, हरिवन्स राय बच्चन की आत्म कता है, कितने भागों में हैं चार भागों में है जन्म कब हुआ था इनका 1907 में हालाबाद के प्रवर्तक कौन है हरिवंसराय बच्चन च्छाई रोवांस का कभी किसे कहा जाता हरिवंसराय बच्चन को है ना मदू साला मदू बाला मदू कलस किसकी रचना है हरिवंसराय बच्चन की है ठीक है इनको संपादक कौन ते एक अच्छा क्वेस्चन पूछा गया है सभी लोग बताएंगे राइट आंसर क्या है बताओ और लाइक कर दो सभी साती बताओ आलोचना नामक प्रिशिद्ध पत्रीका के संपादक क्वन है लबली ठाकोर जी दार्सू जी सही आंसर बताना है सेल्फ स्टडी के लासेश में सभी साती दोस्तों क्या ले ले एड़िशन ले सकते हैं बारा सो में बारा महीने दस तारीक तक आपर है पंदरा तारीक से न्यू बैच स्टार्ड है अप्रेल में ठीक है तो आलोचना नामक पत्रीका 46 नंबर का क्वेस्चन आप से पूछा गय ललेत निबंदकारों में इनका नाम भी आता है रामरक्ष बैनिपूरी का आपने पड़ाता सागर की लहरों पर आप रवासी की आत्रा है पेरों में पंक बांद कर मेरी यूरू प्यात्रा तो 47 नंबर के क्वेस्चन में रामरक्ष बैनिपूरी के दो निबंद बताना है आपको देखते हैं कौन कौन बता पाता है बताईए आंसर की भी होगी बिल्कुल सरब जी जी आंसर की भी होगी और 47 में वड़ियासा क्वेस्चन पूछा गया उत्तर है पेरों में पंक बांद कर उड़ते चलो उड़ते चलो और कहां पर बैठ जाओ ब्रक्ष पर बैठ जाओ ब्रक्ष पर तुराम ब्रक्ष बैनिपूरी ठीके ग्याहूं और गुलाब मिलकु सही है ग्याहूं और किस विधा की रचना है एक बूंद सहसा उचली किस विधा की रचना है बंदेवानी विनायकव बहुत बढ़िया दरेश कुमार जी वेरी गुड बंदेवानी विनायकव और दोस्तों ग्याहूं और गुलाब बहुत बढ़िया एक बूंद सहसा उचली किस विधा की रचना ह अग्ये हैं सभी को पता है लेकिन इसकी विधा आपको चैन करनी है इसकी जो विधा है यात्रा वरतान्त है यात्रा वरतान्त है यानि कि ये नम्मर आपका बिलको सही है यात्रा वरतान्त आपका राइट आंसर है ठीक है अब ठेटोरता हुआ गरतंत्र ये किसकी रचना है उ आमने निबंद पूछा है हजारी परसाद दुवेदी के निबंद, दो निबंद बताना, निबंद संगरह नहीं, ठेट उर्ता हुआ गरतंतर किसकी रचना है, भगबती की है, सरज जोसी हरी संकर परसाई है हजारी परसाद दुवेदी, बताईए बुल्डोजर बाबा, आपका correct answer है, हरी संकर परसाई आपका बिल्कुल सही है, बाक्याम रसात मकम काब्यम कहने बाले आचार कौन है, एक अच्छा question आपसे पूचा गया है, आम बोरा गया है, बहुत बढ़िया, असोक के फूले निबंद संग्रहे, निबंद संग्रहे नहीं पूचा मैंने, निबंद पूचे हैं, निबंद पूचे बढ़िया, बताईए यहाँ पर, बाक्यम रसात्मकम काब्यम कहने बाले जो अचार हैं, वो अचार हैं, बिश्चुनात, यानि कि आपका उत्तर बी नंबर हो जाता है, करेक्ट राइट आंसर हो जाता है अहें बाक्यम रसात मकम काब्यम कहने बाले जो आचार है वो आचार कौन है बड़िया सा क्वेस्चन आपसे पूछा गया है दोस्तों चैन करना है आपके लिए और एक बार जल्दी से लाइक भी कर देना है शही आंसर यहाँ पर क्या हो रहा है आपका बाक्यम रसात मकम काब्यम कहने बाले आचार कौन है एक अच्छा सा क्वेस्चन आपसे पूछा गया तो आपका उत्तर आगया विश्वनात है विश्वनात है किस बाक में अपादान कारक है अपादान कारक बताना इंक्यावन नंबर का क्वेस्चन है बताइए किस में है अपादान कारक किस में है इंक्यावन नंबर बताइए कुमकुम यादव जी राइट आंसर संध्या गुपता जी किस बाक में अपादान कारक है यानि कि हिमाला इसे गंगा निकलती है इसमें अपादान कारक है C नमबर आपका correct और right answer है C नमबर आपका सही है रामा रुजाचार ने किस दर्सन का पृति पादन किया बहुत अच्छा question 52 नमबर में आपको चैन करना नामा रुजाचार के बारे में आपको बता है ठीक है इन्होंने कौन से से दर्सन किस दर्सन का पृति पादन किया ये आपसे पूछा जाता है बताए छोटे लाल यादो जी बताए हीरो हंडा जी आगए है बहुत बढ़िया बावन नमबर का question है राम अनुजाचार ने किस दर्सन का पृति पादन किया है एक अच्छा question है और आपका उत्तरे किसर राम तो क्या है विसेष्ट है विसेष्ट है तो विसेष्ट है दो इतवाद बिलकुस सही answer है बताए आपने सी नमबर आपने चैन किया है राइट आंसर है कभिता की तीसरी आँख इसकी रचनाकार कोने कभिता की तीसरी आँख त्रेपर नमबर का question है सभी साथी like कर दें बिनोत कुमार जी अनिता जी like कर दें सभी साथी जिनको भी नोट्स मंगवाना हिंदी साइट के नोट्स मंगवा सकते हैं दोस्तों ट्रिकी नोट्स बढ़िया तरीके से बनाए गए है कभिता की तीसरी आख इसके रचनाकार कौन है सेर्जंग है मिर्दुला गर्ग है प्रभाकर स्रोत्रिय है या पर इनमे से कोई नहीं चैन करना है आपको त्रेपन नंबर के क्वेस्चन में रभी संकर जी और त्रेपन नंबर का क्वेस्चन है कि सर्प्रभाकर स्रोत्रिय लगा दो सी नंबर आंसर आप सही लगा दो इसमें सी नंबर प्रभाकर स्रोत्रिय आपका प्रवाकर स्रोत्रिये कई बार क्वेश्चन पूछा गया, सी नमबर बिलकु सही है, कलेजे पर साप लोटना, मोहाबरे कार्थ क्या है, चमवन नमबर का क्वेश्चन है, कलेजे पर साप लोटना, इस मोहाबरे कार्थ बताना है, दुखी होना, इड्सिया से जल उठना, पिर दीनता, चबी लोग बताएंगे, बताएए दीपी का जी, हाँ बिलकोल भूमिका तरपाधी जी आपका भी नाम बोल दिया, कलेजे परसाप लोटना, यह आपको एक पड़ा था ना, अपने बाद बिबाद संबाद, नाम बार सहीं की एक रचना पड़ी थी ना, बाद सब्द बताना है, 55 नमबर का क्वेस्चन है, मोख्च की कामना करने वाली के लिए एक सब्द आपको बताना है, और सीधा अंसर जारा कि सर, इसमें आप मोख्चु लगा दो, यानि कि आप इसमें C नमबर लगा दो, मोख्चु आपका राइट मोख्च की कामना करने वाला, ये आपका हो जाएगा C नमबर आपका फिर सही हो जाएगा विनीता जी अर्पिता जी इनमें से कौन सा उपन्यास राही मासूम रजा द्वारा लिखा गया है 56 नमबर का question बताओ यानि कि कौन सा उपन्यास राही मासूम रजा का है सीधा सीधा अगर question आपसे पीछ पूचा जाए पिरवीन ओजा जी विजय गुपता जी बताएं सीता राम जी 56 नंबर का question है सबी लोग बताएंगे आरूसी मीना जी उपन्यास कौन सा है राही मासूम रजा का जो कि भारत विभाजन पर आधारित है ऐसा भी question आता है और आपने उत्तर बताया कि सर आधा गाओं कैसा है आधा गाओं मासूम है मासूम तो मासूम सी क्या बनेगा राही मासूम रजा ठीक है बी नंबर नेक्स देखो मानस का हंस उपन्यास के लिए का कौन है और किसके जीवन पर आधारित है ये भी आपको बताना है बताये मानस का हंसे किसके जीवन पर आधारित है और ये उपन्यास है किसका ये भी आपको चेन करना है बहुती बड़ीया question है लाइक कर दीजे सभी साती share भी करना अपने मित्रों तक जद्दी जद्दी से share कर ये मानस का हंस उपन्यास के लेका कौन है अच्छा question है शबी लोग बताएंगे यहाँ पर और उत्तर जारा किसरे अमरतलाल लांगर द्वारा लेके तो पन्यास है मानस का हंस और ये जो है आपने उत्तर बताया कि सरे तुनिसी दास के जीवन पर आधारित है मानस का हंस यानि कि आपका जो ये नंबर है वो बिलकुस सही है ये नंबर बहुत बढ़िया चांदनी जी अंगला question है जैसंका प्रसाद के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है जैसंका प्रसाद जिनका जन्म 1889 में हुआ था दोस्तो ठीक है जो की छायवाद के प्रवर्तक मान जाते हैं ये भी आपको पता होनी चीए प्रसाद के बारे में जिन्होंने एक महाकाब लिखाता जिसका नाम था कामाईनी 15 सरगों का महाकाब लिखाता कामना नाटक की आधार प्रतिका अत्मग महाकाब बमाना जाता है अंटावर नमबर के क्वेस्चन में आपसे पूचा गया है और आपने पता है कि इन्होंने तीन उपन्यास भी लिखे हैं कंकाल लिखा है तितली लिखा है इराबती भी लिखा है उपन्यास के लेखक कौन है एक स्वाभी मानी अध्यापक के जीवन पर आधारते उपन्यास एक एहपतबंदू था इसके लेखक कौन है ये लिखा किसने है उपन्यास उपन्यास विधा की ये रचना एहपतबंदू था इसके रचना कार कौन है ये आपको बताना है प्रीती प्रोहित जी बजाईए सुवास चंद्र जी बताएं सही आंसर 69 नमबर का क्वेस्चन है सभी साती लाइक जरूर किया करें सब्सकाइब कर लें और बैल आइकन को जरूर दबा दें दोस्तों ताकि information आपकी सही समाज तक पहुँचे यह पतबंदू था यानि कि आपका उत्तर हो गया नरेश कैसे बन गया भोले यह तो पतबंदू था नरेश कैसे बन गया तो यह नरेश महता यानि कि यह नमबर आपका बिल्कुल correct तो राइट आंसर है उत्राइन किसकी किरिती है उत्राइन किसकी किरिती है बताओ साथ नंबर के क्वेस्चन में उत्राइन हजारी पिरसाथ रामचंजोकल गडपती चंद्रगुपति या फिर रामकुमार बर्मा उत्राइन एक किरिती किसकी मानी जाती है एक अच्छा question पूछा गया है पंकस जिंग जी बताएं शही answer लाइक करते हुए share भी करनी ना है उत्तराइन बताना है 60 number का question है कितने लोग सपल होते हैं इस question को बताने में देखते हैं बताएं उत्तराइन और शबी लोगों ने बता दिया कि सर उत्तराइन ये जो किरती है ये रामकुमार बर्मा की है जिनका जन्व हुआता उन्नी सो पांच में उन्नी सो पांच में हुआता ठीक है उत्तराइन ये D-number आपका बिल्कु सही है सिर पर पाउँ रख कर भागना मोहावरे कार्थ क्या है सिरपर पाउं रखकर भावना सरकस दिखाना प्रंट भाग जाना करतूत दिखाना या फिर चोट पहुंचाना तो बताईए यहां पर सिरपर पाउं रखकर भावना 61 नंबर का कॉस्चन है 61 नंबर के क्वस्चन में आपको चैन करना है जड़ी से बताईए सिर पर पाउं रखकर भागना इस मोहावरी कर्थ क्या है चैन करिए और लाइक करिए जड़ी से सेर भी कर दीजे आपका उत्तर है कि सर सिर पर पाउं रखकर भागना यानि कि तुरंत भाग जाना तुरंत भाग जाना 62 नमबर के question में सबी लोग बताएंगे मोर का परियाबाची क्या होता है मोर का परियाबाची सबी लोग बताएंगे और like करिए जल्दी से CR भी कर दीजी अपने मित्रों को मोर का परियाबाची आपको चेहन करना है अच्छा question है दोस्तों और बताएंगे सबी लोगों का उत्तर हो जाएगा कलापी यानि कि ये नमबर मोर का परियाबाची है कलापी ये नमबर आपका correct और right answer हो जाएगा चांद का मोह टेड़ा इसके रचेता क्वान है चांद का मोह टेड़ा इसके रचेता क्वान है ये नमबर मोक्ती बोद आपका सई है संसद से सड़क तक इसके रचनाकार क्वान है संसद से सड़क तक मोक्ती बोद लीदा धर जगूडी सर्वेसर दयार सक्सेना या पर धूमिल संसद से सड़क तक इसके रचनाकार क्वान है लगबिंदर जी पताईए पुरिस्तर संसस से सडक तक धूल ही धूल मिल धूल मिल धूल मिल ठीक है धूल मिल धूल मिल डी नमबर राग दरवारी किस विधा की रचना है राग दरवारी इसकी विधा बताना है दोस्तों ए चीज तो आपको पता है किस राग दरवारी जो है इस स्रीलाल सुकलिक की रचना है इसकी बिधा क्या है? 65 नंबर के question में ये तो क्या है रागदरवारी? उसलिए रागदरवारी जो है ये उपन्यास है B नंबर ये उपन्यास है स्रीलाल सुकलिक जी का उपन्यास है B नंबर correct है दुलाई वाली किस विधा की रचना है दुलाई वाली बताना इसका रचना काली बताना है दुलाई वाली में आपको चैन करना है सबी लोग बताएंगे और आपको बता है अपन पढ़ते कि दुलाई वाली महिला को साथ में लेकर आना तो दुलाई वाली महिला, महिला से बंग महिला, उस साथ में लेकर आना तो 1907 की ये कहानी मानी जाती है, सिधा सिधा आपसे question आता है, कि दुलाई वाली किस विधा की रचना है, किस विधा की रचना है, तो आपका उत्तर होता की सरी कहानी विधा की रचना है, ये नमबर आपका सई है आचार रामचंशुकली के अनूसार रामचरितमानस की जो रचना हुई थी वो कितने समय में हुई थी ये बताना है सरोस सिवी जी बताईए。」 दोस्तोंबी 12 महिने का आफर चला है 1200 में 12 महिने और कल अंतिम दिन है दस तारीक बारा सो में बारा महिने का तो जिन भी सातियों को न्यू बैच में पढ़ना है हिंदी वासा से यानि की सुरुआत से पढ़ना है वो सबी साती दोस्तो एड़ी से ले सकते हैं और पढ़ाई कर सकते हैं आचार सुकले के अनुसार राम चरित मानस के वारी में बताना है कि इसका समय क्या है दो वर्स चार माए है दो वर्स साथ माए है तो आपने बताया कि सर दो वर्स साथ माँ है और 26 दिन यानि कि बी नमबर आपका बिल्को सही है राम चरित मानस बी नमबर दो वर्स साथ माँ 26 दिन में लखा गया हिंदी साहित का अलुचनात्मक इतियास इसके लेखा कौन है साती रचना काल भी आपको बताना है पताइए पूनम जी सर्मा गुरप्रीत सिंग जी बताएं अजित जी तो जिन भी साहितियों को नोट सवंगवाना है पंजाब मास्टर केडर वाले साती है संकर भठें लच्मिनारण मिस्रें रामकुमार बर्मा है तो यहां पर आपको बताना है तब आपका उत्तर है कि सर इसकी रचनाकार रामकुमार बर्मा है और इसका रचनाकाल है 1938 ठीक है इसका रचनाकार आलोचनात्मक इतिहास का और आपको पता है कि अधूरा इतिहास है अधूरा इतिहास है ये भी याद कर लेना संसाई की एक रात ये किसके संसाई पर आधारत है और इसके रचनाकार कौन है ये भी आपको बताना है छोटे लाले आदो जी बताईए स्वनू जी अंकित कुमार अंकित जी संसाई की एक रात किसके संसाई पर आधारत है और ये कि संसाई की एक रात आपके लिए नॉर्मल प्राइज रखी गई 12 सो में 12 महीने दोस्तों आपके लिए 100 रोपे महीने भी नहीं लग रहा अगर हिंदी साहित में आप इतने वे भी एडवीसन नहीं लेते और पड़ाई नहीं करते तो क्या कर रहे हो एक बच्चे की फीस आप 12 स नहीं भर रहे है 12 सो नहीं भर पा रहे है जो आँगे चलके दोस्तों आपकी आपके बच्चों की और जिनकी फीस चलने का आधार भी बनेगी अगर आपकी नौकरी लग गई पड़ते पड़ते वैसे तो आप पड़ रहे हैं तो अच्छे से पड़ें और ये कोर्स में बताओ, गासीराम कोतबाल बादल सरकार हैं, बीबी कारंत हैं, गिरीज करनाड हैं, आप फिर बिज़एत तैंदुल करहें, ये नाटक किसका है, सत्तर नंबर का कौस्चन है, सबी लोग बताएंगे, सत्तर नंबर के कौस्चन में आपका राइट आंसर क्या हो जाता है, सबी से बताईए घासी राम कोदवाल नाटक के लेखक कौन है सतर नमबर का क्वेस्चन है उत्तर हो जाएगा विजय तेंदुलकर यानि की डी नमबर आपका राइट अंसर है घासी राम कोदवाल नाटक के जो डेकक है वो विजय तेंदुलकर है डी नमबर आपका विलकु सही है दातु सेन प्रिसाद के किस नाटक का पात्र है? 71 नंबर का क्वेस्चन आपको बताना है. दातु सेन प्रिसाद के किस नाटक का पात्र? राज कुमारी जी. शबी लोग बताएं. और एक बार सेर भी कर दो अपने सभी सातियों कर दोस्तो. अच्छा क्वेस्चन पूछा गया. धातु सेन प्रिसाद के किस नाटक का पात्र है? ये क्वेस्चन पूछा गया है. बताएं. 71 नंबर के क्वेस्चन में लाइक कर दो शबी साति और सेर भी कर दो अपने मित्रों को दोस्तो. यहां पर आक से क्वेस्चन पूछा गया. और राइट आंसर भी चला गया आपका. 71 नंबर में किसर इसकंद गुप्त का पात्र है? इसकंद गुप्त है. ठीक है? रास्तरी चंद्रगुप्ध दुरुख सौमनी ये इनकी पात्र है. D नंबर आपका सही है. मूख का बिलोम क्या होगा? 72 नंबर का क्वेस्चन मूख का ब बता रहा है. यहाँ पर मंदाकनी जी, कमला कांत जी, शबी लोग बताईए बिल्कुल और मूख का बिलोम, 72 नंबर का क्वेस्चन में आपका उत्तर हो जाता है कि सर मूख का बाचाल लगा दो. बाचाल लगा दो, सी नंबर लगा दो, बाचाल आपका सही है. मूख का बिल साहित्त से है. तेहित्तर नंबर के क्वेस्चन में सरहपा का संबंद किस्से है? एक अच्छा क्वेस्चन है सरला कुमारी जी, बताईए, मंजू जी, रेखा जी बताईए, दिनेश कुमारी जी, दिनेश कुमार जी, सरहपा का संबंद किस्से है? आपको पता है कि सरहपा क इंदी का प्रतम कभी माना तराहुल सांक्रित्याने और इनका जो संबंद्य वो किस से है सिद्ध साहित से और सिद्धों की संक्या कितनी है 84 प्रिथम सिद्ध कौन से हैं सरहपा और सिद्धों में सरवोचिस्तान किसका है तो लुईपा का है लुईपा ठीक है लुईपा सरवोचिस्तान है ठीक है कौन सी रचना महादेवी बर्मा की महादेवी बर्मा की दोस्तों है महादेवी बर्मा की कौन सी है चोहतर नंबर के question में महादेवी बर्मा की रचना आपको चैन करनी है self study classes का app डाउनलोड नहीं किया अभी तक तो play store में जाईए सर्च करिए self study classes ठीक है बिल्कुल सिमी टंडन जी message कर सकते हैं whatsapp पर call कर सकते हैं कॉल सी रचना महादेवी बर्मा की है चोहतर नंबर का question है और चोहतर नंबर का question आपका आ रहा है कि सर ये नीड़ जा जो रचना है ये किसकी है महादेवी बर्मा की है यानि कि आपका D नंबर बिल्कुल सही है जहां उपमे में अनेक उपमानों की संका होती है अनेक उपमानों की संका होती है बहां कौन सा अलंकार होता है ये आपको बताना है 75 नंबर के question में chain करना यमक होता है सेलेस ब्रहंतिमान या फिर संदेह अलंकार होता है chain करिये फटा-पट से प्रशने किरमाग 75 नंबर के question में like करना है और share भी कर देना है बहां पर कौन सा अलंकार होता है जल्दी से बताइए रेसमा जी 75 नंबर के question में और 75 नंबर का question है कि सर ये संका की बात हो रही यानि कि संदेह अलंकार D नंबर आपका बिल्कु सही है D नंबर लगाना है पूनम जी संदेह अलंकार होता है तोड़ने ही होंगे मठ और गड़ सब ये किसकी पंक्ती है 76 नंबर किसकी पंक्ती है मोहित जी अनीता जी अर्पिता जी 76 नंबर के question में बहुती बढ़िया question आपसे पूछा गया तोड़ने ही होंगे मठ है और गड़ सब ये पंक्ती किसकी है ये पंक्ती आपसे पूछी गई है और 76 नंबर के question में आपका सीधा answer जा रहा है कि sir तोड़ने ही होंगे मठ यानि कि दोस्तों इनको क्या करनी होगी इन मठ को मुक्ती दिलानी होगी तोड़ने होंगे मुक्ती तो मुक्ती से होगा मुक्ती बोध डी नंबर मुक्ती बोध आपका right answer हो जाएगा हिंदी में अंग्रेजी धंका पहला मौले को पन्यास कौन सा है बताओ हिंदी में अंग्रे जी के ढंका प्रितम मौले को पन्यास कौन सा माना जाता है बताइए रासित को रैसी जी बिर्जेश कुमार जी क्या है सही आंसर यहाँ पर 77 नंबर के क्वेस्चन में और 77 नंबर के क्वेस्चन में आपका राइट आंसर हो रहा है कि अंग्रेजी के धंग का पहला मौले को पन्यास है परिक्षा गुरू परिक्षा गुरू दी नमबर आपका परिक्षा गुरू बिलकुस है परिक्षा गुरू आपका राइट आंसर है 1882 का यह पन्यास है स्री निवास दास द्वारा रचेत है डी नमबर बिल्कु सही है महावी परसाथ दुवेदी और हिंदी नवजागरण नवजागरण दोस्तों किसका अलोचनातमक गरंथ है किसका अलोचनातमक गरंथ है महावी परसाथ दुवेदी और हिंदी नवजागरण यह बताईए स्योधान सेंचोहन का है क्या प्रकास चं महावी परसाद दुवेदी और हिंदी नवजागरण इसके लेका कौन है विजय आदो जी शुबाद सिंग जी बताए शिमरन पाल जी सिमर पाल जी 78 नमबर के कॉस्चन में पुलिसरी राम बिलास सर्मा जी की आलूचना अत्मा गरंत है महावी परसाद दुवेदी और हिंदी नवजागरण के लेका के है राम बिलास सर्मा एना तो आपका डी नमबर बिलकोश है डी नमबर मनीसी की लोक यात्रा ये किसकी जीवनी है ये किसकी जीवनी 89 नमबर का कॉस्चन है सबी लोग बताएंगे 89 नमबर में मनीसी की लोक यात्रा ये जीवनी किसकी अंकित कुमार जी जस्वीर जी बताइए एक क्वेस्चन मनीसी की लोक यात्रा कई बार पूछा गया है बताओ ये किसकी जीवनी है बीनू सरोज जी बिजयादो जी और आंसर है कि सर ये है कभी नात गोपी राजकी सी नमबर जन्ता जणारदन 2 बंदाउं गुरूपद पदूम परागा सुराजी सُभास सुरस अनुरागा में कौन सा अलंकार है रीता कांथजी बताना है चैन करना है रेका सरोज जी मोहित जी बताईए यहां पर आरती गोर जी असी नमबर का बताना है सी नमबर किसका भीको अभिनाव जय नाम से जाना जाता है क्या सी नमबर अनुपरास के कितने भेद होते हैं बताईए अरबिंदर जी अनुपरास के भेद बताना है बताओ अराधना पाल जी क्या सी नमबर का question है सबी लोग answer बताएंगे राइट आंसर चेहन करना है जहनती लाल जी दस तारीक यानी की दस अप्रेल बारा सो में बारा महिने का जिनको भी दोस्तों एक कोर्स में एड़ी सल लेना है और बिल्कु सुरुआस से पढ़ना चालू करना है तो वो अभी चूके ना बिल्कुल अच्छा मौका है किस कभी को अभिनव जैदियो नाम से जाना जाता है एक्यासी नंबर का क्वेस्चन है और एक्यासी नंबर का क्वेस्चन में जा रहा है कि सर वो जाना जाता है बिध्यापती को बिद्यापती जिनकी रचना में बिद्यापती की पदावली दोस्तों जो मेत्री भासा में हैं इनकी किर्थी लता और किर्थी पता का बिल्कु सही बताया कि सर अनुपरास के पांच भेद होते हैं बहुत बढ़िया तेरा बेभाव देखू या जीवन का करंदन देखू ये पंक्ती बताना है तेरा बेभाव देखू या जीवन का करंदन देखू ये पंक्ती किसकी है निराला की अगे की महादेवी बर्मा या फिर बच्चन की बताव 82 नमबर का question तेरा बैभाव देखू या जीबन का करंदन देखू यह पंक्ती बताना है और सीधे सीधे चैन करिए आंसर चला जाता है कि सर तेरा बैभाव देखू या जीबन का करंदन देखू यह जो पंक्ती है 82 नमबर के question में यह पंक्ति है महादेवी बर्मा की ठीक है यानि कि आपका जो C नमबर है महादेवी बर्मा यह बिल्कुश सही है यह राइट आंसर है केलास वाचपेई की साहित अकादमी पुरुसकार से पुरुसकरित जो रचना है वो रचना कौन सी है 83 नंबर का question है जिन भी सात्यों को notes मंगवाना है अपने घर पे वो संपर कर सकते हैं सीधा नंबर चला है WhatsApp पर भी संपर कर सकते हैं call भी कर सकते हैं दोस्तों अगर call ना लगे तो आप WhatsApp पर भी संपर कर सकते हैं ठीक है तो जन्दी से बताएं कैलास वाजपे की साहित अकादिम प्रोषकार से सम्मंदेत रचना कोंसी है देहात से हट कर ठीक है राहुल जी बताइए महास्वपने का मध्यानतर और हवा में हस्ताक्चर बोलिस्तर कैलास तो हवा में हस्ताक्चर करता है हवा में हस्ताक्चर यानि कि आपका सी नंबर हवा में हस्ताक्चर बिलकू सही है बहुत बढ़ जया अंगला है आचार रामचंचों सुकले हिंदी की प्रतम कहानी किसे मानते 11 वर्स का समय इंदुमति, दुलाईबाली या फिर गोले बहार 84 नमबर के question में आचार रामचन सुकल हिंदी की प्रतम कहानी किसे मानते एक अच्छा question है एक अच्छे question के साथ ही आपको आँगे बढ़ना है नंदनी जी बताइए और सही आंसर जारा है कि सर इंदू मती जो है रामचन सुकल हिंदी की प्रतम कहानी जो है वो कौन सी इंदू मती को मानते हैं है ना इंदू मती के रचनाकार कौन है ये उन्नीस सो हिस्वी की रचना है दोस्तो कहानी है तो इस इंदू मती को मानते हैं इंदू मती के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है चैन करिए रस आखे टक किसके रचनाकार कौन है रस आखे टक के रचनाकार कौन माने जाते हैं और लाइक कर दीजे जद्धी से जितने भी हमारे साती हैं जिनको भी कोर्स मेड भी से लेन चैनी करिये और बहुती बढ़ीया क्वेस्चन यहाँ पर पूछा गया है बताईए रस आके टककी रिचनाकार कौन है रस आके टकके 85 नम्बर की क्वेस्चन में सही आंसर बताईए और उत्तरे की सर्य रस आके टककी जो रिचनाकार है वो कुबेर नात कुबेर नात राये हैं ठीक है सी नंबर कुबेर नात राये आपका सईय जैसंकर प्रिसाद का सर्व प्रितम नाटक कौन सा है 86 नंबर जैसंकर प्रिसाद का सर्व प्रितम नाटक कौन सा है सज्जन है रासरी है कामना है या फिर विसा की चारो नाटक विरसाद के हैं आपको तो पता है लेकिन प्रिथम जो नाटक है वो प्रिथम नाटक कौनसा है ये आपको बताना है 86 नंबर का कौस्चन है और आपको पता है आपने बिलको जनता जनार्दन कहां जा रही है देखते हैं 86 नंबर में ये बताया अनुराग यादो जीने सबसे पहले बहुत बढ़िया हैना स्षीमा वर्मा जीने की सर सज्जन है 1910 इसका रचना काल है सज्जन का ठीक है रास्तरी प्रसाद का सर्व प्रतम नाटक कौन सा है तो आप सज्जन में लगाना और अगर आपसे पूछा जाता है कि प्रसाद का प्रतम एतिहासिक कौन सा है तो एतिहासिक में आप रास्तरी लगाना जो की 1915 का है ठीक है रस्खान कभी का बास्त्विक नाम क्या है 87 नंबर का क्व कॉस्चन है, बताएं पूर्णी माः बरमाजी और यहां पर निधी दोवे जी रसखान कभी का बास्टबिक नाम क्या है, सैजद अब्राहेप, अब्दुल बताया है बिल्कु सही जनत जनारदन कहा जा रही है, डी की तरफ यानि की रस्खान दोस्तो ये सयद इब्राहिम इनका बास्तविक नाम ता एक क्वेस्चन रस्खान का कईवार पूचा गया हिंदी काब की आधुनिक मीरा किसे कहा जाते इतना अच्छा क्वेस्चन है मीरा की जब बात आती है तो मीरा की एक रचना पर राग गोबिंद पढ़ते हैं राग गोबिंद पढ़ते हैं नरसी जी को मायरो पढ़ते हैं मीरा की रचना में इनकी पदावली भी पढ़ते हैं ठीक है और मीरा भाई को अपन को याद कर लेना है कि जो आधुनिक मीरा किसे कहा जाता है ये क्वेस् करते हैं और महादेवी बर्मा को आधुनिक मीरा कहा जाता है। यात्री मित्र यानि की नवासी नंबर का क्वेस्चन है रभी संकर जी बताईए यात्री मित्र यात्रा ब्रतांत के लेका क्वेस्चन है यात्री मित्र बताना है बताईए मुकेस जी सही आंसर यहां पर क्या हो जाएगा राइट चैन करना है लाइक कर देना आरूसी मीना जी प्रमोद सैनी जी आरादना यादाओ जी लेखिका जी 89 नमबर के question में आपको बताना है और इतना अच्छा question आपसे पूचा गया है आप बताओगे कि सर यात्री मित्र है ना सत्य देव यात्री मित्र सत्य देव सत्य देव बताया है सरोज निगम जीने की सर सत्य देव परिव राजक सही हो जाएगा सी नमबर सही हो जाएगा यात्री मित्र यात्रा बरतांत की रिचनाकार सत्य देव परिव राजक है माटी की मूर्तें इसकी बिधा क्या है माटी की मूर्तों की बिधा क्या है दोस्तों पताईए 90 नंबर का question है माटी की मूर्तें और माटी की मूर्तें अपन ब्रक्ष के नीचे स्तापित कर देते हैं ब्रक्ष के नीचे ठीक है तो ब्रक्ष यानि राम ब्रक्ष बेनी पुरी माटी की मूर्तें ठीक है और ये क्या है संसमरण है ये नंबर आपका right answer है शिक्का ब बदल गया कहानी किसकी है एक 90 नंबर का question है और अपन ने याद भी किया था इसको सिक्का बदल गया भारत विवाजन पर आधारित दोस्तों एक कहानी है सिक्का बदल गया ठीक है और कशना सोती रही भारत पाक का सिक्का बदल गया और कशना सोती रही तो कशना सोती रही या निर्मल बरमा का चर्चित कहानी संगराै कोंसा है और आपका राइट आंसर है कि शर्चित कहानी संगराै परिंदे परिंदे है, यानि कि ये नंबर आपका बिलकुस सही है ठीक है, बहुत बढ़िया सभी लोग like कर दे सभी साती share भी कर दो सभी साती गोदान में होरी की बेटी का नाम क्या है गोदान उपन्यास आपने पढ़ा है होरी की बेटी का नाम क्या है 93 नमबर का question है सिलिया है, जुनिया है, सोना है या फिर धनिया है दोस्तो एक चीज और है self study classes का आप सभी app download कर ले अभी offer है हिंदी site पढ़ने का अच्छा मौका है 1200 में 12 महिने का एक offer दिया गया है आप लोगों के लिए ठीक है और दोस्तो हिंदी site के जिनको भी notes मंगमाना है आपके घर पर why post आपके notes आपके एक सब्ताइ में आपके घर पहुचेंगे ठीक है गोदान में होरी की बेटी इसका नाम क्या है 93 नमबर का question है और आपका उत्तरे की सर उसका नाम है सोना सोना याद रख्टे ना नाखून क्यों बढ़ते हैं बताइए याद भी किया था पर ने ट्रिक से याद किया था 94 नमबर के question में नाखून क्यों बढ़ते हैं गुलाब राय हजारी परसाद दुवेदी स्याम सुन्दरदास या फिर राम चंद्र सुकल सुनील कुमार जी बताइए बिर्जेस कुमार जी नाखून क्यों बढ़ते हैं भाईया बताइए नाखून क्यों बढ़ते हैं बताइए 94 नमबर के question में नाखून क्यों बढ़ते हैं एक सरल सा question आसान सा question आपसे पूचा गया है और आपका उत्तर जारा कि सर के हजारों बार काटते हैं फिर भी नाखोन क्यों बढ़ते हैं हजारों बार काटते हैं हजारों से बनेगा हजारी परसाद दुवेदी 1907 में ही जन्म हुआ था दुवेदी जी का ललेतन बंदकार के रूप में दोस्तों इनकी बहुत परसिद्धी है दुवेदी जी के पहला राजा नाटक के लेखा कौन है पहले राजा बनता है जो वो कहां जाता है बताओ शबी लोग बताएंगे पहला राजा ये किसका नाटक है और यैसे कितने साती हैं जिन्होंने अभी तक एड़िशन नहीं लिया सेल्प स्टडी किलासेस में दोस्तों और कितने साती हैं जिनको भी नोट समंगवाना है शबी लोग बताएंगे यहां पर अच्छा क्वेशन है पहला राजा नाटक के लेखा कौन है एक अच्छा और बढ़िया सा क्वेशन पूछा गया है शबी लोग बताएंगे बताएंगे राइट अंसर क्या हो रहा है यहां पर आपका शबी लोग चैन करें सेर भी कर दिया करो पहले राजा बनता है तो पहले कहा जाता है बुरुसर जगदीस की पूजा करने जाता है जगदीस से क्या बनेगा जगदीश चंद्र मातर यानि की B नमबर ठीके पहला राजा जगदीश चंद्र मातर का क्या है नाटक है B नमबर आपका correct तो right answer है आग और राग का कभी किसे कहा जाता है 96 नमबर का question आग और राग का कभी किसे कहा जाता है शंतोस कुमार जी बताओ दिनकर निराला पंतिया फिर प्रिसाद को आग और राग का कभी किसे कहा जाता है गीता जी चैन करिये बताएं बताएं बीरेंद्र जी आग और राग का कभी बताना है और आपका उत्तर है कि सर ये कहा जाता है आग और राग का कभी 96 नमबर के question में right answer जा रहा है क्या जाएगा कि sir आग और राक का कभी दिनकर को कहा जाता है दिनकर दिनकर आपका बिल्कुँ सही है ठीक है दिनकर आपका right answer हो जाएगा आग और राक का कभी दिनकर ठीक है ये number हिम के रिटनी के रचेता कोन है अभी offer चला है हिंदी साहित का दोस्तों हिंदी साहित में जिनको भी advisor लेना है बारा शो में बारा महिने को offer चला है आप लोगों के लिए अभी इस 15 अपरेल से new batch start भी हो रहा है 15 अपरेल से ठीक है तो बिल्कुल सबी साती दोस्तों advisor ले सकते हैं जिनको भी लेना है और जिनको भी अपने हिंदी साहित के notes घर मंगवाना है घर पर मंगवा सकते हैं हिम क्रीटनी के रचना कारकौन एक अच्छा question आप से पूचा गया है 97 नंबर के question में आप से पूचा गया है दोस्तों और आपने बताया कि सर ये जो रचना है हिम तरंगनी और हिम क्रीटनी ये माखलाज जुद्रवेदी की रचना है जिनका जन मठाराशो नवासी में हुआ था ठीक है राष्टिय काबधारा के कभी मान जाते हैं माखलाज जुद्रवेदी और इनकी एक रचना थी हिम तरंगनी जिसके लिए सबसे पहले साहित अकादमी प्रुसकार भी मिला था ठीक है हिम तरंगनी और हिम क्रीटनी ये माखलाज जुद्रवेदी यानि की ये नमबर आपका बिलकुल करेक्ट है और राइट अंसर चला जाता है कामाईनी में स्रध्धा किसका प्रितीक है अब कामाईनी की बात आईए तो इसका रचनाकाल भी बताना इसमें सर्ग कितने है वो भी बताना इसके रचनाकाल कौन है वो भी बताना राकेस पटेल जी बताईए यहाँ पर रिया जी बताएं जल्दी से इतने सारे स्टीकर मत बेजो विकास जी है ना कमेंट में करके उत्तर बताईए भाईया कामाईनी में स्रद्धा किसका प्रतीक है एंटार्ण में नमबर का क्वेस्चन है सबी लोग बताएंगे राइट आंसर कारम ज्यान बुद्धी या फिर्दाई कामाईनी में स्रद्धा किसका प्रतीक है एक अच्छा क्वेस्चन पूछा गया और आपका उत्तर जा रहा है कि सर जो स्रद्धा है वो प्रतीक है काय का हिर्दाई क्योंकि अपन हिर्दाई से क्या रखते हैं हिर्दाई से स्रद्धा रखते हैं यानि की डी नंबर हिर्दाई से इस रद्दा आपका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है ये कामाईनी का रचना काली भी क्या है 1935 है ठीक है ये कामाईनी अंतिम काली रचना है जैसंकर प्रसाद की ठीक है सर्ग 15 सर्ग बता दिये हैं यहाँ पर दक्ष जी ने बिल्कु सही है हर्योद के प्रिये प्रवास महा काप में सरगों की संक्या कितनी है इसका रचना काल भी बताना है इसके रचना कार भी बताना है प्रिये प्रवास के ठीक है बताइए दो तीन कॉस्चन यहाँ पर आपके बतेंगे 99 में हर्योद के बारे में पूछा गया है सबी लोग बता मुकेश जी रादिका जी सीता राम जी चैन करिए जद्धी से कमला कांध जी सिवकुमार जी नाइंटी नाइन में और सेयर करते रहिए सबी साती और दोस्तो सेल्फ इस्टेडी ग्लासेस का एप डाउनलोड करिए प्रिये प्रवास जो की हिंदी खड़ी वोली का प्रतम महा काब है दोस्तो राम चन सुकल ने इसे महा काब नहीं माना प्रिये प्रवास को ठीक है इसमें 17 सर्ग माने जाते हैं इसका रचनाकाल आपको बताना है रचनाकाल क्या है बताएं रचनाकाल बताईए जदीशे उनी सो चौदा वेरी गोड उनी सो चौदा इसका रचनाकार ह इसके रचनकार है उद्या से उपाद्य हर्योद हैं जिनका जन्म कब हुआ था 1965 में जिने कभी समराट की उपादी दी दोस्तो हर्योद जी को ठीक है और हर्योद जी के बाद नाभादास करत भक्तमाल की भासा है क्या है सो नंबर के क्वेस्चन में नाभादास की भक्तमाल की भासा बताना है भक्तमाल का रचना काल बताना है नाबादास के गुरू का नाम बताना है और उनकी रचना भी बताना है यहां से चार कोस्चन आपसे पूचे गए हैं बताइए सबसे पहले तो नाबादस करत भक्तमाल की भासा आपको बताना है सबसे बड़ी बात तो है कि भ भक्तमाल की रचनाकार नाभादास हैं, भक्तों का माल कहां रखा वो लिनभ में, तो नाभादास, भक्तमाल का रचना काल क्या है, ये भी आपको बताना है, बताईए, राइट अंसर यहां पर जा रहा है कि सर जो भक्तमाल है, भक्तमाल की जो भासा है वो ब्रेजभासा है, और ब्रेजबासा पष्चमि हिंदी की बोली मानी जाती है, ठीक है, ये तो आपका बिल्कुत सही है, B नमबर तो आपने सही बताए, इसका रचना काल क्या है, बताईए एक कॉस्चन, दूसरा कॉस्चन बताना की नाबादास के गुरू का नाम क्या है? नाबादास के गुरू की रचना कौन सी है ये भी आपको चैन करना तो इतनी आपको पता होनी चाहिए कि सर जो भगतमाल है कौन बता रहा है इसका रचना काल बताईए बीरेंद्र पटेल जी वेरी गुड बताए कौन बता रहा है अर्चना लोधी जी बहुत बढ़िया सुस्मा जी बहुत बढ़िया बिलकु सही आंसर है कि सर इसका रचना काल है पंद्रा सो पचासी पंद्रा सो पचासी इसका रचना काल माना जाता है अलग-अलग विद्वान अलग-अलग रचना काल भी मानते हैं इसका पर नाम था राम ध्यान मंजरी या फिर जिसे ध्यान मंजरी वस कहते हैं और आपको बताना कि जै मैंक जस्चंद्रिका की रचेता कौन माले जाते हैं जन्दी से बताना है एक अच्छा क्वेस्चन और बहुत ही वड़िया क्वेस्चन पूछा गया यहाँ पर लाइक करिए दोस्तोर शेयर कर दीजी अपने मित्रों तक यहाँ पर चैन करना है कि जै मैंक जस्चंद्रिका की रचेता कौन है बटे केदार है नर्पती नाल है नल से है या फिर मदुकर कभी है एक नंबर का क्वेस्चन है वड़िया सा क्वेस्चन पूछा गया है और देखते हैं दुकर कभी आपका राइट आशर हो जाएगा डी नंबर रीतिकाल को कलाकाल किसने कहा प्रशने किर्मांग दोनंबर का कवेस्चन है अचार बिशुनात प्रिसाद मिस्र ने डाक्टर रमाशंकर सुकलिर असाल ने मिसर बंदु आ चार रामचन सुकलिर ने इक अच्छा कर अखिया रंजीत जी बवीत अदव जी बताईए वीरेंद्र जी दोनम्बर के क्वेस्टन में आपको बता ना है बताओ पताईए मंजु यादव जी राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर रीती काल को कला काल किस ने कहा आपको पता है कि दोस्तों विस्वनात ने इसको स्रंगार काल कहा था और उन्होंने स्रंगार काल को तीन काब धारां में बाटा था जिनको अपन पढ़ते हैं रीती बद काब धारा वीती सिद्द काब धारा वीती मुक्त काब धारा लेकन यहाँ पर कला काल पूछा और जनता जनार्दन बीकी ओर जा रही है जो कि बिलकु सही है बी नंबर बिलकु सही है एक जिक पोल बी नंबर बिलकु राइट ठीक है घनानंद को साक्छात रसमूर्ती किसन ने कहा है एक अच्छा सा क्वेस्चन आपसे पूचा गया बढ़िया सा क्वेस्चन आपसे पूचा गया है देखते हैं कौन इस नंबर को सही बता पा रहा है लाला भगबान दीन ने अचार विशुनात प्रसाद ने अचार रामचन शुकले ने या फिर अचार हजारी प्रस जाद है दोवेदी ने घनारंद को साक्षात रसमूर्ती किस ने कहा तीन नंबर के क्वेश्चन में सबी लोग बताएंगे और जल्दी से लाइक भी करने साथी राइट अनसर क्या होग यहां पर किसर वो कहा है किसने रामचें शुकले ने जनता है जनारदन सी की तरप बहुत बढ़िया बिलकु सही है चीनार आपने बिलकु सही चैन किया है अंगला कोस्टन राजा जैसें के दरवारी कभी कौन थे राजा जैसें के दरबारी कभी कौन थे बताईए राजा जैसें के दरबारी कभी बताना है यह चार नंबर का क्वेस्चन है और यह चारों जो कभी है रीती काल के कभी माने जाते हैं यह भी याद रखते ना ठीक है भूसन भी रीती काल के हैं मतिराम और सेनापती भी रीती काल के हैं यहाँ पर बिहारी और सेनापती रीती सिद्ध हैं मतिराम और भूसर रीती बद्ध हैं ठीक है दोदो कभी यहाँ पर आपके लिए दिये गए हैं और आपको यहाँ पर बताना है रवी संकर जी राजा जैसें के दरवारी कभी थे कौन बिहारी और बिहारी ने गागर में सागर भरा है दोस्तों खीक है आपको बता है इनकी एक रचना है बिहारी सत्साई बिहारी सत्साई जिसमें कितने दो है 713 दोहे काब रूप क्या है इसका मुक्तक मुक्तक काब रूप है इसका रचनाकाल बताएगा कोई पताओ इसका रचनाकाल जनता जनारदन पटापट से रवड चंद या कैचुआ चंद किस कभी की कभिताओं को कहा गया है पांच नंबर का कॉस्चन बताया गया छोटे लाल जी गंबला कान्त जी बारा सो में बारा महीने का ओफर दोस्तो आज समाप्त हो जाएगा रात्री बारा बजे तक चीक है और पंदरा तारीक से पंदरा अप्रेल से आपका हिंदी साहित्त का न्यू बैच इस्टार्ड हो र जादीकान और इसी प्रकार से क्रमबत दध्यन चलेगा लाइब क्लासों के माध्यम से रिक्वाडेड भी रहेगा टॉपिक वाई टेस्ट भी आपके होंगे तो रबड़ चंद या कैचुआ चंद किस कभी की कभिताओं को कहा गया पांच नंबर के क्वेस्चन में और जी नंबर आपका निराला बिल्कु सही है सब्त परना किसकी किरती है छे नंबर का क्वेस्चन बताना है भीनू सरोज जी सब्त परना लाइक कर दो एक बार बैल आइकन को भी दबा दिया करू ताकि नोटीपेकेसन आपके मोबाल तक पहुँचे दोस्तों तो बताईए य परना और यामा संग्राई के लिए 1982 में इन्हें ज्यान पीट प्रोषकार मिल गया महादेवी बर्मा जिनका जन्म 1907 में हुआ था और ये बर्मा त्रई में भी सामिल है महादेवी बर्मा चायाबाद के चार आधार इस्तंबो में भी सामिल है महादेवी बर्मा आदुने क मीरा इने कहा जाता है महादेवी बर्मा को ठीक है और रहस बाद से प्रभावित है महादेवी बर्मा इनकी एक रचना है रस्मी जो की बोध दर्म से प्रभावित है ठीक है तो इतने सारे फैक्ट आपको महादेवी बर्मा के जानने को मिल जाते हैं सोसक बर्ग के पृति घरना का भाव किस युग की कभिताओं में मिलता है ये क्वेस्चन पूछा गया है बताइए चैयन करिए यहाँ पर बताइए रानी तिवारी जी प्रिमानसु जी राइट आंसर साथ नंबर के क्वेस्चन में क्या हो जाएगा यहाँ पर सभी लोग बत आएगे क्योंकि यह जो 1200 फीश है एक नॉर्मल फीश है आपके लिए है ना आप अपने बच्चों की फीश 12,000 भरते हो दोस्तो 14,000 क्या लाकों में पहुँच जाती है किसी किसी सकूल की पचास हजार रुपे आप साल में दोस्तों भरते हो एक 1200 रुपे आप अपने लिए ये फीस नहीं भर सकते क्या भर सकते हो ठीक है एक नॉर्मल फीस है दोस्तों है ना और इस सेल्प स्टेडी के लास यूटूब चैनल जो है ये बिल्कुल गरीबों का यूटूब चैनल है दोस्तों ठीक है तो सोसक बर्गे के प्रति प्रगती बाद और प्रगती बाद मार्क सबास से प्रबावित है ये भी याद रखे ना चांदनी मैप सिजी चारुचंद्र लेक के उपन्यास कार कॉंन है 8 नंबर का कॉस्चन है शवी लोगों को बताना है चारुचंद्र लेक उपन्यास के रचना कार कॉन है महअभी परसाद दुबेदी है भगवती चन बर्मा है ब्रन्दावनलार बर्मा है या पर हजारी पर साथ दुबेदी हैं सही बताना आपको और लाइक करके सेयर भी करदेना आप किसी भी exam की तयारी कर रहे हैं दोस्तों चाया टीज़ीटी, पीज़ीटी की कर रहे हैं चाहे दोस्तो आप अल्टी ग्रेट की कर रहे हैं आप मास्टर कडर की कर रहे हैं तो आप के लिए रेगूलर फढ़ना बहुत जरूरी होता है मैंने आपको एक नारा दिया था कि एकजाम आते परते और सोचते हो कि हमें सपलता मिल जाए नहीं मिलती जो सालों से पढ़ते हो उनी को सपलता मिलती है कि कैए चारू चंदर लेख के ओपन्यास कार कौन है आठ नमबर का पोश्चा बोले सर चारू चंदर का जो लेख है वो तो हमने हजारों बार पढ़ा है हजारों बार पढ़ा है चारू चंदर का लेख तो हजारी पिरसाद दुबेदी लगा दे न डी नमबर लगा दो ये वो पन्यास है हजारी परसाद दुवेदी का जिनका जन्म उन्नीसो साथ में हुआ था ललित निबंदेकार के रूप में दोस्तों जिनकी पहचान है गली आंगे मुड़ती है इसके लेखक कौन है बताइए जल्दी से चबी लोग बताएंगे पुस्पराज बताइए बिलकुल पुस्पराज जी आ गए है वेरी गुड़ गली आंगे मुड़ती है लेखक है बताइए नामबार से हैं शेव परसाद से हैं अग्गे या पिर मोहन राकेस नो नमबर के क्वेस्चन में आपको राइट चैन करना है और जन्दी से बताइए गली आंगे मुड़ती है नामबर के क्वेस्चन में बुली सर हाँ अगर आपको सेव का परसाद चाहिए है तो गली यहां से आंगे मुड़ती है कहां पर मुड़ती है बुली सर सेव के परसाद के लिए गली आंगे मुड़ती है किसके परसाद के शिव के प्रिसाद, भईया भुले शिव का प्रिसाद चाहिए, भुले सीदे जाओ, गली आंगे मुड़ती है, शिव का प्रिसाद मिल जाएगा आपको, ठीक है, नटों के जीवन संघर्स का उडले किस उपन्यास में किया गया है, दस नमबर का क्वेस्चन, नटों, नटों पाल जी जदी से बताईए बताएं नीतु गुपता जी हाँ बिल्कुल नटों के जीवन संगर्स का उलेग किस उपन्यास में मिलता है 10 नंबर का क्वेस्चन है 10 में आपको चैन बताना है और आपको पता है कि सर नटों के जीवन संगर्स का जो उपन्यास में मिलता है यहाँ पर नहीं मिलता है पूँचा दोस्तों नहीं मिलता है सौरी यह गड़बड हो गया यह नटों के जीवन का संगर्स कब तक पो गारू में भी मिलता है सेलूस में भी मिलता है और यह दोस्तों जूला नट में भी मिलता है है ना इसमें नहीं मिलता सेवा सदन में नहीं मिलता ये नहीं है आपके लिए पूचा गया था ठीक है question अपने पूरा नहीं पड़ा ये दोस्तो ये तीनों पन्यास एजिनमें नटों के जीवन संगर्स का उलेक मिलता है अब यहां से ये पूचा गया कि नहीं मिलता है सेलूस में मिलता है जूला नट में भी मिलता है इस सिवा सदन में नहीं मिलता यानि D नमबर आपका बिल्कु सही है बहुत बड़िया अंगला देखो जीनी जीनी बीनी चंदरिया के सुपन्यासकार की दोस्तो ये कृति है प्रश्ने किरमां की ग्यारा नमबर का क्वेस्चन है सबी लोग बताएंगे जल्डी जल्डी से सबी बताएंगे यहाँ पर जीनी जीनी बीनी चंदरिया एक के सुपन्यासकार की किरित्ती मानी जाती है रजिनी बाला जी बताएं क्या हो जाएगा यहाँ पर सुमन पाल जी राइट आंसर क्या है यहाँ पर बेस्या जीवन पर आदारेते सेबा सदन दिपी का सुकला जी 1918 का उपन्यास है बहुत बढ़िया जीनी जीनी बीनी चंदरिया आज जनता जनार्दन जारी बीकी ओर अबदुल बिश्मिल्ला बीनमबर अबदुल बिश्मिल्ला राइट टोपी सुकला के लेकक कौन है बारा नमबर का क्वेश्चन है टोपी सुकला स्रीलाल सुकले राही मासूम रजा मोहान राकेस या फिर मन्नू भंडारी अच्छा कॉस्चन है बिल्कुल बढ़िया सा कॉस्चन है टोपी सुकला के लेखक कौन है टोपी सुकला के लेखक कौन माने जाते हैं बहुती बढ़िया कॉस्चन है और आपने उत्तर लगाया कि सर है ना मासूम लोगों को टोपी पहना देते हैं आपने देखा होगा दुगानदार के पास आप जाते हो उनने देखा कि यह तो बड़ा मासूम है तो लोग टोपी जल्ल्दी पहना देते हैं, यह टोपी है टोपी ठीक है यह टोपी सुकला याद रखेना मासूम रजा इसके लेकक हैं हरी बिंदी ये किस साहितिकार की कहानी है हरी बिंदी हरी बिंदी बताना है पताइए चैन करिए जिन भी सातियों को नोट्स मंगवाना हिंदी साहित के बें नोट्स अपने घर में मंगवा सकते हैं एक सप्ताह में नोट्स आपके घर पहुंच जाएंगे दोस्तों एक सप्त से ले सकते हैं हरी बिंदी किस्सा हितिकार की कहानी है तेरा नंबर का क्वेस्चन है तेरा नंबर के क्वेस्चन में आपको चैन करना है बड़ी ऐसा क्वेस्चन है और आपका उत्तर हो जाएगा कि हरी बिंदी बोले सर बड़ी मिर्दुल मिर्दुल लगती है कैसी लगती है हरी बिंदी पुरिसर मिर्दुल मिर्दुल लगती है मिर्दुल मिर्दुल तो मिर्दुला गर गर लगती है हरी बिंदी बड़ी मिर्दुल मिर्दुल ठीक है तो ये बिंद मिर्दुला से मुर्दुला गर हो जाएंगे सी नमबर निकी कहानी है हरीविंदी पूचा गया है कई बार कहानी संग्राएं दूसरा ताज महल दूसरा ताज महल की लेखी का कौन है शबी लोग बताएं राइट आंसर बताना है रिधिका दिब्याजी बताएं कहानी संग्राएं दूसरा दूसरा ताज महल इसकी लेखी का कौन है नासिरा सर्मा है शमा शमा बताना है ममता कालिया फैरानीता जैन चवडा नमबर का कॉस्चन है बोले सरह हमें दूसरा ताज महल ऐसा बनवाएंगे कौन बनवाएगा अपने गुरूम में राहुल जी बनवाओगे क्या अनुराग जी कौन बनवा रहा है भाईया दूसरा ताजमहल बोले ऐसा बनवाएंगे ऐसा बनवाएंगे मुकेश जी कि जिसका ना सिरा सिरा ना हो जिसका ना सिरा ना सिरा हो किसका दूसरा ताजमहल का इस जो पुराना ताज महल, पहला ताज महल है, इसका तो इस सिरा दिखता है, सिरा दिखता हुले ये सिरा है, उले ऐसा बनवाएंगे जिसका ना सिरा, सिरा ही ना हो, ठीक है, बिलको सुनीता चोदरी जी, ये नमबर आपका बिलको सही है, इनमें से कौन सी कृती पृती प्रती यादाव जी जल्डी से आनंद जी बिल्कुल बात कर सकते हो नीचे नमबर लिखा है ठीक है बात कर सकते हो इन में से कौन सी कृती प्रती बंदित रही है एक कौश्चन पूछा गया अच्छा कौश्चन है और 15 नमबर की कौश्चन में सीधा सीधा अंसर जारा किसर इनकी किर्थी कौनसी चिंगारिया चिंगारिया डी नमबर इप्रिती बंदित रही डी नमबर बिल्कु सही है अर्द कथानक किसकी आत्म कथा है आत्म कथा बताना है इसका रचना काल भी आपको बताना है सबी लोग बताएंगे और सेयर भी कर देना एक बार जल्दी से जाती है जो की ब्रज भासा में लिखी गई है दोस्तों तो यहाँ पर चैन करने के लिए बोला गया और आपने बनार सिदास जैन तो लगा दिया लेकिन इसकी भासा क्या है इसकी भासा ब्रज भासा है इसका रचना काल क्या है ये भी 1641 बताया राहो राज जी बहुत बढ़िया त्रसक्रत किसकी आत्मकता है 17 नंबर का क्वेस्चन त्रसक्रत किसकी आत्मकता है ये आपको चैन करना है बताईए रचना जी राइट आंसर बताईए पटापट से बताईए पटापट से बताना त्रसक्रत किसकी आत्म कता है सबी लोगों को चैन करना है और लाइक भी करना है बहुत बढ़िया कोस्चन है त्रसक्रत आत्म कता किसकी है पुस्पा मौरे जी पूनम जी बताइए त्रसक्रत 17 नंबर का कॉस्चन और एक बार लाइक भी कर देना है सेर भी करना है और सबी लोग बता रहे हैं कि सर सूरज निकल निकल के त्रस हो गया है रोज निकलता है आप कहतना कि सर हम भी महेश प्रसाद हैं राहुल सांकरित्याइन है से उपर साथ गुपने हैं सत्य मेव परिब्राजक हैं यह सत्य देव हैं सत्य देव परिब्राजक तो यहाँ पर प्रतिवी प्रदक्षिना के लेकक पूचा गे 18 नंबर के क्वेस्चन में सबी लोग बताएंगे लाइक करते हुए आंगे बढ़ना है सबी सात्यों को बताएं यहाँ पर बंदना शिंग जी बिलकुल नई राजकुमार जी किलास चल लए है थोड़ा सा बीच में नेट प्रवलम प्रतिवी प्रदक्षिना के लेकक कौन है अच्छा क्वेस्चन है अठारा नंबर के क्वेस्चन में आपको चेन करनी के लिए बोला गया और आपका उत्तर जा रहा है जनता जनार्दन कहां जा रहे है जनता जनार्दन कुछ डी के ओर जा रहे है कुछ ची के ओर जा रहे है देखो यहाँ पर यही तो गड़बड़ हो रहा है भाईया गड़बड़ क्यों कर रहे है यहाँ पर पुलिसर यहाँ पर स्यो प्रसाद गुप्त लगा दो देखो D नमबर बता दिया बहुत सारी लोगोंने वेरी गुड प्रत्वी प्रदक्षिना के डेका कें स्यो प्रसाद गुप्ते स्यो नमबर आपका बिलको सही हो जाएगा अनुमती बाद की अबधारना किसकी है अनुमती बाद की अबधारना बताना है यानि कि अनुमती बाद की प्रबड़तक कोने भट नायक है बिश्वनात हैं भट लोलट हैं या फेर शंकोक हैं बताएं जन्दी से बताईए ललिता मलिक जी बीनू सरोज जी रीना मडियाल जी राइट आंसर बताएं अनुमती बाद की अवधारना ये किस की है किस की मानी जाती है देखते हैं कौन-कौन गलत बता रहा है अनुमती बा अवधारना किस की है संकोक की संकोक की है यानि डी नंबर आचार देव ने किस भाव को 34 संचारी भाव माना है 34 संचारी भाव बताना है किसको माना छल को इसमिर्ती को पुलक को या फिर रोमांच को बताएं बिलकुल अनुमती लेकर संक बजाना ऐसे भी कर सकते हो बिलकु नमबर का question आचार देव ने किस भाव को 34 संचारी भाव माना है आपको बताए 33 संचारी भाव होते हैं किसी को याद है हाथ उपर करके बताए पूरे 33 संचारी भाव किसको याद है और 34 छल नामक ये आचार देव जिनका बस्तवेक नाम था देव दत्त इताबा में बताए इनका ठीक है देव का और यहाँ पर छल नामक ये उने 34 वा छल नामक भाव वाना था पबन सब्द में कौन सी संदी है 21 नमबर का question कोई बताएगा हाथ उपर करके कि सर हमें 33 संचारी भाव याद हैं कई बार मैंने आपको बोला है है ना निधी जी बहुत बड़िय निधी दुबे जी 33 संचारी भाव याद हैं और किसको याद है एक को बस याद है कई बार मैंने बोला देखो पोल खुल रही है लबली ठाकुर को याद है और बताएगे किसको याद है बंजु यादो जी बास तीन लोग को याद है अमें सिंग जी याद है वेरी गुड बहुत बढ़िया है ना बहुत बढ़िया भीनु सरुच जी याद है तो सभी को याद करना है मैं 50 बार बोल चुका हूँ तनु जी है ना तो पबन में कौन सी संदी है 21 नंबर का question आप से पूछा गया है 21 नंबर में आपको बताना है और बोले सर है ना अयादी संदी हो ज सा है बताइए रादिका जी सभी को याद करना है आप से question एक आता है 100% कईवार question में आ चुका है मैंने आपको कईवार बोला भी है question पूछा जाता है कि 3 संचारी भाव दिये रहते हैं एक और कोई उठा के रख दिया जाता है अब आप से पूछा जाता है कि बताइए कौन सा संचारी भाव है या नहीं है या पूछा जाता है संचारी भाव से कोई संचारी भाव आपका रख दिया जाता है कि बताइए बिसाद क्या है अनुभाव है बिभाव है संचारी भाव है क्या है इस प्रकार के question आते हैं आपके तो अलंग केस का परियाब आची यानि की 22 नमबर आपका बिल्कु सही है, कोबेर का आपका राइट अंसर है, शी नमबर आपका बिल्कु सही, हिंदी साहित की भूमिका इसके लेका क्वन है, भूमिका 40 की हो गई, यानि 1940 इसका रचना काल है, भूमिका 40 की हो गई, तो हिंदी साहित की भूमिका 1940, हजारी पिरसाथ बताना ये लेका केंदी साइट की दोस्तो भूमी का तो बताएं चैन करिए और बहुत सारे साती जब देख रहे हैं पढ़ाई कर रहे हो एक विवस्तित पढ़ाई आपको करनी चाहिए ठीक है तो जिन भी सातियों को दोस्तो एड़ वीसल लेना है बारा सो में बारा महिने का है ना ये आज अंते मौफर है और पंदरा अप्रेल से न्यू बेच स्टार्ड हो रहा है मैं कहता हूं कि आप बारा सो रोपे खर्च करके देखिए सेल्प स्टेडी किलासेस में मजा ना आए तो बता देना कि सर मुझे मजा नहीं आ रहा है पढ़ने में याद नहीं हो रह 2440 रुद्र संप्रदाय की स्थापना किसने की दोस्तो 24 नंबर का कॉस्चन आपको बताना है और जो रेगूलर अध्यन करते हैं उनका सेलेक्शन होता मैं बता दे रहा हूं आपको एकजाम आता रहेगा जाता रहेगा अध्यन नहीं रुकना चाहिए अध्यन रुका समझो कि आपने देखा होगा कई लोग दसो साल से तैयारी करते हैं लेकिन कब करते हैं एकजाम आ गया तीन मैने के लिए कली फिर बंद कर दी फिर एकजाम आया दो साल बाद फिर दो मैने कली फिर बंद कर दी उनका सेलेक्शन नहीं बोले हम तो दस साल से तैयारी करना लेकिन से तो यहाँ पर रुद्र संप्रदाई की इस्तापना किस ने की है 24 नंबर का क्वेस्टन पूचा गया और रुद्र संप्रदाई यानि की उत्तर चला गया जंता जनारदंजारी सी की तरफ यानि विश्णू स्वामी बताया आपने सी नंबर बताया राइट अंसर सही हो जाएगा संतन को कहां सीकरी सुकाम और आबत जात पनया टूटी बिसर गए हो हरी नाम यह पंक्तियां बताना है दोस्तों पंक्तियां अब कोई बताएगा अश्चाप के आठ कभी किसको याद है बताओ जल्दी किसी को ट्रिक याद है मैंने बताईती जो अश्चाप के आठ कभी किसको याद है पटाक से पूचा जाता है कि निम्न मैंसे बताईए कौनसा अश्चाप का कभी है या फिर नई है तो अश्चाप के आठ कभी आपको पता होनी चाहिए और यहाँ पर जो कुम्भंदास दिये हैं ये कुम्भंदास अश्चाप के सबसे वरिष्ट कभी माने जाते हैं और ये नमबर आपका बिल्कुँ सही है ठीक है कुम्भंदास आपका राइट अंसर दोस्तों ये पंक्ती है इनकी अंगला है बिठलात ने बल्लब संप्रदाय में किस तरह की पूजा पद्धती का समाबेश किया है 26 नमबर का क्वेस्चन बहुत बढ़िया याद है मतलब रेकातर पाटी जी वेरी गुड साहिल तयाल जी अमिस सिंग जी याद है वेरी गुड वेरी गुड अरुन राजपूजी बहुत बढ़िया धन्दबाद याद करना इसी परकार से राजकुमार जी बिठलात जिन्होंने 1565 में अर्षचाप की स्तापना की चार कभी उन्होंने अपने पिता जी यानी बल्लबाचार के उठाए और चार कभी दोस्तों चार जो कभी सिस्से थे वो सिस्से दोस्तों खुद के सिस्स उठाए बिठलात ने और 1565 में इन्होंने अश्चाप की स्तापना कर दी तो 26 नंबर का कॉस्चन है कि बताए बिठलात ने बल्लब संप्रदाय में किस तरह की पूजा पद्धती का समाबेस किया था ये भी आपको बताना है पैड किलास होती है सामको 5 बजे से 5 चालीस सारे 6 से 7 दस तक दो किलास होती है दोस्तों पैड पूरा रिकॉर्डेड भी रहता है हर संडे को टेस्ट भी होता है ठीक है तो 27 नंबर के कॉस्चन में आपको चैन करना है हिंदी नई चाल में धली कतन तो आपको बताई है देपिका जी कि सरे भारतेंदु जी का कतन है लेकिन कब धली तो कौन ने बताया कब धली बताओ जन्दीशे तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर 27 नंबर के कॉस्चन में कि सर हिंदी नई चाल में कब धली बताई हिंदी भासा के मानवी करन की द्रश्टी से कौनसा कौनसा योग सरबादेक महत्पून योग था बताओ कौनसा योग था जो सबसे महत्पून था 1803 में हिंदी नई चाल में धली मीना सिंग जी बिलकुस सही आंसर आया आपका पूना मींसान जी 28 नंबर में हिंदी भासा के मानकी करन की द्रश्टी से दोस्तो कौनसा योग सब से दोस्तो कौनसा योग है जो सबसर्बादिक महत्पून योग था ये क्वेस्टन पूछा गया आपसे और आपने बताया 28 नंबर के क्वेस्टन में शबी लोग बताना है 28 का उत्तर बताना है और उत्तर चला गया कि सरबुद्वेदी योग था यानि B नंबर था 26 में योग लो पासना उत्तर सही था फिक है नेक्स्ट देखो सेर सह का सस्त्र समर्पण इसके रचनाकार कौन है सेर सह का सस्त्र समर्पण तो बताए रिंकू जी राधिका जी बताए और लाइक करके सेर भी कर दीजिए सभी साथ ही दोस्तो और सेर सेह का सस्त्र समर्पन इसकी रचनाकार कौन है ये रोज रात्री 9 वजे किलास होती है दोस्तो आपकी है ना इस किलास में कोई संडे की छुट्टी वी नहीं होती आपकी ठीक है सेर सेह का सस्त्र समर्पन की रचनाकार कौन है 29 नंबर का कॉस्चन पूछा गया यहाँ पर और आपका उत्तर हो रहा है कि सेर सेंका सस्त्र समरपन देखते हैं कौन-कौन सही बता रहा है बविता जी बता रहे हैं डी यानि कि जैसंकर पिरसाद सेर सेंका सस्त्र समरपन राइट अंसर जा रहा है डी की तरफ पिरसाद जी यानि कि दोस्तों आपका डी नमब बताईए विजय चोहान जी राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर त्रीती प्रोहिज जी ललीता जी युगी की गंगा इरचना किसकी मानी जाती है सभी लोग बताएंगे दोस्तो आपके लिए दो चीजे चल लएँ है अभी एक चला है पैड किलास में बारा सो में बारा महीने की किलास है ठीक है मैं बता रहा हूँ दोस्तो इतनी कम फीस है कि लोग संसाय में आ जाते हैं पुलिसर कहीं आप फिराड तो नहीं कर रहे ऐसे व किलास से निकलेगी तो केडार नास से आपका यहाँ पर राइट अंसर हो जाएगा केदारनात अगरबाल थेक है योग की गंगा वी नमबर आपका right answer है ठीक है कविता की तीसरी आँख के रचनाकार कौन है एक तीस नमबर का question है सभी लोग बताएंगे संदीब गुपता जी कविता की तीसरी आँख इसके रचनाकार कौन माने जाते है सेरजंग गर्ग मान जाते हैं, मिरदुला गर्ग प्रभाग कर स्रोत्रिय या फेर या फेर इनमेंसे कोई नहीं ये question बताना enjoyment जी right answer chain करना है सभी को बताना है तिक-10 number का question है बहुत ही बढ़िया question है और आपका सीधा answer जा रहा है कि सरकविता की तीसरी आँख है ना कविता की तीसरी आँख खोल गई और आपने पढ़ाता ना कि प्रभाकर सोती रही और कविता की तीसरी आँख खोल गई तो प्रभाकर सोती है तनमाई जी सी नंबर बहुत बड़ या भारतेंदु कालिन के सो पन्यास से आधुनिकता की श अचना काल भी बतादो question थोड़ा साब सभी लोग chain करें और एक बार जल्दी से like भी करने साथ योग जल्दी बताओ भारतेंदू योग ठेक है भारतेंदू योग दोस्तों भारतेंदू के जन्म से ही भारतेंदू योग की शुरुवात माली जाती है और उनी के नाम पर दोस्तों बिल्कुल सभी लोग बताएं बताएं यहाँ पर 32 नंबर का question है पुस्पराज जी उस पर आज आ गये हैं जोका आगा जोकेगा नहीं क्या बोलते हैं वो ही वाला डायलाग तो यहाँ पर भारतेंदू काली इनके सुपन्यास से आदुनिक्ता की परिक्षा गुरु अठाराशो वियासी रचनाकार स्री नवासदास ठीक है एक बार चरणदास चोर किसकी नाट्ट कृती है जन्दी से बताएं यह चरणदास चोर कई बार आपसे question यह पूछा गया ह कई बार मैंने आपको पढ़ाया भी है दोस्तो मुद्राराक्चस है बलराजपंडित है हभीब तनवीर है नांग बोडस है इतना अच्छा question पूछा गया और यह जो बार बार repeat कुछ question होते हैं आपके यह तो आपके mind में set हो जाते set है ना तो यहाँ पर चरणदास चोर रामका मुकुट भीग रहा है यह निबंद दोस्तों यह निबंद बताईए यह निबंद बताईए किसका निबंद है मैंने आपको याद भी करवाया था यह मिरे रामका मुकुट भीग रहा है बोले आपने कैसे देखा आपको कैसे पता आपको कैसे पता 34 नंबर का question है ब बिद्ध्यानिवास मिसर के कोई तीन बंद बताएगा लिख करके जो मैंने आपको ट्रिक से कई बार याद करवाए बोले अपनी बिद्ध्या से मैंने देखा कि मेरे राम का मुकोटे भीग रहा है यानी बी नमबर बहुत बड़ी जाग बेरी गुड आपका बंटी उपन्य के भी मित्र होंगे ठीक है तो बोलते हैं बोले आपका बंटी कहां गया बोले अभी नवरात्री चल लई है मेरा बंटी भंडारे में गया है मेरा बंटी कहां गया सुनीलते बारी जी बोले सर भंडारे में गया भंडारे तो भंडारे से क्या हो जागा मन्नू भंडारी भं आपका बंटी भंडारे में गया है ये नमबर सही है दीवार में एक खिड़की रहती थी ओपन्यास की रचना किसने की बताइए बताइए बिभूती जी प्रश्न करमांग 36 में जल्दी से आपको चैन करना है एक बार सेर भी कर दीजिए सबी सातियों रोज इस किलास से बन की चाहे सिल पहुँचाई बहुत बढ़िया बिलकुल शाही है मेरे राम का मुकुट भीज रहा है बीनु जी दीवार में एक खिड़की रहती थी यानि की उत्तर हो जाएगा बिनोत कुमार सुकल डी नमबर बहुत बढ़िया अंगला है गड़े संकर बिद्यारती रचित गांदी की जीवनी कौनसी है लाइक कर दीजे सभी साती इतने अच्छा सेशन दोस्तों आपके लिए रोज आता है रोज इस सेशन से आप लोग जुड़ते हैं और बढ़िया तरीके से आप लोग पढ़ते हैं ठीक है गड़े संकर बिद्यारती रचित गांदी की जीवनी आपको चैन करना है इतना अच्छा कौस्चन है बहुत बढ़िया कौस्चन है सेल्प स्टडी गलासे से आप लोग जुड़े है ना बारा सो में बारा महीने बिलकुल फिलावर समझा है क्या बहुत बढ़िया तो वोले 37 नंबर वोले फिलावर समझा है क्या सर इस का उत्तर हम भी बताएंगे 37 नंबर का question है 37 नंबर में पुलिसर सिरी गांधी सिरी गांधी करके नोने जीवनी लिखी गड़े संकर विद्यारती ने B नंबर आपका बिलकु सही है कलम का सिपाही कृति के लेखाक है कलम का सिपाही बताईए कलम का सिपाही कृति के लेखा कौन है 38 नंबर का question है शबी लोग बताएंगे जल्दी से बताएं राइट आंसर बताना है प्रियंका कौर जी शबी लोग बताएं बताए राइट आंसर सही आंसर क्या हो जाएगा अंजू जी सुनीता जी जिन भी सात्यों को दोस्तों हिंदी साइट के नोट्स मंगवाना है वो अपने घर मंगवाते हैं साथ-ाठ दिन में नोट्स आपके घर पहुँच जाते हैं आप नोट्स से भी पढ़ सकते हैं है ना लाइब क्लासों से भी दोस्तों लाइब क्लास बाले आप दोस्तों एक कोर्स में अड़िसल ले सकते हैं जो की 1200 का कोर्स है है ना कलम का सिपाही ये किर्थी किसके कलम का सिपाही पूचा गया है तो आप क्या लगाओगे अमरत राय लगाओगे अमरत राय ठीक है तो आ बड़ी बात तो यह है दोस्तों कि नंदुलारे बाचपेई को स्वस्ठव बादी आलोचक एक क्वेस्चन आता है कि निमने मैं से बताईए कौन सा स्वस्ठव बादी आलोचक है रमेश कुमार जी तो उत्तर हो जाता है नंदुलारे बाचपेई ठीक है चाया बादी आलोच भाटी जी 49 नमबर के question में और उत्तर जाराए की सर भगबत स्वरूप मिस्रा ने इनको कहा है क्या 176 बादी आलोचक माना है ठीक है तो तनु जी ने डी नमबर बताया जो की बिलको सही है बहुत बढ़िया रभी गुपता जी बिलको सही है शिक्का बदल गया शिक्का बदल गया और कशना सोती रही कशना सोती रही यानि की कशना सोपती कशना सोपती यानि की बी नमबर सिक्का बदल गया वोली सर और कशना सोती रही बी नमबर ये question तो कई बार मैंने आपसे पूंचा है आपको तो रट गया है याद हो गया उर्दु भासा की लिपी बताना यहा पिहू सर्मा जी एप डाउनलोड कर लो पहले self study classes self study classes पिलो इस्टोर में जाईए सर्च करिए self study classes ठीक है यह बाला जो एप है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं और दोस्तो उर्दु भासा की लिपी पूछी गई यह आपने देखी होगी उर्दु भासा की लिपी को लेकर के कई मतवेद होते हैं कहीं आपको अर्बी फार्शी दोनों मिल जाएगा लेकिन यहाँ पर आपको दोस्तो C नंबर लगाना है फार्शी लगाना है ठीक है फार्शी लगाना C नंबर लगाना है ठीक है दक्षिन भारत हिंदी परचार सवा का मुख्यालय का most most important 42 नमबर कई बार पूचा गया दक्षिन भारत हिंदी परचार सवा का मुख्यालय कहा है बताए सीता राम जी रतिपाल जी हिना सिद्धिकी जी दक्षिन भारत हिंदी परचार सवा का मुख्यालय कहा है एक अच्छा question आप से पूछा गया सभी लोग बताएंगे और एक बार जल्दी से like भी कर देंगे like करिये जल्दी से दक्षिन भारत हिंदी परचार सवा का मुख्याला क्या है सभी लोग बताएंगे और अच्छा question है दोस्तो बहुती वड़िया share भी कर दिया करें सभी साती मित्रों को दक्षन भारत हिंदी परचार सभा का मुक्याला है कहा है एक अच्छा सा question पूचा गया like करना है और अपने मित्रों तक share भी कर देना है बताईए जदीशे सभी सभी बताएंगे और बताईए रक्षन भारत और उत्तर आ गया इस ब्यालीश नमबर के question में शबी लोगों यानि की जनता जिनार्दन का question आया चिन्नई शी नमबर चिन्नई बिल्कुस सही है बहुत बढ़िया भारतेंदों ने बिजयानी बिजय पताका की रचना की है कभी बचन सुधा की सपल प्रकासन के उपलक्ष में कीती क्या भारतेंदों मंडल के गठन के उपलक्ष में कीती क्या अंग्रेजों की मिस्र बजय पर की कुसी में कीती कैसे कीती जल्दी से बताईए फटा पट से 43 नंबर का क्वेस्चन भारतेंदों ने बिजयानी बिजय पताका की जो रचना कीती वो कीती वो लिस्टर गंग्रेजों की मिस्र बिजय पर C नंबर आपका करेक्ट भारतेंदों ने किस उपन्यास से उर्दू में कविताई लिखी तो बताइए किस उपन्यास से लिखी है तो उपनाम से स्वारी उपनाम से पूचा गया यहाँ पर तो बताइए भारतेंदु ने किस उपनाम से उर्दु में कविता है लिखी 44 नंबर का question है 44 नंबर का बताना है सुकभी, रसा, जकी या फिर भारतेंदू 44 नंबर में प्रिया जी बताइए बिनीता जी राइट आंसर योगेस जी क्या है यहाँ पर सही आंसर मोकेस जी 44 में और बोरे सर यह भारतेंदू जी का उपनाम जो है वो उपनाम है रसा और रसा उपनाम से इन्होंने उर्दू में कभी ताइं लिखी यानि कि आपका जो B नंबर है रसा बिलको सही है जकी नहीं, जकी उपनाम से तो जगनात दासरतना करने लिखी थी है ना, इस रसा उपनाम से लिखी थी भारतेंदु जी ने, बी नमबर, ठीक है, नीमा किस कभी की माता का नाम है, पैतालीस नमबर का क्वेस्चन बताना है, बताइए, नामबार सिंग जी, बहुत बढ़िया, नामबार सिंग जी वे आगए, बहुत बढ़े आलोचक हैं, यहाँ पर, जैस्तिरी जी, गंगबार ज दिया गया बहुत बढ़ जी कत्यार नीमा किसकभी की माता का नाम है उक अच्चा क् posynn आपसे पूछा गया बहुत ही बढ़ीा question पूछा गया जंदी से like कर देना है और उत्तर जा रहा है यहाँ पर फैतालीस नंबर के क्वेस्चन में कभीर दास सी नमबर बहुत बढ़िया नरंजनी संपरदाय के प्रबर्तक कभी कौन है नौबजे बाली ये रोज किलास में आप लोगों को जुड़ना है बारा सो में बारा महिने का दोस्तों ये कोर्स आपको जरूर एड़ बीसल ले मैं बता रहा हूँ जितने भी अमारे साती है नौबजे की किलास अटेंड कर रहा है सभी सातियों को इस किलास में एड़ बीसल लेना चाहिए क्योंकि आप बच्चों की फीस बारा से पंदरा हजार दोस्तों भरते हैं भरते हैं कि नई भरते आप इसमें अड़ बीसल ले सकते हैं नरअजनी संपर्दाय के प्रवर्थत कभी कौन है आपका उत्तर हुझाएगा हरिदास नरअजनी इसको सकी संपर्दाय कहा जाता है इसको टटी संपर्दाय भी कहा जाता है ठीक है ये भी याद कर लेना अंबर पनगट में डुबो रही तारा घटूसा नांगरी ये में बताना है कि कौन सा अलंकार है हीरो हंडा जी बताइए बिक्की जी राइट आंसर क्या हो जाएगा शबी लोग बताएं लाइक जरू करें सबी साती प्रीती जी निसा जी निधी जी आयूस जी बिलकुल हिना जी अंबर पनगट में डुबो रही तारा घटूसा नांगरी 47 नंबर के क्वेस्चन में विजय चौहां जी बेभाव जी बताइए 47 का उत्तर है और अच्छा क्वेस्चन है और उत्तर जारा है कि सर 47 नंबर में यह यहां पर हो जाएगा क्या हो जाएगा रूपक लंकार यानि सी नंबर सी नंबर बिल्कुँ सही है यहां पर यह कई बार पूँठा जाता है वह ना अंबर पनगट में डुबो रही तारा घट उसा नांगरी कोई डुबो रही होगी बुरिसर उसका रूप तो नहीं देख र उसका रूप तो नहीं देख रहा अब यह कुछ भी नहीं जानना इट्रिक मिल गई अपन को अगर यह कभी भी पूँचा जाए तो यह रूपक लगा देना बुरिसर यह पनगट में डुबो तो रही है लेकिन उसका उसा रूप तो नहीं देख रहा रूप से रूपक हो जाएगा पिरबल कारणों के होते हुए भी जब कार सिद्ध ना हो तो कौनसा अलंकार पिरबल कारण है आपने कई बार पढ़ा है ना कि सर कारण है लेकिन कार सिद्ध नहीं हो रहा है मतलब कौनसा अलंकार हो जाएगा अर्चना जी पलबिंदर जी बताए संजय पाठक ज बताएं और आपका उत्तर है कि सर बहाँ पर हो जाएगा बिसे सोकती अलंकार यानि कि C नंबर C नंबर जनता जनारदन C की तरफ जा रही है क्या 48 नंबर के question में बहुत बढ़िया ठीक है जिस सब्द का कोई भी खंड प्रधान नहीं होता बताएं अपीतु उसका अन्य अर्थ निकलता हो उसे उसे बताना है उसे कौन सा समास कहते हैं समास आपने पड़े हैं जिसका कोई भी पद प्रधार नहीं है अपी तो अन्न आर्थ दोस्तो जो निकलता है अन्न पद जो है अन्न आर्थ निकलता है वो आपको बताना की बहाँ पर कौन सा समास होगा एक अच्छा question सभी साती लाइक करें दोस्तो जिन भी सातियों को हिंद बीसर ले सकते हैं उनन चास नंबर के question में और उत्तर हो जाएगा कि सर बहुब रही समास लगा दो बी नंबर आपका बिलकुँ सही हो जाएगा बी नंबर राइट आंसर है चक्र पाणी में कौन सा समास है शबी लोग question है रातरी दस बजे दोस्तों एक जाम पार में एक हिंदी की किलास होती है वो भी आप लोग अटेंड करें ठीक है उसमें भी आपकी बढ़ियासी practice होगी तनू जी बताइए चक्र पाणी सब्द में कौन सा समास है पचास नंबर का question है पचास में उत्तर बताना उलवोरी सर बहु बरही समास इसमें हो जाएगा बहुत बढ़िया है ठीक है आपका प्रस्ण है क्रदंत प्रत्य किन सब्दों के साथ जुड़ते हैं एक अच्छा question पूछा गया है क्रदंत प्रत्य किन सब्दों के साथ जुड़ते हैं हैं एक बार सेयर कर देना है संग्या सर्वनाम क्रिया या फिर अब्याई के साथ कौन बताएगा इंक्यावन है और आपका उत्तर हो जाता है क्रिया के साथ क्रिदंत मैं कि या सुरेश से है जल्दी से बताएगे डालि लित्य वारी जी वाटसअप नमबर दिया है वाटसअप पर संपर कर सकते हैं ठीक है बताएं जल्दी से यहाँ पर बावन नमबर का क्वेस्चन है सिर्जन कुमार जी मेसेज करिए वाटसअप पर चैट में मेसेज करिए आपके पास बिल पहुँच गया होगा आपने एडवी से लिया है तो कौनसा उफसर्ग रहत सब्द है यह बावन नमबर के क्वेस्चन में पूछा गया और आपका उत्तर चला जाता है कि सर डी लगा दो सुरेस लगा दो डी नमबर आपका सही है यह उफसर्ग रहत सब्द है डी नमबर आपका बिलकु सही हो जाएगा राम क्रिकेट खेलता है पर अच्छा नहीं ये बताइए कैसा बाग का है बाग का बताना है आपको बंदना जी बताइए राम किरकेट खेलता है पर अच्छा नहीं खेलता ये कैसा बाक है सलल बाक है संयोक्त है मिस्तर है या फिर इनमें से कोई नहीं चैन करें त्रेपन नंबर का कोस्चन है बताई ये अंबेट करनगर से अजयाई आदाउ जी राम क्रिकेट खेलता है पर अच्छा नहीं खेलता तो ये बाक कैसा हो जाएगा ये बाक चैन करना है और बहुत सारे लोगों ने लगा दिया कि सर ये अनिल कुमार जी ने C लगाया है ये है मिस्टर बाक C नमबर जिनों ने लगाया उनका अनसर बिलको सही राम क्रिकेट खेलता है पर अच्छा नहीं यानि कि ये जो बाक के है ये मिस्टर बाक के है मिस्टर बाक के है मदू दिम्मन जी C नमबर आपका सही है ठीक है जियों ही मैंने दरवाजा खोला कि बह आ गया बह आ गया कैसा बाक है चर्वन नमबर ये मिस्टर बाक होगा ये सन्युक्त बाक होगा बी नमबर सही होगा इस में रमेश कुमार जी ठीक है नेक्ट बताओ ज्यों ही मैंने दरवाजा खोला की वह आ गया ये बाक बताना चंगण नंबर का क्वेस्चन बताना है आपको चंगण नंबर में चेहन करिए इसमें कौन सा बाक हो जाएगा चंगण में चंगण में बताएंगे सबी लोग और आपका उत्तर है किसरी मिस्टर बाक है जियो ही मैंने दरवाजा खोला की वह आ गया है ना तो ये मिस्टर बाक है और त्रेपन नंबर में यहाँ पर आपका संयुक्त बाक होगा ये बी नंबर कर लेना सभी साथी बी कर लेना ठीक है जिनका भी बी है नेक्स है अधुनातन का बिलॉम सब दिख्या होगा पच्पन नमबर का क्वेस्चन है अधुनातन का बिलॉम प्राचीन है प्राचीन है भूत कालिक है पुरातन है या फिर बिगत कालीन है पच्पन में चैन करना है आपको जल्दी से बताईए और लाइक कर दीजे एक बार जल्दी से जस्मेल जी अंकीता जी और जिन भी सात्यों को कोर्स में एड़ी सा लेना है वो सबी साती ले सकते हैं अधुनातन का बिलॉम क्या होगा एक अच्छा क्वेस्चन पूछा गया यहां पर अधुनातन का बिलॉम पूछा गया एक क्वेस्चन कई बार पहले पूछा जा चुका है अब आपको यहां पर चैन भी करना है और अधुनातन का जो बिलॉम हो जाएगा बोले सर बो हो प्रिशारण का संकुचन, ओजस्वी का निस्तेज, भिग्य का सबैग्य, देहाती का सहरी, इसमें से चैन करी आप, कौनसा बिलुम सब्द युगमों में से कौनसा सही नहीं है, 56 नमबर का कॉस्चन बताना है, 56 में आपको चैन करना है, 56 में, बताएए, 56 में बताईए प्रिसारणत का संकुचन ओजस्बी का निस्तेज भेग्य का सभेग्य देहाती का सहरी यह बहुती बड़िया कोस्चन पूछा गया और आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा कि सर भेग्य का सभेग्य हो जाएगा सी नमबर आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा सी नमबर आपका करेक्ट आंसर है सी नमबर राइट आंसर है बाक्यम रसात मकम काब्यम कहने वाले आचार कौन है बताईए 57 नमबर का क्वेस्चन है बाक्यम रसात मकम काब्यम कहने वाले जो आचार है वो कौन हैं? मंमट हैं? विश्वनात हैं, भरत हैं या फिर राज सेखर हैं? बताएं बिंदुलता जी, आसार रानी जी, राधिका जी, बाक्या मुरसात मकम काब्यां कहने वाले अचार कौन है? बढ़िया सा क्वेस्टन है, अच्छा क्वेस्टन है, 57 नंबर का क्वेस्टन ह और आपका उत्तर चला जाएगा कि सर ये जो बाग के है ये कहा है आचार विश्वनात ने V नमबर बाक्यम रसात मकम काब्यम ठीए साहित दरपन इनका एक गरंत है विश्वनात का V नमबर बहुत बढ़िया बिलको सही है सरव जोजी वेरी गौड नेक्ट देखो बिसमय इस्थाई भाव किस रसका होता है बताईए किस रसका इस्थाई भाव बिसमय है हास से का सांत का अधवुत का या फिर वीवत से का अंठावन नमबर का कॉस्चन है शवी लोग बताएंगे बिशमय स्थाईवाव किस रस में होता है बताएं अंठावन में राइट आंसर चेन करना है और बिशमय स्थाईवाव किस रस में होता है सही आंसर चला गए आपका C यानि कि अदवुत अदवुत रस का इस्थाईवाव होता है बिशमय यानि कि आपका C number यहाँ पर correct answer हो जाएगा, right answer हो जाएगा काग जी घोड़े दोड़ाना, मोहावरे कार्थ क्या होगा 69 number का question है, नकली घोड़े दोड़ाना, बहुत परिश्रम करना, बेर्थ की लिखा पड़ी करना या फिर जाँच पड़ताल करना, काग जी घोड़े दोड़ाना यह पूछा गया, आपसे रिता कांत जी, कमला कांत जी, अजय जादाओ जी, सबी लोग बताएंगे 69 number के question में, काग जी घोड़े दोड़ाना, यानि कि इस मोहावरे कार्थ क्या है राइट आंसर चैन करिए 69 number के question में, और आपका सीधा आंसर जारा कि सर बेर्थ की लिख्या, लिखी पड़ी या लिखा पड़ी करना यह काग जी घोड़े दोड़ाना मोहावरे कार्थ है, शी number आपका बिलको सही है शुनील तेवारी जी प्रियाग राज से गूलर का फूल होना मोहावरे कार्थ क्या है साथ नंबर का question है, गूलर का फूल होना, इस मोहावरे कार्थ क्या है निसा जी, सबी लोग बताएंगे गूलर का फूल होना मुहावरिक आर्थ क्या है लाल पीला होना अत्याद एक सुन्दर होना है ना विवन होना या फिर दुरलब होना अब पूर्वा साक्य जीव जिन भी सात्यों को हिंदी साहित के नोट्स मंगवाना है वो मंगवा सकते हैं दोस्तो 16 नमबर का फ्वेस्चन आपसे पूचा गया 60 नमबर का फ्वेस्चन पूचा गया है यानि क्यों तर चला गए आपका दी जन ताजनारदन दी कि दरब जा रहे हैं यह दुरलब होना आपका सही एंसर है दी नमबर आपका बिल्कुँ सही धनोस्टंकार में कौनसी संदी है धनोस्टंकार में कौनसी संदी है बताईए जल्दी से चेंड करिए धनोस्टंकार में कौनसी संदी है अच्छा कॉस्चन है सबी लोग बताएंगे और एक बार जल्दी से लाइक भी कर देंगे धनोस्टंकार में संदी बताना है बिसर्ग ह बेंजन है दीर्ग है या फिर यान संदी है बताएं रमेश कुमार जी रादिका मौर जी नीतू गुपता जी धनुस्टंकार उत्तर क्या हो यार शवी लोगों ने उत्तर मिलकर के बताएं कि सर बिशर गिशंदी लगा दो ये नमबर आपका सही है स्वागत का संदी विच्छेद क्या है बासट नमबर के कॉस्चन में स्वागत का संदी विच्छेद बताना है सूधन आगत स्वाधन आगत स्वाधन आगत या फिर स्वाधन गत तो स्वागत का सही संदी विच्छेद आपको चैन करना है 62 नमबर के question में आपको बताना है और आपका right answer स्वागत का संदी बिच्छेट चैन करिए जल्दीशे और आपका right answer हो जाएगा यह नमबर यानि की सूधन आगत यह आपका बिल्कु सही है सूधन आगत आपका right answer है नांगरी लिपी सुधार समीती के संयोजग कोंते नांगरी लिपी सुधार समीती के संयोजग बताना है आचार नरेंदर देो थे काका कालेलकर भारतेंदो या फिर बाबु स्याम सुंदरदाश रितेस मौर जी बताइए शबीता कनोजिया जी 63 नमबर के question में नांगरी लिपी सुधार समीती के संयोजग कोंते एक अच्चा question पूचा गया और सबी को पता है एक question पूचा जाता है बार बार कि सर काका कालेलकर थे कोंते काका कालेलकर बी नमबर आपका correct है काका कालेलकर राइट answer है देवनांगरी लिपी है बताओ कैसी है वरनात्मक है चित्रात्मक है भावात्मक है अक्षरात्मक है देवनांगरी लिपी कैसी है चौसरक नमबर के क्वेस्चन में देवनांगरी लिपी बताने आपको कैसी है किस प्रकार की लिपी मानी जाती है और आपका उत्तर जा रहा है कि सर अक्षरात्मक है यानि D नमबर आपका बिलकु सही है 65 का शही उत्तर आपको चैन करना है हिमहास गद्यकाब के लेकक कौन है 65 नमबर का क्वेस्चन और आपका सही अंसर जारा की सर हिमहास गद्यकाब के जो लेकक है गो लेकक है राम बिलास सर्मा यानि कि आपका जो बी नमबर है राम बिलास सर्मा ये बिल्कुस सही है राम बिलास सर्मा है कि राम कुमार बर्मा है बताए ये 65 नंबर का question कौन है जल्दी से बताओ तो हे महास ये राम कुमार बर्मा की है दोस्तो ये नंबर आपका सही होगा ये नंबर राम कुमार बर्मा की ठीक है रामकुमार बर्मा की है ये ए महास की रचना का रामकुमार बर्मा ठीक है ये नंबर सही होगा इसका देखो लाइन से भी लगा दिया सब में अगला देखो सेलानी की डाइरी इसके लेका कौन है सेलानी की डाइरी सेलानी की डाइरी बताइए जल्दी से शेलानी की डायरी बताना है जल्दी से बताईए और आपका 66 नंबर का question जा रहा है 66 में आपको बताना है पुत्तर क्या हो रहा है यहां पर पुत्तर बताईए शेलानी की डायरी 66 नंबर का question पुत्तर चला गया कि सर राजेंद्र अवस्ती शेलानी की डायरी की क्या हो गई अवस्ता हो गई अवस्ता तो अवस्ती बी नंबर आपका correct answer हो जाएगा अगले option पर जाएंगे चीडों पर चांदनी की रचनाकार कौन है चीडों पर चांदनी इसके रचनाकार कौन है शबी लोग बताएंगे राइट answer चैन करना है चीडों पर चांदनी कैसी लगती है बताईए चीडों पर चांदनी सत्य द्यों परिवराजयाक राम निर्मल वर्मा यस्पाल या फिर अग्गे चैन करिए जल्दी से और सभी का answer जा रहा है कि सर 67 नंबर में चीडों पर चांदनी जो है निर्मल निर्मल लगती है तो निर्मल वर्मा बी नंबर आपका करेक्ट है गोरी नजरों में हम यात्रा विर्तांत की रचना कार कौन है आज किलास हो रही ये 10 बजे लेट हो गए थोड़ा सा कुछ काम से गयते लेट हो गए इसलिए किलास अपनी 10 बजे हो रही बाकी 9 बजे ही होती है रोज ठीक है गोरी नजरों में हम बताइए गोरी नजरों में हम बताएं 68 नंबर ये अपन ने याद भी किया था ट्रिक से भी याद किया था कि सर गोरी के नजरों में हम नाचवे गए हैं गोरी के नजरों में हम नाचवे गए हैं नाचवे गए तो प्रभाकर माचवे सी नंबर प्रभाकर माचबे आपका राइट आंसर है टुकड़े टुकड़े दास्तान आत्म कथा के लेखक कौन है टुकड़े टुकड़े दास्तान डाक्टर नगेंदर है ठीक है अमरत लाल लांगर है रामबिलास सर्मा है या फिर इनमेसी कोई नहीं जल्दी से बताइए जिन भी सात्यों को एड़ी सल लेना है वो सभी साती एड़ी सल ले सकते हैं ठीक है पंदरा सो में बारा महिने का कोर्स है और दोस्तों आपके लिए पंदरा तारीक से पंदरा अप्रेल से निव बैच स्टार्ड हो रहा है पंदरा अप्रेल से निव बैच स्टार्ड है ठी टुकडे टुकडे बुले एक टुकडे टुकडे मिल जाए अमरत के बुले एक टुकडे ही मिल जाता सर अमरत का ठीक है दोहरा आवी साप आत्म कता के लेका कौन है सत्रा नंबर का क्वेस्चन सत्र नंबर का क्वेस्चन है मोहिद जी बताईए दोहरा आवी साप इसके रचन कार कौन हैं बताएं शबी लोग बताएंगे लाइक करना है किलास का टाइम तो नौ बजे ही रहेगा भाईया रितेस जी दोहरा अवी साप आत्म कता के लेका कौन है बरसों से नौ बजे चल लई है और बरसों से ही चलेगी है ना सेहसर की किलास नहीं होगी इसलिए तो हमने दस बजे ले ली आज लेट हो गएते हमने कि ले लो भाई है ना किलास है कुछ नौलेज आपको भी मिल जाएगा दोहरा अवी साप बोलिसर कौसल्या माता को दोहरा अवी साप मिला एक तो राम को बनवास हो गया दूसरा यहाँ पर दसरजी की मृत्यू भी हो गई दोहरा अवी साप कौसल्या वेसंत्री तो दोहरा अवी साप कौसल्या वेसंत्री की आत्मकता है बी नमबर आपका सई है रहवंत गिरी रास के रचेता कोन है एकत्तर नमबर का क्वेस्चन है रहवंत गिरी रास सभी लोग बताएंगे अच्छा सा क्वेस्चन है रहवंत गिरी र बहुती बढ़ी यह question है रहाबन्तिगरी रास की रचनाकार 71 number का question है वो लिशनर रहाबन्तिगरी पर हमें विजय प्राप्त करनी है विजय तो विजय से क्या बनेगा विज़य सेंसूरी D number आपका विज़य सेंसूरी बिलकुँ सही है D number राइट अंसर होगा हिंदी नवरतन की रचनाकार कौन है? 72 नंबर का question है मिस्रवंदू है? अचार सुकले हैं, ग्रियर्सन है या फिर राम कुमार बर्मा है? हिंदी नवरतन की रचनाकार कौन है? जल्दी से चैन करिए बलराम यादाओ जी बताएं बिंदू लता जी, जस्मेल जी, कमला कांत जी सभी लोग बताएंगे हिंदी नवरतन की रचनाकार कौन है? और आपका उत्तर जारा की सर मिस्रवंदू लगा दो ये नमबर आपका राइट आंसर लगा दो मिस्रबंदू सही है हिंदी नवरतने की रचना कार कौन है मिस्रबंदू ये नमबर सही है साहित्या लोचन इनमे से किसकी किरती है साहित्या लोचन किसकी किर्ती है जारी परसाद दुबेदी की रामचन शुकली की सियाम सुन्दर दास की आपे डाक्तर नगेंदर की बताओ नीरज सरमा जी जल्दी से बताना लाइक कर दो और सभी साती 1910 इसका रचना काल है साहित्या लोचन में से किसकी किर्ती माने जाती है तेहित्तर नंबर का क्वेस्चन है विकास बाटी जी बताइए और सभी लोग चैन कर रहे हैं कि सर तेहित्तर नंबर में आप लगा दो साहित्या लोचन सी नंबर जनता जनारदन सी की तरफ जा रही श्याम सुंदरदास साहित के लोचन बड़े सुंदर हैं बोली सर साहित के लोचन कैसे हैं? सुंदर नई कभिता का आत्मे संगर्स इसके लेका कौन है? चोहतर नंबर का क्वेस्चन ए अनुपम जी बताएं नई कभिता का आतम संगर्स की रचनाकार कोन मान जाते प्रेमचंद हैं जह संकर बीटा का आतम संगर्स करते करते मुक्ती मिल गई नई कविता को आत्म संगर्श करते क्या मिल गई मुक्ती मिल गई मुक्ती किसको नई कविता को तो क्या मिल गई मुक्ती तो मुक्ती से क्या हो जाएगा मुक्ती बोध गजानन मादाव मुक्ती बोध शी नंबर आपका बिलकु सही है उनीस सो सत्रा में इनका जन्म हुआ था मुक्ति बोद जी का प्रिसाद के किस नाटक का कथानक बोद्धों के पतन का माना जाता है ये शबी लोग बताएंगे प्रशन किरमांग पचत्तर नंबर द्रोप सौमनी करण्वाला रास्थ्री या फिर विसाओ प्रिसाद के किस नाटक का कथाना बोद्धों के पतन का माना जाता है प्चत्तर नंबर का क्वेस्चन है ये पिरसाद के सारे के सारे अंदरुप सौमनी है करणौला रास्त्री है विसाख है और आपका सीधा अंसर जा रहा है कि सर पिरसाद के विसाख विसाख यानि दी नमबर विसाख का जो कतानक है वो बोद्दों की पतन का माना जाता है दी नमबर आपका बिल्कु सही हो जाए दिव्यानी का कहना नाटक के नाटक कार कौन है दिव्यानी का कहना क्या है दिव्यानी का कहना बताईए जल्दी से चैन करिए फटापट से दिव्यानी का कहना क्या है सबी लोग बताएंगे दिव्यानी का कहना क्या है चैन करना जल्दी जल्दी से बताना है और वो लिस्तर देवियानी का कहना है कि रमेश पक्षी को छोड़ दो देवियानी का कहना है कि रमेश पक्षी को छोड़ दो पक्षी को छोड़ दो है ना तो रमेश बक्षी रमेश बक्षी ये नमबर आपका सही है दिवियानी का कहना की रमेश बक्षी को छोड़ दो ये नमबर आपका सही है रश्नारजुन युद्ध की रचनाकार कौन है माखलाज चुत्रवेदी है रच्मी नारण मिस्ने रमेश बक्षी या फिर सुरेंद्र बर्मा है 77 नमबर का कॉस्चन है 77 नमबर की कॉस्चन में आपको बताना है क्रश्नारजुन युद्ध की रचनाकार कौन है अच्छा कॉस्चन है नीरज सर्मा जी रजनी बाला जी अजय जी कमला कांत जी रानी दीक्षित जी 77 नमबर के question में क्रशनार जोन योत्य के रचनाकार कौन है एक बड़िया सा question पूछा गया और आपका उत्तर है कि सर्माखनलाज चुत्रवेदी ये नमबर आपका बिल्कु सही है ये नमबर right answer है कामाईनी को छायाबाद का उपनिसद किसने कहा है जल्दी से chain करिए और कामाईनी के बारे में पता है जैसंकर पिरसाद का महा का बिमाना जाता है एक बड़िया सा question पूछा गया कामाईनी को छायाबाद का उपनिसद किसने कहा और आपका उत्तर जा रहा है ठत्तर नमबर की question में क्या जा रहा है कि सर आपने जो बताया वो सान्ती प्रिय दुवेदी ने कहा है ये ठीक है क्योंकि उपनिसद पढ़ने से हमें सान्ती मिलती है C नमबर correct answer है चायाबाद को चित्रभासा सैली किसने कहा 89 नमबर का question है चायाबाद को चित्रभासा सैली किसने कहा है एक अच्छा question पूछा गया लाइक कर देना सभी को आचार सुकल ने रामकुमार बर्मा ने, रामबिला सर्मा ने हजारी प्रिसाद दुवेदी ने 89 नमबर का question है चायाबाद को चित्रभासा सैली किसने कहा है चेन करें और बहुत ही बड़िया ये question है कि सर्चायाबाद को जो चित्रभासा सैली कहा है वो कहा है आचार रामचन सुकल ने ठीक है ये नमबर आपका correct तो right answer हो जाएगा आचार सुकल आपका बिलको सही है जंजीरें और दीवारें संसमरण के रचनाकार कौन है असी नमबर का question है जंजीरें और दीवारें रितेस मौर जी बताइए विजय चोहां जी जिन भी सात्योंने एड़िशन नहीं दिया अभी एड़िशन लेले पटापट से पंद्रा तारीक से हिंदी साहित का नया बेच हिंदी भासा से स्टार्ट करने वाले है ठीक है तो जंजीरें और दीवारें संसमरण के रचनाकार कौन है असी नमबर का question आपसे पूचा गया है बहुत ही बड़िया question है और आपको पताएगी सरम ब्रक्ष की ब्रक्ष की क्या बनाएंगे जंजीरें और दीवारें बनाएंगे बी नमबर आपका correct है इस मिड्थी की रेखाएं संसमरणातमक रेखा चितर किसका है स्रीराम सरमा का महाधेवी वर्मा का जंगल के जीव या फिर बे जीते कैसे है चेंड कर ये इस मिड्थी की रेखाएं संस मरनात्मक रेखा चित्र एक इसका है और 81 का आपका सीधा अंसर जारा कि सर महादेवी बर्मा लगा दो B नमबर आपका सही नमबर लगा दो B नमबर राइट अंसर है विभावरी सब्द किस पिरकार का है 82 नमबर में विभावरी बताइए जन्दी से इस मिर्ति की रेखाए हो गई विभावरी सब्द किस पिरकार का है तदवाव है तदसम है देशज है या फिर बिदेशज है 82 नमबर का क्वेस्चन विभावरी सब्द बताना है शबी लोग बताएंगे मनप्रीत जी राइट अंसर चैन करना है पंद्रा सो में बारा महीने दोस्तो आप हिंदी साइट पढ़ सकते हैं तो जिनको भी करना है शेल्फो इस्टडी किलासेस ठीक है शेल्फ इस्टडी किलासेस दोस्तो आप डाउनलोड कर सकते हैं विभावरी सब्द किस पिरकार का है 82 नमबर का question तत्सम यानि B नमबर आपका सही हो जाएगा किसका त्याग नहीं किया जाए के लिए एक सब्द क्या है आत्याग भी तरागी या परिहार या फिर आ निर्बचनी है बताओ जिसका त्याग नहीं किया जाए 83 नंबर का question है उससे क्या कहेंगे एक सब्द में बताना है बताइए आरूसी मीना जी रंजीता पटेल जी 83 नंबर का question जितने भी हमारे साथी है TGT PGT वाले साथी है LT grade वाले साथी है Master Kader वाले जितने भी हमारे साथी है जिसका त्याग नहीं किया जाए उसके लिए एक सब्द क्या आपारी हार C number C number आपका साइए नई कविता सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया 84 नंबर का question है नई कविता सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया एक question पूछा गया अंकीता बर्मा जी अनुच ठाकोर जी बताईए प्रीती जी ये जो किलास हो रहे है ये नौ बजे रात में होती है दोस्तों सेल्फ इस्टेडी ग्रासिस में रोज आज लेट है ठीक है नई कविता सब्देका सबसे पहले प्रियोग किस ने किया है ये क्वेस्चन पूछा ग बताया है अनूप जी बिजय जी पलविंदर जी आरादना जी बहुत बढ़िया संबेदन आतमक ज्यान और ग्यान आतमक समच संबेदन सूत्र का प्रियोगता कौन है विजय दे ऊनारान साही घजान audio मुक्ति ज़ाम सुनतल में संब met me ज्यानग ज्यान आतमक संबेदन सू प्रियोगता कौन है शोबा पांडे जी बताइए सीमा जी बताए रानी दीख्षित जी अमिता जी क्या हो जाएगा और प्रियोगबाद प्लस नई कविता नहीं नीतू जी प्रियोगबाद सब्द का प्रियोग किया था किसने नंदुलारे बाच कोई ने प्रियोगबाद के प्रियोग अगे ने किया था, लेकर नई कविता की प्रवर्तक कोन माने जाते हैं, बताईब, संबेद नात्मक ज्यान, तो यहाँ पर 85 नम्बर का क्वेस्चन है, 85 में आपका उत्तर हो जाएगा, क्या हो रहा है 85 का, कि सर, ये संबेद नात्मक ज्यान, और ज्यान अत्मक प्रियोकता माने जाते हैं, वो माने जाते हैं कौन, प्रियोकता पूचा गया, तो गजाणनमादा मुक्ती बोध, ठीक है, ये आपका बिलकुल सही है, यानि B नंबर आपने, जिन्हों ने लिदागाया है, उनका अंसर सही हो जाता है, व्योम केश दर्वेश के रचना कार question है पताईए जियोत्सना जी राकी जी सबी लोग बताएं आंसर चेन करना है और लाइक कर देना है जल्दी से 86 नंबर का question है 86 ब्योम के इस दर्वेश बता दिया आपने किसर विश्वनात्र पाठी ब्योम मतला हुता आकास और आकास तो विश्व में फैला है विश्व में तो विश्वनात्र पाठी बी नंबर आपका correct answer है बट ब्रक्ष की चाया में जीवनी की रचनाकार कौन है बट ब्रक्ष की चाया में और एक बट पीपल निबंद है किसका दिनकर जी का बट पीपल बट पीपल निबंद किसका है दिनकर का लेकिन बट ब्रक्ष की चाया में जीवनी की रचनाकार कौन है ये question आपसे पूचा गया है बताइए रजनी जी रमेश दीक्षिच जी अजय जी बंदना जी सौनी ल सदा चार का तावीज इसके रचनाकार कौन है अपने आज ही पढ़ाता सदा चार का तावीज ये निबंद है और निबंद किसका है बताओ पलविंदर जी अंकिता जी बताएं बीरेंदर जी बीरेंदर कुमार जी पूजा जी सबी लोग बताएंगे सदा चार की तावीज इसके रचनाकार कौन है? आंसर बताना है 88 नमबर का question है पुर आपका सीधा आंसर जारा किसर सदाचार का तावीर यानि की हरी संकर परसाई D नमबर आपका बिल्कुँ सही हरी संकर परसाई आपका राइट आंसर है D नमबर सही है हिंदी का मौन्टेन किसे कहा जाता है हिंदी का मौन्टेन 89 नमबर का question है बारतेंदु को महावी परसाद दुवेदी बालकन बट्ट सदा सुकलाल हिंदी का मौन्टेन किसे कहा जाता है एक question पूछा गया सुईता जी बताईए शबी लोग बताएंगी रासिद जी, कुरेशी, रतिपाल जी, धिनिर्स जी. बताओ, इंदी का मॉंटेन, पढ़ा था आपने, 89 नमबर का question, और आपको पता है कि सर मॉंटेन, मेंटेन करना पढ़ता है, काई का, बाल का मेंटेन, बाल का तो बाल करन भठा थे, स्टी नंबर, मेंटेन करना पड़ता है, राही मासुम रजा के किस उपन्यास में, गाजी पुर, गाजी पुर जिला के गंगोली गाओं के सिया मुसल्मानों, सिया मुसल्मानों के जीवन का यथार्थ चित्रन किया गया है, यानि कि राही मासुम रजा का वो कौन सा उपन्य पन्यास है ये बताना है प्रीती जी बताइए 90 नंबर का क्वेश्चन है राज रानी जी बंदना जी रीता कांत जी 90 नंबर के क्वेश्चन में 90 नंबर का क्वेश्चन में है और आपका उत्तर हो राय की सर वो राही मासूम रजा का वो पन्यास है आधा गाउं आधा गाउं आपका राइट आंसर है 20 में साहिनी ने अपने किसो पन्यास में 1947 सीजबी 1947 सीजबी के मार्च अपरेल में हुए 20 सांपरदाइक दंगे 20 सांपरदाइक दंगे की 5 दिनों की कहानी प्रस्तुत की है 91 नंबर का क्वेस्जन है तमस में जरों के कडिया मैयादास की मारी 91 नंबर की क्वेस्जन में बताना है सबी लोग बताएंगे 20 साहिनी का वो पन्यास कौनसा है जो भारत विभाजन पर आधारते सीधा क्वेस्जन ये है दीपीका जी और 91 नंबर का क्वेस्जन में उत्तर चला जाता की सर तमस ये भारत विभाजन पर आधारत है कलापी के रचनाकार कौन है 92 नंबर का क्वेस्जन है रवेंद भिरमर जी के अलास बाचपेई जी है नरेश जी है RC पर साथ से हैं कलापी के रचनाकार ये कलापी कई बार पूचा गया है सभी लोग बताएंगे कलापी के रचनाकार कौन है अच्चा क्वेस्जन है और आपका उत्तर जा रहागी सर कलापी के जो रचनाकार है वो रचनाकार है RC पर साथ कौन है RC पर साथ से है D नमबर आपका RC प्रसाद से बिलको सही है कलापी की रचनाकार RC प्रसाद ठीक है D नमबर 92 नमबर की question में D नमबर आपका बिलको सही answer है Next देख लेते हैं 93 नमबर का question है A कभीता के A कभीता पूचा है आपसे बताओ A कभीता के प्रवर्तक कौन है आ कभीता की प्रवर्टक कौन है? सतीस कुमार जी अर्पना जी बताएं और आ कभीता आपसे पूँचा गया 93 नंबर का क्वेस्चन पूचा गया बहुत ही बड़िया क्वेस्चन है आ कभीता की प्रवर्टक कौन है? आ कभिता की प्रवर्तक आपसे पूचा गया है और आपका उत्तर जारा की सर आ कभिता पूचा है तो आ से हो जाएगा क्या रिंकी बर्मा जी बिल्कु राइट अंसर कमला कांद जी डी नहीं ए ए यानिकी जगदीश चत्रवेदी आ कविता की प्रवर्ट तक जगदीश चत्रवेदी हैं ये नमबर आपका बिल्कु सही है शुन्दर विसेशन सब्द की उत्मा वस्ता क्या होगी सुन्दर की बताना है सुन्दर विसेशन सब्द की उत्मा वस्ता क्या होगी क्या होगी 94 नमबर की क्वेश्चन में और सभी लोगों का अंसर आ रहा है सुन्दर तम बहुत बढ़िया सुन्दर की होती है सुन्दर तम यानि की C नंबर बहुत बड़ी आंसर कौनसा कामदेव का परयाय नहीं है कामदेव का परयाय नहीं है पूछाओ अंपरकास जी बताइए 37 जी हरेका जी कामदेव का परयाय कौनसा नहीं है 95 नंबर में question पूछा गया सेर भी कर दो अपने मित्रों को दोस्तो कौनसा कामदेव का परयाय नहीं है रजिनी जी बताइए निभी पाठिक जी Self Study Classes का एप डाउनलूट कर ले जिन भी सातियों को एड़वीसर लेना है वो सभी साती एड़वीसर ले सकते हैं में कामदेव का परयाय नहीं है यह 95 नमबर का question में आपसे पूछा गया और आपका उत्तरे की सार अरबिंद नहीं है बताओ 96 नमबर के question में कौन आपका सही आंसर हो जाएगा चरयापद के रचनाकार कौन है 96 नमबर के question में और आपका उत्तर जा रहा है चरयापद के जो रचनाकार है वो रचनाकार है कौन है चरयापद चरयापद 96 नमबर लाइप करिए शबी शाती और आपका answer चला गया एक इतरफ सबरपा आपका सही हो जाएगा चरयापद के रचनाकार सबरपा माने जाते दोस्तों ये नमबर आपका सही अपरणस का भाववूती किसे माना जाता है अपरणस का भाववूती बताएंगे सबी लोग और एक बार जल्दी से like करते हुए share करें सबी साती share करें जल्दी से अपरणस का भाववूती पूचा गया है सरब जोज जी अरपना जी रमा जी अजय जी सुमन जी बताएं रतीपाल जी और अपरणस का भाववूती किसे माना जाता है 97 नमबर के question में 97 में पूचा है कि सर पुस्पदंत लगा दो यानि कि B नमबर लगा दो B नमबर सही अबरणस का भाववूती पूच्पदंत को कहा जाता है B नमबर राइट है रासो सब्द की उत्पत्ती रसायन से किसने मानी है रसायन से किसने मानी गारसदा तासी रोडा कवी, रामचन सुक्लिया, पंडेथर, पिरसास सास्त्री अंठानवे नंबर के question में बताना है रासो सब्द की उत्पत्ती, रसायन से मानने वाले जो विद्वान है वो विद्वान कौन है? वो विद्वान का नाम आपको बताना है रसायन से चैन करिए सबी साती self-study glasses का app डाउनलोड कर लिए जिन भी सात्यों को टिर्की नोट्स मंगवाना हिंदी सायत के वो नोट्स मंगवा सकते हैं अंठानवे नंबर के question में आपका उत्तर है C यानि रामचन सुक्लिया C नंबर रामचन सुक्लिया रासो सब्द की उत्पत्ती रसायन से मानी है दोस्तो C नंबर करेक्ट है चंद सास्त्र के प्रनेता आचार कौन है 99 नंबर लखबिंदर जी बताइए चंद सास्त्र के प्रनेता आचार कौन माने जाते हैं पतंजरी हैं पिंगल है पाड़नी है या फिर मनु है चंद सास्त्र के प्रणेता आचार बताना है और उत्तर जारा है 99 नमबर में कि सर्फ पिंगल लगा दो पिंगल लगा दो बी नमबर लगा दो पिंगल आपका सई है पिंगल अचार पिंगल मात्रा क्रम की द्रश्टी से दोहा की ठीक विपरीद विपरीद पढ़ता है कौनसा पढ़ता है ठीक विपरीद वाला कौनसा है मात्रा क्रम की द्रश्टी से पूछा गया स्वानमबर का question है दोहा की ठीक विप्रीत कौन सा है रेखा जी बताईए अर्चना जी रमा जी विभूती जी जिनको भी बताना सबी लोग बताएंगे स्वानू केम जी लाइक कर दीजे सबी साती सेयर भी कर दीजे अपने मित्रों तक ठीक है पंद्रा अप्रेल से न्यू बेच इस्टार्ड हो रहा है दोस्तों जिनको भी अड़वी साती अड़वी साती अड़वी साती ले सकते हैं का प्रिथम कभी माना है शाली बद्र शूरी इनकी रचना कौनसी है एक नार्मल कोस्चन आपसे पूछा गया और बहुत ही बढ़िया कोस्चन है कि सर भरतेस और बाहुवली रास यानि कि आपका जो बी नंबर है वो बी नंबर बिलकुँ सही आंसर है ठीक है बी नंबर आपका राइट आंसर है पादवनी का उच्चान स्थान क्या है पादवनी का उच्चान स्थान दंत है ओस्ट है मूर्धन है या पिर कंट है बताइए प्रश्न किरमांग दो पादवनी का उच्चानिस्थान आपको चाहिन करना, मायाराम जी बताइए बंद्रा जी, सिमर पाल जी, शभी लोग बताएंगे बहुत बढ़िया तो यहाँ पर पादवनी का उच्चानिस्थान बताना और आपका राइटांसर जा रहा है कि सर जो पाधनी है कि यानि B-nambar वुस्ट है आपका सही हो जाएगा B-nambar आपका right answer है संतिकाब नाम किस ने दिया है बताओ संतिकाब नाम किस ने दिया एक question आ चुका है संतिकाब नाम किस ने दिया सभी लोग بتाएं कि संतिकाब नाम किस ने दिया चार सुबले ने दिया राहुल सांक्रित्याइन ने दिया रामकुमार बर्मा ने दिया या फिर हजारी पर साथ दुवेदी ने किस ने दिया उत्तर जा रहा है कि सर शंतिकाब जो नाम दिया है वो दिया है रामकुमार बर्मा ने रामकुमार यानि आपका उत्तर C नंबर बिलको सही है C नंबर आपका राइट आंसर है पैरों तले की जमीन नाटक किसका है मोहन राकिस सुरेंद बर्मा भीस में साहिनी या पेर बिनोद रस्तोगी पैरों तले की जमीन पूजा देबी जी बताइए अनुज ठाकुर जी रासित को रैसी जी प्रशने के नंबर का क्वेस्चन है पैरों तले की जमीन नाटक एक किसका माना जाता है किसका माना जाता है शंदीब बिसकर्मा जी पैरों तले की जमीन और आपका राइट आंसर हो गया कि सर मोहन राकेश के पैरों तले की जमीन खिसक गई किसके मोहन राकेश के पैरों तले की जमीन खिसक गई ये नमबर जनताज नारदन बिल्कु सही जा रही है कूप मंडूक होना मोहाबरे का सही अर्थ क्या है पांच नमबर का क्वेस्चन है किस मोहाबरे का अर्थ क्या है घर में ही रहना कुईये में गिरना अतियंते सीमित ग्यान होना या फिर मूर्ख होना कूप मंडूक होना मोहाबरे का सही अर्थ बताना है पांच नंबर का क्वेस्चन है पांच नंबर की क्वेस्चन में बताना है और जंताज नार्दन काँजारी जनतजनारदन C की तरह बहुत बड़िया अतियंतिश्रीमित ग्यान होना C number करेक्ट अंसर निम्न मैं से किस उपन्यास का कथानक किस उपन्यास का कथानक दोस्तो भारत पाग विभाजन पर आधारित है बताना है बताओ भारत विभाजन पर आधारित है जूटा सच तमस ये नहीं है पूचा सुरी एक क्वेस्चन पहले भी पढ़ चुके हैं कि किस्प पन्यास का कतानक भारत पाक विभाजन पर आधारित नहीं है नहीं है पूचा है चैनमबर के क्वेस्चन में तो ये क्वेस्चन तो अ मी नहीं हैं D.N. ach वत्तर आपका यहां पर क्या हो जा रहा है जंएंड्र का पहला कहानी संगर आपकाnant फासी कहा नी संगरा ये भी पूचा जाता है अर्चना जी स्रीवास्ट रूब और आपका उत्तर जा राहे हैं कि sir 7 नंबर में आपका उत्तर है 1929 1939 ये भी आपका 1129 यानि कि B नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा 1939 हो जाएगा गरीबों को बस्तर दो बाक में कारक है आठ नमबर का question कौन सा कारक है करण है अपादान है संप्रदान है या फिर कर्म कारक है गरीबों को बस्तर दो कौन सा कारक है अमन जी बताईए शुनीता जी राइट अंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सेयर कर दीजिए सबी साथ ये गरीबों को बस्तर दो बाक में कौन सा कारक है आठ नमबर का question आप से पूछा गया है और आपने उत्तर बता दिया जंता जनार्दन ने कि सर यहाँ पर अपादान कारक है अपादान कारक है गरीबों को बस्तर दो संप्रदान है क्या क्या पादान है कंफर्म कर लो सबी लोग बसमांकूर रचना के लेका कौन है जल्दी से बताईए बसमांकूर के रचनाकार कौन है बसमांकूर बताईए बसमांकूर नमबर का question पूछा गया है शबी लोग बताएंगे राइट अंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर नौ नमबर का question है बहुत ही बड़िया question पूछा गया आपसे शेन करिए जल्दी से बसमांकूर है किसकी नागर जुन की रचना है यह नमबर आपका बिल्कू सही हो जाएगा यह जुनों ने लगाया है उनका अंसर बिल्कू सही है यह बालों का अंसर सही माना जाएगा ठीक है तो आपका उत्तर यहाँ पर क्या हो जाएगा नागर जुन भसमांकूर नौ नमबर में या रुरागी चित्तिकी गत्यु समझे नहीं कोई इपताना है जल्दी से बताइए प्रशनक्रमांकूर आपका 10 नमबर है 10 का उत्तर आपको चेन करना है बताएं पटापट से बताना है राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा बहुत यह अच्छा क्वेस्चन है 10 नंबर की क्वेस्चन में लाइक कर दीजे सभी साती बताएए सभी लोग बताएंगे यहाँ पर यहाँ अनुरागी चित्तिकी यहाँ पर कौन सा अंसर हो जाएगा जग्दी से बताएए तो बिल्कु सही अंसर आप लोगों ने बताए कि सर यहाँ पर संप्रदान काराखी होगा अपादान नहीं होगा यानि कि आपका जो यहाँ पर C नंबर है वो बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट बताना है दस नंबर के कौस्चन में 10 का अंसर क्या हो जाएगा 10 का सभी लोग बताएं 10 नंबर का कौस्चन आपसे पूछा गया है राइट अंसर हो जाएगा कि सर यह बिरोधा बास है बी नमबर आपका बिल्कु सही है भारतेंदु अरेश्चंद ने हिंदी का प्रतम मौलिक नाटक किसे माना है मौलिक नाटक बताना है तो भारतेंदु अरेश्चंद ने हिंदी का प्रतम मौलिक नाटक किसे माना है ये आपको बताना है चैन करना है बिल्कु सही है, 11 नंबर का question है, सभी लोग बताईए, है ना, बिल्कु सही है, संपरदान کسी को कुछ देने के लिए, संपरदान को के लिए, है ना, आपन पड़ते ना संप्रदान को के लिए यानि कि किसी को कुछ देने के लिए जब दोस्तों प्रियोग होता है तो बहाँ पर संप्रदान कारक होता है भारतेंद वरिश्चंद ने हिंदी का प्रता मौलेक नाटक के से माना है 11 नंबर के क्वेस्चन में आप से पूछा गया है और आपका उत्तर हो जाएगा कि सरोस्तों माना है नहोस को ये नंबर आपका बिलको सही हो जाएगा ये नंबर आचार रामचन शुक्र ने हिंदी का स्टील के से कहा है अच्छा क्वेस्चन है सभी लोग बताओ जल्दी से और एक बार जल्दी से लाइक भी कर दो फटापड से से शेयर भी कर देना अपने सबी सात्यों को बताएं जल्दी जल्दी से फटापड से बारा नंबर का क्वेस्चन है बारा नंबर के क्वेस्चन में आपको बताना है बारा नंबर है ना ब्रक्ष से पत्ते गिरते अगर होता है ना तो वो अलग होने के लिए होता यहाँ पर देने के लिए है वाचार रामचन सुग ने हिंदी का स्टील पूचा है तो इस्टील के बाल लगवाना है बाल तो बालकन भट बी नमबर आपका सही हो जाएगा नेक्स दे को जंगल का परियाबाची नहीं है पूंचाए तेरा नंबर का क्वेस्चन सभी लोग बताए जंता जनारदन कहां जा रही है तेरा नंबर के क्वेस्चन में जंगल का परियाबाची नहीं है तो क्या नहीं है बताओ शही आंसर चेन करना है बताएं विजय गुपता जी जंगल का प्रयाब आची कौन सा नहीं है बन है, कानन है, अरंड है, बगीचा भी है क्या बताओ, चार नंबर है चार नंबर में जनता जनार्दन कहां जा रही है जनता जनारदन एकमत है और एकमत है डी की तरब बहुत बढ़िया डी नमबर भिल्कु सही है सूच बस्तू की सूचना देने बाले को क्या कहते हैं 14 नमबर का कौश्चन और इतना अच्छा कौश्चन आप से पूचा गया कि आप लोग बिलकुल सही उत्तर बताओगे देखते हैं जनता जनारदन कहा कहा टक रही है रीना मंडियाल जी छोटे लाले आदो जी बताइए मंजू लोदी जी बताएं पूरम जी राइट आंसर क्या है यहाँ पर रंजना जी अनामिका राय जी कुछ बस्तू की सूचना देने बाले को जनता जनारदन कुछ C की तरब जा रहा हैं कुछ D की तरब जा रहा हैं बहुत बढ़िया यही तो गड़बड़ होता है अपनी क्लास में कुछ एक ही तरब भी जा रहा है बीस्कंबग बोल लहें कुछ पहचूली का बोल ले हैं और कुछ बोल ले हैं अर्थोप छेपक है ना लेकिन आपका उत्तर जा रहा है कहा की तरह सूच बस्तू की सूचना देने बाले को कहा जाता है अर्थोप छेपक यानि की D नंबर D नंबर जिनोंने बताया है जनता जनारदन शही हो जाएगा ठीक है हिंदी की प्रतम सूच बस्तू का आप कहा गया सूच बस्तू की ठीक है तो हिंदी की प्रतम वेग्यानिक कहानी कौनसी है आज ही पड़ा था आपने उसके रचनाकार भी आपको बताना है जल्दी से सबीम हरत आइंगे अन्सर चैन करना है लाइक कर देना है राकेश्यादो जी सभी लोग बताएंगे लाइक कर दो सभी साथ इंपलब ही हिंदी नार्दन चंद्र लोग की आत्रा रचनाकार कौन है ये भी आपको बताना है ये नमबर तो आपका correct answer हो गया हिंदी कभियों का प्रतम ब्रत्य संग्रहकार कौन है सोला नमबर का question है बहुती बढ़िया question पूचा गया है यहाँ पर सेर भी कर दिया करें सभी साथी like भी कर दिया करें हिंदी कभियों का प्रतम ब्रत्य संग्रहकार कौन है एक आचान सा और दोस्तो बढ़िया सा question आपसे पूचा गया है सभी लोग बताएंगे हिंदी कवियों का प्रतम bhrattys andere के कौन है। कौश्चन में और शभी का अंसर जा रहा है किसर बोड़ के सेयो जरूच की रचना की थी और कभी की थी सेयो उसे हिरोच की रचना यह भी बताएई जल्दी से यह प्रतम ब्रत्य संग्राइकार माने जाते हैं ठीक है वीरेंद्र पटेल जी बहुत बढ़ी आप कौन सा अच्छाप का कभी नहीं है अच्छाप का कभी कौन सा नहीं है 17 नंबर की question में बताना है आपको सूर्दास, नंददास, तुलसी दास या फिर परमाननददास तो हमारे जितने भी साती हैं जिन्होंने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया है वो सभी साती एप को डाउनलोड कर लें लाइब किलास और लाइब दोस्तों न्यू बैच स्टार्ड हो रहा है 15 तारीक से 15 अप्रेल से नया बैच यानि कि हिंदी भासा से शुरुआस से आपको पढ़ाय जाएगा पंजाब मास्टर केडर वाले हमारे साती अर्च आपका कभी नहीं है 17 नंबर के question में आपको chain करना है 17 नंबर के question में आपका उत्तर यहां पर क्या हो जाएगा जल्दी से बताओ 17 नंबर में बताइए और उत्तर हो जाएगा आपका किसर तुरिसी दास लगा दो C नंबर लगा दो हैनाश चाप का कभी नहीं है सुर्दास है नंदास है पर्मानंदास है तुरिसी दास नहीं है यानि C आपका correct answer है कौन सा सब्द तुर्की भासा का है तुर्की भासा का सब्द कौन सा है बताइए चाय रिक्सा कमरा या फिर क्यैंची तुर्की सब्द कौन सा है तुर्की भासा का सब्द कौन सा है 18 नंबर के question में ज़ल्दी से बताइए कुछा सब्ज तुर्की भासा का है ये पूछा गया आपसे और 18 नमबर में उत्तर चला गया क्यांची क्यांची यानि कि आपका जो D नमबर है वो बिल्कु सही है ठीक है D नमबर रंग सीर्ष के पीछे का आद्रस्थ भाग क्या कहलाता है दोस्तों रंग सीर्ष के पीछे का भाग आद्रस्थ भाग क्या कहलाता है ये आपको बताना है जदी से बताए रंग सीर्ष के पीछे का आद्रस्थ भाग क्या कहलाता है नेपत रंग पीट स्वागत या फिर सर्व सराब यानि कि 19 नंबर का क्वेस्चन है उन्नीश नंबर में आपका उत्तर रंग सीर्ष के पीछे का भाग आद्रस्च भाग क्या कहलाता है बताईये जंता जनारदन कहा जा रही 19 नंबर के question में, बिल्कु सही जा रहा है, बोले सर नयपत लगा दो, नयपत लगा दें, बहुत बढ़ जा, ये नमबर आपका बिल्कु सही है, ठीक है, रीती काब को गुंडे पन और सोईदे पन की हरकत किसने कहा है, आपको चैन करना रामसरूप चत्रवेदी या फिर राम बिलास सर्मा, यानि कि प्रशन आपका 20 नमबर है, 20 नमबर में आपको चैन करना है, सबी लोग बताएंगे रीती काब को गुंडे पन और सोईदे पन की हरकत किसने कहा है, 20 नमबर के क्वेश्चन में उत्तर जा रहा है मारकंडे बाचपेई, यानि कि आपका जो बी नमबर है, बी नमबर आपका बिल्कु सही है, बी नमबर आपका राइट आंसर है, हो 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 री, रचना के लेखा क कौन है, रादा करश्नदास, अंभी का दत्व्यास, राम नरिष्टर पाठी, रामदारी से दिन कर, 21 नमबर के क्वेश्चन में आपको चैन करना है, 21 नमबर के क्वेश्चन में बताईए, हो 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 री रचना के लेखा कौन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी लो का दत्यव्यास बी नमबर आपका correct answer हो जाएगा बी नमबर आपका right answer हो जाएगा यदि किसी ऐसी बात की सूचना दी जाए जिसमें जिसमें दोस्तों अंगला अंक प्रारंब होने का संकेत हो उसे क्या उसे क्या कहते हैं बाइस नमबर का question है कि यदि किसी ऐसी बात की सूचन हो उसे क्या कहते हैं 22 नंबर के question में अंकास अंका उतार चूलिका या फिर बिस कमभक देखते हैं कौन-कौन इसमें सफल होता है 22 नंबर के question में अच्छा question है बताईए जल्दी से यदि किसी ऐसी बात की सूचना दी जाए जिसमें अंगला आंक प्रारंब होने की सूचना होती है उसे क्या कहते हैं लगविंदर जी अंका उतार बता रहे हैं बहुत बढ़ी और बताईए जनताल नार्दन B की ओर जा रही है कुछ लोग A की ओर जा रहे है है ना और जो B की ओर जा रहे है बोन का सवाल गलत है ठीक है सही क्या है फिर ये नंबर है यानि कि अंकास अंकास यदि किसी यसी बात की सूचना दी जाए जिसमें अगला अंक प्रारम होने का संकेत हो उसे हम अंकास कहते है 22 नंबर का कॉस्चन क्या अंकास कहते हैं क्या बहुत बढ़िया अंगला तांबे के कीड़े एकांग की नाटक के लेखक कौन है बताइए प्रशने किरमांक 23 नंबर का कॉस्चन है तांबे के कीड़े एकांग की नाटक के लेखक कौन है भोबनेस और नरेश मैता धरंबीर भारती या फिर मौहन रास केस बताईए जल्दी सिख नीतू गुपता जी शबी लोगों को बताना तामे के कीड़े एकांग की नाटक के लेखा कौन है और देखते हैं जनता जनारदन कहां जा रही है जिन्दगी लहला हाई निबंद के लेखा कौन है अब देखो कौन कौन सही बता रहा है ममतारानी जी आनंद जी उस्पा जी सुनीता जी जिन्दगी लहला हाई निबंद के निबंदकार कौन है 24 नंबर का क्वेस्चन है 24 नंबर के क्वेस्चन में आपको बताना है और आपको पता है अपने पड़ा भी था किसर अगर कनया जी आ जाए तो जिंदिगी लह लहा जाएगी लह लहा जाएगी तो जिंदिगी लह लहाई कनया लाल मिस्तर प्रभाँ कर दी नम्बर आपका सहीray दी नम्बर आपका right answer है अप सर की मौत रचना के लेका कौन है अप सर की मौत रचना के लेका कौन है शबी लोग बताएंगे और बड़िया सा कॉस्चन आपसे पूछा गया लाइक कर दो सबी साती जिन्वी सातियों को न्यूबेच में एड़िसल लेना बिल्कुल भी न चूके अच्छा मौका है तीस में आपका सही उत्तर हो रहा है कि सर गोपाल चत्रवेदी ठीक है गोपाल चत्रवेदी बता दिया है लगबिंदर जी ने बहुत बड़िया ये नंबर सही है नेक्स्ट राकी बंद भाई कहानी के कहानीकार कौन है राकी बंद भाई कहानी के कहानीकार कौन है आज ही पढ़ाता है आपने राकी बंद भाई अब अगर भूलोगे तो क्या हो जाएगा दिखते हैं कौन कौन सही बता रहा है एक रक्षा बंदन कहानी है एक राकी बंद कहानी है तो राकी बंद भाई कहानी एक रक्षा बंदन कहानी भी है लेकिन रक्षा बंदन विश्वंबना स सर्मा कौसिक की है, है ना, क्योंकि रक्चा बंदन विस्तु में मनाई जाती है, लेकिन राखी बंद भाई ये बरंदा वनलाल बर्मा, बंदा बंदा नवाज आगया याद, बी नमबर आपका राइट आंसर, डांक बंगला रचना के लेखक कौन है, या स्पाल है, कौसिक है सर्वेस्तुर दयाल सक्सेना है, कमलेस्तुर है, जल्दी से बताइए, लाइक करिए, पटापट से डांक बंगला रचना के लेखक कौन है, शत्ताइश नमबर का क्वेस्चन है, सभी लोग आंसर चैन करेंगे, डांक बंगला स्रिजन कुमार जी बताइए, रजनी जी छमा नायक जी, डांक बंगला पूचाए आपसे, और आपने बिल्कुस सही आंसर चैन किया है, तो उत्तर हो जाएगा, कि सर कमल खिलाना, कमल, कमलेस्तुर, डी नमबर, बेरी गुट, वै कतांस, जिसे कोई पात्र, स्वयम इस ढंग से कहे, जिसे कोई पात्र, स्वयम इस ढंग से कहता है, जिसे कोई दूसरा पात्र, दूसरा पात्र ना सुने, उसे क्या कहते है, बै कतांस, जिसे कोई पात्र, स्वयम इस ढंग से कहता है, जिसे कोई दूसरा पात्र ना सुने, आपने देखा होगा, कई ब बाजुबाला कहता है क्या कहा तब आ बोड़ते हैं कुछ नहीं कुछ नहीं है ना तो बताइए जल्दी से उस क्या कहते हैं आपने देखा होगा कोई चीज हैं जैसे बाजुबाला बहुत खतरनाक है और आप उसको मन ही मन में गाली दे रहे हो है ना तो आप गाली तो देते उसको थोड़ी सी जनक पड़ जाती, बोले क्या कहा आपने, बोले कुछ नहीं, कुछ नहीं, है ना, तो वो, कि बायक अताज जिसे कोई पात्र स्वयम इस जंग से कहता है, कि किसी और को सुनाई नहीं देता, तो उसे क्या कहते हैं, वो पूचा गए 28 नंबर का क्वेस्चन, जनताज नारदन कहा जा रही है, जन्दी से बताईए, और लाइक भी करेए कि सर उसे स्वागत कहा जाता है, स्वागत याजनी कि आपका जो भी नंबर है, वो बिलकुल सही है, ठीक है, बिलकोल सही है, पिहू सरमाजी संपर कर सकते हो, प्राणों का सौदा, रेका चित्र स संगराई के लेखक कौन है प्राणों का सौधा सभी लोग बताएंगे लाइक करना है आपको स्री राम सर्मा जग मोहन सें देव की नंदन कत्री या फिर गोपाल राम गहमारी चैन करिए जल्दी से कमला कांद जी तनू जी 29 नंबर के क्वेश्चन में बीरेंद्र पटेल जी संदी बिसकर्मा जी रश्मी पाठक जी प्राणों का सौधा रेखा चित्र इसकी रचनाकार कौन है एक अच्छा क्वेश्चन है शबी लोग बताएंगे जल्दी से बताएं जल्दी से बताएंगे प्राणों का सौधा तो आपका प्राणों का सौधा स्री राम सर्मा यानि कि ये नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ये नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा मुड़ मुड़ के देखता हूँ आत्म कता के लेका कौन है मुड़ मुड़ के देखता हूँ आत्म कता के लेका कौन है सिव पूजन सहाई राजेंद्र यादाव स्री राम सर्मा या प्रियस पाल जल्दी से बताए तीस नंबर का कोस्चन है तीस नंबर में आपको बताना है मुड़ मुड़ के देखता हूँ बताइए आपको मैंने बताया था कि मन्नू बंडारी राजेंदर यादाओ की क्या थी पत्नी थी अब दोनों अलग-अलग हो गए मानिके चलो कि आपकी कोई पत्नी होगी पत्नी ने कह दिया कि आप अलग रहो हम अलग रहें अब दूसरे हैना एक दूसरे के विपरीत रास्तों में चल जाते है तो क्या हो रहता है आप लोग मुड़ मुड़ के देखते हो मुड़ मुड़ के राजेंदर यादाओ मुढ मुढ के देखते हैं राजेंद रियाद ओ किसको मनु भंडारी को मुढ मुढ के देखता हूँ राजेंद रियाद ओ ठीक है छितबन के फूल अब छितबन की छाय नहीं पूचा गया यहाँ पर यहाँ पर छितबन की बताओ चितबन के फूल पूचा गया बहुत अच्चा क्वेस्चन चितबन की चाय नहीं पूचा वो चितबन का चितबन की चाय ललित निबंद है यह यहाँ पर चितबन के फूल आपसे पूचा गया तो बताईए राजकुमारी जी, कमला कांत जी प्रश्ने किरमा की 31 नमबर का question और बहुत ही बढ़िया question है 31 नमबर में देखते हैं कौन कौन बता रहा है छितबन के फूल और इस तर हमें मादाओ के पिरसाद में जनतर नारदन कहा जा रही D-Number बहुत बड़ी है मादाओ के पिरसाद में छितबन के फूल मिल गए मादाओ के पिरसाद में क्या मिल गए छितबन के फूल मिल गए D-Number आपका छितबन के मादाओ पिरसाद बिलकु सही है है ना मिट्टी और फूल ये किसकी रचना, मिट्टी और फूल भी पूँच लिया गया, भी छेतबन के फूल पूँचा था, अब मिट्टी और फूल पूँच लिया गया, सबी लोग बता है रजनी जी, मताइए, सेर भी कर दीजिए दोस्तों, और जिन भी सात्यों को नोट्स मंगवाना बिल्कुल चूकना नहीं है, सबी साती नोट्स मंगवा सकते हैं, ठीक है, और जिन भी सात्यों ने अडविसर नहीं लिया, पंद्रा तारिक से नया बैच स्टाड हो रहा, उसमें अडविसर जलू लीजिए, मिट्टी और फूल इसके रचना कार कौन है, ये रचना किसकी है, ये आप पासा की सबसे चोटी काई किसे कहते है, सब्द बैंजन स्वर या फिर वर्न या अक्षर को, देखते हैं, जनता जनार्दन कहां कन्फ्यूज होती है, कहां गडबड करती है, है ना, रीता कांत जी बताईए, पताएं, सत्गौर सिंग जी, आर्ती बर्मा जी, पिंकी जी ब की तरब, बहुत बड़िया, डी नमबर, बारण या अक्षर, डी नमबर, जनेंद्र कुमार को किस उपन्यास के लिए साहित अकादमी पुरुसकार मिला है, जनेंद्र कुमार के लिए किस उपन्यास को साहित अकादमी पुरुसकार मिला गया, एक बड़िया सा क्वेशन है सबी लोग लाइक जरू कर दो जल्दी से फटापट से लाइक कर दीजिए है ना और बताइए जैनेंद्र कुमार को आप दोस्तों TGT PGT एकजाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर दोस्तों पंजाब मास्टर केडर HP LTI या फिर उत्तरा खंड LTI की तैयारी कर रहे हैं या LTI के रेट की तैयारी कर रहे हैं आज ही एड़ी सल लें 15 अपरेल से न्यूबेच स्टार्ड हो रहा है तो बिल्कुल भी देरी ना करें जैनेंद्र कुमार को किस उपन्यास के लिए साहित अकादमी पुरुसकार मिला 34 नंबर का क्वेस्चन है बढ़ीयासा क्वेस्चन पूछा गया और आपका उत्तर चला जाता गिसर मुक्तिबोद ये मुक्ति वो जैनंद्र कुमार का उपन्या से ये नमबर सही हरी संकर बच्चन को किस साहित्यक बाद का प्रवर्तक माना जाता है ये 35 नमबर का question पूछा गया है शबी लोग बताएंगे बताएंगे बिकी जी पूर्णीमा जी राइट अंसर यहाँ पर आपका निर्मिला यादो जी पूनम जी बताओ शही आंसर बताना है और अनिलतिबारी जी 35 नमबर के question में बताएं और आपका सही आंसर जा रहा किस साहित्यक बाद का तो हाला बाद हा से हला और हला करते हैं बच्चन तो बच्चन से हरी बंसरा है बच्चन यानि बी नमबर आपका करेक्ट राइट अंसर है मनोहर स्याम जोसी को के सुपन्यास के लिए साहित्यक अदमी पुरुषकार दोस्तों मिला है बताओ के सुपन्यास के लिए साहित्यक अदमा अकादम प्रुसकार मिला है. मनोहर स्याम, जोसी को अरोण जी, बताइए, Safari 102 जी, सुनीता जी, सबी कहँंचे हैं एकying जोसमें है नितियंद्र जी बी नमबर correct right answer प्रबंद चिंतामणी के रचेता कौन है 37 नमबर का question प्रबंद चिंतामणी पूछा गया जेना चार मेरू तुंग है शारी बद्रे सूरी है यह आपको बताना है दनपाल है कभी आसगू है प्रबंद काई का प्रबंद करना है बोली सर मेरू का प्रबंद करिए आज मेरू का मेरू का प्रबंद करना है तो मेरू से क्या हो जाएगा मेरू से होगा दोस्तो मेरू तुंग जैना चार मेरू तुंग माले जाते हैं प्रवंद चिंतावणी की रचिता ये नमबर करेक्ट है अलका सरावगी को किसो पन्यास के लिए विहारी पुरुसकार दिया गया बहुत अच्छा क्वेस्चन है बताओ अलका सरावगी को किसो पन्यास के लिए विहारी पुरुसकार दिया गया कली कता वाया वाईपास के ल दोस्तों और अल्गताईस में आपको पताए कि सर अलका का पलका अलका का पलका बाईपास में डला बाईपास है ना तो कलीकता बाया बाईपास इसके डिए इने stop amazing mailsahara आलोक पर्व की बात करते हो, बंधना जी, बताईए, श्वरप जी, बताईए, रादिका जी, क्या है आलोक पर्व, आलोक पर्व बताना है, self study classes, सर्च करना है आपको, एप है दोस्तों, प्ले स्टोर में जाएए, सर्च करिए, self study classes, बताना है, बहुत बड़िया, है ना, बह पंद कृती आलोग पर्विकी रचनाकार कौन है ये आपको बताना है साहे भट जी और आलोग पर्विक तो वो लिसर हजारों आते हजारों तो हजारी पिरसा दुवेदी ये नमबर करेक्ट अंसर है जहां किसी बस्तू को देखने पर संसाई की इस्तिती संसाई की इस्तिती दोस्तो बनी रहे निश्चित ना हो वहां कौनसा अलंकार होता है यानि कि संसाई की इस्तिती अंत तक बनी है वहां कौनसा अलंकार होता है चालीस नमबर का देखते हैं जनता जनार्दन कहां कहां सही उत्तर बता रहे है कहां कहां जा रहे हैं जहां किसी बस्तू को देखन पर संसाई की इस्तिती बनी रहे, बहा कौँसा अलंकार होता है, एक अच्छा सा कॉस्चन पूचा गया, बढ़िया सा कॉस्चन पूचा गया, जंदी से लाइक भी कर दो regalini, हमारे संदेह अलंकार है, बिभावना ब्रांती मान कौँसा अलंकार है, अब यहाँ पर भी कई ल कोने ये बताया है उनका आंसर बिलकुल सही है ठीक है तिस संदेह लंकार यानि कि इसमें दोस्तो संसाई की इस्तिती अंतितक बनी रहती है नारी बीच सारी है या सारी बीच नारी है नारी ही की सारी है की सारी ही की नारी है यानि कि अंतितक संदेह की इस्तिती बनी रहती अंतिमान में भ्रह्म पक्का हो जाता है कि नहीं ये पैन लिये हाथ में भ्रह्म पक्का हो गया कि ये तो पैंसिल ही है ये संसाय नहीं ये भ्रह्म पक्का हो गया ठीक है ये नंबर सही है जिस चंद के प्रतिक चंद में 16 12 की 30 से 16 12 की 30 कुल 28 मात्राइं होती हैं अंत में गुरू लगु गुरू आना आवस्थक हो बहां कौनसा छंद होगा जल्दी से बताइए 41 नंबर का क्वेस्चन है शबीलो बताए रोली सिंग जी नीलम पटेल जी अच्छा क्वेस्चन है जल्दी जल्दी से बताते जाएए 41 नंबर का वीडियो को लाइक कर दीजिए सेर भ पूछा है च्वपाई गीतिका हरी गीतिका रोला और बहुत सारे सातियों ने बताया हरी गीतिका तो हरी गीतिका हम भी मान लेते हैं यहां कोई बात नहीं सी नंबर आपका करेक्ट आंसर है लच्छमी नाराण लाल का पहला नाटक कौन सा है लच्छमी नाराण लाल जिन्होंने दोस्तों 11 वर्स के समय को हिंदी की प्रतम कहानी माना है है ना जिसका रचना काल माना जाता है 1903 ठीक है लच्छमी नाराण लाल का पहला नाटक कौन पहले अंधह कुणा गरा था अंधे कुणा में तो अंधह कुणा इनका पहला नाटक है ये नäंबर जिन्हों बताया है वो बिल्कुल शही है ठीक है ये नमबर बैयरी गोड सर्वेश रोदयाल सक्षेना को किस कापब के लिए साहित अकादमी पुरुसकार मिला है चार विकल्पे चार में से चेन करना है लाइक जल्दी से बिल्कुल चाहिए राजकुमारी जी एक सब्ता है में नोट्स पर्चेस करना है एक सब्ता है में आपके घर तक पहुँचेंगे है ना स्पीड पोस्ट के माध्यम से पहुँचेंगे ठीक है तो सर्वेश रोदयाल सक्षेना को किस कापब के लिए साहित अकादमी पुरुसकार मिला एक अच्छा क्वेश्चन पूछा गया 43 नमबर के क् उत्तर देखते हैं कौन-कौन सई बता पा रहा है मतलब जनता जनारदन B की तरफ जा रही है तो हम भी B ही मान लेखते हैं B नमबर आपका सई है नीला चांद उपन्यास के लेका कौन है नीला चांद ये तो लगबख सभी से बनेगा कोई कण्फूजन नहीं है यहाँ पर स अबी साती और सियर भी कर देना हमारी साती, नीला चान, क्या है इसका, सेव परिसाद, बिल्कुछ साही, इसके शेव का परिसाद लगा दो, ये नंबर आप, करेक्ट लाइन साल लगा दो, एक छेख का बिलोम क्या होगा, एक छेख का बिलोम, स्वेक चेख, बैकल्पेक, कल्पिक और उत्तर आपका चला गया किसर बिल्कुस सहीं आंसर पूचा है एक छिक का होता है निवार जन्तल आरदन एक लिए मंगला परसाथ पारितोसिक सेक्सरिया कौन सा पॉरुसकार मिला उत्तर हो जाएका किसर जो नीरजा है निहार रस नीरजा रस्मी सांदगीत दीपसिका सब्त परना यामा ये जो रचना है ये महादेवी की हैं उन्नी सो साथ में जन्व हुआ था इनको मिलाता कौनसा पुरुषकार 6 नंबर के कौस्चन से 46 नंबर के कौस्चन में आप से बढ़िया सा कौस्चन पूचा गया औ जल्दी बताईए स्वरब बर्मा जी बीनु जी बताएं शिव कुमार जी सबी लोग बताना है जिन भी सात्यों को नोट्स मंगवाना है बिल्कुल भी देर ना करें नोट्स आप अपने घर पर मंगवा सकते हैं दोस्तों आभिनीत नाटक कौनसा है हिंदी का प्रतम आभि वो नाटक कौनसा है फटापट से बताना है और एक बार सेयर भी कर देना अपने सभी मित्रगान सेयर कर दीजे और वो नाटक है कौनसा जानकी मंगल यानि की बी नंबर आपका जानकी मंगल बिल्कु सही है जानकी मंगल जिननों लगाया चित्त कोबरा रचना किसकी है चि चित्त कोबरा रचना किसकी मानी जाती है 48 नंबर के question में और बोले सर चित्त कोबरा कोबरा बोले सर बड़ा मिर्दुल होता है होता है क्या मिर्दुल मिर्दुल होता है क्या कोबरा बताओ जल्दी से कोबरा मिर्दुल होता है बोले सर कोबरा मिर्दुल नहीं होता मिर्दु अदमी को मिर्दुल ही बना देता है यह नमबर, आपका सही है, यह नमबर मिर्दुला गर्ग, ठीक है यह नमबर, राइट आंसर, कौन जहनसंत स्ययम को अभी मान मेरू कहा करते थे? या अभिमान मेरू किसने स्वयम को किसने अभिमान मेरू कहा है या अभिमान मेरू किसे कहा जाता है ये भी क्वेस्चन है बिनोत कुमार जी आलोक सेंजी बताईए नीलम जी 49 नंबर के क्वेस्चन में सबी लोग बताएंगे 15 अप्रेल से new batch start हो रहा है हिंदी भासा से आपको सुरुआज से पढ़ाया जाएगा life class के मात्यम से यहाँ पर जैन संत स्वेम को अभिमान मेरू कहा कहते थे वो कौन है उत्तर हो जाएगा कि सर्पुस्पिदंथ है बी नमबर आपका बिल्कुल correct answer है बी नमबर आपका right answer है जहाँ बस्तू को बड़ा चला कर प्रस्तुत किया जाए बहाँ पर बहाँ पर बताना है कौन सा लंकार होगा जहाँ बस्तू को बड़ा चला कर प्रस्तुत किया जाए कौन सा लंकार हो जाएगा बताईए पूजा जी सभी लोग बताएंगे बहुती वड़िया question पूचा गया है और इतना अच्छा question पूचा गया है कि सभी लोग बिल्कुस सही answer बताएंगे like answer करना है जल्दी से बताओ जहां बस्तू को बड़ा चला कर प्रस्तुत किया जाए बहां कौन सा अलंकार होता है इतना अच्छा question और सभी लोगों ने बताया कि सर इस नंबर में आप अती सयोगती लगा दो ये नंबर लगा दो जो की बिल्कुस सही है जहां बस्तू को बड़ा चला कर प्रस्तुत किया जाए बहां आती सयोगती लगार होता है ये नंबर आपका बिल्कुस सही है संधिया गुपता जी ठीक है बहुत बड़िया जंद्विंद की ठीका आपको बताना है राइट आंसर चैन करेंगे सभी साती और सियर भी कर दो जंदी से एक बार सियर कर दी और गीत गोविंद की ठीका और एक तो आपको पता है कि सर गीत गोविंद की बात करें तो गीत गोविंद रचना जैदियों की मानी जाती है लेकिन यहां आपसे पूछा गया गीत पार कौन है मीरा भाई है ठीक है अब मीरा भाई की दो और आपको बताना है सरब जीट जीट ऑबजेक्ट टाइप नहीं आएंगे बिस्तरित वाले आएंगे बिस्तरित वाले अंगला क्वेस्चन देखो किस समूर के सभी सब्द चंद्रमा के परयाय बाची हैं बताओ चंद भी सातियों को नोट समगवाना बिल्कुल भी देर ना करें, चाहे वो पंजाम मास्टर के डरवाले साति हो, चाहे दोस्तों कोई भी हो, किस समूव के सबी सब्दें चंद्रमा के परियायवाची है, चंद्रमा के परियायवाची बताना है, बताओ, ये नमबर ससी सही है, बी सही आंसर दिया कि सरिश में ये नंबर लगा दो किस समों के सभी सब्द चंद्रमा के परियावाची है तो चंद्रमा के परियावाची ससी, इंदू, रजनी, पती ये नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा जिन्नोंने भी ये लगाया है उनका अंसर बिल्कु सही है ये नंबर, very good next देखो, सील बती सुरेंद बर्मा के किस नाटक की पात्र है चार विकल्प हैं सुरेंद बर्मा के नाटक आपने पड़े होंगे बताए राजकुमारी जी सुईता जी, भीनू, सरोज जी, कमला कांत जी सबी लोगा अंसर चैन करेंगे सील बती, सुरेंद बर्मा के किस नाटक की पात्र है ये क्वेस्चन आप से पूछा गया है चैन करके सेयर भी करिए दोस्तो 15 तारिक से, यानि की 15 अप्रेल से एक new batch start हो रहा है जिन भी सात्यों को इसमें 80 से लेना है ठीक है, वो दोस्तों ले सकते हैं बिलकुल ठीक है PDF के पैसे लगते हैं कौन है ये, नावेक सरोजी आपको अगर PDF चाहिए तो PDF में पे करना पड़ेगा 1999 रुपे पे करके आप दोस्तों PDF प्राप्त कर सकते हैं है ना इंदी सायत के बिस्तरे तद्यन की ठीक है, यहाँ पर सीलवती सुरेंद वर्मा के किस नाटक की पात्र है, त्रेपन नंबर का क्वेस्चन है, और आपको पता है कि सर्भो नाटक है सूर की अंतिम करण से सूर की पहली करण तक बहुत बढ़िया, यह नाटक भी पूचा जाता है किसकी रचनाकार कौन है तब आपका उत्तर भी डी नंबर सही हो जाता, डी नंबर बिलकुँ सही है इंडिकेट बनाम सिंडिकेट निबंद के लेका कौन है, पढ़ा था अभी अभी निबंद जाब अपना टॉपिक चल ला था तो अपन इंडिकेट बनाम सिंडिकेट निबंद पढ़ा था, तो देखते हैं कौन-कौन सही आंसर लगा रहा है रोली सिंग जी, बीनू सरोज जी सभी लोग बताएं, ससी कुमारी जी रेखा जी, राजकुमारी जी इंडिकेट बनाम सिंडिकेट निबंद के, लेखा कौन है चंगण नंबर का कौस्चन है चंगण में आपको बताना है बताएं, शभी लोग बताएंगे गुंजन सिंग जी, ऐसे ही पढ़ाया जाता है फास्ट फास्ट में रेल गाड़ी नहीं चल लई है यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा कि सर इंडिकेट बनाम सिंडिकेट के क्या करना है सुदर्सन, दर्सन करना है यह नंबर आपका सुदर्सन मजीठिया बिल्कुस सही हो जाएगा ये नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा जिन्होंने ये लगाया है वो बिल्कु राइट आंसर है खंजन नयन रचना के लेखा कौन है और ये किसके जीवन पर आधारे तो पन्यास है खंजन नयन अर्चना जी बताइए सेयर भी कर दीजिए अपने मित्रों को दोस्तों एक बार सेयर कर दें सबी साती खंजन नयन के रचना कार कौन है किसके जीवन पर आधारे ते बहुती बढ़िया क्वेस्चन यहाँ पर आपसे पूचे गए है और लाइक भी कर देंगे सबी साती लाइक करिए जल्दी से खंजन नयन के बारे में एक नॉर्मल क्वेस्चन आपसे पूचा गया है खंजन नयन के रचना के लेखा कौन है अमरतलाल लांगर है क्या जनेंद्र कुमार है ब्रंदावललाल बर्मा है या पर रामरक्ष बैनी पुरी और सबी लोगों ने लगाया कि सर्खंजन नयन जो इसके रचना कार है ये उपन्यास है ये उपन्यास है अमरतलाल लांगर का और ये सूर्दास के जीवन पर आधारे तो पन्यास माना जाता है ठीक है किसका ये नमबर आपका करेक्ट आंसर है जो बिलकुँ सही है पर दे की रानी उपन्यास के लेखक कौन है पर दे की रानी उपन्यास के लेखक कौन मान जाते है 96 नमबर अपनने आद भी किया था पर दे की रानी कभी-कभी क्या हो जाती है बताइए बिलकुँ सही है आनन्द जी बहुत बड़ या ध्यान धन्यपाल जी 56 नंबर के question में आपको chain करना है और 15 तारिक के batch में जिसको भी एड़ बीसर लेना है वो जल्दी करें बिल्कुल भी देरना करें 15 तारिक से new batch start हो रहा है 15 तारिक से 1500 में 12 महीने के लिए आपको पढ़ने को मिला है ठीक है 15,000 रुपे दोस्तों कई कई बच्चों के आप 15,000 रुपे महीना की फीस भी भरते हो बच्चों की है ना 500,000 रुपे साल आप बच्चों की फीस भर की आते हो यहां आपके लिए पढ़ने के लिए पंदरा सो में बारा महीने मिला रेगूल अरद्यान लाइफ किलास रिकॉर्डिट किलासें भी ठीक है तो परदे की रानी जोस में आ जाती है वोली सर तो ईला चंद्र जोसी इसके लेखक हैं ये नमबर आपका बिलकुल करेक्ट आंसर ह ये नमबर वबी अंधेरे के जुगनू उपण्यास के लेखक कौन है क्या है यहां पर राइट आंसर अंधेरे के जुगनू उपण्यास के लेखक बताना है कौन मानजाते है पूरभा जी, सुनीता जी, लक्षमन जी सबी लोग बताएं क्या है यहां पर right answer अंधेरे के जुगणू उपण्यास पूछा गया 57 number का question है और 57 number के question में आपका उत्तर 10 कि सर रागव तो हमारे अंधेरे के जुगणू है रागव क्या हैो मसंकर जी अंधेरे के जुगणू है यानि कि आपका उत्तर ये नंबर correct है नमबर का question ऐसे कितने साती हैं जिन्होंने self study classes के turkey notes मंगवाए हैं और दोस्तों ये turkey notes जिनको भी मंगवाना है नीचे नमबर चला है नमबर पर आप संपर कर सकते हैं और सीधे दोस्तों एक सपता के अंदर ये notes आपके घर तक पहुंचाए जाएंगे ये आपके घर तक संदी और दिन में आपके घर speed post के माध्यम से कुमार पाल पृतिबोत के रचेता कौन है 58 नमबर का question आप से पूछा गया और सीधा अंसर जा रहा है कि सर सौम प्रभ सूरी लगा दो ठीक है सौम रसका यूच कर रहे हैं आजकल कुमार लोग कुमार पाल पृतिबोत इरचना पू रचना कर दी दो वर्स सात माह और चब्वीस दिन में इन्होंने राम चरित मानस की रचना की थी किसने तुलिसी दास ने ठीक है और तुलिसी दास की रचनाओं को अपन पढ़ते हैं कि सर राम अग्या प्रशन है ना और दोस्तों इनकी रचनाओं को अपन पढ़ते हैं ब रतनावली पतनी का नाम था आपने देखा होगा सूपी काब धारा में इस्वर की जो उपासना की जाती है पूजा की जाती है वो दोस्तों पतनी के रूप में की जाती है और मैंने आपको कई बार बताया कि तुलशिदास इतना प्रेम करते थे पतनी से इतना प्रेम करते थे एक बार पतनी माई के जाती है और तुलसी रास दोस्तों उनके पीछे पीछे चले जाते हैं अंधेरी रात थी बारे सो रही थी तुलसी रास इतना प्रेम करते थी कि उन्होंने अंधेरी रात नहीं देखी वो दोस्तों नदी कैसी थी उफान पर थी तो नदी में एक मुर्दा बहता जा रहा था मुर्दा को दोस्तों क्या लकड़ी समझ के वो पार कर जाते हैं नदी को और जब घर पहुँचते हैं रतनावली यानि कि अपनी ससुराल पहुचते हैं तो देखते हैं कि बहाँ पर एक सांप लटक रहा है उसको रसी समझ कर तुलशिदास चड़ जाते अपनी पतनी के पास तो आपको पतनी क्या कहती है ख़ती है तो तुलशिदास कहते कि हच ते रिकी जिसके लिए मैंने नदी नहीं देखी और वो बोला है कि इतना प्रैम अगर तुलशिदास से करोगी तो तना ही प्रैम उससे जादा कहीं प्रैम उससे जादा कहीं बगती हі और सraddha उन्होंने तुलसी भगवान रामपर दोस्तो निचावर कर दी भगवान रामपर उन्होंने ब्यक्त कर दी तबी तो एक बहुत अच्छा बना था दोहा कि चित्र कूट के घाट पे और भई संतन की भीड और तुलसी दास चंदन गेसे तिलक देत रगवीर ऐसे थे तुलसी दास ठीक है तो तुलसी दास ने मीन की सनीचरी का वर्ना ने किस गरंत में किया है यानि कि 69 नंबर का जब कॉस्चन आपसे पूछा जाता है तो वो किया है इन्होंने किस गरंत में किया है तब आपका उत्तर आगया किसर इन्होंने कभिता वली में किया है बहुत ही बड़ी आंसर सी नमबर का आंसर आपका बिल्कुँ सही है लाजना आगता आपको दोरे आया हु साथ और धिक धिक यहांसे प्रेम को कहां कहूं में नाथ बहुत बड़ीया आनंद जी नसवर का विलॉम सब्द क्या है साथ नमबर का क्वेश्चन है नसवर का विलॉम सब्द बताना एशास वत है अमार जीवन है अमार है जीवन है या फिर इन में से कोई नहीं है सबी लोग लाइक कर दो भटा पड़ से दोस्तो तो यसे तुलिसी दास्ते, ऐसे ही सूपी कापधारा में भी कहा गया है, कि जितना ब्यक्ति, जितना प्रेम अपनी पत्नी से करता है, इतना ही प्रेम, इतनी ही भक्ती अगर भगवान से करने लगे, तो भवसागर से तर जाएगा, लेकिन वो भक्ती और वो स्रद्दा कहा होती आज कल, है ना, तो नस्वर का बिलोम सब्द क्या है, सिक्ष्टी नंबर से क्वेस्चन आपसे पूछा गया और आपका उत्तर की सरसास्वत है, यानि ये नंबर आपका बिलको सही है, ये नंबर आपका राइट आंसर है, भारत बारा मासा के किसकी रचना है, भारत बारा मासा के रचना कार कौन है, प्रेम घन की है, भारत एंदूर आदा करशनदास या फिर जगमोहन की है, जल्दी से सभी साथी लाइक करके सेयर भी कर देना और जिन भी साथियों को एड़ी सर लेना है दोस्तो और मस्ती से पढ़ना है बिलकुल मजे से पढ़ना है तो पंदरा तारीक से जो नूब एच श्टार्ड हो रहा उसमें आपका भी नाम होना चाहिए तो ऐसी कितने साथी हैं जिनको इस परकार पढ़ना है कि सर हमें हिंदी साहित में इंट्रेस्ट आ जाए हिंदी साहित जब पढ़े तो ऐसा लगे कि पढ़ने का दोस्तो पढ़ाई छोड़ने का मनना करे किलास करते ही रहे करते ही रहे ऐसा मन करे आपका तो दोस्तो सेल्प स्टेडी किलास से जोड़ जाओ आपको मजा आएगा 40 मिनिट जो अपनी किलास चलती आपको पता नी चलेगा कि ये कहां से निकल गई तो भारत में 12 मासा वो रिसर रादा करशन के दास बने रहते हैं लोग है ना तो रादा करशन दास यानि कि आपका जो सी नंबर है वो बिल्कु सही है राम तरपाठी जी ने 1889 में इनका जन्म हुआ था 1500 का कोर से ये सुचिता यादो जी 1500 में 12 महिने आप पढ़ सकते हो ठीक है राम नरेश तरपाठी की फुटकर कभिताओं का संग्रह आपको बताना है पतेक है मांसी है मिलन है या स्वपन है एक बढ़िया सी ट्रिक मैंने आपक इसके बारे में बताईती अगर किसी को पता हो तो फटाक से कमेंट में लखेंगे कि राम नरेश तरपाठी का जन्म 1889 में हुआ था दोस्तों दुवेदी यो कि स्रेश्ट कभी मान जाते हैं तरपाठी जी 62 नंबर का क्वेस्चन आपसे पूचा गया तब आपका राइट कि सर इनका पतिक क्या है पतिक इनका खंड काब है मिलन इनका खंड काब है सुपने इनका खंड काब है लेकिन जो मानसी है मानसी इनकी फुटकर कविताओं का संग्रह माना जाता है यानि कि ये भी नंबर आपका बिलकु सही हो जाएगा ठीक है तो शबी लोगों को आंसर पर चेहन करना है विडियो को लाइक करके शेयर भी कर देना किसी को ट्रिक हो तो जल्दी से बता देना जिस पर अनुग्रह किया गया हो बाक्यान्स के लिए एक सब्द क्या होगा बताईये मिलन के पत पर मांसी का सवपन देखा एक अपन ने ट्रिक बनाई थी कि मिलन के पत पर मानसी का स्वपने देखा बहुत बड़ी आदार्शू सरमा जी राइट जिस पर अनुग्रह किया गया हो बाक्यांस के लिए एक सब्द क्या होगा अनुग्रहित है अनुग्रही है या फिर अनुग्रहित है जिस पर अनुग्रह किया गया हो उसके लिए एक सब्द क्या हो 63 नंबर का question है 63 नंबर के question में आपको chain करना है Like कर देना सभी साती Like तो बनता है ठीक है और आपका उत्तरे किसर ये नंबर लगा दो अनुग्रहीत लगा दो ये नंबर आपका बिल्कु सही है ये नंबर right answer है जिस पर अनुग्रह किया गया हो बाक्यांस के ये लिए एक सब्दे अनुग्रहीत ठीक है नेक देखो उपेंद नात असकी की सरवाद एक प्रोण नाट कृती कौन सी है 64 नंबर का question है उपेंद नात असकी की सरवाद एक प्रोण नाट कृती कौन सी मानी जाती है असके के बारे में अपन पढ़ते हैं उस पेंदनात असके बारे में छटा बेटा है अंजो दीदी है जै पराजा है ये पूरी की पूरी रचनाई जो आप देख रहे हो ये दोस्तों असके जी की रचनाई हैं असके जी की नाट करती हैं अब यहाँ पर आपको चैन करना की सर प्यंदना अतस्क हो जाएंगे अंजो दीदी और छटा बेटा तो अंजो दीदी का छटा बेटा जय पराजय के बाद अस्क बहाता है तो यह जय पराजय भी नहीं क्या है ठीक है तो यह तीनों याद रखते ना लेकिन 64 नंबर का आपका अंजो दीदी हो जाएगा वो इस प पताएंगे कर्म नासा की हार आपको पता है दोस्तों कि विविन प्रिकार के जो कर्म होते हैं वो इंसान करता जाता है करता जाता है लेकिन उसका फल भी मिलता है कर्म अच्छे हो या फिर कर्म बोरे हो फल दोनों के मिलते हैं है ना जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो है ना तो मिलेगा कि आपकी नौकरी लग जाएगी ठीक है और अगर आप कोई गलत काम कर रहे हो वो भी कर्म है उसका कर्म का भी फ़ल मिलेगा लिकन ब्यक्ती क्या चाहता है कि जो अच्छे कर्म है Register हमने कर्म की अच्छे उसका फ़ल मिल जाए बाकि बोरे कर्मों का ना मिले, ऐसा नहीं है, कर्म दोनों का फल मिलेगा आपको, किक है, तो कर्म नासा की हार हो जाती है, अगर आप सियो का प्रिसाद गिरहन कर लो, तो सियो प्रिसाद से हैं, यानि कि ये नमबर आपका बिलकु सही है, पागल कुत्तों का मसीहा, उपन्या 66 नंबर का question पूछा गया लक्षमन जी, तनू जी, रिनू जी, नामबर जी, जल्दी से बताई आविशेक जी, क्या हो जाएगा यहाँ पर सही answer, प्रमानसू जी बताएं, शिव कुमार जी और सभी साती जितने भी हमारे साती हैं, चाहे पंजाब मास्टर केडर बाले साती हो चाहे उत्तर प्रदेश, TGT, PGT, LTE ग्रेड बाले साती हों, हर्याना, TET बाले साती हों, या HP कमीशन बाले साती हों, या फिर उत्तरा खंड, LTE ग्रेड बाले साती हों, जिनको भी दोस्तों नोट्स मंगवाना हिंदी साहित के, वो नोट्स मंगवा सकते हैं, जिनको भी ए आसान विधी के माध्यम से वो एड़िशन ले सकते हैं 15 अप्रेल से नया बैच स्टार्ड हो रहा है दोस्तो तो पागल कुत्नों का मसीहा 66 नंबर का कुश्चन आप से पूचा गया और आपका देखते हैं उत्तर आप क्या लगाते हो उत्तर होगा कि सर्वे सुर्दयाल सक्स अब आपको कैसे पता चलेगा कि पागल कुत्नों का मसीहा कौन है पुछे सर्वे करवाएंगे सर्वे सुर्दयाल सक्सिया नई यानि C number आपका बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा, C number right आंसर हो जाएगा, मील के पत्तर रेखा चितर के लेखा कौन है, आपने देखा होगा सडक के किनारे जो पत्तर गड़ी रहते हैं, जो आपको बताते हैं कि कितने किलूमीटर, कौन सा सहर कितने किलूमीटर, वो क्या कहला ति मील के पत्थर कहलाते हैं, है ना, अब आप से पूचा गया कि मील के पत्थर इसकी रचनाकार कोन है, बताइए ओजस्बी जी, मास्टर के डर का सलेवस अलग है, कहां से अलग है भईया, कौन सा अलग है मास्टर, हिंदी साहित का इतिहास आप से पूचा जाता है, मास्ट 67 के लेका कौन है 67 नंबर का qu 바뀌न आप से पूछा गया सबी दोग आंसर बताएंगे और बोले सर ये जो मील के पत्तर है ये ब्रक्ष के नीचे गड़े रहते हैं सड़क के किनारे ब्रक्ष के नीचे गड़े रहते हैं कि नए गड़े रहते तो इसकी रचनाकार भी कौन हो जाएंगे ब्रक्ष के नीचे तो राम ब्रक्ष बेनी पुरी ये नम्मर आपका correct answer है अब अगर आपसे कभी भी question पूछा जाएगा कि मील के पत्तर तो आपको पता है कि सर मील के पत्तर तो ब्रक्ष के नीचे यानि राम ब्रक् question है तनमाई जी बताइए शांती बर्माजी सभी लोगों को chain करना है और share भी कर देना अपनी मित्रों को बताएं चीन में क्या देखा यात्रा साहित के लेखक कौन माने जाते हैं लेखक आपको बताना है देखते हैं 68 नमबर का question और उत्तर चला गया कि सर चीन में क्या सी नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा राइट हो जाएगा मेरी college diary इसके लेखक कौन है मेरी college diary इसके लेखक कौन है डाक्टर धीरेंदर बर्मा भारतेंदू हरिस्चंद सियराम स्रणगोपति आप है रगवीर सहाय 69 नमबर का question 69 नमबर की question में बहुत ही बढ़िया नहीं कि डाक्टर धीरेंदर बर्मा ये नमबर आपका सही है है ना मेरी college diary धीरे से दे दो धीरे से दे दो ठीक है तो धीरेंदर बर्मा ये नमबर correct और right answer हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया संस्कृत आता है संस्कृत नहीं पढ़ाया जाता यहाँ पर जुलूस रुका है रिपोर्टाज के लेका कौन है सत्तर नमबर का question जुलूस रुका है रिपोर्टाज के लेका कौन है सियोधान से चोहान है रांगे रागव है सियोसागर मिस्र है बिबे की राय है तो जुलूस रुका है इस रिपोर्टाज के लेका कौन है भावना जी गंगबार बताइ ये right answer chain करना ए सीता राम मीना जी अभी से अरोज जी अच्छा question है जलूस रुका है रिपोर्टाज के लेका kwn है सत्तर नंबर के question में आपको chain करना है और आपको पता है कि सर बेबेक से है ना जलूस के अचा रुका है बेबेक से तो बेबेक से बेबी की राय दीनमर आपका सही हो जाएगा विबे की राइ राइट अंसर हो जाएगा जिन बाक्यों में एक उद्देश और एक ही विधे होता है वो बाक कौन से कहलाते है सन्यूक्त बाक, मिस्टर बाक, शरल बाक या फिर इनमे से कोई नहीं जिन बाकियों में एक उद्धे सुरेकी विदे होता है वो बाक बताना है वो बाक क्या कहलाते हैं कि शैन्युक्त बाक कहलाते हैं में सरे सरल या परिन मैंसे कोई नहीं चैन करिये जल्दीशे और लाइक भी कर दीजे फटापट से 51 नमबर का Question है उत्तर हो जाएगा किसर बो सररल भाग कि कहलाते हैं C नमबर आपका कहलाता है जिन बाग क्यों मेEMD एक उदिश और एक बिधे होता है वो सरल भाग है C नमबर आपका Correct है शाय वाद का विशनु किसे कहा गया है 72 नमबर का Question चायवाद का विश्णू किसे कहा जाता है जल्दी से चेन करिए दोस्तों और अपने मित्रों को सियर जरू कर दीजिये क्लास रोज रात्री नौ वजे होती है बरिया और बंपर क्लास करवाई जाती है कुछ महत्पूर्ण प्रशनों पर दोस्तों हमें यहां पर पढ़ते है चायवाद का विश्णू किसे कहा जाता है एक अच्छा क्वेस्चन है प्रिसाद, पंत, निराला या फिर उदैसंकर, भटको अच्छा क्वेस्चन, 72 नंबर के क्वेस्चन में आपको चैन करने के लिए बोला गया और आपका उत्तर किसर चायवाद का विश्णू कहा जात पंत को यानि की बी नमबर आपका सही है बी नमबर आपका राइट आंसर है छायवाद का विश्णू पंत को कहा जाता है बी नमबर किरपन का सही बिलोम सब्द क्या होगा किरपन का सही बिलोम सब्द परुपकारी दानी भेकारी या फिर स्वार्ती तेहितर नमबर का क्वेस तेहतर में राइट आंसर चैन करना है लाइक कर देना है और आपका उत्तर जा रहा है किरपन और किरपन का सही बिलोम क्या है उत्तर हो जाता है बी नमबर यानि कि आपका जो दानी है दानी बिल्कु सही है बी नमबर आपका बिल्कु राइट आंसर है बी नमबर बिल्कु सह रंगदे बसंती चोला नाटक की रचनाकार कौन है चोहतर नंबर का क्वेस्चन है रंगदे बसंती चोला नाटक की रचनाकार बताना है बीस में साहिनी है विश्णु प्रभाकर है रामचन सुकल है डाक्टर नगेंद्र है इन में से चोहतर नंबर का बहुती बढ़िया प् आपका बिल्कु सही है ठीक है रंगदेवसंति चोला नाटक की रचनाकार भीस में साइनी है ये नमबर आपका बिल्कु सही है कामाईनी को मानवचेतना के विकास का महा काब किसने कहा है? आपका उत्तर है, क्या हो रहा है यहाँ पर 75 में बताओ, कामाईनी को मानव चेतना के बिकास का महाकाब बे किसने कहा पर बहुत सारे लोगों ने भी बता दिया जो की गलत है आपका उत्तर है, डाक्टर नगेंदर ने कामाईनी को मानव चेतना की बिकास का महाकाब बे कहा है डाक्टर नगेंदर ने, लाइन से लगा दिया बी नमबर, बहुत बड़ी है ठीक है आपका उत्तर है डाक्टर नगेंदर पहले भी मैं पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को कामाईनी को मानव चितना की विकास का महाकाब विकाह डाक्टर नगेंदर है डी नमबर कभी कुल कंठा वरण की रचेता कौन है कभी कुल कंठा वरण 76 नंबर का क्वेस्चन बताना है कभी ता यादो जी बताइए कभी कुल कंठा वरण की रचना कार कौन है आलाम दूलाय मतिराम या फिर सेना पती 76 नंबर का क्वेस्चन है बताइए जन्दी से कभी कुल कंटाबरन इसकी रचिता कौन है कामाईनी को दोस्तो मानवता का रसात्मक इतिहास कहा था नंदुलारी बाचपेई न है न कभी कुल कंटाबरन पूचा तो आप क्या लगाओगे 76 नंबर की क्वेस्चन में पुलिसर दूलह कभी लगा दो बी नंबर लगा दो बी नंबर दूलह आपका सही है सजल गीतों की गाई का और आधुनिक की मीरा किसे कहा जाता है 77 नंबर का क्वेस्चन है सजल गीतों की गाई का और आधुनिक मीरा किसे कहा जाता है महादेवी बर्मा को सहजो भाई सुविद्रा कुमारी चोहान को या फिर राय वरेली बताओ यहाँ पर 77 नमबर का क्वेस्चन पूछा गया भावना जी बताइए तनवाई जी सिमर पाल सिंग जी दूले का कंठ है बहुत बढ़िया गुरप्रीत जी जिन भी सात्यों को अड़िसन लेना चूकना नहीं है पंद्रा अप्रेल तक से नया बैच स्टाड हो रहा है नय बैच में जिनको भी पढ़ना है वो पर सकते हैं अड़िसन ले सकते हैं सजल गीतों की गाईका और आधने क्यूक की मीरा कहा जाता है महादेवी बर्मा यानी की 1907 में इनका जन्म हुआ था ये नमबर आपका करेक्ट आंसर है रादाचन गोस्वामी का निबंद है 78 नमबर का क्वेस्चन कौनसा निबंद है तदिये सरवस्थ संगीत सार एमलोक की आत्रा या फिर ये का पूर विश्वापन है रादाचन गोस्वामी का निबंद कौनसा है 78 नमबर के क्वेस्चन में आपको चैन करना है लाइक करते हुए सेर भी करना 78 नमबर में बताइए जन्दी से रादाचन गोस्वामी का निबंद बताना है पताइए लाइक करिए कलपिना जी माया राम जी पूजा गुपता जी नितू जी रादाचन गोस्वामी का निबंद आपको चैन करने के लिए बोला गया लाइक जरू कर दीजिए, सेर कर दिया कर वो अपने मित्रों को और यह आपको पता है कि सर यह मलोग की यात्रा राधा चड़गोश्वमी, C नमबर आपका बिल्कु सही है, C नमबर आपका सही है तीसरी कसम कहानी के लेका कुण निर्मल बर्मा, रेणू जी हैं, यह स्पाल हैं, राजेंदर यादा हो हैं 89 नमबर का क्वेस्चन है, तीसरी कसम किसकी कहानी है, यह क्वेस्चन पूछा गया 89 नमबर में, 89 नमबर का आपका सही आंसर क्या हो जाता है तीसरी कसम के रचनाकार है फणी सोनात रेणू है बी नमबर आपका बिलकु सही है रेणू जी आपका राइट आंसर है स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्षमी इसके रचनाकार कौन है तो लज्जा से क्या बनेगा लज्जा राम महता बी नमबर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा लज्जा राम महता सही है है ना सिलांकित किर्थी कौन सी है सिलांकित किर्थी बताना है बताओ सिलांकित किर्थी के बारे बताना है सेल्फ स्टेडी किलासेस का एप सभी साती डाउलोड कर ले आपको पिले स्टोर में जाना है सर्च करना है सेल्फ स्टेडी किलासेस Self Study Classes ये सर्च करना है दोस्तों ठीक है कौन सी सिलांकित किर्थी है और देखते हैं कौन-कौन सही लगा पाता है इसमें सही आंसर सिला पर अंकित किर्थी 802 नंबर का question है 802 नंबर की question में आपका उत्तर जा रहा है B number यानि राउर बेर आपका right answer है सिलांकित किर्थी B number मानी जाती है ता उलबिल आपका right answer है त्रिलो चन का बास्त्विक नाम बताना है 82 नंबर के question में बासुदे उसे हैं त्रिलो की नात हैं त्रिमूर्ती से हैं मनमोहन से है त्रिलो चन का बास्त्विक नाम क्या है 82 का उत्तर आपको chain करना है 82 में बताना है और त्रिलो चन जी का बास्त्विक नाम chain करना है तो आपका उत्तर है ये नंबर क्यानि की बासुदे उसे हैं ये नंबर आपका बिलकुँ सही है त्रिलो चन का बास्त्विक नाम है बासुदे उसे हैं नमबर बिल्कु सही है, टॉल स्टाय और साइकिल, एक किसकी काप किरती किसकी है, टॉल स्टाय और साइकिल, एक काप किरती किसकी है, टॉल स्टाय और साइकिल, इस काप किरती के रचनाकार कौन है, चैन करें जल्दी, टॉल स्टाय और साइकिल, इसके रचनाकार कौन माने ज चाय और साइकल के जो रचना कार माने जाते हैं 83 नमबर के question में वो माने जाते हैं दोस्तों कौन माने जाते हैं बताएं केदारनात से हैं केदारनात से हैं कहनी D नमबर D नमबर केदारनात से हैं आपका सही answer होगा सिकार संबंदी रोचक निबंदों की रचना कार कौन है सिकार संबंदी रोचक निबंदों की रचना कार कौन है 84 नंबर का क्वेस्चन है सिडाम बर्मा है, सिराम सर्मा है, स्रीकांध बर्मा है इनमें से कोई नहीं सिकार संबंदी रोचक निबंदों की रचनाकार कौन माने जाते हैं लखमिंदर जी पूनम सैनी जी तनू जी सभी लोग आंसर बताएंगे विकास बाटी जी कौमल जी तौमर और सिकार संबंदी जो रोचक निबंदों की रचनाकार हैं दोस्तो और आपका उत्तर चला जा रहा है कि सर ये लगा दो स्री राम सर्मा यानि की बी नमबर बी नमबर लगाना है बी नमबर सही है मुझे मुझे से हसा नहीं जाता मैं बाच्च है मुझे से हसा नहीं जाता इसमें बाच्च कौन सा है करत्री बाच्चे, कर्म बाच्चे, भाव बाच्चे या फिर इन में से कोई नहीं 85 का क्वेस्चन है बताईए रादिका जी, रिंकू जी, कौमल जी, रवेंद्र कौर जी मुझसे हसा नहीं जाता इसमें बाच्च कौन सा है 85 का क्ेस्चन है बहुती बड़िया क्ेस्चन है और उत्तर एकिसर मुझसे हसा नहीं जाता यानि कि इसमें भाव बाच्च है सी नम्मर भावाच चाप का सही अंसर है केसव कहिना जाई का कहिए देखत तब रचना बिचित्रे और अती समझे मनहमन रहिए ठीक है रोद रसे इसमें सांत रसे भयाना कह या फिर अद भुत रस है ये बताना है 86 नम्मर के कॉस्चन में चैन करना अभी से एक सरोज जी अरपिता जी बताईए अनीता जी केसव कहिना जाई का कहिए देखत तब रचना बिचित्रे 86 का उत्तर लाइक करके शेयर भी करना है सबी सातियों को सेयर कर दीजे जल्दी से राइट आंसर क्या हो जाएगा और उत्तर है कि सर कौन सा रस हो जाएगा 86 नम्मर में 86 में आपका उत्तर हो जाएगा कि सर केसव कहिना जाई का कहिए देखत तब रचना बिचित्रे है ना तो कौन सा यहाँ पर हो जाएगा सबी लोग बताएं 86 नम्मर का क्वेस्चन है कुछ लोग B बता रहे हैं कि सर सांतरस हो जाएगा बहुत बढ़िया कुछ लोग C बता रहे हैं भयानक रस और बताओ कौन बता रहे हैं केसव कहिना जाई का कहिए देखत तब रचना बिचित्रे अतिसा मुझे मनाई मन रहिए मैं कौन सा रच है कोई बिचित्र रचना देखते हो तो आपको क्या होता है बिसमय होता है आस्चर होता है और आस्चर किसका सही है तो आपका उत्तर हो जाएगा अद भोत रस क्यानी की D नंबर देखो बहुत सारे लोग सान रस लगाने जो वस्तुब एक्तिया परिस्तितिया इस्थाई भाव को इस्थाई भाव को जागरित करती हैं उन्हें क्या कहते हैं 87 नंबर का question है 87 नंबर के question में आपको बताना है सबी लोग बताएंगे 87 नंबर के question में जो बस्तू बेक्टिया परिस्तितिया इस्थाई भाव को जागरित करती है उने क्या कहते है 87 नंबर का question right answer chain करना है बिभाव इस्थाई भाव अनुभाव या फिर संचारी भाव और आपका उत्तर है कि सर वो होता है बताए 87 नंबर क्वेस्चन पूछा गया और उसे कहते बिभाव यानि कि ये नंबर सही है ठीक है बिभाव सही है एक गूट एकांकी के रचनाकार को अने साथी इसका रचनाकाल भी आपको बताना है एक गूट एकांकी बताना है Self Study Classes का सभी साथी डाउनलूट कर लें एपको और सेयर कर दें अपनी मित्रों को दोस्तों सेयर कर दें जल्दी से लाइक नहीं किया भी बहुत सारे साथियोंने सभी लोग लाइक करें लाइक की संक्या बढ़ाना है सभी को जल्दी एक गूट एकांकी का रचना काल क्या है ये भी आपको चैन करना है साथी ये भी बताना है कि इसका दोस्तों रचना कार कौन है तो ये तो पताईए कि सर हिंदी का प्रतम एकांकी एक गूट जैसंकर प्रताद इसकी रचना कार है कालोर बताईए हर्स सब्द का बिलॉम सब्द quiya hooga हर्स का बिलॉम क्या hooga विसाद पर हर्स खुसी या फिर नीरो और हर्स पूचा है आपसे तो आपको بتाना कि सर हर्स का हो जाएगा विसाद क्यानि कि एनमबर विसाद आपका बिल्कु सही है 89 नंबर की question में आपने उत्तर लगा दिया है बिसाद, ठीक है सामिस का बिलोम आर्थक सब्द बताना है 90 नंबर का question है सामिस का बताईए प्रेम, कोरी जी, सुनीता जी सामिस का बिलोम क्या है लाइक कर देना सामिस, अनामिस, निरामिस या फिर निरमिस तो फिल्कु सही आंसर 90 नंबर में बताया कि सर इसमें निरामिस लगा दो निरामिस यानि सी नंबर लगा दो सामिस का बिलोम क्या हो जाएगा निरामिस, बहुत बढ़िया सिकंजे का दर्द आत्म कथा की लेखा कौन है 90 बन का उत्तर सिकंजे का दर्द बताना है सुसीला टाक बोरे माता परसाथ डिवरा जो पाद्या या फिर धरम बीर मान जाते हैं सिकंजे का दर्द एकानवे नंबर की क्वेस्चन में और एकानवे कॉस्चन में हो जाएगा कि सर सिकंजे का दर्द जो आत्मकता है ये आत्मकता है सुसीला टाक भोरे की ये नमबर सुसीला टाक भोरे आपका बिल्कु सही है सिकंजे का दर्द सुसीला टाक भोरे ये नमबर बिल्कु सही आंसर है ठीक है 60 वर्स एक रेखान करके की रेचनाकार कौन है 60 वर्स एक रेखानकन बताव चैन करिए यह आत्मकता किसकी है रीता कांत जी चैन करिए सेल्प स्टड़ी कि लासेस का एप डाउनलूट करिए सबी साती जिन्वी सात्यों को एड़िसल लेना है हिंदी साहित का इतियास संपूर्ण इतियास पढ़ना है अर्था लंकार कौन सा नहीं है विभावना ब्रोदावास सिलेस या फिर भरांती मान यानि कि 93 नंबर का क्वेस्चन आपसे पूछा गया कौन सा अर्था लंकार नहीं है और 93 का जो उत्तर माना जाता है वो माना जाता है सिलेस यानि कि C नंबर आपका सही है सिलेस राइट का लंकार है सिले से यमक है उपमा या फिर रूपा का लंकार है कनक कनक ते सौगुनी मादक तादिकाए या खाए बोराए नर बापाए बोराए इसमें 94 नंबर की क्वेस्चन में अलंकार बताना है कनक कनक पूछा गया कई बार आता है कनक कनक यानि कि यहां पर आपका बी न नमबर यमा कलंकार बिलको सही है बी नमबर राइट अंसर हो जाएगा बहुत बढ़िया ववीता जी सर्वनाम के कितने भेद होते हैं 95 नमबर का क्वेस्चन है लाइक करते हुए जद्धी से बताइए सर्वनाम के भेद कितने होते हैं और आपका सीधा अंसर चला गया कि सर् नमबर बहुत बढ़िया सर्वनाम के भेद 6 होते हैं निमन सब्दों में ऐसे एक पुल्लिंग है उसको बताना पुल्लिंग कौनसा है बुडापा जड़ता दया या फिर घटना तो समझ में आ रहा है आपको किसर पुल्लिंग सब्द की अगर बात करें तो पुल्लिंग क्वेस्चन और उत्तर चला गया ए यानि की बुडापा ए नमबर आपका सइए बुडापा सइए पुल्लिंग है अन्यान्य में कौनसी संदी है अन्यान्य का संदी विच्छेत करना है एक और बहुत ही बढ़िया प्रस्ण है सुनीता रानी जी तनमाई जी लाइक करिए बिलकुर राइट आंसर बताया है बहुत बढ़िया अन्य धन अन्य यानि की वी नमबर आपका सइए वी नमबर वेरी गुड कबीर किस सासक के समकालीन थे 98 नमबर का क्वेस्चन है लाइक कर दीजे सभी साती कबीर किस सासक के समकालीन थे दोस्तों वीडियो को सेयर भी कर ये फटापट से जल्दी से बताईए क्या हो जाएगा सही आंसर कबीर किस्सासक के समकालीन थे उत्तर हो जाएगा कि सर ये थे सिकंदर लोदी के डी नमबर सिकंदर लोदी आपका सही है स्वपने का बिलॉम क्या हो वो सभी साती Self Study Classes का app डाउनलोड कर लें, यहाँ पर जागरन आपका D-Number बिल्कुस सही हो जाएगा, और लाइट सो अंतिम कोस्चन है, कुटिल का बिलोम सब्द बताना है, कुटिल का बिलोम सब्द आपको चेन करना है, बताइए निमेसे जटिल है, बक्र है, रिजू है, या फिर रूल है, कुटिल का सो नंबर का कुश्चन है, कुटिल का बिलोम बताना है, Self Study Classes का app डाउनलोड कर लो, जिन भी सातियों को नोट समंगवाना है, वो नोट समंगवा सकते हैं दोस्तों, ठीक है, नीचे नंबर चला है, तो आप लोग सभी संपर करें, कुटिल का सब्द पूचा गया है, स्वनंबर के कॉश्चन में, और उत्तर चला जाता है, रीजू, इसका एक रूप खस है, जिससे पहाड़ी हिंदी का बिकास हुआ है, खस नाम निमले खित में से दोस्तों बताना है, खस का एक अन्य नाम कौन सा है, सीधा सीधा कॉश्चन है, खस क एक अन्य नाम कौन सा है, जो आप से पूचा गया है, वो आपको चैन करना है, महरास्ट्री, ब्राचण, दरद, या फिर मागदी, बताए, अपर ब्रंस का एक रूप खस है, जिससे पहाड़ी हिंदी का बिकास हुआ है, खस का एक अन्य नाम बताना है, अन्य नाम क्या है, महरास्ट्री है, ब्राचण है, दरद है, या फिर मागदी है, चैन करिए, और लाइक कर दीजे जदीशे, सभी साती लाइक करेंगे, वीडियो को सेर भी कर देंगे, बड़िया सा यहाँ पर प्रश्न पूचा गया, एक नंबर का क्वेस्चिन पूचा गया, और आपका बि दरद, क्या नाम है, दरद, क्यानी सी नंबर आपका बिलकु सही है, ठीक है, रिजू सब्द का बिलोम होगा, रिजू का बिलोम क्या है, सीधा, सरल, वक्र, या फिर, रेज, तो रिजू का बिलोम बताना है आपको, दो नंबर का क्वेस्चिन है, दो नंबर में आपको चे अपने मित्रों को शेयर करना है इस क्लास को और यहां पर आपका बिल्कु सीधा सा अंसर चला गया तीन नमबर यानि कि बक्र रिजूस अब्दिका बिलॉम होता है बक्र सी नमबर आपका करेक्ट आंसर है अमीर कुसरों का पूरा नाम बताना है अमीर कुसरों का पूरा नाम क्या है एक अच्छा और बढ़िया कोस्चन आपसे पूछा गया है जल्दी से बताएं राइट अमीर कुसरों के बारे में सबी लोग जानते हैं अमीर कुसरों का पूरा पूछा गया Self Study Classes का app डाउनलोड कर ले और आपका जो तीन नंबर है तीन नंबर में आपका हो जाएगा आबोल हसन यामीन उद्दीन खुसरो यानि कि जो C नंबर है आबोल हसन यामीन उद्दीन खुसरो यह आपका बिलकुल शाही आंसर है बहुत ही बड़ी आंसर बताया स्रंकला की कड़िया यह बताना इक इसका निबन्द है प्रश्न कर्मांग चार नंबर का क्वेस्चन है चार नंबर के क्वेस्चन में आपको सीधा सीधा चैन करना है स्रंकला की कणिया ये रचना किसकी है ये रचना आपसे पूची गई है सबी लोग बताएंगे और एक बार जल्दी से लाइक भी कर देंगे लाइक करिए जल्दी से सिरंकला की कड़िया इसके रचनाकार कौन है एक क्वेस्टिन कई बार दोस्टो आपसे पूँचा गया है कई बार पूँचा भी जाता है जितने भी साती अभी लाइब क्लास से नहीं जुड़े उनसे भी सातियों को सेर कर दीजिए और बहुत ही बढ़िया इस सेसन चलता है दोस्तों आप लोगों के लिए बताईए ज़ल्दी से फटापट से यहाँ पर चैन करना है बढ़िया सा कॉस्चन बताना है और आपका उत्तर हो जाएगा बी नंबर यानि महादेवी बर्मा बी नंबर करेक्ट आंसर राइट आंसर है अमिर्की नारी जीवन की अंतरव्यथा उदगाटेत करने वाला जो उपन्यास है वो उपन्यास कौन सा है बताओ अमेरिकी नारी जीबन की अंतरवेता उद्गाटित करने वाला उपन्यास कौन सा है आओ पेंपें घर चलें छिन नमस्ता पीली यांदी या फिर ताला बंदी अच्छा क्वेस्टन है सबी लोग बताएं पांच नमबर के क्वेस्टन में सबी लोगों को बताना है बहुत बढ़िया वनवारी राल जी पांच नमबर का क्वेस्टन में आपका सही आंसर क्या जा रहा यहां पर अमेरिकी नारी जीबन की अंतरवेता उद्गाटित करने बाला जो उपन्यास है वो पन्यास कौनसा है वो पन्यास आपको चेन करना है और पांच नमबर में उत्तर जा रहा है उत्तर जा रहा है कौनसा है तो आपका उत्तर है आओ उपन्यास है किसका आओ उपन्यास है घर चलें ये अमरिकी नारी जीवन की अंतर बेताओ धगाटित करने वाला उपन्यास ह ठीक है बिलकुल तो ये नमबर आपका सही है बहुत सारे लोग जनता जनारदंस्री की तरफ जा रही है कुछ B की तरफ जा रहे हैं है ना लेकिन एक अच्छा कॉस्चन ये नमबर अब बताओ इसके रचनाकार कौने आओ पेपे घर चले मैंने कई बार आपको बताया बताईए कौन बता रहा है बाबुजी किसकी जीवी नहीं है बाबुजी बताईए कल से स्टार्ट हो रहा है केलास कुमार जी हिंदी साहित का TGT PGT ब्याले जो भी हमारे साती है तो कल से जितने भी हमारे निव स्टुडेंट है सभी को बताने कि कल से आपको 5 बजे साम को 5 बजे जो वाली जो किलास होती है उसमें आपका निव बैच चलेगा यानि कि हिंदी भासा से स्टार्ट से आपको पढ़ाया जाएगा ठीक है बिलकुल खेतान खेतान आओ पेप घर चले बाबुजी जीवनी किसकी है छे नंबर का क्वेस्चन में आपको बताना है छे नंबर में कल 15 अप्रेल से निव बैच चिस्टार्ड है जिनको भी एड़ी से लेना है और हिंदी साहित्य को सुरुआस से पढ़ना है यानि कि हिंदी भासा देवनागरी डिपी आद बक्तिकाल रीतिकाल इस परकार से क्रमबद्य पढ़ना है तो वह एड़ी से ले ले और अपनी तयारी को नरंतर जारी रखें तो यहां पर छे नंबर का क्वेस्चन है और छे में आपका उत्तर होरा बाबुजी सोभा कांथ बुले सर हमारे बाबुजी सोभा देते हैं ग्रंत ब्रज भासा में है बर्बरामयन कविताबनी राम लला नहीं छुया पिर इन में से कोई नहीं कोई साथ नंबर का क्वेस्चन है जन्दी से बताईए बताएं, राइट अंसर, कौन सा गरंत ब्रज भासा में, ब्रज भासा यानि कि आपको पता है, कि पस्चमी हिंदी की एक बोली मानी जाती है, दोस्तों, ब्रज भासा, ठीक है, अब ब्रज भासा में, आपको पता है, कौन सी है, बताओ, बर्बी रामार तो है नहीं, रामलला नहचू भी नहीं है तो कौनसी है कभिता वली कभिता वली यानि बी नमबर कभिता वली सही है राजर सी पुर्षोत तमदास टंडन के प्रियतनों से कौनसी कौनसी संस्था इस्थापेत हुई बहुत अच्छा क्वेश्चन पूचा गया है राजर सी पुर्षोत तमदास टं या पर हिंदी साहित सम्मेलन प्रियाग यानि की आठ नंबर का क्वेश्चन है लाइक करिए सभी साती सेर भी करिए रजनी बाला जी तनमाई जी पिंकी मिसरा जी शबी लोग बताएंगे संजय पाठक जी बताएं रवी संकर जी जिन भी सातियों को हिंदी साहित के नोट्स म मंगवा सकते हैं आठ नंबर का क्वेश्चन और बहुती बढ़िया क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो यहां पर आपका उत्तर हो रहा है क्या नंबर जा रहा है बताईए शबी लोग बताएं राजर सी पुर्तोत्तम डास्टनन के प्रयतनों से कौन सी संस्ता की स्थापना हुई है बताईए जल्दी शेप 15 रोपे बैच है क्याराश जी और बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि सर हिंदी साहित सम्मेलन प्रयाग इसकी जो इस्तापना हुई है राजर सी पुर्तोत्तम डास्टनन के प्रयतनों से हुई है यानि कि आपका उत्तर डी नंबर बिल्को सही है डी नंबर आपका राइट अंसर है नहीं पराग नहीं मदुर मदू नहीं बेकास एहकाल अली कली सोही बिंधो आंगे कौन हबाल आंगे कौन हबाल एपंगती किसकी है बेकारी दासकी है क्या शेना पती की है विहारी की है क किस्की मानी जाती है जल्दी से बताइए और एक बार सेयर भी कर दीजी अपने मित्रों को जितने भी हमारे साथी हैं दोस्तों किलासे इस परिबार के जितने भी साती हैं नहीं पराग नहीं मदुर मदु पूछा गया आपसे ये पंक्ती किसकी है बुल्डो जर्वाबा बताइए जदी से शुमन रानी जी बताएं हर प्रीत कौर जी नो नंबर का क्वेस्चन है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन पूछा जिसमें 732 हैं कहीं कहीं 792 हैं कहीं कहीं 723 दोहे भी मिलते हैं ठीक है तो आपको 713 ज्यादा पूछा जाता है तो ये याद रख्टेना बिहारी सच्थाई का रचना काल क्या है ये आपको बताना है आगरा बजार से किसका सम्मंद है दस नंबर का क्वेस्चन है और बहुत बढ़िया क्वेस्चन पूछा गया आगरा बजार से सम्मंद किसका है ये क्वेस्चन पूछा गया आपसे लाइक करके सेर भी करिए मित्रो एक किलास बहुत ही बढ़िया होती है नरंतर चार बरसों से 9 बजे रात्री में एक किलास आपके लिए प्रैक्टिस करवाई जात तो बताईए आगरा बजार सी किसका संबंद है और आपका उत्तर हो जाएगा ये नमबर यानि की हबीब तनबीर ये नमबर आपका बिल्कु सही है ये नमबर राइट अंसर है परक किसका उपन्यास है उनके एक दो उपन्यास और बताईए जिनका ये परक उपन्यास है उनक प्रजापती जी बताईए रीतेस मौर जी शबी लोग बताएंगे यहाँ पर राजेस चोदरी जी बहुत बढ़िया जल्दी से बताईए फटापट से बताएं परक किसका उपन्यास है ग्यारा नंबर के क्वेस्चन में और ग्यारा नंबर का उत्तर हो जाएगा कि सर ये नं अंगला क्वेस्चन है कि बिहारी की तुलना प्यूस बर्सी मेग से किसने की है बारा नंबर का क्वेस्चन है संदीबिस कर्मा जी बताईए राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा बहुत बढ़िया दिनेश जी सुनीता कल्याणी है ना त्याग पत्र है वेरी गुड बहुत बढ़िया है ना तो इतने सारे उपन्यास आपको बता चल जाते जैनेंद्र कुमार के नीतु गुपता जी सीता राम जी वीके सर्मा जी ठीक है हीरो हंडा जी बहुत बढ़िया इस्टडी बित जी यहाँ पर बारा नंबर के क्वेस्चन में आपसे पूचा गया कि बिहारी की तुलना प्यूस वर्सी मेक से किसने की है बहुत ही अच्छा क्वेस्चन पूचा गया और आपका उत्तर है कि सर रादा चरण गोश्वामी रादा चरण गोश्वामी जनतल नार्दन कहां जा रही एकी तरह बहुत बढ़िया है ना ये नंबर आपका करेक्टर बाबु बाल मुकुंद गुप्ति की साहित्यक प्रसिद्धी का मूल आधार बताना है तेरा नंबर बाबु बाल मुकुंद गुप्ति की साहित्यक प्रसिद्धी का मूल आधार बताना है तेरा नंबर के क्वेस्चन में बताना है बिरजेश कुमार जी अमन जी सुनीता ज नीता जी सबी लोग बताएंगे अर्पिता दुबे जी बलजीत जी बाबू बाल मुकंद गुप्ति की साहित्यक प्रसिद्धी का मूल आधार क्या है तेरा का क्वेस्चन बहुत भी बड़ीया क्वेस्चन है और उत्तर जारा की सर दी नंबर लगा दो स्यो संभू का चिठ् मुक्ति बोद की सबसे लंबी तथा सरबादिक चर्चित कविता कौनसी है अंधेरे में जमाने का चेहरा उपकरत हूँ ओका ब्यात्मन फनीधर तो कौनसी है ये आपको बताना है रोडी सिंग जी माया राम जी शबी लोग बताएंगे ममता स्रीबास्तों जी लाइक कर दो सबी साती सेर भी कर दो अपने मित्रों तक दोस्तों और यहाँ पर मुक्ति बोद की सबसे लंबी तथा चर्चित कविता पूची गई है और आप लोगों ने तो बिलकुस सही आंसर लगा दिया है कि सर 14 नंबर का क्वेस्चन अगर आपने पूचा है 14 नंबर का क्वेस्च हंसा जाई अकेला कहानी किश् specifically है आज ही मैंने आपको कई बार पढ़ जल्ए तो क्या करोगे आप लोग हंसा अकर अकेला जा रहा है तो आप लोग क्या करोगे देखते हैं और सबी साती दोस्तों 7 बजे life class चलेगी आपकी new batch की ठीक है, सामको 16 बजे जो life class चलेगी उसमें हम हिंदी की कहानी, कहानी विधा को पढ़ेंगे, 5 बजे हम हिंदी भासा को पढ़ेंगे, हंसा जाई अकेला किसकी कहानी है, 15 नंबर का question आपसे पूछा गया, 15 में आपका उत्तर हो जाएगा, मारकंडे मारकंडे हैं बोले सर, है ना हंसा जाई अकेला, अकेला जा रहा हंसा तो उसको मारकंडे, मारकंडे ये नंबर पूजा बर्मा जी, ठीक है बहुत बढ़िया, कुली भाट किसकी जीबनी है, कुली भाट कुली बताना है यह बहुत ही बढ़िया यह दोस्तों किसकी जीवनी है यह पूछा गया आपसे राजकुमारी जी बिजय होजा जी बताइए भावना गंगबार जी 16 नंबर के कॉस्चन में और उत्तर जारा की सर यहां पर आप निराला लगा दो निराला लगो दो कुली बाट किसकी जीवनी है तो यह निराला की जीवनी है डी नंबर आपका सही है निराला आपका राइट आंसर है निराला सही है फैंस के इधर उधर किसकी कहानी है 16 नंबर के कॉस्चन में फैंस के उधर उधर कहानी किसकी है कासी नास्ते की ज्यान रंजन सेव मूर्ति या फिर उदाई प्रकास की बताओ फैंस के इधर उधर किसकी कहानी है एक अच्छा क्वेस्चन पूछा गया है और आपका उत्तर जा रहा है कि सर फैंस के इधर उधर कहानी जो है वो कहानी है ज्यान रंजन की आपको पता है कि आपके जो फ्रेंड्स होंगे उसके इधर उधर आप लोग क्या करते हो ज्यान बगराते हो बगराते ज्यान की नहीं है ना तो ज्यान बोले ज्यान का रंजन करते हैं फैंस के इधर उधर बी नमबर आपका सही है मुंसी प्रेमचंद के किस उपन्यास का नायक सूर्दास है बताओ एक और क्वेस्चन अच्छा क्वेस्चन है बताए रैस जी बंजीत जी बताए स्वानू कियम जी पुस्पा शुकला जी शबी लोग बताएंगे स्टडी जी लखबिंदर जी सिवा सदन कर्म भूमी गबन गोदान है ना और दोस्तों आपको पता है बोले सार इनका मंगल सूत्र धूरा रह गया उनसी प्रेमचंद के किस उपन्यास का नायक सूर्दास है 18 नमबर का question है 18 नमबर में आपका उत्तर चला गया रंग भूमी ये नमबर आपका सही चला गया ये नमबर आपका right answer हो गया है ना अगनी से तु में किसकी जीवनी का उलेक है निराला की अब्दुल बिस्मिल्ला नज्रूल इसलाम या फिर अग्ये की जीवनी 19 नमबर का question है माया राम जी सरब जो तनीता जी तनू जी कमला कांत जी अनामिका जी पूनम जी रंजीता ठाकोर जी 19 नमबर का question आप से पूँचा गया है बहुत ही बड़िया question पूँचा गया अगनी से तु में किसकी जीवनी का उलेक है 19 में तो आपका उत्तर जा रहा है कि इसर आप सी नमबर लगा दो नजरूल इसलाम लगा दो सी नमबर आपका बिलकुँ सही है सी नमबर आप राइट आंसर किलिक कर दो ठीक है बासा संबर्दनी सबा का संस्तापक कौन है बासा संबर्दनी सबा का संस्तापक कौन है बालकरन बट्टे है भारतेंदू हरिस्च है बाबु तोताराम है अयुद्या फिर साध खत्री है बीस नंबर का क्वेस्चन संबर्धनी सभा आपसे पूचा गया है संबर्धनी सभा में आप क्या उत्तर लगाओगे विजय ओजा जी पूरू प्रीती प्रोहिद जी बताईए कमला कांद जी रेखा सरोज जी से उकुमार जी भासा संबर्धनी सभा का संस्थापक कौन है एक अच्छा क्वेस्चन बीस नंबर का क्वेस्चन है पूर बीस नंबर के क्वेस्चन में आपका उत्तर जा रहा है सी नंबर क्यानिकि बाबू तोता राम संबासा संबर्धनी सभा का संस्थापक बाबू तोता राम मानने जाते हैं ठीक है ये बिलकुँ सही है से नमबर साहिए, बेरी कोड़ प्रतवी राज राजों की रचना बिधान में सरबाद एक बिबाद जो है, बताए, वो बिबाद किस्में है प्रतवी राज राज रासो हिंधी का प्रतम महा कब माना जाता है, जिसके रचना कार चण्द बरदाई जो कि हिंदी के प्रता महा कभी माने जाते हैं दोस्तों है ना और प्रत्विराज रासो को आदिकाल में चंदों का जायब घर कहा जाता है बाकि अगर question कभी normal पूछा जाय कि चंदों का जायब घर किसे कहा जाता है तो आप क्या लगाओगे सतीस कुमार जी राम चंद्रिका राम चंद्रिका जो की केसव दास की रचना है जिसी चंदों का जायब घर कहा जाता है एक 21 नमबर का question आपसे पूछा गया है बहुत ही बड़िया question पूछा गया प्रत्विराज रासो की रचना विधान में सरवादिक जो बिवाद है वो बिवाद एतिहा सिक्ता का दी नम प्रिसाद का प्रिथम नाटक कौनसा है प्रिसाद का प्रिथम नाटक कौनसा है 22 नमबर के question में 22 में अपन को बताना है उसका रचना काल भी अगर आप बता दो तो बहुत बड़िया होगा अनीता सरोज जी है ना जितने भी हमारे साती हैं जिनको भी एड़िसर लेना है हि आज ही आप 15 शो में अडवीसर ले सकते हैं इसकी बैलिडिटी रहेगी 12 वर्स लाइट कलासें चलेंगी प्लस रिक्वाडेट कलासें चलेंगी टॉपिक बाई टेस्ट होंगे टिर्की वीडियो होंगे ठीक है और यहां पर आपके लिए दोस्तों टिर्की वीडियो के बिलको सही है वेकेंसी आती रहेंगी जाती रहेंगी लेकिन क्यानी रुखना चाहिए अध्यन नहीं रुखना चाहिए ठीक है हजारी परसाद दोवेदी की बह निबंद कुरती जो जो दोस्तो साहित्यकादमी द्वारा प्रोस्कृत की गई है वो निबंद कुरती कौनसी है बहुत अच्छा कॉस्चन 23 नमबर हजारी परसाद दोवेदी ललेत नबंदेकार के रूप में इनकी प्रशिद्धी है 1907 में इनका जन्म हुआ था ठीक है इन्होंने हिंदी साहित के आधीकाल को आधीकाल की दोस्तो संग्या दी थी ये भी कई बार कोस्चन आ गया और इन्होंने हिंदी साहित का आधीकाल करके गरंत भी लेखा इतिहास गरंत भी लेखा हजारी परसाद दोवेदी ने 23 नमबर के कोस्चन में बहुत ही बढ़िया कोस्चन आपसे पूछा गया और आपका उत्तर चला गया आलोक पर्व यानि कि आपका जो बी नमबर है आलोक पर्व है वो बिल्कु सही है कवीर की भासा को पंच मेल खिचडी किसने कहा है यहाँ पर भी लोग अटकते हैं कई बार लोग यहाँ पर अटकते हैं क्योंकि कई पुस्तकों में यह गलत शप जाता है लेकिन आपकी पुस्तक में यह गलत नहीं शपना चाहिए कबीर की भासा को पंच मेल खिचडी किस ने कहा 24 नमबर का क्वेस्चन है अचार रामचन सुकल ने बावु स्याम सुंदर दास ने डाक्टर रामकुमार बर्मा ने और फिर डाक्टर नामबार सेह ने 24 नमबर का क्वेस्चन कबीर की बासा को पंच मेल खिचडी किस ने कहा एक अच्छा क्वेस्चन आ रहा है एक बड़ी असा क्वेस्चन आ रहा है 24 नमबर के क्वेस्चन में आपको चैन करना है और लाइक भी कर देना है तो आपका उत्तर हो रहा है कि सर पंच मेल खिचड़ी बड़ी सुन्दर बनी होती यहां गड़बर कर देते बहुत सारे लोग जनतल नारदन बिल्कुँ सही बता रहे है पंच मेल खिचड़ी कैसी बनेगी सुन्दर बनेगी सुन्दर बनेगी और रामचंदर शुकल ने क्या कहा था कबीर की भासा को सादुक्डी कहा था यह भी याद रख्टे ना रामचंदर शुकल ने सादुक्डी कहा था बाबु से आम सुन्दर दास ने इनकी भासा को पंच मेल लिखे चली कहा था और 1399 में इनका जन्म होता है किसका कभीरदास का है ना और अपन ने पड़ाई है कि पोती पड़पड जगमुवा और पंडित भयाना कोई और धाई आखर प्रेम के पड़ेशो पंडित होए क्या उनका रहा है कभीरदास कह रहा है है ना और आज भी दोस्तों उनके ये दोहा आज भी चरितार्थ होता है पोस्ट कार्ड किसकी रचना है बिल्को सही है बानी का डिक्टेटर हजारी परसाथ जी ने कहा था बहुत बढ़िया क्वेस्टेल जी राज कुमारी जी रादिका जी आप लोग भी बताते जाएए अगर कोई तथ्याद आता है है ना जैसे अपन कोई भी पढ़ रहा है हजारी दुबाद परसाथ दुवेदी के बारे में पढ़ रहा है पोस्ट करना हमें नोट्स पोस्ट कर देना है ना बिलकुल नोट्स हम आपको क्या करते हैं पोस्ट करते हैं कैसे बड़े ही निर्मल तरीके से करते हैं पोस्ट कार्ड है ना तो ये निर्मल बर्मा ये डी नम्बर आपका सही है तो जिनको भी नोट्स मंगबाना है जिन भी सातियों को वो मंगबा सकते हैं दोस्तों बहुत ही बढ़ी हा नोट्स बनाए गए हैं आप दोस्तों देखकर ही आपको लगेगा कि इतनी सरल भासा में बनाया गया कि आपको समझ में आएगा है ना अतीत के गरते से किसका संसमरण है अतीत के गरते से 26 नंबर का question इस संसमरण आखिर किसका है एक बड़िया सा question पूचा गया लाइक कर देना शबी सातियों को सेर भी कर देना दोस्तो इतना अच्छा जो नोट से हैं वो कहीं आपक किसका संसमरण है 26 नंबर का question है महा देवी महा देवी बर्मा निर्मल बर्मा ब्रंदावनल बर्मा भगबती चन बर्मा बर्मा की तो आपने लाइन लगा दी है ना बर्मा बर्मा उठालाए पूरे साहित से तो अतीत के गरते से कौन निकालेगा आपको बुलिसर आमें तो भगबती निकालेंगी भगबती तो भगबती से भगबती चन बर्मा हो जाएगा यानि डी नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा डी नंबर राइट एसर है अमरत बर्सा कराने वाला कभी किसे कहा जाता है 27 नंबर का question और बहुती बढ़िया question पूछा गया अमरत की बर् बर्सा करने वाला कभी 27 नंबर का question है 27 नंबर के question में आपको बताना है और आपका उतरे की सरः बो है अमरत की बर्सा कराने वाला कभी है रस्खान अमरत रस्खी अमरत रस्खी ठीक है बहुत बड़िया सपेद कववा कहानी के लेखक कौन है सपेद कववा 28 नंबर का क्वेस्चन है चैन करना है शबी लोगों को बीना जी बताईए रितू जी सबी को चैन करते हो याँगे बढ़ना है दोस्तो और लाइक भी कर दिना है पटापट से बताएं यहाँ पर सपेद कववा कहानी के लेखक कौन है मंजुल भगत है रमेश बत्रा है मिर्दुला गर्ग है सुरेंद्र तेवारी है 28 नंबर का क्वेस्चन और एक बहुत बढ़िया क्वेस्चन पूचा गया आपका राइट आंसर चला गया मंजुल भगत ये नंबर बिल्कुँ सही है मंजुल भगत आपका सही है सपोत कईया सपेद का हुआ जो कहानी है वो मंजुल भगत की कहानी ए नंबर समसेर को किस काव किरती के लिए साहित अकादमी पुरुषकार मिला 29 का उत्तर समसेर को किस काब करती के लिए साहित अकादमी पुरुषकार मिला है 29 नमबर का question है बताईए 29 नमबर में बताना है मधुर जी समसेर को किस काब करती के लिए साहित अकादमी पुरुषकार मिला बात बोलेगी चुका भी नहीं हूँ मैं इतने पास अपने कुछ और कभी ताइम 39 नंबर का question है बहुती बड़ीया question पूचा है तो समसेर बहादुर के बारे में आप जानते ने कभीयों का कभी कहा जाता है किसको समसेर बहादुर को ठीक है और समसेर बहादुर को कौनसी काभ विक्रती के लिए तो बिलकुर राइट अंसर आ गया है बी नंबर आपका सही है बी नंबर आपका चुका भी नहीं हुमें बी नंबर आपका राइट अंसर है बी नंबर सही है सती मया का चौरा किसका उपन्यास है तीस नंबर का question सती मया का चौरा पूचा गया कमले सुर भेराव प्रसाद गुप्त सर्वे सुर दयाल सक्सेना ममता कालिया यानि की तीस नंबर का क्वेस्चन है और तीस का राइट आंसर बताना है सती मया का चौरा ओपन्यास किसका है तो बताएं यहाँ पर चौनू केम जी राजकुमारी जी तनबह जी रासित कुरेजी जी शबीता जी शबी लोग एक साथ बताएंगे एक स्वर में बताएंगे सती मया का चौरा है ना तीस नंबर का क्वेस्चन है बुलिस सर सती मया का चौरा भेराव का प्रसाद गरन करता है चोरा है चोरा है ना लियाद रक्टिना और इससर सती मया का चोरा क्या करता है बहराओ का प्रसाद है ना यहाँ पर चोरा है लेकिन हम क्या करेंगे चोरा है ना चोरा चोरी बहराओ प्रसाद गुपते बहराओ का प्रसाद गरन करता है जिन्दगी मुस्काई किसका संस्मन है 31 नंबर के question में एक बढ़िया सा question आपसे पूचा गया like कर दो सभी साथ ही दोस्तो इस के लास को भी तो like कर दिया करो आप लोग तो like के में कंजूसी करते हो बिनूत कुमार जी सभी साथ ही एक बार रुक कर के like करिये फटाक से जिन्दगी मुस्काई किसका संचमान है प्रभाकेतन प्रकासबतिपाल कनया लाल मिस्र प्रभाकर या फिर प्रकास गुप्तिकी तो अच्छा question पूचा गया जिन्दगी मुस्काई बोले sir कैसे अगर कनया जी आपके घर आ जाएं तो जिन्दगी मुस्करा जाएगी कनया जी घर आ जाएगे तो क्या हो जाएगा जिन्दगी मुस्करा जाएगी की नहीं मुस्करा जाएगी बुल सर एक बार लादो कनया को जिन्दगी मुस्करा जाएगी है ना तो एक कनया लाल में से प्रभाकर हो जाएगी आप्त मोहरों में, आठवी सदी के गुजाती राजा जैभट के लेक में, बोध इस्तूपों के गुपाओं के भित्ती चित्रों में, या चोल सासकों के सिक्कों में, 32 नंबर का क्वेस्चन है, लिपी के अर्थ में बताना है, नांगरी अत्वा देव नांगरी का सबसे पहल लेक कहां मिलता है, 32 नंबर का क्वेस्चन है, देखते हैं, सही आंसर कौन बता रहा है, जंताज नार्दन कहां की ओर जा रही है, और बताए, जदी बताओ विजय जी या निलतेबारी जी, 32 नंबर का क्वेस्चन है, मोना पटेल जी, बताओ, और माया राम जी, उत्तर चल गया कि सर आठवी सती के गुजराती राजा जै भट्ट के लेख में जो है लिपी के अर्थ में नांगरी अत्वा देवनांगरी का सबसे पहले ओल लेख मिलता है और जनतज नारदन सीता राम जी रजनी बाला जी बी नम्मर आपका बिलको सही आंसर है प्रमोश चैनी जी ना नाइकाओं का नकसिक बर्नन मिलता है तो बताओ किस में मिलता है नाइकाओं का नकसिक बर्नन किस में मिलता है 33 नम्मर का क्वेस्चन है 33 में आपको चैन करना है और नाइकाओं का नकसिक बर्नन बताना है तो बताइए बताइए साथ नाइकाओं का दोस्तों साथ है काई में रोडा करत राउल बेल में राउल बेल में दी नंबर आपका सही है दी नंबर जिन्हों ने भी आंसर बताया राउल बेल आपको बता है दोस्तों दोब किसकी रहा लोचना है ये बताना है बताईए दोब के रचना कार कौन है, मलेज हैं, समसेर हैं, अगे हैं या फिर निराला हैं, 34 नमबर का बताइए, स्वाती तिवारी जी, बेबेका नंद जी, आसीस जी, 34 नमबर में लाइक करते हुए सेयर करिए दोस्तों, वीडियो को सेयर भी करना है आपको, बहुत बढ़िया, बहुत साहित के बहुती सरलभासा में, ट्रिक के साथ ये नोट्स बनाएगा हैं, बढ़िया तरक्त तरीके से, दो आप किसकी आलोचना है, 34 नमबर का क्वेस्चन है, और आपका उत्तर की सरसमसेर लगा दो, दी नमबर लगा दो, समसेर बहादुर की आलोचना है, दी नमबर सही ह साहित देउता को क्या खावाना है, किसका गद्य काब्ब है, साहित देउता, इसके रचनाकार कौन है लकबंदर जी, सबी लोगों को चैन करते हुए आंगे बढ़ना है दोस्तों, और सेर जरू करने नहें, साहित देउता के रचनाकार कौन, एक अच्छा क्वेस्चन पू अच्छा क्वेस्चन, बढ़िया सा क्वेस्चन आपसे पूचा गया है, साहित देउता पूचा गया, लाइक करिए जल्दी से फटापट से, और आपका उत्तरेगी सर साहित देउता को तो माखन खवाना है, माखन, तो माखन से क्या वनेगा, माखला चुत्रुवेदी, ग गांदी जी, तनमा जी, बिबेका नंतेवारी जी, 36 नमबर का क्वेस्चन है, इतने अच्छे अच्छे उत्तर आप लोग बता रहे हैं, जनता नार्दार बिल्कु सही आंसर बता रहे हैं, इसके लेकक कौन हैं, 36 नमबर में, आपका राइट आंसर चला गया, क्या चला गय 36 में, बताओ, गांदी जी कौन हैं, और बढ़िया सा आंसर जा रहा है, इसर गांदी जी कौन हैं, ए राम नरेश्टर पाटी, यानि कि आपका इस चार नमबर है, इस चार नमबर सही है, राम नरेश्टर पाटी है ना, दी नमबर आपका सही आंसर है, गांदी जी कौन हैं ठीक है प्रतिवी राज रासों का सबसे बड़ा समय या सर्ग कौनसा है प्रतिवी राज रासों हिंदी का प्रतम महाकाब माना जाता है चंद बरदाई जी ने इसकी रचना की थी दोस्तों इसका बताना है बताईए अतुल दीक्षत जी बिलकोल प्रतिवी राज रासों का से बड़ा जो समय है वो समय है कन बज्ज युद्ध यानि कि आपका कन बज्ज युद्ध सी नंबर बिलकुल करेक्ट आंसर है राइट आंसर है अनूलोम का सब्द का अनूलोम का बिलोम क्या हो जाएगा अनूलोम अनूलोम का बिलोम क्या होगा अच्छा क्वेस्चन कई बा सो बनाएगा हैं बहुत ही बढ़िया हिंदी साहित के जितने भी हमारे साती हैं जो भी टिरिक से पढ़ना चाहते हैं अच्पी टैट वाले हर्याना टैट वाले उत्रा खंड दोस्तों एल्टी ग्रेड वाले पंजाब मास्टर के अडर है ना उत्तर प्रदेश टीजीटी पी नहीं है थर्टी नाइन नंबर का क्वेस्चन है नांग का पर्याइबाची कौन सा नहीं है सर्प है अही है बिसधर है या फिर तो रंग है बताओ बीरेंद्र जी जस्बीर जी बताए नांग का पर्याइबाची नहीं है पूचा यहां पर नांग देउता तो आप लोगों नांग का प्रयावाची सर्पतो है अही भी है और विसदर भी है फिर कौनसा नहीं है यहाँ पर नहीं पूचा है तो नहीं में क्या लगाओगे चार लगाओगे यानि कि तुरंग नहीं है बुरिसर ठीक है तो आपका D नंबर है बालकर्ण सर्मा नबीन करत कौनसा काब है संतोष कुमार जी बताए शुनीता कुमारी जी बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन पूचा गया 40 नंबर के क्वेस्चन में पर आपका सीधा अंसर जारा की सर यहाँ पर लगा देना है आप हम विसपाई जनम के हम विसपाई जनम के B नंबर बालकर्ण सर्मा नभीन करत एक आप रचना है इनकी B नंबर आपका बिलको सही है नीतू जी बहुत बढ़िया खर सब्द निवन मैसे एक का आर्थ नहीं है खर सब्द निवन मैसे एक का आर्थ नहीं है गधा वान तिनका या फिर एक राक्षास बताओ इतना अच्छा question पूछा गया ममता जी रामदयाल जी चेट 41 number के question में और 41 number के question में खर सब्द निम्न मैंसे एक का आर्थ नहीं है तो खर मतलब गधा तो होता है आपको पता ही है 41 नंबर में है ना गदा होता है तिनका होता एक राक्चस भी होता है लेकिन बान नहीं होता बान नहीं होता बी नंबर बान आपका राइट अंसर है ठीक है ये तो आपको पता है पतिता की साधना ये किसकी रचना है पतिता की साधना पूछा गया आपसे 42 न नमबर के question में पूचा गया है बुलिसर हमें भगबती का एंसा प्रसाद मिला एंसा प्रसाद मिला कि पती की साधना शुरू हो गई उल्टा तो नहीं हो रहा है कि पती ही साधना कर रहे हैं उल्टा तो नहीं कभी-कभी उल्टा हो जाता है बेलन कभी-कभी चल जाता है तो प पती भी साधना चालू कर लेते हैं पतीता की साधना ये किसकी रचना है ब्यालीस नंबर में कुश्चन पूचा गया पुलिसर जैसे ही भगबती का प्रसाद मिला और पती की साधना चालू हो गई लेकिन साधना कैसी कर रहे हैं आप लोग साधना कई प्रकार की हो रही है है यहां पर मंगल सूत्र किसका अधूरा उपनियास है। यह नम्बर आपका बिल्कु सही है, यह नम्बर राइट आंसर है, धुरुप स्वामनी नाटक की रचना किसने की? अच्छा कॉस्चन है, धुरुप स्वामनी का रचना कालवी बता देना आपको पता है, जैसंकर प्रिसाद ने दोस्तों इतिहासिक इन्हें क्या कहा जाता है नाटक समराट कहा जाता है दोस्तों प्रसाद जी को है ना और यहाँ पर आपको बताना है कि ध्रोप स्वामनी इनका अंतिम नाटक है पहला नाटक इनका सज्जन है अंतिम नाटक जो है वो है ध्रोप स्वामनी ठीक है ओ ध्रोप स्वामनी नाटक की रचना किसने की ये पू नमबर में सबी लोग बताएंगे 45 का राइट आंसर आपको चेन करना है और आपका उत्तर जा रहा है कैदी की पतनी कैदी की पतनी तो बुरुसर ब्रक्ष पर बैठी बैठी क्या कर रही है कैदी की पतनी ब्रक्ष पर बैठी बैठी रो रही है बिलाप कर रही है कैदी की पतनी रो ब्रक्ष पर बैठी बैठी क्या कर रही बुरुसर रो रही है बिलाप कर रही है यानि की आपका बिल्कों सही है ब्रक्ष पर बैठी बैठी बिलाप कर रही है स्वर्ग की बिचार सभा कहा होती है भारत में की अमेरिका में जल सेल्प स्टेडी किलास इसका एप डाउनलूट करना है 15 अप्रेल से न्यू बैच स्टार्ड है यानि कि कल से साम को 5 बजे किलास चलेगी लाइब किलास उस बैच में आप पड़ पाओगे 15 अप्रेल 15 अप्रेल न्यू बैच स्टार्ड बहुत ही बढ़िया स्वर्गी की विचार सबा भारत में होती है भारत में होती है तो आप क्या लगाओगे भारत एंदू जी की ये निबंदे किरती है स्वर्गी की विचार सबा कोठरी की बात कैसी रहनी चाहिए कोठरी की बात आज ही कहानी पड़ीती है कोठरी की बात कहानी पढ़ीती है पन्ने एक कहानी किसकी है कोठरी की बात कहानी के लेका क्वान है अग्ये है निर्मल बर्मा है कशना शोपती या पर रजनी गुपता कोठरी की बात कैसी रहनी चाहिए बताओ कोई भी बात जब कोठरी में होती है तो बोलिसर वो बात अग्गे रहनी चाहिए अग्गे क्यानि कि ये नंबर इनका जन्म हुआ था 1911 में सचिदा नंद हीरा नंद बात साइन अग्गे ये इनका नाम है सचिदा नंद हीरा नंद बात साइन अग्गे ठीक है लोहे की दिवार के दोनों और किसकी किरती है लोहे की दिवार की दोनों और अग्गे सत्य दिव परिवराजक या स्पाल या फिर राहुल सांक्रत्याइम लोहे की दिबार के डौनव और बिलकुल मुस्किल कुछ भी हो कुछ भी नहीं फिर भी लोग रादे तोड़ देते हैं सच्चे दिल से पाने की चाहत हो तोसे तारे भी अपनी Salar देते हैं माय राम जी बताए लोहे की दिवार के दोनों और किसकी किर्टी है ये आपको बताना है अनुराग जी और बुले सर ये किर्टी है 48 नंबर में आपका उत्तर चला गया यह श्पाल यानि C नंबर C नंबर सही है बादल का पर्याबाची सब्द नहीं है तो कौन सा नहीं है अबर जीभूत बारेत या फिर मरकट बादल का पर्याबाची आपको बताना है कौन सा नहीं है पर्याबाची आप पढ़ते होंगे बिलॉम भी आप लोग पढ़ते हैं है ना बिलकुल पहली दूसर से परियाबाची और विलोम आपके लिए पढ़ाय जाते हैं बादल का परियाबाची कौन सा नहीं है एक अच्छा क्वेस्चन आप से पूचा गया लाइक भी करना है और उत्तर चला गया 49 में मरकट यानि कि D नंबर बादल का परियाबाची मरकट नहीं है है ना मरकट तो ब बिलोम बताना है यहसा बताना है दोस्तों आपको उत्तर शही बताएंगे और जनता जनारदन ने सेल्प स्टेडी क्लासेज का एप डाउनलूट कर लिया की नहीं किया है ना मित्रो शेल्प स्टेडी क्लासेज का एप डाउनलूट कर लेना है ना परुष्का बिलोम 50 नंबर का question है, ये बताना है, वल सकती कौमल या फिर इनमे से, कोई नहीं, 50 में परुषका बिलोम होता है कौमल, परुषका बिलोम क्या होता है कौमल, तुल्सिदास की भक्ति किस भाव की है, एक सरल question से शुरूआत, एक वड़िया question से शुरूआत यहां पर हो चुकी है, त जल्दी से like करके सेयर जरूर कर दो दोस्तों, तुल्सिदास की भक्ति आपको चैन करना है, किस भाव की मानी जाती है, अच्छा question है, सभी लोग बताएंगे, दास भाव की है, शमरपन भाव की है, मादूर की है, या फिर साख भाव की मानी जाती है, यानि कि तुल्सिदास बताएं जल्दी से, और सभी को पताएं कि सर तुल्सिदास की दास भाव की, सूर्दास की सखा भाव की, मीरा वाई की, माधूर भाव की, यानि कि आपका उत्तर यहाँ पर एक नमबर विल्कुण सही है, विद्या पती की पधावली, किस भासा में रच्चत है, बाउन नंबर के question में chain करेंगे लाइक करेंगे शबी लोग बताएंगे यहाँ पर तो बताएगे क्या हो जाएगा यहाँ पर right answer विद्यापती की पदावनी किस भासा में रचित है पहाडी में मैतली में अबदी में या फिर पिंगल में आपको पता है बिद्यापती के बारे में आप जानते हैं जिन्होंने कीर्टी लता और कीर्टी पताका की भी रचना की थी दोस्तों जो की अब हट भासा में थी है ना और यहाँ पर आपसे question पूछा गया है जल्दी से बताना है आपको फटाक से बताएंगे सभी साती की पिद्यापती की जो पदावली है मैत्री बासा में है और मैत्री बासा को आठी भी अनुसूची में स्थान दिया गया है ठीक है तो यह B number correct answer बहुत बढ़िया कबीर बाज भी कपोत भी पपीहा भी इसके रचना कार कौन है इसके रचना कार कौन है त्रेपन नंबर का question है कबीर बाज भी कपोत भी पपीहा भी इसके रचना कार कौन है त्रेपन नंबर का question शबी लोग बताएंगे उत्तर यहाँ पर क्या हो जाएगा सरब जोज जी अमीत जी कबीर बाजबी कपोतिवी पपियाबी इसकी रचनकार कोन है त्रेपन नंबर का क्वेस्चन और बड़िया क्वेस्चन पूछा गया रीना यादाओ जी विकास यादाओ जी संजय पाटक जी सभी लोग बताएंगे लाइक कर दो जिनवी सात्यों को यह अपमें अड़िसल ल जाएगा यह नंबर राइट आंसर है गुमक्कर सास्त्र यात्रा ब्रत्य के लेखा क्वन है सत्य देव परीबराजत राहुल सांक्रेत्याइन यस पाल है या फिर अग्गे हैं शबी लोगों को चैन करते हुए आंगे बढ़ना है सेर्भी करना है गुमक्कर सास्त्र यात् ब्रत्य के लेखा कौन माने जाते हैं एक अच्छा क्वेश्चन बढ़िया सा क्वेश्चन आपसे पूचा गया चंवन नंबर का क्वेश्चन पूचा गया दोस्तों चंवन नंबर में आप लोग क्या आंसर लगाएंगे क्या आपका राइट आंसर है तो गुमक्कर सास्त रियात्रा ब्रत्य के जो लेखक माने जाते हैं वो लेखक हैं कौन हैं चंगन में राहुल सांक्रित्यान यानि कि आपका जो बी नंबर है राहुल सांक्रित्यान वो बिल्कुस सही आंसर है राइट आंसर है ठीक है चैन करना है अंगला कोस्चन आपके लिए जुबान पर लगाम ना होना मोहावरे का सही अर्थ क्या है जुबान पर लगाम ना होना मोहावरे का सही अर्थ क्या है इस पश्ट बादी होना अनावस्यक रूप से बोलना सदेव कठोर वचन कहना सर्वत्र अपनी बाग तीमा देखाना पच्पन नंबर का क्वेश्चन और बहुत ही ब ही यार्थ क्या है 55 नंबर का question है और देखते हैं कौन-कौन बचपन से 55 पर तीर चलाते हैं और चल गया है तीर किसर अनावस्यक रूप से बोला यानि B नंबर बी नंबर शही है कब्बे और काला पानी कहानिकार इसके कहानिकार कौन है कब्बे और काला पानी इसके कहानिकार बताना है और सेर कर दो दोस्तों अपने मित्रों तक सभी साती है ना एक किलास रोज रात त्री नो वजे चलती है दोस्तों आपकी लाइप किलास चलती है वड़िया किलास चलती है कब्बे और काला पानी इसके रचनाकार कौन है एक अच्छा क्वेस्टन है अखलेस है उदाय प्रिकास है सुयम प्रिकास है निर्मल वर्मा है कौन माने जाते हैं और बढ़िया सा क्वेस्टन है 56 नंबर का क्वेस्टन है और आपका उत्तर किसर कब्बे और काला कब्बे और काला पानी काला पानी बड़ा निर्मल निर्मल लगता है कब्बे को काला पानी कैसा लगता है निर्मल निर्मल लगता है तो निर्मल से निर्मल वर्मा D. सही है सरकटी लास उपन्यास के लेका कौन है जल्दी से बताना है और एक और बताना है कि जासू सी उपन्यास के प्रवर्ता कौन माल जाते हैं जू यादव जी बताईए बंदना सिंग जी सरकटीलास उपन्यास के लेका कौन है और जासू सी उपन्यास के प्रवर्ता कौन माल जाते हैं बाबू, देवकी नंदन खत्री, गोपागाम गहमरी, लज्जाराम महता या फिर इन मैंसे कोई नई, प्रियंका कौर जी, शबी लोग बताएंगे डिलम पटेल जी, बहुत सारे सातियों ने एडवीसल ले लिया है नए बैच में, आपको अगर एडवीसल लेना है तो अभी बढ़िया कौस्चन पूचा गया, उत्तर हो जाएगा कि सर बी नंबर लगा दो, गोपाल राम गहमरी लगा दो, जासुसी उपन्यास के प्रवर्तक हैं, हिंदी प्रिदीप के सस्वी संपादक का नाम क्या है, बताएं, अंठावन नंबर का कौस्चन, हिंदी प्रिदीप जो की दोस्तो 1877 में, 1877 में इसका प्रिकासन हुआ था, हिंदी प्रिदीप, और अपन ने पढ़ा था इसकी ट्रिक बनाईती की सर प्रिदीप के बाल, भटा से भरत गए, प्रिदीप के बाल, भटा से भरत गए, तो प्रिदीप से बनाता हिंदी प्रिदीप, और बाल से क्या बाल ग्रश्न भट जिनका जन्म 1844 में हुआ था है ना भारतेंदु मंडल के सबसे वरेष्ट लेखा कमाने जाते हैं भी नंबर सही है है ना भी नंबर आपका बिलको सही है जिसने इंद्रियों जिसने दोस्तों इंद्रियों को जीत लिया हो चैन करना है जिसने इंद्र किसी क्या हो जाएगा 69 नंबर का क्वेस्टन है 69 में आपको चैन करना है बहुत ही बड़ीया क्वेस्टन जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो तो शबी लोग बताएंगे उसे क्या कहेंगे उसके कहेंगे जित्ते अंद्रियों यानि कि यह नंबर आपका बिलको सही है यह आपका राइट आंसर है यह नंबर बिलको सही है चौपठ चपेट नाठक के लेखा क्वेस्टन होथी क्वेस्टन है और उत्तर है कि सर किसोर किशोरीयों ने है शाबर चौपट कर दिया रमेश कुमार जी किसोर ने क्या कर दिया अभरे सर किसोरी ने चौपट कर दिया किसोर तो किसोरी लाल गोश्वव मी हो जाएगा डी नंबर आपका जब उपमे में उपमान की संभावना प्रगट की दीपक होता है या पर उत्प्रिक्षा लंकार होता है अच्छा सा question आप से पूचा गया है सभी लोग बताएंगे इतना बड़ी हा question इस से असन से आपको जुड़ी रहना आपने मित्रों को जुड़ी रहना है है ना और 61 number के question में बुलि सर 61 number का उत्प्रिक्षा लंकार लगा दू डी नंबर जनता जनारदन डी की तरफ जा रही है यानि की डी नंबर निबंद गद्दी की कसोटी है यह विचार किसका है निबंद गद्दी की कसोटी है यह विचार किसका है अच्छा question है दीप जी बताईए रेखा जी अमेश सिंग जी विजय मतल जी निबंद गद और यहां पर आपका देखते हैं क्या नंबर जा रहा है यहां पर तो आपका उत्तर हो जाएगा कि सर रामचन सुकले लगा दो शी नंबर लगा दो यह निवंद गद्दी की कस्वाटी है यह विचार किसका है तो यह विचार रामचन सुकले का कौनार कनाटक की रचना किसने की 63 नंबर का question है सबी लोग बताएंगे अंजु यादाव जी राजी जी सबी लोग बताओ रानी कोर जी कोनारक नाटक ये इसके रचनाकार कोन है कोनारक ये किसका नाटक है एक अच्छा सा question पूचा गया सोहन सिंग जी तो सबी लोग मिलकर के बताएंगे 63 नंबर का उत्तर बताएंगे और उत्तर चला जाता है जगदीश चंद्रमातोर यानि कि आपका जो बी नंबर है वो बिलकुँ सही है कोनारक नाटक की रचना की है जगदीश चंद्रमातोर ने बी नंबर आपका correct और right answer है दोहा किस प्रिकार का चंद है दोहा किस प्रिकार का चंद है 64 नंबर के question में है और सीधा answer जारा किसर जो दोहा है ए अर्देशम मात्रेक है कैसा है अर्देशम मात्रेक यानि कि आपका जो डी नंबर है 64 में वो बिलकु सही हो जाएगा प्रेम तरंग की रचनाकार कौन है प्रेम तरंग की रचनाकार कौन है राधा क्रशन है भारतेंद 65 नंबर पूछा गया आपसे और आपका उत्तर जा रहा है कि सर प्रेम तरंग यानि कि आपका उत्तर है भारतेंदू यानि आपका जो बी नंबर है भारतेंदू आपका राइट आंसर है बी नंबर बिलकु सही है है ना प्रेम की तरंग तो वो लिसर भारत में देखने को मिलती है है ना बिलकुल शाई बहुत बड़िया देव की नंदन खत्री किया पूर पन्यास भूत नात को पूरा किस ने किया भूतनात को पूर्ण किस ने किया, पूरा किस ने किया, 66 नंबर का question है, सबी लोग share कर दो अपने मित्रों को दोस्तों, और इतना अच्छा session आपको कहीनी मिलेगा, self study class इस परिवार से सबी को जुड़ना है, जो भी हमारे साथी TGT, PGT वाले साथी हैं, जो भी हमारे दोस्तो एल्टी ग्रेड वाले साथी है, पंजाब मास्टर केडर वाले साथी है, जिनको हिंदी साहित पढ़ना है, रेगूलर अध्यन करना है, वो सबी साथी जुड़ जाएं, और देव की नंदन खत्री के अपूर पन्यास भूतनात को जो पूर करने वाले हैं, उनके पुत्र द पूमार जी अंजू यादव जी अग्यका बिलॉम आपको चैन करना है, अग्य में बताना है अग्यका बिलॉम में क्या है, अग्यका बिलॉम क्या है, 67 नंबर के क्वेस्चन में, और आपका उत्तर है कि सर, अग्यका जो बिलॉम होता है, अग्यका बिलॉम होता है, बिग् पताना है बहुत बढ़िया बताओं कमला कंध्यू आगला। ये नमबर है कोप का किरपा होता है बिलोम पूछा गया तो किरपा आपको लगाना है शेयुकुमार जी शंदीब जी अमर कांत किस उपन्यास का पात्र है उनत्तर नमबर का क्वेस्चन अमर कांत किस उपन्यास का पात्र है सभी साती लाइक करते हुए सेयर जरू करिए दोस् प्रेमाज्सुझी रमासर्मा राबंति जी 89 नमबर का कोस्चन पूच्चा गया कि सर अमरकांत जो है ये अमरकांत जो है कर्मेभूमी कर्मेभूमी यानि sc number वपनियास का पात्र है और ये प्रेमचंद के उपन्यास है शी नमबर आपका बिल्कु सही है याद हो की नायाद हो संसमरण के लेखा कौन है याद हो की नायाद हो मैंने आपको बताया था कौनसी फिल्म है वो कौनसी है काशिनाथ काशिनाथ वाली कौनसी फिल्म है गातक फिल्म है न है न जिसमें बोलता है काशिनाओत तुम्हें याद हो की ना याद हो आज चे तुम मेरी गरप्त में काम करोगे काशिनाओत है न तो याद हो की ना याद हो काशिनाद काशिनाद वी नमबर है न वी नमबर काशिनाद से आपका बिल्कुँ सही है बिनुपद चले सुने बिनुकाना और कर बिनुकरा में करे बिधिनाना इस चौपाई में कौन सा लंकर है दीपा जी राजियू जी बताईए हीरो हंडा जी भी आ गया है गाली चले यह बहुत बढ़िया बताई यहाँ पर शबी लोग बताना यहाँ पर अमिज सिंग जी जन्दी से लाइक करके सेर भी करना है निकीता जी बिनुपद चले सुने बिनुकाना और कर बिनुकर में करे बिधुनाना इसका अंसर चैन करना बढ़िया सा क्वेश्चन पूछा गया 71 नमबर का कि बिना पद के चल रहा है बिना कान के सुन रहा है है ना तो यहाँ पर जहाँ पर कारण ना हो कारण ना होते हुए भी कार हो कारण नहीं है फिर भी कार हो रहा है यानि कि विभावना लंकार हो जाएगा और जहाँ पर कारण है लेकिन कार नहीं हो रहा है यानि कि बहाँ पर कोईसा हो जाएगा, कोईसा लंकार हो जाएगा, जंदी से बताओ, है ना, पानी बिच मीन प्यासी, है ना, पानी बिच मीन प्यासी, पानी में मचली प्यासी है, कारण है, लेकिन कारण ही हो रहा, मतलब कोईसा लंकार हो जाएगा बहाँ पर, बताओ, किसान की रचनाकार कौन है 32 नंबर का question है कौन बताएगा रोली सिंग जी बताएए राज कुमारी जी किसान के रचनाकार कौन है ये एक अच्छा question है सरीता सरोज जी बहुत ही बड़ी question है तो यहाँ पर बताएए अंजुयादाव जी अनिल कुमार जी और उत्तर यहाँ पर क्या हो जाएंगे एक जाम आते रहेंगे जाते रहेंगे माया राम जी बिलको सही है है ना बुरी सर जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं है ना तो यहाँ पर 72 नमबर का question पूछा गए आपसे किलिक करना है मैथी लगा दो बुरे सर किसान ने मैथी वो ही है इस बार मैथी वो ही है मैथी तो मैथी से क्या हो जाएगा मैथी से मैथली स्रणगुप्त हो जाएगे ये नमबर बिलकुँ सही है ललेत ललाम के रचनाकार कुँपन है 3 नमबर की question है ये अलंकार गरंत माना जाता है question आया था लोगों ने ललेत ललाम लगा दिया जबकि ये तो अलंकार गरंत है 3 नमबर का question सरणग जोच जी अराधना पाल जी बुल्डोजर बाबा जी बताईए यहाँ पर रजिनी जी शबी लोग बताओ ललेत ललाम के रिचनाकार कौन है उन्हें से कितने साती हैं जो उन्हें सेल्फ इस्टेडी किलासे इसका एप डाउनलोड नहीं किया सभी साती सेल्फ इस्टेडी किलासे इसका एप डाउनलोड करें और एक बड़िया यह पर दोस्तों बहुत ही क्रमबध्य तरीके से अध्यान चाड़ू हो गया है न्यूबेद चाड़ू हो गया है आप लोग पढ़ सकते हो ललत ललाम के रिचनाकार कौन है तेहतर नंबर के क्वेस्चन में आपसे पूचा गया और आपका उत्तर चला गया कि सर हमारी जो मती है म हमारी ललत हो जाए कौमल हो जाए है ना गले संकर विद्यारती रचित गांधी जी की जीवनी है तो बताओ एक क्वेस्चन कई बार आ चुका है कई बार आ चुका है रोन राजपुजी विश्वास मलिक जी शवारी शवी लोग बताएंगे विवे क्यादाओ जी अमिस्च राजपुजी जी एक बार शेयर भी कर दिया करो अपने मित्रों को फेस्बूक फेस्बूक पर शेयर कर दिया करो तोड़ा सा पर क्या हुआ कि एक बच्चे का इंटर्व्यू के लिए सेलेक्शन हुआ और उससे केवाल इतना पूछा गया कि आपके देश का प्रधार मंत्री कौन है उसने सीधा बोल दिया नरेंद्र मोदी ये संसिकार हैं इंटर्व्यू से सीधे बाहर प्रधार मंत्री देश का संसकार आपकी टॉन आपको नीचे गिरा देते हैं इसलिए संसकार और टॉन है ना और बोलने का तरीका आपका लहजा बोलने का लहजा इसको अगर आप अच्छा रखोगे इससे नुकसान नहीं होगा इससे आपका फायदा ही होगा है ना तो यहाँ पर विध्यारती है स्री लगाएगा, स्री गांधी लगाएगा, ये नमबर बिलकु सही है, अकाल प्रुष गांधी किस ने इस जीवनी की रचना की, इंटर्विव में यही देखा जाता है दोस्तों, क्या पास कला है एक जाम, लायक तो हो, लेकिन कितने लायक हो, वो इंटर्विव बताता है, 75 सर्माजी, पूरम सर्माजी, जनंद्र कुमार अग्य, डक्टर दिवराज, या फिर प्रिभाकर माचबे, इसलिए तो मैं आपको बोलता हूँ, सम्मान सम्मान की बात करते हैं, अगर आप सम्मान सीखते हो, सम्मान आपका नुक्सान नहीं करेगा, आप दूसरे को सम्मान क सम्मान बापस आएगा, लोट कर आएगा, अगर आप सम्मान करना सीखते हो, सम्मान जानते हो, तो वो आपका नुक्सान नहीं करेगा, आपको उंचा ले जाएगा, तो एक सीड़ी मैं आपको बता दिरा हूँ कि आप दूसरों का सम्मान करिए, बापस में आपको सम्मान म लोग करोगे उससे बड़ा अपमान आपको मिलेगा तो एक सीड़ी इसको पकड़िए तरक्की की सीड़ी को अकाल पुरुष गांधी की रचनाकार कौन है 75 नंबर का कॉस्चन है 75 का है जनेंद्र कुमार ये नंबर आपका सही है आप दोस्तों जिंदिगी भर दूसरों को कोश्ते रहते हो कि वो हमारा दुस्मन है वो हमारा दुस्मन है जबकि आपको पता है कि आप स्वयम आपके सबसे बड़े दुस्मन हो आप अपना भला चाहत तो दूसरों से सम्मान से बात करोगे आप अपना भला चाहते हो तो सम्मान से बात करोगे क्योंकि आप जो देते हो बही आपको मिलता है यह याद रखते हैं कौन रसबादी आलोचक कहे जाते हैं 76 नमबर का कॉस्चन है शबी लोग बताएंगे और लाइक करके सेर भी करना है ये आपसे पूचा जाता है 76 नमबर में उत्तर है आपका भी यानि की नगेंदर नगेंदर अस्वादी आलोचक हैं भी नमबर आपका बिल्कुस है तुलसी दास को बुद्धेव के बाद सबसे बड़ा लोक नायक किसने कहा 77 नमबर का कोस्चन है 77 नमबर के कोस्चन में लाइक कर देना है सियर करना डाक्टर गिरियर्सन हजारी परसाद दुवेदी रामचन सोकलो नामबार्स है मैंने आपको बताया था एक बार कि जिंदिगी एक नाटक है और जिंदिगी एक नाटक में आपको बताए कि नाटक में विवन्य प्रिकार की पात्र होते हैं सभी पात्रों का अभिनए अलग-अलग होता है है ना आपको भगवान ने इस जिंदिगी के नाटक में किस पात्र के रूप में यहाँ पर उतारा है उस पात्र की भूमिका में आप हमेशा कैसे उतरना है खरे उतरना है तो जिंदिगी के नाटक में आपका पात्र क्या है आपको कैसा अभी नए करना है उसको समझिए है ना तो यहाँ पर तुलशी रास को बुद्धिदेव के बाद सबसे बड़ा लोक नाएक किस ने कहा सततर नंबर का क्वेश्चन है सततर नंबर के क्वेश्चन में आपको बताना है और आपका उत्तर हो जाएगा गिरियर्शन यानि कि ये नंबर आपका बिल्कु सही है भारत भारती का प्रिकासन वर्ष क्या है दोस्तो अठतर नंबर का क्वेश्चन भारत भारती का प्रिकास चीजे भी आपको सीखने को मिलती हैं साथ ही अभीनाई दोस्तो अनुभावी आपको मिलते हैं अगर आप सेल्प स्टेडी किलासेस में ऐसा नहीं है कि सेल्प स्टेडी किलासेस में केबल आपको पढ़ाया जाता है किलास के दोरान अपने अनुभावी सेयर किये जाते हैं ज बताना 89 नंबर का question बताना है जल्दी से बताई असोक की चिंता सेर सेहका सस्त्र समरपड पैसोला की प्रतिधनी और प्रलाइक की छाया है ना एक एकादवार दोस्तो आसिकों के लिए जरूर मुझे प्रेणा देना है है ना आसिकों के लिए एकादवार एकाद सेशन में मैं जरूर दूँगा क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे आपने देखे होंगे प्यार करने बाले देखे होंगे आसिक देखे होंगे है ना जो अपनी जिंदिगी पर खेल जाते हैं अपनी जिंदिगी को भी बरबाद कर देते हैं ऐसे भी लोग देखे होंगे आपने है 89 नमबर का question आपसे बताना है 89 नमबर में आपका उत्तर हो जाएगा प्रिलाइक की छाया D नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा प्रिलाइक की छाया में दोस्तों लहर में संकले सबसे लंबी कविता है प्रिलाइक की छाया D नमबर ठीक है कौन सी भासा देवनांगरी लिपी में लिखी जाती है बताइए जल्दी से 80 नंबर अनिल कुमार जी देखो बहुत सारे लोग बोले सर है ना तो यहाँ पर देवनांगरी लिपी में कौन सी लिखी जाती है वंगला, पंजाबी, मराठी या फिर गुजराती बताइए 80 नंबर का कौस्चन है खुरेशी जी चैन करिए सीमा गुरिश्मा जी, कुमकुम यादो जी 80 का कौस्चन सभी लोग बताएंगे सरीता जी बुल्डोजर बाबा, बुल्डोजर बाबा का बुल्डोजर चला है यहाँ पर देवनागरी लिपी में लिखी जाती है तो यह कौस्चन कई बार पूछा गया है तो यहाँ पर बताना है, जल्डी से बताओ, मराठी, मराठी यानि की स्षी नंबर आपका सहिए देवनागरी दिपी में लिखी जाती है कौनसी मराटी शी नंबर शुद्ध कविता की कोज किस प्रकार की रचना है शुद्ध कविता की कोज काफ शंगुरई निबन्द शंगुरई कहानी संगुरई या फिर इन में से कोई नहीं एक 80 नंबर का question بتाना है चैन करिए, लाइक करिए, सेर भी करिए, रीना मंडियाल जी, हैना, कृष्णा जी, जल्दी से बताई यहाँ पर क्या हो जाएगा, भूमिका तरपाथी जी, ममता जी, अंजु यादव जी, शुद्ध कविता की खोज, जल्दी से बताईए, राइट आंसर यहाँ पर क्या हो वस, हैना, तो यहाँ पर क्यासी नंबर का क्वेस्चन, और आपका उत्तर है निवंद संग रहे, बी नंबर आपका बिल्कुँ सही है, ठीक है, कोसी का घटबार रचना के लेखा कौन है, कोसी का घटबार बताईए, सबी लोग बताईए, बहुत बढ़िया, खुरेशी ज हैना, तो कोसी का घटबार रचना के लेखा कौन है, ब्यासी नंबर का क्वेस्चन, शभी लोग बताएंगे, हरपरीद जी, सुनीता जी, विकास जी, शभी को बताना है, बताएं, प्रमाशु जी, ब्यासी नंबर का क्ेस्चन, बहुत ही बढ़िया क्ेस्चन है, और का म्रग सब्द का पर्यावाची बताना है जैसे दोस्तों अपन साहित्त में पढ़ते हैं कि घनानंद जी ने सुजान से प्रेम किया लेकिन घनानंद को ठुकरा दिया घनानंद ने म्रत्यु को प्राप्त नहीं किया घनानंद दोस्तों पागल नहीं हुए घनानंद साहित्त प्रेम प्यार वाली जो जो छोटी चोटी बाते इनको अपनको समझना चाहिए दोस्तो है ना यहाँ पर साखा, अम्रग, सब्दे का परयाय बाची क्या है 83 नंबर का क्वेस्चन है 83 नंबर में आपको बताना कि सरी बानर है B नंबर आपका बिल्कु सही है भगवती चण बर्मा के किस्व पन्यास में गांधी बाद गांधी बाद, आतंक बाद, शाम में बाद तीनों का चित्रन हुआ है तीनों का चित्रन हुआ है किसमे 84 नंबर का क्वेस्चन भूले विश्रे चित्रे, तेड़े मिड़े रास्ते सबाइन अचावत राम गुशाई या फिर चाणक तो जन्दी से बताइए उत्तर क्या हो जाएगा शबी लोग बताना 84 नंबर का क्वेस्चन है यहाँ पर और जन्दी से बताइए क्या हो जाएगा राइट आंसर भगवती चन बर्मा के किस्व पन्यास में गांधी बाद आतंक बाद और साम बाद तीनों के चित्र मिलते है तो बताइए भगवती चन बर्मा के most important question है देवेंद्र जी है ना गायत्री जी 84 नंबर का question और उत्तर हो जाएगा कि से टेड़े मिडे रास्ते लगा दो बी नंबर आपका राइट आसर लगा दो दस्तक जिंदिगी की है ना मोड जिंदिगी की है ना ये दस्तक जिंदिगी की आत्म कता इसके लेका क्वन है मैंने आपको बताया कि अगर आपके अंदर प्रतिबा है आपके अंदर प्रतिबा है तो प्रतिबा प्रतिबा दोस्तों आपकी जिन्दिगी में 10 तक जरूर देगी 10 तक देगी और जिन्दिगी में मोड आ जाएगा मोड आ जाएगा तो दर्स तक जिन्दिगी की आतमकता इसके लेकग क्वण है तब आपका उत्तर हो जाएगा कि सर्फ प्रतिवा अगर्वाल प्रतिवा अग्रबाल, C नंबर लगा दो, मंजूराजपुजी, C नंबर लगाना है, C नंबर, C नंबर सही आंसर हो जाएगा, जहां मैं खड़ा हूँ, आत्म कता के लेका कौन है, ऐसे कितने साति हैं, जोनोंने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया दोस्तो, एप कि के लिए बहुत ही दोस्तो, कि के जहां मैं खड़ा हूँ, आत्म कता के लेका कौन है, शबी लोग बताई, यहां पर राइट आंसर चेहन करना, रावर चांकरित्याइन, भगवती चड़ बर्मा, दयानेंस, रश्वती या फिर रामदरस मिस्र है, 86 नंबर का क्वेस्चन और 86 नंबर का क्वेस्चन है, किसे जहां मैं खड़ा हूँ, वहां से राम के दरस होते हैं, राम के दरस होते हैं, डी नंबर, राम दरस मिस्र, डी नंबर बिल्कु सही है, है ना, भाई गती साप, छचुंधर, केरी, लोकौक्ति का अर्थ क्या है, साप और चचुंधर जै इसा हो ना दुविदा में पढ़ जाना या पर छचुंदर का साप हो जाना 87 नंबर के क्वेस्चन में मम्ता जी बताईए राणा जी विजय गुपता जी रिया बादरा जी नाक्टर रिंकी वर्मा जी 87 नंबर का क्वेस्चन है इतना अच्छा क्वेस्चन आप से पूचा गया तो आप चोके छके जरूर बरसाएंगे आई पेल खिर रहा ना भी चोके छके बरसाए जा रहे हैं 87 नंबर के क्वेस्चन में और उत्तर चला गया कि सर ये दुविदा में पढ़ जाना यानि कि आपका C नंबर बिल्कु सही है भाई गति साप चचुंदर केरी यानि दुविदा में पढ़ जाना C नंबर करेक्ट है लाहोर से लखनव तक क्या करना है संचमन के लिखकों ने कई बार मैंने आपको समझाया याद करवाया ट्रिक भी बताई लंबी लंबी ट्रिक बताई है रमेज जी ममता जी सबी लोग बताएंगे दोस्तों है ना लोग पूछते कि सर इतना कहां से लाते हो आप इतना नुवाव कहां से लाते हो तो मैं उनको बताता हूँ कि मैंने गाउं में रहकर हल भी जोता है मैंने गाउं में रहकर मुवा भी बीने है और मैंने गाउं में रहकर मजदूरी भी की है और आज यहां पर आकर आपको पड़ा भी रहा हूं साहित तब जाकि इस संसार का अनुभाव दोस्तों इतना गिरन हो पाता है कि गाउं का किसान कैसा रहता है गाउं में किस प्रकार क धारना रहती किस प्रकार की लोग रहते हैं बहुत सारा अनुभा वो जब बटो रहा है तब जाके आपको इतनी सारी ट्रिक बता पाता हूँ है ना तो लाहोर से लखनाव तक प्रिकास बती पाल प्रिकास ही प्रिकास करना वो लिसर डी नंबर प्रिकास बती पाल आपका डी भी काटी है लकणी भी काटी है दोस्तो हल भी जोते है सब कुछ किया है तो यहाँ पर पंडित महावी प्रसाथ दुवेदी ने स्रश्वती का शंपादन कब किया 1903 में 1907 या फिर 1901 में तो बताईए बताईए यहाँ पर degrees नमबर का question है बहुती बढ़ीया question है यह उत्तर आपका क्या हो जाएगा उत्तर क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा 1903 यानि यह नमबर आपका सही है, यह नमबर आपका बिलकु राइट आंसर है, गुलेरी जी द्वारा संपादेत, पत्र था तो कौनसा पत्र था, ज़ल्दी से बताइए, और एक लाइक भी करना है रमेश जी, रज Hannah जी, बताएँ यहाँ पर गुलेरी जी द्वारा संपादेत, पत्र था समालो चक नांगरी नीरद शबीलो बताएं कुरेशी जी पटापट बताएं नांगरी जी भारत मित्र जी क्या हो जाएगा यहाँ पर सही आंसर तो 90 नंबर का क्वेस्चन है और 90 नंबर की क्वेस्चन में आपका उत्तर हो जाएगा गुलेरी जो अध्री द्वारा जो समपादेद पत्र है वो है दोस्तों समालो चक यह नंबर आपका बिलकुँ सही है यह नंबर संदीब जी यह नंबर बिलकुँ सही है यहाँ पर आते हैं जिस सब्द का कोई भी खंड प्रधान नहीं होता जिस सब्द का है ना महुआ नहीं जानते सर्च करो Google पे महुआ का पेड़ है ना महुआ का पेड़ सर्च करो आ जाएगा है ना जिस तब्द का कोई खंड प्रधान नहीं होता अपी तो उसका अर्थ निकलता हो निकलता हो उसे उसे क्या कहते हैं उसे कौनसा समास कहते है, ninety-one number में, बताओ, कोई अन्य पद प्रधान हो, तो ये तो आपको पता ही है, कि सर अन्य पद प्रधान, यानि कि बहुब रही शमास, यानि कि आपका जो, आपका जो B number है, वो बिल्कुल शही है, B number आपका बिल्कुल शही है, दिग दर्सक में कौनसी दिख दर्सक में बताना है क्रश्णा जी पिंकी राजपूच जी मंजू जी बानवे नंबर का क्वेश्चन है संदीब जी भीरेंद्र जी निसा जी शबी लोग बताएंगे रंजना जी लाइक करके सेयर भी कर देना शबी शातियों को है ना और संगर्श करना है मैं आपको लोड़ता हूं एक ट्रिक देता हूं कि इतनि पढ़ाई करें अब अब बस जिस दिन इस आप आज आ जाएगी न उस तिन आपका स्पकरा हो जाएगा मैं बार बार आपसे बोलाओं आप लोग तो पढ़ते ही नहीं हो है ना बाहराई से आबाज आती कि अब बस ठीक है अंदर से आबाज आ जाए कि अब बस सेलेक्शन हो जाएगा मैं बता दिराओं दिख दर्सक में कौनसी संदी है बानवे नंबर का क्वेस्चन है और बानव बाज़ मंगवाना इंदी सायथ कि वो अपने घर मंगवा सकते हैं दोस्तों प्रत्योत पन्नमती सब्द में कौनसा उफसर्ग है यह क्वेस्चन है शबी लोग बताएंगे और आपका उत्तर क्या जा रहा है बुल्डोजर वाबा जी जल्दी से बताएए बुल्डोजर ही चला है कि वो अप्शन में सही उत्तर भी बता रहे हो 93 उत्तर चला गया क्या बताया प्रती है ना प्रत्योत पन्नमती सब्द में उफसर्ग है प्रती यानि शी नंबर करेक्ट राइट अंसर है दा मॉडर्न वर्नाकुलर लिट्रेचर आप नादर्न हिंदोस्तान के के दो हिंदोस्तान इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं चबी लोग बताएंगे और एक बार शेयर भी कर दो फटापट से और उत्तर हो जाएगा इसे दा मॉडर्न एक ग्रियर्शन का है है ना कब इसका प्रकासन हुआ ता चबी लोग बताएंगे संचारी भावों की कुल शंक् दोस्तो जल्दी से बताओ संचारी भावों की कुल शंक्या कितनी है आपका उतरा गया 33 तो 34 वा चल नामक संचारी भाव बताओ किसने माना है फटापट से बताएं राइट आंसर बताना है छा वरने किसके योग से बना इतना अच्छा क्वेस्टन पूचा गया मंजा आ ग किलासेज वाला एप डाउनलोड करिए और दोस्तो चावरन ये कई बार पूचा गया है कि चावरन बताना है चावरन किसके योग से बना है किसके योग से बना है चार विकल्प है चार में आपका राइट अंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा पूनम जी अजित जी शबी question पूछा गया, share करते रहिए, दोस्तो, self study class एस पर बने रहिए, like करते रहिए, share करते रहिए, ठीक है, यहाँ पर साका उच्चान स्थान आपको बताना है, और एक अच्छा question आपसे पूछा गया, बड़िया question पूछा गया, like जरू करना है, सबी साथ ही like करके जरू जाया करो इतने अच्छे session से आप जुड़ते हो, जहाँ पर आपको मज़ा आता है, और 40 minute आपको भी पता नहीं चलते, कि share कहां से चले गए, उपर से चले गए, या नीचे से चले गए, प्रेम सिंग जी, तो आपका उत्तर है, साका उच्चान स्थान कोंसा है, 97 नंबर का question, और उत बकील किस बासा का सब्दे, बताइए, क्या हो जाएगा यहाँ पर शही आंसर, बकील किस बासा का सब्दे, लाइक करिए जल दीशे, self study classes का एप डाउलोट कर लीजिए, 15 अशों में 12 महिने कोई नहीं देगा, आपको इतना अच्छा कोई नहीं पढ़ाएगा और आपको, 15 12 महिने दोस्तो, 10,000 में 12 महिने बोलते हैं, 10,000 में 4 महिने बस, है ना, कई लोग बोलते हैं, course complete हो गया, एक बार उसके बाद नहीं पढ़ाएगे, यहाँ पर तो 2, 2, 3, 3, 4, 4 बार रिवीजन भी हो जाता है, एक साल में, है ना, तो बकील किस बासा का सब्दे, 98 नंबर का question और इंठान भे है कि सर अर्बी लगा दो, अर्बी, बोले सर बकील अर्बों कमाते हैं, अर्बों कमाते हैं बकील, तो बकील अर्बी भासा का सब्द होगा कि फारसी, बोले नहीं सर, अब तो अर्बों कमाते हैं, तो अर्बी होगा भी नंबर, सुमन राजे किस सब तक से स संबंदेत हैं एक अच्छा क्वेस्चन सेयर करते बने तो सेयर भी कर दिया करो आप लोग अपने बॉट्सप पर है ना फेसबुक पर इंस्टाग्राम पर सब जगा स्क्रीन सॉट लेकर भी सेयर कर सकते हो दोस्तों है ना सुमन राज ये किस सब तक से संबंदेत हैं 99 नंबर में आपको पता है इसकी ट्रिक बताईती हमने कौन से सब तक की बताईती बताओ शबी लोग बताएंगे बताएं किसको पता है इसकी ट्रिक दिब्या पांडे जी शुचीन जी शुमन राज ये किस सब तक से संबंदेत हैं 99 नंबर का क्वेस्चन है और उत्तर हुजाएग पुस्पा जी शंदीप सिंग जी शबी लोग बताएंगे बिलकुल बताईए एक मंत में 5000 भी लेते हैं सर बहुत बढ़िया शंदीप जी है ना और हरी घास पर शणबर सीर्शक का बिसंकलन की रिचनाकार कौन है 100 नंबर का क्वेस्चन है और हरी घास पर शणबर एक अच आदिकाल को आरंभिकाल किसने कहा है यह आपको चैन करना है शबी लोग चैन करेंगे और एक बार सेर भी कर देंगे बताएं लाइक करिए जड़ीचे आरंभिकाल को आदिकाल को आरंभिकाल किसने कहा है गड़पती चंद्र गुप्त ने कहा है मिस्रवंदू अचार विश या पर राम चंद्रे शुक्ले ने बताओ आदी काल को आरंबिक काल किस ने कहा एक अच्छा क्वेस्चन एक नंबर का क्वेस्चन है और आपका उत्तर हो रहा है कि सर आरंब से ही साथ में रहे कौन देखते यहां गडबड करेंगे बहुत सारे लोग कुछ लोग यह बता रह हैं दिल से अज जी यह बता रहे हैं बहुत बढ़िया मंजीत जी यह बता रहे हैं बहुत बढ़िया मुझे पता था गडबड करेंगे बहुत सारे लोग पहले ही कौस्चन से गडबडी चालू हो रही है है ना मुकनज जी गडपती लिख रही है बहुत बढ़िया कौन रहे एक पूचा जाता है प्रारंभेक एक पूचा जाता है प्रारंभेक और एक पूचा जाता है आरंभेक यहां आरंभेक पूचा है तो आरंभ से साथ में कौन रहे आरंब से साथ में रहे मिश्रबंदू तो आरंबिक काल कौन कहेगा मिश्रबंदू कहेंगे और प्रारंब करते हम कोई भी चीज तो हम करते हैं किसी दी गड़ेस करो गड़ेस गड़पती तो गड़पती चंद्रगुप्त ने प्रारंबिक काल कहा है ये चीज याद रट्टे नहीं है गणपती चंद्रगुप्त ने क्या कहा है प्रारंबिक काल कहा है और आरंबिक काल कहा है मिश्रबंध हुआ ने ठीक है बहुत बढ़िया अजमेर के सासक से सम्मंदित रचना कौन सी है अजमेर के सासक से सम्मंदित रचना कौन सी है प्रत्विलाज रासो बीसल्दो रासो खुमाल रासो या फिर परमाल रासो बताईए यहाँ पर आकास साक जी विनीता जी अरपिता जी अजमेर के सासक से सम्मंदित रचना कौन सी है दो नंबर का क्वेस्चन है दो नंबर के क् को चैन करना है लाइक करना है और बहुत यह अच्छा क्वेस्चन बताना है अजमेर के सासक से सम्मंदित रचना है कौनसी बीसल देव राशो यानी बी नमबर आपका बिल्कु सही है बी नमबर आपका राइट आंसर है परमाल राशो को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है त बीन नमबर का क्वेस्चन है सभी लोग बताएंगे अजय यादो जी बताएए और लाइक करके सेर भी कर दीजी अपने मित्रों तक परमाल राशो को अन्य किस नाम से जाना जाता है और बिल्कु सही है कि सर इसको आला खंड नाम से जाना जाता है बी नमबर आपका बिल्क ठिकुरे जी अमित जी लगबंदर जी हरप्रीत जी नितिका जी चेहन करना है कवीर की बाणी को 398 वे में नका जन्म हुआ था कवीर दाश का है आदा और दोस्तों कहां पर तक का सी लहरतारा आपके पास दोस्तों ये मिले थे कवीर जी है ना तो ये सादू नी कहा था तक भी सल ले सकते हैं अभी पंद्राशों में बारा महीने के लिए नानक देव के पदों को गुरु ग्रंत साहिप के किस महला किस प्रक्रण में किस प्रक्रण में दोस्तों रखा गया है किस प्रक्रण में संग्रीत किया गया है नानक देव के पदों को पांच नंबर का क्वेस् पलविंदर जी तो यहां पर 5 नंबर का question और आपका सीधा answer चला गया B यानि महला प्रक्रण में B नंबर correct answer है संतिकाब में सबसे ज़्यादा पड़े लेखे संतिकों थे 6 नंबर का question है अच्छा बता है आपको बताना है संतिकाब में सबसे ज़्यादा पड़े लेखे संतिकों थे आपको बताना है जितने भी हमारे पुराने बैच बारे साती हैं जिनका कहानी chapter चला है उनका कहानी का test होगा कल है ना app पर कहानी का test होगा ठीक है तो संतिकाब में सबसे जादा पढ़े लिखें संतिकोंती 6 नंबर का question आप से पूचा गया है 6 नंबर का question है और उत्तर चला गया कि सबसे पढ़े लिखें जो थे वो थे शुन्दरदाश शुन्दरदाश B नंबर आपका सही है B नंबर आपका right answer है सुजान कुमार किस सूपी प्रेमाख्यान काब का नायक है मदुमालती का है, चित्रावली का है, हंस जवाहिर का है या परिंद्रावती का है अजय यादाव जी शबी लोग बताएंगे 7 नंबर का question है सुजान कुमार किस सूपी प्रेमाख्यान काब का नायक है इस साथ नंबर का question है शाथ नंबर के question में आपका उत्तर हो जाएगा की सर इस तोजान कुमार जो है चित्रावली लगा दो B नंबर लगा दो B नंबर बिलकुल है ना डाली इतिवारी जी संपर कर सकते नीचे नंबर है है ना एड़िसन लेना है तो चित्रावली और ये दोस्तों किसकी रचना है उसमान की रचना है इसका रचना काल बताएगा कोई चित्रावली का बताएगे जन्दी से शिक्वों के पांचबे गुरु कौन थे question भी कई बार आ चुका है शिक्वों के पांचबे गुरु आपसे पूचा गया जस्वीर जी चैन करिए नीतू गुपता जी और सियर भी कर दीजे दोस्तों अपने मित्रों कर एक बार जल्दी से सियर कर दो शबी सातियों के लिए सियर कर दो ठीक है जितने भी हमारे साति हैं सिक्वों के पांचबे गुरु कौन है एक अच्छा question आपसे पूचा गया है शबी लोग बताएंगे और जल्दी से लाइक भी कर देंगे करिए जल्दी से करिए और आपका उत्तर रेकिसर अर्जुन देओ यानि बी नंबर सही है बहुत बड़ी आंसर ठीके अंगला question इस्वर्क्रत सत्प्ति कथा का नायक कौन है अच्छा question है जल्दी बताएं बताना इस्वर्क्रत सत्प्ति कथा का नायक कौन है एक question आपसे पूचा गया रितूपरन है मदन सेन है रतन सेन हैं कौन से सेन हैं ये आपको बताना है बताइए चैन करिए 9 नमबर के question में और आपका उत्तर चला गया ये नमबर सर्वितू परन लगा दो ये नमबर लगा दो इस्त्र का सत्वती कता का ना, कौन है रितू परन ये नमबर भूशन को कभी भूशन की उपादी किसने दी भूशन को कभी भूशन की उपादी किसने दी है आपका उत्तर चला जाएगा शी नमबर, यानि की सौलंकी राजा रुद्र्शाह ने, ठीक है, शी नमबर आपका सईये, सौलंकी राजा रुद्रशाह या आपका राइट भूषन को कभी भूषन की उपादियनों ने दी है, ठीक है, आचार शुकले के अनुशार रीतिकाल का प्रवर्तक बताना है, मतिर के CR B कर देना है। आपको नैंसी सिंग जी, कमला कांत जी, हीरो होंडा जी सबी लोग बताएंगे। अचार शुकले के रिती काल के प्रबर्तकवन है। 11 नंबर का क्वेश्चन है ज्यारा नंबर के क्वेश्चन में आपको बताना उरुत्तार है चिंता मनी तरपाथी बी नमबर आपका सही है ठीक है बूंदी नरेश भावसें के दरवारी कभी कौन थे भावसें के दरवारी कभी कौन थे रजनी जी संदिया गुपता जी सबी लोग बताएं यहाँ पर प्रीती पाल जी अनीता जी बारा नमबर का क्वेस्चन बूंदी नरेश भावसें के दरवारी कभी कौन थे और सेर भी कर दो जल्दी से और लाइक भी कर दो बिल्कुल बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया है ना रजन सिंग जी बहुत बढ़िया धन्वाद आपका यहाँ पर जल्दी से चेहन करना है आपको एक बार लाइक भी कर देना है जल्दी से बताए लाइक करिए बूंदी नरेश भावसें के दरवारी कभीते बुलिसर कौन है बारा नमबर में मतिराम लिख दो बी नमबर आपका रेक्ट आंसर बता रहे हो मुझमें देव जीवन का विकास किसकी आत्मकता है मुझमें देव जीवन की विकास आत्मकता के लेका क्वाने स्वामी दयानंद शत्यानंद अगनी होत्री मैतरी पुस्पया सुशीला टाक भोरे बताओ मुझमें देव जीवन का विकास ये आत्मकता किसकी मानी जाती है सेलेंदर जी ममता जी बताइए तेरा नमबर के क्वास्चन में और आपका उत्तर है कि सर शत्यानंद अगनी होत्री यानि कि आपका जो बी नमबर है बिलकुल शही है बी नमबर करेक्ट आंसर तेरा नमबर में बिलकुल सही लगाया है चरम ब्यक्ति बाद ही प्रियोग बाद का कैंदर बिंदू है कथन किसका है अच्छा क्वेस्चन पूछा गया चरम ब्यक्ति बाद ही प्रियोग बाद का केंदर बिंदू है केंदर बिंदू है एक अथन किसका है नामबार सेंका है प्रकास जंद गुप्त का है डाक्टर दिवराज का है सिउधान सेंच चोहान का है 14 नंबर के question में आपको chain करती करती बताना और उत्तर चला जाएगा नामबार्स है यानि B नमबर B नमबर नामबार्स है आपका correct answer है है ना निराला की साहित साधना के लेखा कौन है 15 नमबर का question है लाइक कर दो शवी साती और जिन भी सातियों के एड़िसर लेना हिंदी साहित के संपूर्ण कोर्स में निरंतर अध्यन करना है के question में बुरिसर रामबिलास सर्मा लगा दो ये नमबर आप correct answer लगा दो next देखो मनीसी की लोक यात्रा जीवनी किसके जीवन पर आधारत है बहुत अच्छा question है मनीसी की लोक यात्रा जीवनी किसके जीवन पर आधारत है 16 नमबर का question है और उत्तर चला जाएगा कि सर शी नंबर लगा दो कविनात गोपी राज शी नंबर कविनात गोपी राज बिलकुश रही है ठीक है बहुत बढ़िया कविनात गोपी राज के जीवन पर आधारत है सोबा कांद द्वार रचेत जीवनी बाबू बाबू जी किसके जीवन पर आधारत है माखलाल चुत्रुवेदी नागर जोन प्रेम चंद उसा प्रेम बदा 17 नंबर का क्वेस्चन है शबी लोग बताएंगे राइट आंसर क्या जाता है यहां पर सोबा कांद द्वारा रचेत जीवनी बाबु जी किसके जीवन पर आधारत है और बाबु जी में आप आपका उत्तर लगाना है अपन को नागर जुन के जीवन पर आधारत है बाबु जी बी नंबर करेक्ट है बी नंबर आपका नागर जुन बिल्कु सही है ठीक है जैनेंद्र कुमार द्वारा रचेत कहानी नहीं है बताओ कौनसी कहानी नहीं है फासी नीडम देश की राज करने आप पाजेव अमर बल्लेरी अठारा नंबर का क्वेस्चन है जैनेंद्र कुमार द्वारा रचित कहानी कौनसी नहीं है कौनसी नहीं है संदीब जी बताईए पुस्पा जी पृती जी है ना बताओ कार्तिक जी जैनेंद्र कुमारा द्वारा रचित कहानी कौनसी नहीं है रंजीत को अरजी डी बंद्राजी अठारा नंबर के क्वेस्चन में सभी लोग अंसर बताएंगे और आपका उत्तर है कि सर फांसी तो है नीलम देश की राज करन्या भी है पाजेब भी है पड़ा है आपने ये तीनों तो हैं लेकिन अमर बल्लिरी नहीं है यानि डी कहानी आंदोलन चलाने वाले लेकक नहीं है तो कौन सी नहीं है राजेंद्रिया दाओ गंगा प्रसाद बेमल मोहन राकेस या फिर कमले श्वर्प नई कहानी आंदोलन चलाने वाले लेकक कौन नहीं है कौन नहीं है शीमा जी बताओ लवन्या जी बताए उन्नीश नंबर क question है नई कहानी आंदू लगा नी question मैंने कल पर सुझा याद भी करवाई थी आपको सारी कि सारी देखते हैं कौन-कौन गलत करता है 19 नंबर का question है 19 में कौन-कौन सही बता पाता है और कौन-कौन गलत करता है और है ना पुस्पाराबज जी सी नंबर बता बैठी है जो कि बिलकोल गलत है और आपने उत्तर बताया है बी नंबर जो कि बिलकोल सही है है ना ये आ कहानी आंदूलन की प्रवर्तक माने जाती हैं दोस्तों आ कहानी आंदुलन के प्रवर्तक कोन है गंगा प्रशाद बेमल नई कहानी आंदुलन से जोड़े थे राजेंद्रियादाव मौहर राकिस और कमलेसो बाकी ये बी नमबर आपका सही है जिसने उसने कहा था कहानी की रचनाकार कोन है उसने कहा था ये कहानी किसकी है फिलैस ब बाकी की कहानी भी आपको लगाना है बाकी की कहानी भी आपको बताना है तो यहाँ पर चैन करिए शबी साती उसने कहा था कहानी के रचनाकार कौन है कहानी के रचनाकार आपको चैन करना है लाइक कर देना है सबी सातियों को सेर भी कर देना है बीश नंबर के क्वेस्चन में राई टांसर चला जाता है गुलेरी जी यानि चंद्रधर सर्मा गुलेरी यह नंबर आपका बिल्कु सही है भारतेंदू ने यात्रा ब्रत्यशंबंदी कौन सी रचना लिखी बताओ गया यात्रा, इलावाद की यात्रा गंगा पार की आत्रा शर्यू पार की आत्रा भारतेंदू ने आत्रा ब्रत्य संबंदी कौन सी रचना लिखी है 21 नंबर का क्वेस्चन आपको चेंड करना है 21 में आपको बताना है बताइए और भारतेंदू ने आत्रा ब्रत्य संबंदी कौन सी रचना लिखी है जल्दी से बताईए श्वारब बर्मा जी दीपी का शुकला जी 21 नमबर का क्वेश्चन है रिंकी जी बताईए स्वनू केम जी बोली सर इस सरी उपार की आत्रा लिखी इन्होंने डी नमबर लिखी है डी नमबर आपका बिल्कु सही है रेखाएं बोल उठी रेखा चितर के रचना कार क्या बोल उठी रेखाएं बताऊ नीरू जी बताईए राइट आंसर राजियू जी बंदना जी सुनील जी रेखाएं बोल उठी क्या बोल उठी देविंदर सत्यार्ती ओपेनना अतस्क धरम बीर भारती या फिर उसा प्रियम बदा 22 नमबर के क्वेश्चन में इतना अच अच्छा क्वेश्चन पूचा गया पूनम जी बंजीत जी सुरब जी और आपका उत्तर की रेखाएं बोल उठी क्या बोल उठी सत्य सत्यार्ती ये नमबर करेक्ट तो राइट आंसर है चक्कर के लब की रचनाकार कौन है अमरतलाल लांगर यस पाल है स्रीलाल शुकल है स यहां पर चला है चैन करिए लाइक करिए चकर के लब की रचनाकार कौन है एक अच्छा क्वेश्चन बताइए चकर के लब यह किसकी रचना है चकर के लब बताना है चैन करिए और लाइक भी करते रहना है दोस्तो बताओ और यहां पर 23 नमबर का क्वेश्चन आपसे पू आईती आपको बहुने बंद बताओ माया राम जी है ना एक जाम आते रहेंगे जाते रहेंगे लेकर अध्यान नहीं रुकना चाहिए और क्रमबत अध्यान करना है तो आप एड़िशन ले सकते हैं पंद्राशों में बारा महिने के लिए है ना बहुत सारे साती हैं दोस्तों आप पंद्राशों में बारा महिने पढ़ने को मिला है आपको जबकि आप अपने बच्चे की फीस पंद्राशों एक महिने की भरते हो पंद्राशों क्या कई हजार भरते हो आप लोगे एक महिने की है ना तो जल्दी से बताईए यहाँ पर भौन बंद के जो लेकक हैं वो गद्ध कभियों की कसोटी है तो निबंद गद्ध की कसोटी है रामचन सुकल महावी पिरसाद दुवेदी स्याम सुंदर दास या फिर वन माली 25 नमबर के question में chain करना है बताए जल्द यदि गद्ध कभियों की कसोटी है तो निबंद गद्ध की कसोटी है ये बताना है 25 का answer पताना है पच्चीज का राइट आंसर चैन करना है और उत्तर हो जाएगा किसा रामचन सुखले लगा दो ये नमबर लगा दो ये नमबर आपका रामचन सुखले दिगत्य कभियों की कस्वटी है जिवे इस्णा का सही संदी विच्छित क्या होगा बताओ अभीता जी क्वे इस्णा में आपको चैन करना है और आपका उत्तर हो जाएगा क्या जिवे इस्णा मैं को संदी विच्छित करिए जिवे इस्णा का बताइए 26 नमबर का क्वे इस्णा और लाइक करते रहिए 26 आती विकास जी बताइए यहाँ पर क्या नमबर सही हो जाएगा और आपका उत्तर जा रहा है एकी तरफ जा रहा है किसर क्या उत्तर है जिव धन एस्णा यानि कि ए नमबर ए सही है कि ए वाला सही है तो आपका उत्तर ए नमबर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है ए नमबर सही है नेक्स देव को मनो योग का सही संदी विच्छित क्या होगा 27 नमबर का कॉस्चन आपको चैन करना है जल्दी से करिए जल्दी से बताईए 27 मनो योग का सही संदी विच्छित बताईए जल्दी से और यहाँ पर आप ए लगा दो दोस्तो बी नमबर लगा दो यह नहीं होगा इसका बी नमबर होगा जीवधन एस्टण सही हो जाएगा बी नमबर सही होगा मनो योग का सही संदी विच्छित क्या होगा जल्दी से बताईए चैन करिए जल्दी से शत्ताईश नमबर का क्वेस्चन है और शत्ताईश में आपका सही आंसर कौन वतारा देखते हैं मनो धन योग होगा मनहधन योग होगा या क्या होगा शत्ताईश नंबर का question और आपका उत्तर क्या जा रहा है उत्तर क्या जा रहा है यहाँ पर बताईए शत्ताईश का answer और like भी कर दीजे है ना उत्तर चला गया कि सर मना है धन योग मना है धन योग सही है कि मनो धन योग क्या सही है पुलिशर भी लगा दो भी नंबर सही है मं मंद का बिलोम क्या हो जाएगा मंद का बिलोम बताना है मंद का उत्तर बताना है मंद के बारे में आपको चेन करना है शबी लोग बताएंगे मंद का बिलोम क्या है सोचते है द्रोत है सीग्र है या फिर त्वारेत है और 28 नंबर का क्वेस्चन है और 28 का उत्तर है कि सर मंद पूचा है तो मंद में द्रोत लगा दो बी नंबर लगा दो द्रोत सही है उद्धत का बिलोम सब्द क्या है उध्धत का बिलोम सब्द क्या है, उध्धत में बताना है आपको सौक्खे है, सौम में हैं, उध्तम है या फिर कौमल है उद्धत का बिलॉम बताईए हमें सिंग जी कुम कुम यादव जी, शुभम जी, चंदर जी अर्पिता जी जिनको हिंदी साइट के नोट्स मंगवाना है नीचे नमबर चला है आप संपर कर सकते हो अपने घर पर नोट्स मंगवा सकते है एक सब्ताय में ठीक है, उद्धत का बिलॉम सब्द क्या है 29 नमबर का क्वेस्चन है और उद्धत का हो जाएगा B, B सही है, जनता जनार्दन कहां जा रही, B की तरह बहुत बढ़िया, B नमबर राइट है, पन्त की कौन सी रचना अर्बिंद दर्सन सी प्रभावित है 30 नमबर का क्वेस्चन है तो भो रचना है, स्वर्न किरन ये नमबर, स्वर्न किरन सही है हिंदी में मासलबाद की प्रभरतक कोन है 31 नमबर का क्वेस्चन है, दुरगेश जी बताइए हिंदी में मासलबाद की प्रभरतक कोन है, अर्बिंद जी सबी लोगों को एक बार चैन करना हिंदी में मासलबाद की प्रवर्तक बताना है हालाबाद के तो आपको पताईए कि सहर हालाबाद की प्रवर्तक बच्चन है ना माने जाते हैं हरिवन सराय बच्चन माने जाते हैं लेकिन मासलबाद के जो प्रवर्तक माले जाते हैं तो एक तीस नंबर का क्वेस्चन है और आपका उत्तर देखते हैं कहां पहुँच रहा है मासलबाद रामेस्तुर सुकलन्चल यानि की बी नंबर आपका बिल्कु सही है मासलबाद राइट आसर केदार नात अगरवाल को किस का बगरंत के डिये शाहित अकादमी पुरुषकार मिला केदार नात अग्रवाल फूल नहीं रंग बोलते हैं एक बहुत ही बिरसित दिन की रचना है दोस्तों किसकी केदार नात अग्रवाल की ये आपको जदी से बताना है केदार नात अग्रवाल को किस रचना जिनको नोटिफिकेशन नहीं मिलता वो बेल आइकन को दबा दे सब् कि दोस्तों घर पहुंच जाएगा आपके मोबाइल में पहुंच जाएगा है ना रश्मी पाठक जी 32 नंबर के क्वेस्चन में बिल्कुल करेक्ट आंसर लगा रहे हो आज कल आप लोग केदारनात अगरबाल की वो रचना कौनसी है वो रचना बताई है जनता जनारदन ने बी या पूरबा यानि कि आपका बिल्कुल सही है पूरबा सही है नागरजुन का बास्तविक नाम क्या था नागरजुन का बास्तविक नाम बताना है बताई राशित कुरे जी जी ममता ज दिनेज जी नागरजुन का बास्तवेक नाम क्या था बाबा नागोर जन बाबा दीन बासुदे उसे या फिर बैदनात मिस्र बताओ क्या है बीनु सरोच जी राइट अंसर शबी लोग चेंड करते हुए सेयर भी किया करें दोस्तों सेयर भी किया करें वीडियो को लाइक भी कर दिया करें है ना जिनको भी नोट्स मंगबाना है वो नोट्स मंगबा सकते हिंदी साहित के बहुत ही बढ़िया नोट्स बनाए गए सरल भासा में बनाए गए है ना ट्रिक ट्रिक बनाएं गई है दोस्तों बहुत सारी तो नागरजुन का बास्तवेक नाम था बैदनात कौन सा है बताइए स्विता जी कौासी है रस्मीरे का है कुम कुम है या फिर और मिला है और मिला है तो चैन करें अच्छा क्वेस्चन है बालकन सर्मा नवीन का सर्पर्थम प्रकासित का बिसंगर है कौन सा है ये आपको चैन करना है देखते हैं कौन-कौन सपल होता इसमें जो काब है वो काब है कुम-कुम श्री नमबर आपका सही है जंगल के जियू संस्मन के लेकक कौन है 35 नमबर का क्वेश्चन जंगल के जियू संस्मन के लेकक बताना शियोदान सेंचोहान है रांगे रागव हैं सिद्राम सर्मा है राम नारान और पाध्याय हैं बताईए 35 नमबर का question है जंगल के जिव उत्तर चला जाएगा कि सर स्री राम सर्मा लगा दो श्री नमबर सही लगा दो श्री नमबर सही है ठेले पर हमाला है संसमरन किसका है ठेले पर हमाला है स्री राम सर्मा का मैंने आपको कई बार बताया है कि वो धरम बीर होते हैं दोस्तों कि ठेले पर हमालाई के हाथ में हमालाई लेकि आ जाते हैं धरम बीर होते हैं है ना तो धरम बीर करम बीर और उत्तर हो जाएगा यहाँ पर बीर ही बीर ठेले पर हिमाल आए इसके रचनाकार कॉन है और इसके रचनाकार आपने बता दिया कि सर वो धरम बीर होते हैं धरम बीर भारती ओरते हैं है ना तो यह सी नंबर आपका correct है सी नंबर तिरेच्छ कहानी के रचनाकार आज ही पड़ा था पन्न तिरेच्छ मैंने बताया है तो जल्दी से बताइए तिरिच कहानी के रचनाकार कौन है प्रिसाद है गुलेरी जी है उदाय प्रिकास हैं मुकुडधर पंडे हैं तिरिच कहानी के रचनाकार कौन है तिरिच कहानी के रचनाकार कौन है चैन करिए जल्दी से लाइक कर दीजे बताइए फटापट से शेयर भी करना है आपको तिरिच कहानी के रचनाकार कौन है अच्छा क्वेस्चन है जैसेंकर प्रिसाद हैं उधाय प्रिकास हैं मुगुरधर पांडे हैं देखते हैं कौन-कौन सपल होते हैं इस क्वेस्चन में है ना कौन-कौन गलत बता रहा है अरे अधिकांस जनता जनार्दन तो सी की तरफ जा रही है बहुत बढ़िया तिरिची तिरिची नजर का उदय हुआ है वोलिसर तिरिची नजर तिरिची उदय प्रिकास तिरिची करन तिरिची नजर का उदय है ना पीली छत्री वाली लड़की के रचनाकार कौन है पीली जी अमित जी माया राम जी एकजाम आते रहेंगे जाते रहेंगे बहुत बढ़िया है ना तो रश्मी पाटक जी बताईए नीरू जी रोहे तारके जी सीमा ममता जी दिनेश जी पीली छतरी बाली रड़के लड़की इसके रचनाकार को अनुदय प्रकास हैं को वेर नातर आ आपका उदय प्रकास सही है यह नंबर आपका करीब सही है महुए का पेड़ इसके रचनाकार कोन है महुए का पेड़ करशना शोपती उदय प्रकास निर्मल बर्मा मारकंडे महुए का पेड़ इसके रचनाकार कोन है बताईए महुये का पेड़ इसके रचनाकार को अने क्रशना सोपती उधै प्रकास निर्मल बर्मा या फिर मारकंडे बताओ चनी चेन करिए पीली छत्री वाली लड़की का उभी उधै हुआ है 49 नंबर का क्वेश्चन है 49 नंबर के क्वेश्चन में आपको चेन करना है उत्तर हो जाएगा मारकंडे मारकंडे यानि D नंबर आपका सहिए महुये का पेड़ इसके रचनाकार को अने मारकंडे है महुये के पेड़ में मारकंडे दूसरी बार क्वेश्चन पूछा गया महुय का पेड़ के बारे में आपको मैंने बताया था कि मैंने महुय भी बीने हैं बहुत है ना और आप लोग महुय का पेड़ नहीं जानते देखो दिनेज जी उसपा जी बताईए यहां पर साखी किस कभी की रचना है साखी किस कभी की रचना है साखी बताना है चैन करिए, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साहित के जिनको भी नोट समंगवाना हिंदी साहित के वो मंगवा सकते हैं अध्यन कर सकते हैं साखी किस कभी की रचना है बताईए रश्मी पाठक जी, सुराब बर्मा जी सिमर पाल जी 40 नंबर का question है और बोले सर बिजय देव लगा दो साखी किस कबी की रचना है तो वो बिजय देव नाराष साही की है साही और साखी बोले साखी ने साखी ने साही पनीर खाया था साकी और साही छीक है? उसके बाद काट की घंटियां इसके रचनाकार कौन हैं बताइए वा राजेस चौधरी जी सेलेक्शन हो गया आपका TGT में सेलेक्शन हो गया वेरेगोड राजेस चौधरी जी काट की घंटियां इसके रचनाकार कौन है काट की घंटियां इसके रचनाकार कौन है जल्दी से चेन करिए काट की घंटिया शर्वेश दयाल सक्षेना उदै प्रिकास आरोन कमल चेन करें लाइक कर दोर काट की घंटिया एक्तालीस नंबर का क्वेस्चन है और एक्तालीस नंबर के क्वेस्चन में सर्वे बुलिसर काट की घंटियों का सर्वे करना है सर्वे तो हूँ सामने बोले भाईया बक्त के सामने काहे को खड़े हो बक्त के सामने काहे को खड़े हो गिर्जा गिर्जा तो गिर्जा से आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा मैं बक्त के हूँ सामने तो गिर्जा गिर्जा से बनेगा गिर्जा कुमार मात्वर बी नंबर गिर्जा कु तामणी हैं किरपाराम हैं भेकारी दास हैं 43 नंबर के क्वेस्चन में लाइक करती हो ही आंगे बढ़ना है शेर भी करना है हित तरंगनी के रचनाकार कौन है एक क्वेस्चन आप से पूछा गया 43 नंबर में बताओ अगर अगर क्या अगर मगर नहीं करो सीधे सीधे उत्तर बताओ उत्तर बताएं लेकिन ट्रिक भी आपको आनी चीए कि अगर किरपाराम की होगी तो हेत ही होगा अहेत नहीं होगा है ना हेत से हेत तरंगनी और किरपाराम की होगी किरपा राम की होगी तो हेत होगा हेत तो हेत तरंगणी के रचनाकार किरपा राम शी नमबर आपका बिल्कु सही है इसके नामा के रचनाकार कौन है बोधा है घना नंद है देव है या फिर भेकारी दास है इसके नामा के रचनाकार कौन है 44 number का question है 44 number की question में बताना है आपको पताएए इसके नामा इसके रचनाकार कौन है अर्पिता दुवे जी बताएए कुमारी दिनु जी राबंत जी इसके नामा की रचनाकार कौन है 44 number का question है और बोलि सर इसके में नाम पढ़ गया बोधा इसके में नाम क्या पड़ गया बोधा बोधा इनका बास्तवक नाम बुद्धी सें था दोस्तो पंधना नराष 스केट सें ने इनका नाम दिया था बोधा क्योंकि ये बहुत बुद्धी मान थे है ना तो ये नमबर आपका बिल्कु सहिए हो जाय है तो यहाँ पर 45 नंबर का question है लाइक कर दो एक बार बिहारी सस्थाई में कितने दोहे हैं 710 हैं 711 हैं 613 हैं 713 हैं तो कौन-कौन सही बता पाएगा यहाँ पर बिहारी सस्थाई में कितने दोहे हैं और right और answer चला गया 732 हैं दी नंबर 732 हैं अंतर जातिये विवाय की समस्या को उद्घाटित करने वाली करने वाला जो उपन्यास है वो उपन्यास कौन सा है अंतर जातिये विवाय की समस्या को अधगाटित करने वाला उपन्यास कौनसा है बताईए रीमा यादाओ जी रादिका जी रंजीत जी शवी लोग बताएं दोस्तो सेल्प इस्टडी क्लासेस से जरूर जुड़ें सभी साती सेल्प इस्टडी क्लासेस से जुड़ें हैना लाइक करें और सेल्प इस्टडी क्लासेस में कमेंट करके बताना एप में एप में जाएं कमेंट करके बताना कि एक क्लास आपको कैसी लगती है कि एक क्लास आपको कैसी लगती है दोस्तों हैना एप आपको कैसा लगा Self Study Classes का तो Self Study Classes एप में जाईए Play Store में उसमें रेटिंग देना है आपको कितनी रेटिंग देंगे 5 स्टार देंगे, 4 स्टार देंगे कितनी स्टार देंगे आप और एक कमेंट आपका जरूर होना चाहिए उसमें ठीक है, तो अंतर जाती विबाई की समस्या को दिगाटित करने वाला बताना है 46 नमबर का Question है 46 नमबर में आपको Chain करना है और वो जो सही है वो है भेकारनी है ना मा और भेकारनी एक किसके उपन्यास है, इसके लेखा कौन है डी नमबर तो आपका बिल्कु सही हो गया डी नमबर तो आपका Right Answer हो गया अमरतलाल लांगर का जीवनी परक उपन्यास कौनसा है बताईए जंदी शेख बताओ अमरतलाल लांगर का जीवनी परक जीवनी परक उपन्यास कौनसा है 47 नमबर के Question में आपको बताना है राशित कुरेजी जी प्रियंका जी सबी लोग बताएंगे 47 नंबर का क्वेस्चन है और आपका उत्तर देखते हैं कौन सा जा रहा है लाइक कर दो एक बार जदी से शेर भी कर दीजिए दोस्तो अबरतलाल लांगर का जीवनी पर को पन्यास खंजन नयन है सूर्दास के जीवन पर आधारतियों पन्यास माना जाता है दोस्तो ठीक है बढ़िया जा रहा है आप लोग एक दम जा रहा है सही एक और एक ग्यारा होते है इसका अर्थ क्या है एक और एक ग्यारा होता है इसकी अर्थ क्या है इसका अर्थ क्या है? बताइए, संसार में सब संभव है, संसार में सब संभव है, भीड में बल है, गलत विध्या में निपुडता, या फिर दोस्तों, या फिर आपका संगणन में, शंगठन में सक्ती, स्वरी संगणन नहीं वो संगठन में सक्ती होती है, संगठन में सक्ती कि सर संगठन में सकती होती है संगठन में सकती होती है यानि B नमबर आपका सही होगा एक और एक 11 संगठन में सकती D नमबर आपका सही होगा यहां पर D नमबर आपका बिलकुल शही होता है ठीक है बहुत बढ़िया बिलकुल Master Kedder के दिए भी है माचल प्रदेश के दिए 171 एक मत का अर्थ क्या है उनेंचास में 100 सयाने 1 मत संजय पाठक जी बताईए सरोच कुमार जी शाहि आंसर क्या है 184 नंबर के question में 100 सयाने 1 मत इसका अर्थ क्या है इसका अर्थ बताना एक पाना ज्यादा चालाक बनना विच्चे विचारों में भिन्नता होना या फिर बुद्धी मानों के विचार एक से होते हैं उनन्चास नंबर का क्वेस्चन है उन्चास नंबर के क्वेस्चन में स्वासयाने एकमत यानि की बुद्धी मानों के विचार एक से होते हैं D नंबर बुद्धि मानों की विचार एक से होते हैं, कौन बरनेक छंद है, कौन बरनेक छंद है, दोहा, चौपाई सबया या फिर रोला, पचास नंबर का क्वेस्चन है संतोस जी, बताओ, कुमारी जी, रजिया जी, सौनु जी, सुनिता जी, पूजा जी, रीमा जी, निध बशादव जी, बीकेश सर्मार जी, लकिंद्र जी, निवन मैंसे कौन सा बरनेक छंद है, बरनेक छंद का चेहन करना है दोस्तो, और सेल्फ इस्टड़ी के ल्हांसे शेज का अगर ऐप डाॉन्लोड नहीं किया है, तो ऐप डाउनलोड कर लीजी आप लो, ठीक है, सेल्ट प्रणिक चंद है शबया यानि सी नंबर आपका बिलकु सही है अमिता जी ठीक है लगबिंदर जी तो जितने भी हमारे साती है दार्सू जी और भी जितने साती है सबी लोग इसी प्रकार से अध्यन करती रहें तिये देखी दिनन के फेर और सब नीके दिन आई है बनत न आई की भी कर दीजे और इसमें चंद बताना की कौन सा चंद है जबी को बताएं और सबी लोग से यल्प स्टेडी क्लास ये से आपको डाउलोड कर लें आपका राइट आंसर जा रहा कि सर ये जो है दोहा चंद है क्या है दोहा यानिकी ये नंबर आपका यहां पर और सेर भी कर दिन अपने मित्रों को, शंबिदान की आठ भी अनुसूची में कौनसी भासा सामिल नहीं है, कौनसी भासा सामिल नहीं है, बोडो, मैतली, टॉंगरी या फिर भोजपुरी, चेन करिए, 52 नमबर का क्वेस्चन है, 52 नमबर में आपको बताना है, शंबिदान की आठ भी अनुसूची में कौनसी भासा सामिल नहीं है, और आपका उत्तर हो जाएगा, यहां पर बताएं, बोडो है, मैतली है, डॉंगरी भी है, कौनसी नहीं है फिर, बोजपुरी नहीं है, शामिल आठ भी अनुसूची में, तो डी आपका विल्कु सही है, डी नमबर, बिहारी हिंदी से संबंदेते मान जाती है, बिहारी हिंदी उपभासा की बोली मान जाती है, पैसाची से कौनसी भासा बिक्से तुई, पैसाची से कौनसी भासा बिक्से तुई है, मराटी, गुजराती, पंजाबी या फिर राइस्तानी, पैसाची से कौनसी भासा बिक्स त्रेपन नंबर का कॉस्चन है अमिस सिंग जी रीमा यादाओ जी सरब जोज जी त्रेपन नंबर के कॉस्चन में आपको चैन करना है शेयर भी कर दिया करो अपने मित्रोंत को रोज ये नौ बजे किलास होती है पैसाची से कौनसी भास अब इक्से तुई आज ही अपन इसक पंजावी और लहंदा लहंदा और पंजावी ठीक है तो कौनसा सब्द इस्त्री लेंग है अपने ट्रेक बनाई थी कि पंजावी लहंगा के लिए पैसा चाहिए पैसा चाहिए है ना तो कौनसा सब्द इस्त्री लेंग है चंवण नंबर का कॉस्चन है शवी लोग चेन करिए जल्दी से एक बार लाइक भी कर दीजे कौन सा सब्द इस्त्री लिंग है इस्त्री लिंग बताना है वेरी गोड मंजीत जी बहुत बढ़िया चंगण नमबर का कॉस्चन है और चंगण नमबर में आपका परिसद सही हो जाएगा असी नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा इस्त्री लिंग है ठीक है बहु बचनांत पुलिंग सब्द कौन सा है बहु बचनांत पुलिंग सब्द कौन सा है पताए वलजीत जी बहु बचनांत पुलिंग सब्द आपको चेन करना है बच्पन नमबर के question में बिनोद कुमार जी विश्करमा बच्पन नमबर का question है अच्छा question है और like करने सबीश आती और यहाँ पर बहु बचनात pulling सब्द कौन सा ये पूछा गया है तब आपका right answer ये number चला जाएगा आसू आपका सही हो जाएगा ये number आपका बिल्कु सही हो जाएगा ये number right answer है उत्थान का बिलोम सब्द क्या है उत्थान का बिलोम बताना है बताइए और एक बार like करके share भी कर दिया करो दोस्तो share जरूर किया करो और इस class इस class में रोज रात्री नौबजी आप जोड़ सकते हो ठीक है self study glasses का एप डाउनलूट कर लो उत्थान का बिलोम बताना है अच्छा question है वडिया सा question आप से पूछा गया है उत्थान का बिलोम बोले सर पतन लगा दो पतन पतन यानि की V number ठीक है ठीक है ये V number आपका बिल्कु सही है ठीक है गुण बाचक विसेशन है गुण बाचक विसेशन कौन सा है तीन थोड़ा नया या फिर पांच किलो ग्राम गुण बाचक विसेशन कौन सा है यस गोहर जी बीनू सरोज जी बताए और उत्तर बिल्कु सही आगया कि सर नया है नया ये गुण बाचक विसेशन है श्री नम्मर आपका बिल्कु सही है कौन सा सब्द विसेशन है विसेशन सब्द बताईए कौन सा है विसेशन बताईए निकीता जी रेजना जी कमला जी कौन सा सब्द विसेशन है एक अच्छा question पूछा गए आप से बहुत ही बढ़िया है मात्र, खर्च, निपट या फिर चुप चाफ 58 नमबर का question है और कौनसा सब्द विसेशान है वलराम यादव जी बुरी सर निपट कौनसा है निपट सही है रजनी वाला जी निपट यानि की सी नमबर ठीक है सी सही है आलवार महिला संत का नाम क्या है आलवार वक्तों की संक्या आपको पता कि सर वारा है वारा में एक महिला संत भी थी इन में है ना उनमें आपको बताना है कि वो महिला संत कौन सी थी चेनकरी, अपाला गारगी, राविया या फिर आंडाल आलवार, महिला, संत्य का नाम बताना है 69 नंबर के question में 69 नंबर का question आपका आंडाल हो जाएगा सही D नंबर आपका सही हो जाएगा आंडाल आपका बिल्कुद सही है D नंबर ठीक है, बहुत बढ़िया कबीर का प्राकट्य यानि कि कबीर का जन्म कहा हुआ था प्राकट्य स्थल कौन सा है बताईए रेखा जी लहर पौर है, लहर तारा है, लहर नंगर है या फिर लहरिया है कबीर का प्राकट्य स्थल बताना है कबीर कहा प्रकट्य हुए थे ये बताना है बताईए शुमन जी और जिन्वी सात्यों को नोट समंगवाना है अपने घर पर नोट समंगवा सकते हैं कवीर का प्राकट टेस्तल क्या है 60 नंबर का क्वेस्चन है 60 नंबर के क्वेस्चन में आपका लहर तारा उत्तर सही हो जाएगा बी नंबर आपका बिल्कु सही है दादू की रचनाओ का संक्रा हरडे वानी नाम से किसने किया हरडे वानी नाम से हरडे वानी नाम से बताना 61 नंबर का क्वेस्चन है प्रेयंका कपल जी स्वतंत्र गुपता जी लाइब करिए दादू जी किया जन्म कब हुआ था ये भी आपको बताने मैंने कई बार आपको बताया है और इनकी रचनाओं का संकरन हरडेवानी नाम से किया गया लेकिन ये आपको बताने कि हरडेवानी नाम से किया किसने है बताओ, हरडे बाने नाम से किस ने किया है, बंदनास शिंग जी 61 नमबर का question, और आपका उत्तर देखते हैं, कहां जा रहा है उत्तर चला गया संतिदास और जगन नास है ना, C नमबर आपका बिल्कुँ सही है, बहुत बड़ी answer हालावाद के प्रवर्तक वन है हालावाद के प्रवर्तक बताना है, 62 नमबर में आपको चेन करना है नीतु गुपता जी बताइए, असोग प्रजापती जी, लाइक करके सेर भी कर सकते हो जिन भी साथियों को हिंदी साहित के संपूर्ण कोर्स में एडवीसल लेना है हिंदी साहित को टृक से पढ़ना है, हिंदी साहित को रेगूलर अध्यर करना है दोस्तो तो आप क्या कर सकते हो, सेल्फ इस्टेडी गलासे से आप डाउलोड कर सकते हो उसमें पंद्रा सो में बारा महीने के कोर्स में आप एडवीसल ले सकते हो हालाबाद के प्रवर्टक को ने 62 नंबर का कॉस्चन आपसे पूचा गया है और आपका उत्तर चला गया हरीवन स्राय बच्चन जिनका जन्म 1907 में हुआ था है ना और हालाबाद के प्रवर्टक है पिछली बार एक क्वेस्चन पंजाब मास्टर कडर में पूचा गया था गलत बिलॉम सब्द योग में कौन सा है गलत बिलॉम सब्द योग में बताना है प्रवेस नवेस मूख बाचाल भूत भवेस पुरुसकार त्रसकार बताईए पुस्पा जी अनीता यादव जी निधी दुबे जी भावना जी गंगबार 63 नमबर का कौस्चन है और बताना की गलत बिलॉम सब्द योग में कौन सा है बिल्कुश ज़ाया की सर मूख का बाचाल तो है भूत का भविस भी है लेकिन पुरुसकार का त्रसकार भी है लेकिन प्रवेस का नवेस नहीं होता यादि ये नमबर आपका बिलुकुल आंसर है द्रोन पर वे किसकी रचना अच्छा क्वेस्चन है द्रोन पर वे किसकी रचना देखते हैं कौन-कौन सही बता पाता है रिंकू जी बताईए द्रोन पर वे किसकी रचना ये क्वेस्चन पूछा गया यहाँ पर पूनम जी बीनू जी रमा सर्मा जी स्पी आदाव 64 नमबर का question है सबी लोगों को answer chain करना है द्रोन पर वे किसकी रचना है ये आपको बताना है देखते हैं 63 नमबर में कौन-कौन सपल होता है 64 नमबर में और बहुत सारे लोगों ने बिल्कुस सही बताया कि सरी कुलपती मिस्री की रचना है सी नमबर आपका बिल्कुस आई है कुलपती मिस्री के बहुत बढ़िया नाई का वेद वर्नंग की द्रश्टी से पिरमोक गरंत सुख सागर सुख सागर तरंग की रचनाकार कौन है सुख सागर तरंग की रचनाकार कौन है ये question आप से पूछा गया सुकसागर तरंग की रचनाकार पूचा गया अनीता राजपूत जी बताइए सुकसागर तरंग की रचनाकार कौन है सुईता सैनी जी मंजू यादव जी सांती बर्मा जी नाइका भेद वर्नन की दरस्ती से पिरमोक गरंत सुक सागर तरंग के रचनाकार कौन है डाली तेवाली जी बताईए मतिराम है देव कभी है बेकारी दास है या फिर भूशन है कौन माने जाते है अरपिता जी शुनीता जी बताएं नाइक्या भेद बर्नन की द्रश्टी से पिरमोक गरंत सुक सागर तरंग के रचनाकार आपने बिल्कु सही बताया कि सुक सागर सुक सागर को तरंग देओ सुक सागर की तरंग देओ ना तो बी नमबर सुक सागर की तरंग देओ छायवादी कभियों में शर्वाद एक रहे शभावना किस में पाई जाती है 86 नमबर का कॉस्चिन है सुष्मा जी बताओ चायाबाद की बात करें तो 18-18 से लेकर कि 1936 का योग चायाबाद का योग माना जाता है अगर नॉर्मल कोस्चिन आता कि चायाबाद के प्रवर्तक कौन है तो उत्तर जैसंकर प्रसाद हो जाता है ठीक है उत्तर जैसंकर प्रसाद को चायाबाद का प्रवर्तक इलाचंदर जोसी ने माना है ठीक है नंदुला रिवाज पर इने सुमित्रा नंदर को पंत को माना है अब यहाँ पर रहस भावना की बात आती है कि सबसे जाना रहस भावत से प्रभावित है चायाबाद और छायवाद में भी रहसबास से सबसे जादा जो प्रभावित हैं वो कोन है महादेवी बर्मा जिनका जन्म 1907 में हुआ था दोस्तों ये महादेवी बर्मा सी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है सानेट रचना के लिए प्रिशित हैं कौन है बताओ सानेट के लिए बताना है नागरजुन है त्रिलोचन है प्रिसाद है या फिर निराला है बताइए बिजय पाल जी चैन करिए यहाँ पर गीता जी संदीब जी रंजीत कौर जी सुष्मा जी सानेट रचना के लिए प्रिशित कौन है नागरजुन त्रिलोचन प्रिसाद है य तो कौन प्रिशिद्ध हैं, कौन प्रिशिद्ध हैं, बताओ, अच्छा question पूछा गया, share भी कर दो यहाँ पर, उतर त्रिलोचन, अब त्रिलोचन का नाम आया, B number, त्रिलोचन का बास्तविक नाम क्या है, बास्तविक नाम चाहिए इनका, जिसे ना देख सकें, ना सुन सके और ना छू सकें, के लिए एक सब्द क्या होगा, एक सब्द बताओ, जिसे ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, और ना ही छू सकते हैं, उसके लिए एक सब्द क्या होगा, बिल्कुल अबद का किसान कभी कहा जाता है नि, 68 नमबर का question है 68 नमबर की question में क्या है इसे जिसे ना देख सकें ना सुन सकें ना छूसकें उसके लिए एक सब्द कौन सा हो जाएगा देखते हैं कौन कौन सही बता पाता है यहाँ पर और बहुत सारे साथ ही बता रहे है कि सर कुछ लोग ये बता रहे हैं कुछ लोग डी बता रहे हैं कुछ लोग निराकार बता रहे हैं जबकि आपका right answer क्या है अगोचर यही question कई वार आ चुका है और इसी में कई लोग दोस्तों गड़बड कर देते हैं जिसे न देख सकें, न सुन सकें, न छू सकें, उसे अगोचर कहा जाता है, D नमबर आपका अगोचर बिल्को सही होगा, सुद्ध सब्ध का चैन कीजिए, सुद्ध सब्ध का चैन करना है, पताईए शंदीब बाटी जी, अनिलतिबारी भावी सिक्षिका जी, सुद्ध सब् का चैन करना है, सुद्ध सब्ध का चैन कीजिए, 69 नमबर की क्वेश्चन में क्या जा रहा है सही नमबर, लिसर अधिग्रीव लगा दो, यानि कि आप इसमें V नमबर लगा दो, V नमबर बिल्को सही है, बहुत बढ़िया, V नमबर सही है, सिंपी जी, अंगला कुबेर नात राय रुपया तुम्हें खा गया रंजीत जी बताइए Rुपा कुमारी जी शतन्न नमबर का कumeرجन को रिंकु जी का क्वेश्चन है। सद्टन नमबर की क्वेश्चन में आपको बताना। और स्धीद आंसर जारागी सर भगवती चन बर्मा लगा दो। श्छी नमबर आप लगा दो। रुपया तो में खागया। भगवती चनवरमाशी नमबर आपका करेक्ट आंसर हो जाता है मुकवाल रवीसम लाल होकर जौल साबो दित हुआ है ना में कौनसा अलंकार है अलंकार बताना यहाँ पर मुकवाल रवीसम लाल होकर जौल साबो दित हुआ इसमें कौनसा अलंकार है बताएं एकत्तर नमबर का क्वेस्चन है उपमा है उत्प्रेक्चा है रूपा के या फिर इनमेंसे कोई नहीं तो आपका उत्तर चला जाएगा यहाँ पर उपमा उपमा यानि की ये नमबर है ना उपमा आपका बिल्कुश सभी लोगों ने सही बताया है जिनकी याद हमेशा रहेगी संसमर्ण के लेखा क्वेस्चन है लाइक करके सेर भी करना है शभी मित्रों को जिनकी याद हमेशा रहेगी वो क्वेस्चन है शोनू जी अनीता सिंह जी ममताय महता अधिकारी जी जिनकी याद हमेशा रहेगी वो कौन है बुरिसर वो है वो है कौन अमरतराय बहुत बढ़िया अमरतराय लगा दो बी नमबर आप लगा दो इसमें बी नमबर आपका सही हो जाएगा बी नमबर ठीक है अपनी आत्म कता को इस मिर्ति यातराय अग किसने कहा है किसने कहा है विश्णू प्रभाकर ने कमले स्वर ने अरीबंसराय बच्चन ने या फिर भियोगी हरी ने पताएं जदी से अपनी आत्मकता को इस मिर्ती आत्रायाग किसने कहा है रूपा जी चैन करिए राज जी सबी लोग बताएंगे और बहुत ही बड़िया कॉस्चन पूचा गया है दोस्तों लाइक करने यह कॉस्चन पूचा गया आप सभी साथी लाइक करें और मित्रों को सेयर कर दिया करें अपनी आत्मकता को इस्तिस्मिर्टी आत्रायग कि किसने कहा एक तहित्तर नंबर की कॉस्चन में आप सी चैन करने के लिए क्या गया और आपका उत्तर ही बड़िया बच्चन अब बच्चन की बात आईए तो इनकी आत्मकता कितने भागों में प्रकासे थे यह भी कॉस्चन आपको ही बताना है सागर की लहरों पर यात्रा साहित के लेखकोन है मुक्तिबोद निराला मौहारा किस भगवाशन पाद्याई चोत्तर नंबर का क्वस्चन है चोत्तर नंबर का क्वस्चन पर आपका उत्तर है कि सर यहाँ पर डी नंबर लगा दो भगवाशन पाद्याई डी नंबर आपका सही बताया है साहिप भाटिया जी वेरी गोड़ बहुत बढ़िया सरब जोज जी वेरी गोड़ पुस्टक जलन हत्ते दे चल गरजन रपकाज एक इस पुस्टक के लिए कहा गया दोस्तों बताईए 75 नंबर का क्वेस्चन है ममता जी बताईए अनीता जी बताएं सही आंसर पुस्टक जलन हत्ते दे चली गरजन रपकाज अपनने पढ़ा है दोस्तों वो पुस्टक के बारे में है ना जिसे की हिंडी का प्रताम महा काब कहा जाता है जिसके रचनाकार चंद बरदाईजी है जिने हिंडी का प्रताम महा का भी कहा जाता है 75 नंबर का क्वेस्चन हो आपका उत्तर प्रत्वीराज रासो हो जाएगा बी नंबर आपका सही हो जाएगा बी नमबर पुस्तक जल्लर हत्त दै चलिक जन रपकाज बी नमबर आपका सही है कशने के साथ राधा की महानता किस संप्रदाय की किस संप्रदाय की दोस्तों विसेशता है श्यत्तर नंबर का question है कशन के साथ राधा की महानता किस संप्रदाई की विशेषता है स्रीशंप्रदाई की सनाक रोद्र या फिर ब्रह्म संप्रदाई की बताए श्यत्तर नंबर में और श्यत्तर नंबर की answer में सही answer जारा किसर कशन के साथ रादा की महानता जो है बताएं असा जी पुसपा जी छोटे लाल याद़ाउं जी निशी जी जिन भी सात्यों को हिंडी साहित के नोट्स मंगबाना है दोस्तों तिर्की नोट्स वो संपर कर सकते नीचे नंबर चलना है है के यह अकजाम की दृष्टी से साहित्य अनंदी किसकी रचना है आपका उत्तर हो जाएगा कि सरग्वाल कभी लगा दो सी नमबर लगा दो सी नमबर आपका बिल्कुश सही है ठीक है अंग दरपन की रचेता कौन है 78 नमबर का question अंग दरपण की रिचनाकार बताना है ममता जी अनिल तेवारी जी अर्चना जी अंग दरपण की रिचनाकार को ने 78 नमबर की question में और सीधा answer जा रहा है रसलीन है तो उस कभी हैं बोदा हैं या फिर मुबारक है और अंग दरपण में देख देख रसलीन पन्यात क्या था ना या अंग दरपण में देख देख रसलीन रसलीन तो ये नमबर आपका रसलीन विलको सही है ठीक है शुमित्रा नंदन पंत की पहड़ी कभीता कौन सी है पहड़ी कभीता बताना है पंत जिनका जन्म 1922 में हुआ था दोस्तो ठीके कोसानी अलमोडा में हुआ था इनकी एक पल्लाव रचना है पल्लाव के लिए चायवाद का मैनिफेस्टो चायवाद का गोश्णा पत्र कहा जाता जिसका रचना काल 1928 से पंत की पहली कभीता कौनसी है ये 89 नंबर का बताना है पल्लाव का रचना काल क्या है बताईए पल्लाव जिसको चायवाद का मैनिफेस्टो कहा जाता है इसका रचना काल बताना है 89 नंबर का क्वेस्चन है और 89 नंबर के क्वेस्चन में आपका गिरजे का घंटा सही है कि सर बताओ 80 नमबर का क्वेस्चन है और बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है 1916 गिर्जे का घंटा बिल्कु सही है गिर्जे का घंटा 1916 ठीक है आर्थिक विसमता कुद घाटित करने वाली जो रचना है वो रचना कौनसी है यह आप से पूचा गया है देखते हैं कौन-कौन सपल होता है यहाँ पर तनू जी माया राम जी 80 नमबर की कॉस्चन में और 80 में आपका उत्तर हो रहा है कि सर तोड़ती पत्तर तोड़ती पत्तर है ना कि रचना किसकी है तोड़ती पत्तर तोड़ती पत्तर की रिचनाकार कौने बी नमबर तो आपका सही हो जाता है नयपत्त राग ये किसका नाटक है नयपत्त राग नाटक की रिचनाकार कौने मीरा कांत है मिलाल पांडे हैं तरपुरारी सर्मा हैं कुसुम कुमार है नेपत्राग किसका नाटक है एक 80 नमबर के question में और आपका सही उत्तर जा रहा है इसर जो नेपत्राग है ये मीरा कांथ मीरा कांथ यानि की ये नमबर आपका सही है मीरा कांथ आपका right answer है कौन सा अथ का विलॉम है सीधा सीधा question है अथ का विलॉम क्या है जिन भी सात्यों को इंडी साइट के न्यू वेच में दोस्तो एड़ भी सल लेना है अभी भी आप ले सकते हो 15 सो में 12 महिने के लिए अभी 3 क्लास ही हुई है है ना अभी आप एड़ भी सल ले सकते हो और अध्यन कर सकते हो अत्सब्द का विलॉम क्या है अत्का बताना है तो बताइए मंजू जी अत्का क्या हो जाएगा यहाँ पर रीमा यादाओ जी स्वानू केम जी और बुलिसर अत्का हो जाएगा राजेन रियादव अमरकांत मन्यू भंडारी उदय प्रकास हत्यारे कहानी के लेखक कौन है 83 नम्बर का क्वेस्चन है और सीदा अंसर चला गया इस सर हत्यारे क्या हो जाते हैं वो लिसर हत्यारे कभी अमर नहीं हो सकते अमरकांत अमरकान्त हो जाएगा बी नमबर आपका सही हो जाएगा हत्यारी अमरकान्त ठीक है काला जल उपन्यास के लेखा कौन है काला जल 84 नमबर का क्वेस्चन है अमिता राना जी बताईए विजय जी काला जल उपन्यास 84 नमबर के क्वेस्चन में काला जल बताना है और काला जल से मैंने आपको कई बार बताया कि सर काला जल से सानी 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 बनाना है सानी तो काला जल इस सानी जी का अपन्यास है बी नमबर आपका सानी बिल्कुत सही हो जाएगा राइट आंसर सही हो जाएगा एक पती के नोट्स रचना के लेखक कोन हैं एक पती के नोट्स मम्ता काडिया सानी महेंद्र भल्ला महरोन निशा परवेज पिल तो पता ही होगा आपसे एक पती के नोट्स इसके रचना कार कोने 85 नमबर का कुस्चन है और आपका उत्तर जारा की सर एक पती के नोट्स पूचा है आपसे क्यानि कि आप महेंद्र भल्ला लगा दो श्ची नमबर लगा दो महेंद्र भल्ला आपका सही एक पती के नोट्स महेंद्र भल्ला अगर एक पती के नोट्स किसी को आपने दिये तो समझो भल्ला भल्ला पढ़ेंगे इसलिए अगर पती ने नोट से मंगवाए हैं तो पती के और पतनी ने मंगवाए हैं तो पतनी कालिया बन जाएगी ठीक है कामाईनी महाकाब के लेकक को अने कामाईनी महाकाब है जो कि 1935 का इसका रचना काल माना जाता है इसके लेकक बताना है इसमें 15 सर्ग माना जाते हैं ठीक है फिरतम सर्ग चिंता है और अंतिम सर्ग आनंद है ठीक है ये कामाईनी महाकाब है जो कामना नाटक पर आधारे थे ठीक है 86 नंबर के question में और आपका उत्तर हो राय की सर जैसंकर पिरसाद लगा दो जिनका जन्म अठाराशो 89 में हुआ था पिरसाद जी का तो ये आपका C नंबर बिलको सही है इंदी की प्रतम रचना सरापका 4 की रचनाकार क्या है कौन है बताओ 933 इसबी 933 इसबी की रचना है इस सरापका 4 और इंदी की प्रतम रचना मानी जाती है सरापका 4 अब इसकी रचनाकार आपको चेन करना है बताओ शरापका 4 इसकी रचनाकार कौन है 87 नंबर का question है लाइक कर देना सबी सातियों को जिनको भी नोट्स मंगवाना है वो नोट्स मंगवा सकते है टेट में 134 नंबर बिलको सही है बिने पत्रिका की भासा क्या है बिने पत्रिका की भासा क्या है ब्रज खाड़ी बुंदेडी या फ्रावुदी बिने पत्रिका की भासा क्या है चुनील तिवारी जी पूनम जी बताइए माया राम जी बिने पत्रिका जोकि तुलशी दास की रचना है और बहुत ही special रचना माने जाती महत्पूर रचना माने जाती अंजु कुमारी जी और इसकी रचनाकार माने जाते हैं कौन तुल्ची रास इसकी भासा कौन सी है तो ब्रज ये नमबर आपका सही है राम भक्ती में तत्सुकी साखा के प्रवर्टक कौन है तत्सुकी संपर्दाय के प्रवर्टक कौन एक अच्छा क्वेस्टन पूछा गया तत्सुकी संपर्दाय के प्रवर्टक आपको बताना है जन्दी से चैन करिए तत्सुकी संपर्दाय के प्रवर्टक कौन है वीडियो को एक बार लाइक भी कर दीजे अपने मित्रों तक शेयर भी कर दीजे सातियो तत्सुकी साखा के प्रवर्टक कौन है एक अच्छा क्वेस्टन और वड़िया सा क्वेस्टन पूछा गया है राम चरणदास हैं जीवा राम जी है रगरास से ही आप रोगला योगला अनंद सरण है और अपनको पताएगी सर जीव तत्काल सुकी होना चाहता जीव तत्सुकी साखा के प्रवर्टक है जीवा राम बी नमबर आपका करेक्ट का अंसर है तूटते परिवेस रचना के लेका को है तूटते परिवेस विश्णू प्रभाकर तूटते परिवेस पताओ जोती वासु देउजी क्या हो जाएगा सही आंसर तूटते परिवेस इसके रचना कार कौन मान जाएंगे और नब्बे नमबर का क्वेस्चन है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन पूछा गया और उत्तर चला गया कि सर विश्णू प्रभाकर तूटते परिवेस ये नमबर आपका सही है विश्णू प्रभाकर आपका राइट आंसर है खेचर का परियाय क्या होगा खेचर का आकास में चलने वाला पक्छी ग्रह या फिर इनमेसे सभी खेचर का परियाय बताना है देखते हैं कौन-कौन सही बता पाता है इस question को कौन-कौन लपेडे में लेता है जनता जनारदन कहां जा रही इस question को लेकर के खेचर का परियाय बताना 91 नमबर के उत्तर बताना है 91 नमबर का उत्तर कोट क्या हो जाता है आपका खेचर का परियाय बताना है और उत्तर चला जाता कि सर टी नम्मर लगा दो इनमें से सभी लगा दो टी नम्मर आपका सही है खेचर का पर्याय होता है टी इनमें से शभी ठीक है धर्ती अब भी घुम रही है धर्ती अब भी घुम रही है रिचना के लेखा कौन है धर्ती अब भी घूम रही है विश्नु प्रभाकर रमवीर भारती मुक्तिवोध या पर गंगा प्रशाद विमल धर्ती अब भी घूम रही है इसके इस रजना के लेका कौन है ये बताना है, चैन करना है और 92 नंबर का उत्तर आपको बताना है 92 में आपका सही उत्तर क्या हो रहा है सही उत्तर हो रहा है कि सर धर्ती अब भी घुम रही किसकी करपा से विश्नू विश्नू तो विश्नू प्रभाकर ये नंबर करेक्ट है राइट आंसर है यामा किसकी रचना है यामा यामा किसकी रचना इसे साहित तकादियों प्रोषकार कब मिला है ये भी आपको बताना है यामा की रचना कार कौन है ये भी आपको चेहन करना है और जिन भी सात्यों ने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया फिले स्टोर में जाईए सर्च करिए Self Study Classes और आप डाउनलोड करिए इसको यामा की रचना कार आपको चेहन करना है यामा किसकी रचना है ये आपको बताना है तीरानवे नंबर का कॉस्चन है तीरानवे नंबर की कॉस्चन में आपको चेहन करना है और आपका सीधा अंसा जारा की सर महादेवी वर्मा लगा दो बी नमबर आपका लगा दो बी नमबर आपका सही है यामा किसकी रचना है तो महादेवी वर्मा की बी नमबर नई कविता का आत्म संगर्स इस आलोचना किर्थी के लेखा कौन है नई कविता का आत्म संगर्ष शंदीप सिंग जी सभी लोग लाइक करके सेयर भी कर दिया करो अपने मित्रों को दोस्तो अपने मित्रों को सेयर भी करना है और अपने सातियों को इस सेसन से भी जोड़ना है इस सेसन से आपको जोड़ना है ठीक है नई कविता का आत्म संगर्ष के लेका क्वन एक अच्छा क्वेस्चन आपसे पूछा गया बड़िया क्वेस्चन पूछा गया मुक्तिबोध है शियुदान से चोहान इलाचन जोसी है चुरानवे नंबर के क्वेस्चन में आपने उत्तर बताया किसा नई कविता का आत्म संगर्ष गजान अन्मादा मुक्तिबोध 1917 में जिनका जन्म होता है मुक्तिबोध का ठीक है तो ये नंबर आपका बिल्को सही है रॉमांटेस में सब्दे के लिए हिंदी में सब्दे का सबसे पहली प्रियोग किस ने किया बता भारतेंदु ने किया क्या हरियोद ने किया रामचन सुकल ने किया फिर डाक्टर नगैदर ने किया जिन भी सात्यों को नोट समंगवाना हिंदी साइथ के वो नोट समंगवा सकते हैं अपने घर पे दोस्तों जिन भी सात्यों को हिंदी साइथ के शंपूर कोर्स में एड़ वीसल लेना है पंद्रासों में बारा महिने का दोस्तों आप एड़ वीसल ले सकते हैं अध्यान कर सकते और पढ़ सकते हैं रोमांटेज्म सब्दी के लिए हिंदी में सवचंता बाद सब्दे का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया 95 नमबर का क्वेस्चन है और 95 में आपका उत्तर शी नमबर चला गया रामचंद शुकली चला गया शी नमबर आपका बिलकु सही है सी नमबर आपका राइट आंसर है बूंद बाबडी आत्म कता की लेकी का क्व है बूंद बावड़ी आत्मकता की लेखी का कौन है पदमा सचदेबा, मन्नु भंडारी, रमनिका गुपता, शिवानी बूंद बावड़ी बोले सर बूंद बूंद बावड़ी है बताएं, रादिका जी, अनीता जी, बताएं, शुनीलते बारी जी, अंकीता जी, असुक प्रजापती जी, लाली आदो जी, बूंद बावड़ी आत्मकता की लेखी का कौन है ये वड़िया सा क्वेस्टन पूचा गया, लाइक करके सेर भी कर दिया करें जदी जदी से और 96 में आपका उत्तर चला जा रहा है कि सर पदमा सचदेवा, पदमा सचदेवा, ये नमबर आपका करेक्ट है, ये नमबर आपका राइट आंसर है, स्रिजन के सेतू, संसमरण के लेखा कौन है, स्रिजन के सेतू, संसमरण के लेखा कौन है, विश्णु प्रभाकर है, न 97 नंबर का question है सिर्जन के सेतु कौन है देपी का सुगला जी कमला कांत जी भलबीर सिंग जी सबी लोग बताएं लाइक कर दें सेल्प स्टडी कर आसे इस चैनल को दोस्तो सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को दमाए सिर्जन के सेतु तो बोलिस सर्बोही है विश्णू जी विश्णू जी है यानि ये नंबर आपका सही है ये नंबर जिन्वन नहीं बताया सिर्जन के सेतु ठीक है नेक्स देखो राय कुमार चर्यू के रचेता कौन है यही आज ही पड़ा था राय कुमार चर्यू निधी दोबे जी बताईए प्रमोट से अनी जी बता उड़ाय कुमार चर्यू के रचनाकार कौन है 98 नमबर का क्वेस्चन है देखते हैं कौन बता पाता है रोडा कभी है जो इंदू है या फिर पुस्ट में दनते हैं उड़ाय कुमार चर्यू के रचनाकार पुस्पिदंद हैं पुस्पिदंद इन्हें अभिवान वेरू कहा जाता है दोस्तों ठीक है और ये दस भी सती के मान जाते हैं कौन पुस्पिदंद ठीक है इन्होंने एक महा पुरान करके गरंद लिखा था महा पुरान करके गरंद लिखा था जिसमें दोस्तो 63 सलाका फुर्सों का वर्नन मिलता है ये फुस्पिदंत जी को लगाना है बीट जिसी नमबर आपका सही है कभी सेकर और अभिनाय जैदियों के नाम से कौन जाना जाता है 99 नमबर का कॉस्चन है बताईए विजय जी कभी सेकर और अभिनाय जैदियों के नाम से कौन जाना जाता है इतना अच्छा क्वेस्चन पूछा गया है जल्दी बताओ जिनकी रचना केर्थी लता है ठीक है जिनकी रचना केर्थी पताका है जिनकी रचना दोस्तों पदा वली भी है पदा वली भी है है ना तो ये बताना है कभी सेखर और अभीनाव जैदियों के नाम से कौन जाना जाता है ये वड़िया सा question पूचा गया किर्ती लता और किर्ती पता का की भासा आवहट वानी जाती है कभी सेखर ये कहा जाता है किसको विद्यापती को ये नमबर आपका बिल्कु सही है भक्त नामा वली के नावा दास हैं गोकुल नात हैं काली दास हैं या फिर धुर्व दास हैं भक्त नामा वली के लेखक कौन माने जाते हैं भक्त नामा वली के लेखक कौन माने जाते हैं एक अच्छा question है सेर कर दो दोस्तो अपने सभी सात्यों को सेर जरू कर दिया करो मित साथियों को नोट समंगवाना है दोस्तों हिंदी साहित के वो नीचे नमबर चला है संपर कर सकते हैं नोट समंगवा सकते हैं अपने घर में हिंदी साहित के तिर्की नोट समंगवा सकते हैं और आपका उत्तर चला गया डी नमबर ध्रोगदास आपका राइटास रो जाएगा डी नमबर आपका भक्त नामावडी एक रचना है भक्तमाल है ना भक्तमाल किसकी है नावादास की सब्दानु शासन के लेखक का नाम क्या है तो चैन करें फटाफट से और एक बार जल्दी से लाइक भी करते हैं जल्दी से लाइक करें सभी लोग सब्दानु शासन के लेखक का नाम क्या है अच्छा क्वस्चन है रामच Sansvenir है है हैमचंद्र है है श्यश्यंबू है या फिर शरह पाद नहीं तो शबी लोगों ने आंसर लगा दिया कि सब्दान उसासन के जो लेकाख है हैमचंद्र लगा दो हैमचंद्र यानि कि आपका जो बी नंबर है वो बी नंबर बिल्कु सही हैमचंद्र आपका राइट आंसर चला जाएगा ठीक है रामानंद ने रामानुजाचारे या हित्र हरिवन्स ने तो यसी कितने साती हैं जोनों ने अभी तक सेल्फ स्टेडी क्लासेस का एप डाउनलोड नहीं किया है एप डाउनलोड कर लो सभी लोग ठीक है और अध्यान चालू कर दो पंद्रा सो में बारा महिने का कोर्स लांच किया गया हिंदी साहित नरंतर अध्यन करना है दोस्तो एक जाम आते रहेंगे जाते रहेंगे अध्यन अपन को नरंतर करना है ठीक है तो पुष्टी मार का प्रवरतन किस ने किया दो नंबर का क्वेस्चन और दो नंबर का क्वेस्चन हो जाएगा कि सर बल्लवाचार ने पुष्टी हमें काई से करवाना है बल से पुष्टी हमें बल से करवाना तो बल्लवाचार अच्छाप की स्थापना किस ने की थी तीन नंबर का क्वेस्चन है अर्च चाप की इस्थापना किसने कीती मदवाचारने बिट्टल नातने बलवाचारने या फिर सूरदासने अर्च चाप की इस्थापना किसने कीती कावे कीती ये भी आपको बताना है शबी लोग बताएंगे यहाँ पर अच्छाप की स्थापना के बारे में आप से कुछ सवाल पूचा गया है मादपूर्ण सवाल है और दोस्तों जिनको भी इंदी साइट के नोट समंगवाना अपने घर पर मंगवा सकते हो अच्छाप की स्थापना जो की थी वो की थी किसने बिठल नात ने आपने जंतर नार्दन ने उत्तर बी नमबर लगा दिया बिल्कुश सही आंसर आ गया ठीक है बिठर लात ने अश्चाप की इस्तापना की थी बताया है क्वेस्चन की 1565 में की थी 1565 में वेरी गोड आंसर कभिता कुमोदी ये किसका काब संग्रह है दोस्तों कुमोदी करके कहानी है किसकी है बताओ कुमोदी कहानी किसकी है कुमोदी कहानी किसकी है और कभिता कुमोदी है किसका काब संग्रह है चार नमबर के क्वेस्चन में आपको चैन करना है चार नमबर के क्वेस्चन में आपको जल्दी से उत्तर बताना है like कर देना और share भी कर देना है कभीता कुमोदी किसका काब्य संग रहे है तब आपका right answer हो जाता है B number यानि कि राम नरेश्टर पाटी राम नरेश्टर पाटी B आपका right answer है ठीक है अब आपको कुमोदी बताना है कुमोदी के रचना कार कोमन है कमौधी किसकी रचना है?! बताइ चार नंबर के कॉस्चन में और आपका सीधा चला एक कोबोधी कहानी बताना ही बी नंबर तो आपका विल्को शही है सुनीताय दीपीखा जी विल्को शही बताया आप लोगों ने लगविंदर जी की सर कुमोदी जो है वो है किसकी कुमोदी कहानी है किसकी है सिवरानी देवी बहुत बड़ी आंसर बेरी गुड हिंदी का प्रतम रेखा चित्र संग्रह कौनसा है रेखा चित्र संग्रह पूचा है इसलिए संग्रही बताना सुमन ऑफीसियल जी बताई अनिता जी सेलू स जी heal हिंदी का प्रतम रेखा चितर कौनसा माना जाता है 5 नंबर के question में और 5 नंबर के question में आपका सही आंसर क्या जा रहा है यहां पर बताओ जल्दी से जस्बीड जी कीता देवी जी गुर्पूरीत जी एइसन गोतम जी पांच नंबर के question में हिंदी का प्रिथम रेखा चित्रशंगरा है कौन सा है रेखा चित्रशंगरा है बताना है चैन करना है नमन प्रीत जी अमिता जी हिंदी का प्रिथम रेखा चित्रशंगरा है कौन सा है और उत्तर चला जाता की सर ये नंबर लगा दो पदम पराग लगा दो ये आपक का पदम पराग बिल्कु सही है पदम पराग की रचनाकार कौन है ये भी बताईए बताना रचनाकार बताओ जो लिए से बंगाल का अकाल रेपोर्ट आज के लेखा कौन है अब देखो यहाँ पर बहुत सारे लोग गलत मारेंगे यहाँ पर उस्पा जी बताईए कमला कांथ बीनू सरोज जी राजकुमारी जी बंगाल का अकाल रेपोर्ट आज के लेखा कौन है बहुत सारे लोग पड़े लेखे लोग गलत मारेंगे यहाँ पर जह देखते हैं जनताज नार्दन कहां जा रही है पूनम सहनी जी बताईए राखी जी नीतू गुपता जी सीता राम जी बताएं चैन करना रस्मी जी बैंकट जी विनीता जी बंगाल का अकाल रेपोर्ट आज के लेखा कौन है छे नंबर के कवेस्चन में और छे नंबर में आपका जो उत्तर जा रहा है कि बंगाल का अकाल यानी की देखो बहुत सारे लोग B में लगा रहे हैं है ना आपका उत्तर हो जाएगा प्रिकास चंद गुपत देखो यहाँ पर रेखा तरपाटी जी यहाँ पर यह नमबर प्रिकास चंद गुपत साही है ठीके यह बंगाल का अकाल जी बहार लगा दो वियरी गुड वह लगा दो किसको लगाना भी कई लाइन से बहा रहे हैं व्यंतना बगाल का याहीत sug किसे लग लगा और बोर में किस वासे किल कराईक लग नह नहीं भूहित लिघ्रतूरिकिया में चर्मेलावा Obieth कस्तूरी कुंडल वसे इसकी बिधा बताना है इसकी बिधा क्या है बीनू सरोच जी बताईए बताईए जल्दी से राइट अंसर कस्तूरी कुंडल वसे किस बिधा की रचना है कहानी आत्मकता कभीता या फिर नेबंद है क्या है जंताजनार्दन कहां जारी जंताजनार्दन कस्तूरी कुंडल वसे ये माना जाता है आत्म कथा ठीक है और ये आत्म कथा किसकी है कस्तूरी कुंडल वसे ये भी बता दो बी नम्मर तो आपका सही है किसकी आत्म कथा हिंदी का प्रतम देनेक समाचार पत्र कौन सा है यहाँ पर भी कई लोग गलत मारेंगे, देखते हैं कौन-कौन गलत मार रहा है, सही आंसर चैन करना है, बहुत ही बढ़ी अच्छा प्रश्ण पूछा गया है, इंदी का प्रतम द्यनेक समाचार पत्र कौन सा है, एक अच्छा क्वेस्चन और बढ़ीया सा क्वेस्चन का दिया, कि सर बहु है कौन सा बी नंबर, देखो कुछ लोग यह लंबर लगा रहा है, सी लगा रहा है कुछ लोग, जबकि आपका ये समाचार सुदा वर्शन जो है, ये बी नंबर सही है, ये हिंदी का प्रतम द्यनेक पूंचा, स्याम, सुदर, सैन, जो थे, इसकी समप पत्र ता लेकिन इस सापता हैं कि कई बार मैंने आपको बताएं सापता हैं तीक है अंगला देखो सरश्रति पत्रिगा के संस्थापक कौन थे नो नमबर का क् collective है और यह भी बताना कि महाभी प्रसाद दुबेदी महाभी प्रसाद दुबेदी बताना है कि कब बने हैं बताईए यहाँ पर शबी लोग बताए सरश्वती पत्रीका के साहित सबी लोग बताएंगे PGT, PhD में आया था एक क्वेस्चन बहुत बड़ी आप सरश्वती पत्रिका के संस्थापक कौन थे संस्थापक पूचा है आपसे संस्थापक मावी प्रसाद दुवेदी चिंतावणी घोष यामसुंदरदास देवी प्रसाद सरश्वती पत्रिका के संस्थापक कूचा फिर गलत लगाएंगे बहुत सारे लोगों ने ये लगा दिया कुछ लोगों ने B लगा दिया और कुछ लोगों ने लगा दिया क्या क्या लगा दिया ठीक है गड़बड किया वह सारे लोगों ने लेकिन आपका उत्तर B नंबर है संस्थापक कुछा है तो संस्थापक कौन थे संस्थापक थे चिंतामणी घोस महावी परसाद दुवेदी कब बने थे कब बने थे 1903 में बने थे ठीक है और स्याम सुन्दरदास इसके पहले संपादक थे पहले संपादक थे और देवी परसाद ये दोस्तो 1920 में जब दोस्तो इनका कारकाल खतम हो गया ता महावी प्रसाद दुवेदी का उसके बाद बने थे कौन देवी प्रसाद देवी प्रसाद बन गए थी ठीक है तो ये कहानी है स्रश्वती पत्री का की ठीक है प्राणचंद चोहान का संबंद किस भक्ती साखा से ये question भी कई बार आ चुका है पंद्रा शो में पंद्रा महिने के लिए एडवीशन ले सकते हो ठीक है पंद्रा शो में पंद्रा महिने के लिए जिनको भी लेना है सेल्फ स्टडी किलासेस एप आप लोग डाउनलोड कर लें ठीक है जिनको भी हिंदी साहित के नोट्स अपने घर मंगवाना है वो मंगवा सकते हैं प्राणचंद चोहान का संबंद किस भक्ती साका से है 10 नंबर का question पूछा गया यहाँ पर और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर ये जो है राम भक्ती साका यानि कि ये नंबर आपका बिलकु सही है प्राणचंद चोहान का संबंद सुईता जी बताइए जबी लोगों को आंसर बताना है बिलकुल ADX जी बताइए बीनु जी संध्या गुपता जी राजकुमारी जी किस चायवादी कभी को प्रिकृति का शुकुमार कभी कहा जाता है 11 नमबर के क्वेस्चन में लाइक भी करना है 11 नमबर का उत्तर बताना है और किस चायवादी कभी को प्रिकृति का शुकुमार कभी कहा जाता है उत्तर है शुमित्रा नंदन पंत को यानि कि आपका जो C नमबर है शुमित्रा नंदन पंत है कि आपका सी नंबर बिल्कु सही है कामाईनी को चायाबाद का अपने सद किस ने कहा है कामाईनी को चायाबाद का अपने सद किस ने कहा है डक्टर नगेंदर ने गजारन मादा मुक्तिवोध ने इंदरनात मदान या फिर सांति प्रिये दोबेदी कामाईनी को चायाबात का अपनिसद किस ने कहा है तो जन्दी से बताईए जस्वीर जी सभी लोग बताएंगे यहाँ पर फटापट से जिन्भी सातियों को नोट समंगवाना है वो नोट समंगवा सकते हैं सातियों ठीक है और जिन भी सातियों को दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया वो लाइक करें 15 अश्रों में 12 महिने के लिए एडवीशन भी ले सकते हैं कामाईनी कुछ आएबात का अपनिसद किस ने किया और इस अपनिसद पढ़ने से तो सांती मिलती है आपको बताना है तो देखते हैं कौन कौन सही टिक मारता है यहाँ पर हैना प्ले स्टोर में जाए सर्च करिए सेल्फो स्टडी किलासेस ठेक है ठंडा लोहा कभिता इसके रचनाकार बोले ठंडा लोहा भी ठंडा हो जाता है सर धरम की सरण में आते ही लोहा भी ठंडा हो जाता है ये नमबर आपका करेक्ट राइट आंसर है आत्मे जै के रचना कार कौन है आत्मे जै के रचना कार कौन है धरमबीर भारती तो सियंत कुमार नरेस महता है या फिर कुनवर नाराइण हैं तो चेहन करिए और लाइक करके शेयर भी कर दी जी अपने मित्रों को और 14 नंबर के क्वेस्चन में आपका बिल्कों सही आंसर हो जाएगा कुंवर नाराण यानि की डी नंबर आत्मे जई होते हैं कुंवर लोग कैसे होते हैं और सब कुंवर लोग तो रामदयाल जी आत्मे जई होते हैं डी नंबर आपका बिल्कों सही है लाइक कर दो जन्दी से परन दत्त जैसंकर प्रसाद के किस नाटक का पात्तर है परन दत्त परसाद के अबैरे में आपने पड़ा है चायवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं प्रहेंचंध पाल जी है ना और प्रसाद के बारे में पड़ा एथाराffee सु नवासी में जन्म हुआ जैसंकर पिरसाद को इलाचंदर जोसी ने चायवाद का प्रवर्तक माना ठीक है और पर्णदत प्रसाद के किस नाटक का किस नाटक का पात्र माना जाता है ये आपको चैन करना है रजनी वाला जी जदी से बताइए माया राम जी पर्णदत जैसंकर प्रसाद के किस नाटक का पात्र है ममता जी और 15 नमबर के क्वेस्चन में सीधा सीधा अंसर तरहा की सरा इसकंद गुप्त नाटक बी नमबर जोनों नी भी लगाए इसकंद गुप्त नाटक का रचनाकाल क्या है नीतु गुपता जी बताईए जसमेल जी बी नमबर आपका बिलकु सही है नेक्स्ट है असोक के फूल निवंद के रचनाकार कौन है शोहिता जी बचेन करिए रिया वादरा जी कमला कान्त जी बताईए विजेंद्रे जी शही आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर बताईए और पुल सरसोक में फूल फूलेंगे एक फूल फूलेगा क्या बोले नई तो कितने हजार हजार से हजार ही परसाद दुबे दी नमबर आपका बिल्कुल correct answer हो रहा है नीला चांद उपन्यास के लेखा कोण है नीला चांद नीला चांद कई बार पूचा गया आप लोगों से आपको चैन भी करना है नीला चांद उपन्यास के लेखा कोण है रचनाकार आपको बताना है और उत्तर बताना है सबी लोग बताएंगी रांगे रागाओ है सुरेंद्र बर्मा है सेलेस मट्यानी है देखते हैं 17 नम्मर का उत्तर कौन-कौन साही लगाता देखो बहुत सारे लोग कुछ लोग B लगा रहे हैं कुछ लोग C लगा रहे हैं है ना बहुत बड़ याप पता चला है कि तुक्का कितने मार रहे हैं है ना और जिनोंने पड़ा है उन्होंने बास्तों में साही उत्तर बताया किसा D नम्मर लगा दो है ना ये स्यो प्रसाद का उपन्यास है D नम्मर इनमें से कोई नहीं सही हो जाएगा डी जनों ने लगाया उनका सही है बी वाले जो तुक्का वाले थे वो बह गए धारों धार नीला चांद उपन्यास सियो प्रिसाद सेंका इउपन्यास माना जाता है 17 नमबर में यहाँ पर विकल्प में नहीं है तो बिकल्प आपका डी सही है दुवेदी युक को जागरण सुधारकाल किसने कहा जागरण सुधारकाल 18 नमबर का कॉस्चन है जागरण सुधारकाल एक कॉस्चन कई बार आ चुका है और कई बार हम पढ़ा भी चुके हैं टिरिक भी बता चुके हैं कि अगर आपके घर में मंजु यादाव जी लाइव नहीं है तो recorded चला है क्या मैं दुवेदीयों को जागरण सुधारकाल किसने कहा है तो यहां पर जागरण सुधारकाल आपको पता होनी चाया कि आपके घर में अगर नांग घुश जाय नांग दे उता तो आप जागरण कर कि सो जाएंगे ए रहे बोले नींदभ्य नहीं आएगी सर है ना तो नगेंद्र ने कहा था यानि बीनमार नगेंद्र आपकर सही है निम्नमेंसे कौनसा मनो बैग्यानिक ओपन्यास अपन्यासकार है मनो बैग्यानिक mentre श्रेशन chrom knows पन्यासकार कौन सा है बताईए हीरो हंडा जी और मिला देवी जी शबी लोग बताएंगे सेल्फ स्टडी क्लासेज का एप डाउनलोड करना है सर्च करना है सेल्फ स्टडी क्लासेज कौन सा मनोवैज्याने को पन्यास है या फिर नहीं है 19 नमबर के पूरोजिसर डाक्टर देवराज है, डाक्टर देवराज, जनेंद्र कुमार, है न, इला चन्दर जोसी, और दोस्तों, इला चन्दर जोसी के अलावा, अज़े, अज़े, ये कैसे मानु जाती है, मनो विशरेशन अबादी उपणियास कार माने जाती है, बाकी सिव पूजन सहाय का एक मात्र पन्यास कौनसा है और ये क्वेस्चन पूछा ही जाता है एक मात्र पन्यास बीस नंबर का क्वेस्चन है बीनु जी बताइए यहाँ पर डीके अंबेटकर जी सिव पूजन सहाय का एक मात्र कौनसा उपन्यास है और वो एकमात्र है इसलिए पूछा भी जाता है पूरवी जी ठीक है तो बताइए यहाँ पर सुमन संदीप जी जोती जी दीपिका सुकला जी बीस नंबर का क्वेस्चन है कार्तेक सिंग जी अच्छा क्वेस्चन है लाइक जरू करें सेयर करें सिव पूजन सहाय का एकमात्र पन्यास कौनसा है बीस नंबर के क्वेस्चन में और आपका उत्तर है देहाती दुनिया देहाती दुनिया यानि कि आपका जो ये नंबर है ये नंबर बिलकु सही हो जाएगा देहाती दुनिया आपका राइट आंसर है स्योपूजन सहाय का एक मात्र पन्यास देहाती दुनिया आपका राइट आंसर है कौनसा भारत विभाजन पर आधारेत पन्यास और पन्यास नहीं है यह question पहले भी आ चुका है अब आपको बताना कि कौनसा भारत वे भाजन पर आधारे तो पन्यास नहीं है कई बार एक क्वेस्चन पढ़ चुके हैं अपन बताओ प्रदीप सर्मा जी यहाँ पर क्या राइट आंसर लगाओगी जंताज नारदन कहां जा रही है प्रेम सिंग जी विश्वास मदू जी शबी लोग बताना है जल्दी बताओ क्या है यहाँ पर जल्दी जल्दी से बताना है कोई दीबान न कहता है कोई पागल समझता है तो इसको अपन को याद रखने ना है कि मगर धर्ती की बेचैनी को बस बादल समझता है तो यहाँ पर भारत विभाजन पर आधारेत ओपन्यास कौन सा नहीं है तमस है जूटा सच है आधा गाउं भी है ये सीधी सची वातें नहीं है हिंदी में अंग्रे जी धंका पहला मौले को पन्यास कौन सा है बाइस नंबर के क्वेस्चन में राधिका जी सभी लोग बताएंगे प्रेम कोरी जी है ना पंद्रा सो में बारा महिने के इस कोर्स में अड़िशन लेना अगर आपको लेना है तो भटाक से लेले अभी न्यू मौले को पन्यास कौन सा है ये भी अपन को याद करना है और आपका उत्तर है कि सर वो परीक्षा गुरू है अठारा शो व्यासी अठारा शो व्यासी हिंदी का प्रता मौले को पन्यास परीक्षा तो गुरू निवास पर ही होगी परीक्षा तो गुरू निवास पर ही होग है ना राजा निर्वसिया कहानी के लेखक का नाम क्या है इतना अच्छा कोस्चन है रमा सरमा जी तनमा जी शबी लोग बताएंगे उत्तर बताना है सेर भी कर देना है शबी लोगों को और वडिया सा कोस्चन है पुजा देवी जी राजा निर्वसिया कहानी के लेखक कौन ह मैंने आपको बताया था राजा निर्वसिया और उत्तर यहाँ पर 23 नंबर में चैन करना है 23 का अंसर है और जनता जनारदन देखते हैं कहां जा रही है जनता जनारदन कमत जा रहा है कमल की ओर कमल की ओर जा रहा है तो कमल से कमले सुर है ना बोले सुर कमल का ही राजा बनाए ये नमबर लगा देंगे, किलिक कर देंगे, बहुत बड़ी आंसर हो जाएगा, बंग महिला का असली नाम क्या था, बंग महिला का, 24 नमबर का क्वेस्चन है, सबी लोग बताना है, बताईए मंजू जी, पुस्पा जी, पुनीत सर्मा जी, पूनम तर्मा जी, सबी लोग बत बंग महिला का असली नाम क्या था, इतना अच्छा क्वेस्चन पूछा गया, इतना अच्छा क्वेस्चन अगर आपसे पूछ लिया है, तो बिल्कुल भी, हाँ, वैलेंटाइन डे पर क्या देना है, कमल देना है, अपकी बार जब बैलेंटाइन डे आए, तो कमल देना है है अपन को क्या देना है कमल ठीक है अभी गुलाब के गुलाब का बोलि सब्सक्राइबनाbu कमल तिक है ति बंग महिला कासी नाम राजद्रवाला घोष्ट बी नमबर आपका करेक्ट है किलम का सिपाही जीवनी के लेखा क्वन है किलम का सिपाही पूचा है कलम का मजदूर नहीं पूचा है सिपाही पूचा है जदी से बताईए और उत्तर कहां जा रहा है जनता जनार्दन कहां जा रहा है जदी जदी से बताईए है ना बिलकूर फटापट से बताईए जदीब जी कलम का सिपाही इसके रचनाकार कुण है जड़ी जड़ी से चेन करती हो यांगे बढ़ना है बिजाई आदव जी अर्पिता गीता जी जड़ी से वताओ है ना और कलम का सिपाही के रचनाकार आपने पूछा बोली सर पचीस नंबर का क्वेस्चन है पचीस का आंसर क्या हो जाएगा पटापट से वतना है और कलम का सिपाही कलम का सिपाही जीवनी के लेका क्वेस्चीस में उत्तर जा रहा है अमरत रहा है कलम का मजदूर पूछा जाता तो क्या हो जाता मदन गोपाल मदन गोपाल ठीक है अकाल पुरुष गांदी अकाल पुरुष गांदी जीवनी के लेका क बताने इतना अच्छा question पूचा गया है निधी जी सबी लोग बताएंगे like कर दें पटापट से share भी कर दिया करो अपने मित्नों तक ठीक है बने रहना इसी फिरकार से अकाल पुरुष गांधी जीवनी के लिए का क्वन है 26 नमबर का question पूचा गया रोज रात्त्री नौबज ये किलास होती है है ना और 26 नमबर में आप लोग 26 बा question बताया जैनेंद्र कुमार जैनेंद्र कुमार मने विश्रेशनबादी ठीक है ये भी याद रख्टे ना विश्वास मलिक जी जैनेंद्र कुमार मनो विश्रेशनबादी उपन्यास कारों में माने जाते हैं दूसरी परंपरा की खोज इसके लेखक कौन है मैंने आपको कई बार बताया है कि सबसे पहले ब्यक्ती क्या चाहता है कि हम कोई अच्छी सी नौकरी मिल जाए जौब मिल जाए और खूब पैसा कमाएं और जब पैसा कमा लेता है तो व्यक्ति सोचता है कि मेरा नाम होना चाहिए है ना मुहले में नाम होने चाहिए सहर में नाम होना चाहिए तो दूसरी परंपरा की खोज काई के लिए करता है व उस काब धारा का नाम बताना है, अगर सीधा प्रस्ण कहें, तो बताना है, कि मार्क्स बास्ते प्रभावेत कौन सा योग है, 28 नंबर का क्वेस्चन है, शबी लोग बताएंगे, 28 में, और जिन भी साथियों को नोट्स मंगवाना, हिंदी साथियों के टिर्की नोट्स, बहुत ही बड़ी या टिर्की नोट्स है, आप घर में मंगवा सकते हैं, घर में अध्यन कर सकते हैं, ठीक है, और यहाँ पर आपको बताना है, तो तर यहाँ पर क्या हो जाएगा, 28 नंबर का क्वेस्चन, प्रगती बाद, यानि कि 1936 से लेकर के 43 का जो योगे था, वो प्रगती बाद, प्रवर्तक कौन है, पंतेजी प्रवर्तक मान जाते इसके, यह लड़की किसकी रचना है, है ना, यह लड़की दीबानी, यह बताओ जल्दी से यह लड़की आगए, यह लड़की किसकी रचना है, बताओ, यह लड़की, बताइए, पटापट से बताना है, और उत्तर क्या हो रहा है, बताइए जल्दी से तनमाई जी बिलकुल, बताओ, यह लड़की किसकी रचना है, कमेंट में लिखना है जल्दी, तनु तनु जी बेद प्रकास जी और इसर ए लड़की की बात मत करो है ना ए लड़की ए लड़की सोती रहती है उन्तिस नमबर का क्वेश्चन ए लड़की क्या करती है ए लड़की सोती रहती है ए लड़की बोले सोती रहती है सोती से क्रश्ना शोप्ती शी नमबर ए किर्टी सांजी संस्कृती पर आधारत है ये पूचा है सांजी संस्कृती पर आधारत है कौन सी किर्टी है तीस नंबर का कॉस्चन कशना सुपती की कौन सी किर्टी सांजी संस्कृती पर आधारत है इस रोज 9 बजे बाली किलास में आप लोग जुड़ा करें ठीक है इसमें आपको कोई पैसा नहीं देना और अगर आपको पैड किलास में पढ़ना है जिसमें आपको विश्तरित पढ़ाया जाएगा क्रमबद्य पढ़ाया जाएगा तो आप 1512 महीने की तरह पढ़ सकते हैं ठीक है तो बताइए क्या हो जाएगा यहाँ पर साइक रशना सुपती की स जिन्दगी नामा जिन्दगी नामा यह सांजी संस्कृति पर आधारत रचना है क्रशना सुपती की तो आपका उत्तर डी नंबर चला गया कार्तिक सिंग जी ने विलको सही बताए हिंदी का पहला आंचले को पन्यास कौन सा है हिंदी का पहला आंचले को पन्यास बताना है और बहुत ही अच्छा question पूछा गया है जल्दी से बताईए बटापट से बताईए बताईए जल्दी से यहाँ पर question आ गया है हिंदी का पहला आंचले को पन्यास और एक कई बार आपसे पूछा गया है तो बताईए संगीता जी बुरिसर हिंदी का पहला आंचले को पन्यास से कौन सा मैला आचल मैला आचल के रिचनाकार कौन है उत्तर हो जाएगा फणी शुनात रेनो ठीक है ये उत्तर हो गया बहुत बढ़िया किस भासा में उपन्यास को कादंबरी कहते हैं एक अच्छा कॉस्चन बढ़िया सा कॉस्चन लाइक करो और मित्रो शबी सातियों को ज में समाहित की गई है ना तो जिनको भी नोट समंगवाना अपने घर पे मगवा सकते हैं अब यहाँ पर कॉस्चन किस भासा में उपन्यास को कादंबरी कहते हैं तब आपका उत्तर हो गया मराटी और मराटी देव नागरी लिपी में लिखी जाती ये भी याद रख लेना ह महराष्ट्री अप ब्रंस से इसका विकात हुआ था मराटी और कॉंकडी का महराष्ट्री अप ब्रंस से तो यहाँ पर डी नंबर आपका बिलको सही है जो की देव नागरी में लिखी जाती है अंगला क्वेस्चन है कि प्रायमचंद का अधूरा उपन्यास कौन से अधू बरबाद हो गए बोले कहा क्यों होगे बरबाद बो मत पूछो मुझे तो अपनोंने लूटा गैरों में कहा दम था मेरी किस्तिती डूबी बहा जहां पानी भी कम था है ना तो यह अपन को याद रख टे ना धूरा रह गया बोले सहर मंगल सूत्र धूरा रह गया डी का question है कभी की प्रिया को केश पसंद है गाना आया ना बेबी को बेश पसंद है यसी कभी की प्रिया को केश पसंद है तो केश से क्या बनेगा केस से क्या वनेगा वहिया केस से वनेगा केस साउदास ठीक है केस साउदास ये नंबर सही हो जाएगा कभी की प्रिया को केस पसंद है केस साउदास हो जाएंगे बहुत बढ़िया ये नंबर आपका राइट आंसर और सही आंसर चला जाता है कीर्टी लता के रचनाकार कीर्टी लता लता बताना है बोले सर लता की बात मत करो एक तो लात और दूसरी लता है ना तो ये अपन को याद रख लिना है उत्तर क्या हो जाएगा बोले सर कीर्टी ने लात माली तो बिध्या बिध्या आ गई बोले सर पूरी बिध्या आ गई म क्या करो प्रेम करो नहीं तो मंगल सूतर अधूरा रह जाएगा हैना तो कीर्टी की लता न बिद्य का ने किर्टी की लता ने बिद्या में लगा दिया है भिद्या पति ठीक है क्या करना प्रैम करना उसके बाद साधी करना और पहले ही प्रैम कर लिया तो इनमें से कुछ नहीं मिलने वाला आपको ठीक है तो बताई राम कुमार बर्मा ने हिंदी का प्रतम कभी कि स्टडी बित जी बताईए और एक बार सेयर भी कर दीजिए अपने मित्रों तक अध्यान करते रहिए निरंतर अध्यान के लिए self study glasses में वड़िया से वड़िया दोस्तों यहाँ पर course लाए जाते हैं वड़िया सा वड़िया पढ़ाया जाता है आप लोगों को ठीक है तो चैन करिए फटा पट से बहुत ही question पूछा गया रामकुमार बर्मा ने हिंदी का प्रतम कभी बुले सर प्रतम कभी तो स्वयम स्वयम यानि की स्वयम्भू स्वयम्भू आठवी सदीके हैं स्वयम बुले आठवी में हम स्वयम पास हो गयते स्वयम हो गए ते पास तो स्वयम भू ठीक है ये नंबर याद रखे ना आठ भी सदी के हैं प्रदीप जी मौर विजय की रचनाकार को अने मौर विजय की रचनाकार आपको चैन करना प्रियंका जी शबी लोग बताएंगे है ना पूनम सेनी जी 37 नंबर का क्वेस्जन है ज मौर विजय मौर विजय इसके रचनाकार 37 नंबर का क्वेस्जन है बताएं राखी जी कमला कांत जी सभी को आंसर बताना है राहुल जी सभी लोग बताएंगे रोज 9 बजे एक लास होती आप लोग सीधे सीधे अटेंड किया करो नहीं तो हम घर आ जाएंगे कि आप लोग बटेंड नहीं करते हो है ना तो विजय मौर विजय के रचनाकार कोने 37 नंबर का क्वेस्जन है और 37 नंबर के क्वेस्जन में आपका सीधा आंसर जारा की सर सीया राम की सरण में मौर की विजय हो जाती मौर मौर की विजय हो जाएगी मौर की विजय हो गई बोली सर यानि की B number आपका correct answer right answer है पहला विश्व हिंदी शंबिलन कहा हुआ था बताओ जिनको भी notes मंगवाना है वो अपने घर में मंगवा सकते एक सब्ता में आपके घर notes बिल्कुल पहुँच जाएंगे है ना और हम ही छोड़ने आ जाएंगे कहो तो इसी बहाने अपना मिल्ला जुल्ला भी हो जाएगा बताओ पहला विश्विंदी शंबिलन कहा हुआ था 38 नमबर का question इतना अच्छा question पूचा गया कि आपको कभी पूचा नहीं गया था इसके पहले बढ़ा तो बहुत है 38 नमबर के question में बोले सर 38 नमबर में पूचा है उत्तर लगा दो की नांगपुर में हुआ था नांगपुर है ना बी नमबर यहाँ पर नांगपुर नांग बहुत होंगे यहाँ पर इसलिए इसका नाम नांगपुर रख दिया गया उत्तर का बिलॉम क्या है उत्तर का बिलॉम बोले सर उत्तर का बिलॉम उत्तम पूचा सुरी उत्तम पूचा है उत्तम उत्तम पूचा है तो बताईए क्या हो जाएगा उत्तम का बिलॉम क्या हो जाएगा और मिला जी विजय जी सभी लोग बताएंगा जैकुमार जी, कुलविंदर जी, रिया जी, जल्दी-जल्दी से बताओ, लाइक कर दो, फिर कर दो, है ना, इतना अच्छा कॉस्चन, कही नहीं देखने को मिलेगा, उत्तम का बिढ़ों, बोले सर, उत्तम ही उत्तम है, और उत्तम ही उत्तम है, तो उत्तम का अधम हो आधम न जी ने कहा था कि मैं कहा आधम स्रेइणि का बानर मैं तो प्रया भाब आची मैं नहीं आपने आपको भूग नीची रखते हैं और लोगों को उपर उठाने का कार करते हैं आप लोग फिर बोलो कि सुरी सर गलती से लिख गया है ना तो 40 नमबर का question और भोली सर इतना अच्छा question सरीता है तटनीवी अपगाबी अपगाबी है तो आपका उतर तरनी दी नमबर सही है ये नदी का परियाब आची नहीं है तरनी दी नमबर राइट बहुत बढ़िया ल रचना के अधार पर बाग किपने परकार कowie होंगे, दस परकार के होंगे, या फर तीन परकार के होंगे, बताए गीत संद्या जी, गीत जी बताए, लगबिंदर जी, राजकुमार जी आवे, बताए आकास जी, रचना के अधार पर, पूछा है तीन बार ना है तो तीन ही प्रकार के होंगे सरल बाग के मिस्ट बाग को और शन्युक्त बाग के नमबर करेक्ट बहुत बढ़िया उत्तरबंद करते हैं माधवा नल कामकंदला ये किसकी रचना है माधवा नल कामकंदला पूछा है इतना अच्छा क्वेस्टन में आप लोग भी अपना मत प्रिकट करेंगे आप लोग भी अपना बताएंगे माधवा नल कामकंदला कई बार एक क्वेस्टन आपसे पूच लिया गया है अब आपक इसकी रचना एक अच्छा क्वेस्टन, 42 नंबर के क्वेस्टन में, 60 का अंसर बताया है, और बुरी सर काम की बात काम करते करते आलम खराब हो गया, आलम तो आलम से बनेगा, आलम डी नंबर आपका सही, आलम बिल्कु सही है, रीति काल को स्रंगार काल की संग्या किस ने दिय है, पटाक से बताईए, हजारी परसाद दुवेदी, धीरेंद बर्मा, विस्टुनात परसाद मिस्त्रे, या पर राम कुमार बर्मा ने, रीति काल को स्रंगार काल नाम किस ने दिया है, 43 रंबर का बहुत ही बढ़िया क्वेस्टन है, और इतना अच्छा क्वेस्टन आप कि तो बातें मत करो सर, है ना, एक घंटे कहीं जाना, तो एक घंटे पहले से बोलना पड़ता है कि बहां जाना है, ठीक है, तो यहाँ पर विस्टुनात परसाद, जी नमर आपका बिलको सही है, स्रंगार का राइट आंसर हल्दी घाटी, बीर रस्प्रधान प्रबंद का है, तो शबी लोग चेन करेंगे, चबालिस नमबर का बहुती बढ़िया कोस्चन पूचा गया, हल्दी घाटी, बीर रस्प्रधान प्रबंद का बे स्याम नाराण पांडे का है, नवीन का है, शोहनलाल दुवेदी का है, इनमें से कोई नहीं, चबालिस नमबर के कोस्चन में, शबी लोग बताएंगे, लाइक करना है, शेयर भी करना है, और इतने अच्छे कोस्चन पूचे जा रहे हैं आप लोगों से, और इतने बढ़िया से कोस्चन आए, तो आए, तो आए, काए, आए, बुले शर, इतने अच्छे कोस्चन, और आपको पता है, स्याम नारा पूचा कई बार पूचा गया अब दोस्तों अगर आपको नोट्स मंगवाना है तो सीधे संपर कर सकते हो आप हमसे नमबर लिखा है सीधे हमसे बात कर सकते हो कि सर हमें भी नोट्स मंगवाना है तो आप नोट्स अपने घर पर मंगवा सकते है अगर एड़ भी सल लेना है त नमबर आपका सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया यहां पर साही और यहां पर साकी है ना बहुत बढ़िया भूत के पाओ किसकी ब्यंग रचना भूत के पाओ पीछे तो बताओ यह भूत के पाओ पीछे रहते ना तो बताओ क्या हो जाएगा यहां पर चैन करना बहु शंकर पड़साई बी नमबर आपका correct answer हो जाएगा correct answer हो जाएगा कलपना धिम्मन जी नूतन ब्रमचारी नूतन ब्रमचारी किर्थी के लेका कोई है नूतन ब्रमचारी 46 नमबर का question है स्रीनवास दास है बाल मुकुंद गुप्त है कि सोरी लाल गोस्वामी या फिर बाल करशन भट्ट है नूतन ब्रमचारी इतना वड़िया सा question पूछा गया और आपको सेर भी कर देना दोस्तों अपने मित्रों तक आप लोग सेर भी कर दिया करो थोड़ा सा है ना मित्र भी खोस हो जाएं कि चलो अपने मित्र ने कोई लिंक तो दी है साहित पढ़नी के लिए इतना तो कर ही सकते हो मित्रों के साथ ठीक है तो बोले सर मित्रों के साथ कर सकते हैं नूतन ब्रमचारी किर्ती के रचनाकार कोन है नूतन ब्रमचारी उत्तर चला जागा कि सर नूतन ब्रमचारी बालिकरन भट हिंदी प्रदीप का इन्हों ने शंपादन किया था 1877 में है ना 1877 में दोस्तो ये याद रख्टे ना अपन ने याद किया था प्रदीप के बाल भटा से भरत गए महिला पुलिस कर्मियों के जीवन पर आधारे तो पन्यास कौनसा है हाथ खड़ा करके बताएंगे कि जिन्होंने अभी तक एप डाउनलोड नहीं किया सेल्फ स्टडी किलासे से एप डाउनलोड नहीं किया भईया क्यों नहीं किया ये बताइए बताइए लेखराज जी कार्तिग जी 48 नंबर का क्वेस्चन 48 में आपका उत्तर हो रहा है कि सर वो है गोना है बे गोना है गोना है बे गोना है बेकास भाटी जी गोना है बे गोना है यानि बी नंबर आपका बिलकुस सही है ठीक है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया हिंदी का पहला अंचले को पन्यास अभी पूचाता आपसे 49 नं एक बड़ीया सा question पूछा ग्या और उत्तर हो जाएगा किSAR सत्रंज के खिलाड़ी इसमें आप तो इसमें तो आप क्या लगादें क्या लगादें 50 में सत्रंज के खिलाड़ी और 50 का पूरा बोले D लगा दो D लगा दो प्रेहम, चंद तो आफका बिल्कुँ सही हो जाएगा, right answer अच्छा कॉस्चन है बहुत ही बड़ीया क्वेश्चन यहां पर पूचा गया हिंदी का प्रतम रेपोर्टाज लचमी पुरा के रचनाकार आप से पूचा गया है और जल्दी जल्दी से आंसर बताओगे तो भटा पट से दोस्तों अपने आंगे बढ़ेंगे ठीक है लचम को दान कर दी जह को दान हिंदी का प्रतम रेपोर्टाज है दोस्तों लचमी पुरा यह भी आद रखने ना ंपर टोस्त्तों आपको यह आद रखनी है कि इसके रचनाकार कॉने शेह दान से जोहान आपका राईट आणसर है ठीक है अंगला देखो तूफानों के बीच 1946 में रिपोर्टाज के लेखक कौन है तूफानों के वीच तूफानों के वीच रिपोर्टाज के रचनाकार कौन है जल्दी से चेहन करिए तूफानों के बीच पूछा गया question है आपसे और चेहन करना है साथी like भी कर देना है सेर भी कर देना है दोस्तों और उत्तर चला गया कि सर तूफानों के बीच रागाओ क्या करेंगे रागाओ हमारी रक्षा करेंगे रागाओ क्या करेंगे रक्षा करेंगे तो रांगे रागाव लगा दो ये नमबर लगा दो ये नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा अंगले क्वास्चन की और बढ़ेंगे पिलाट का मोर्चा रिपोर्ट आज के लेखक कौन है पिलाट का मोर्चा रिपोर्ट आज के लेखक कौन है शबी लोग बताईए आंसर क्या हो जाएगा फटा पटसी आपको बताना है बहुत ही अच्छा क्वेस्चन है पिलाट का मोर्चा और उत्तर कौन बता रहा है पिलाट का मोर्चा जनता जनार्दन कहां जा रही है जनता जनार्दन प्लाट के मोर्चा की बात कर रहे हो तो आप लगा दो तीन नमबर के क्वेस्चन में क्या समसेर बोले प्लाट के मोर्चा में मोर्चा कौन समार रहा है बोले बहादुर बहादुर सेर समाला है समसेर समाला है प्लाट का मोर्चा ठीक है तो आपका बी नमबर कभियों का कभी ने कहा जाता है समसेर बहादुर को ठीक है उसके बाद छण बोले कण मुस्काई रिपोर्टाज के लेखा कौन है चार नमबर का क्वेस्चन है छण बोले कण मुस्काई बताईए मन्जु जी अमित सिंग जी खुरेशी जी बताईए चैन करिये मोहित जी शब कभिया लाल मिस्टर प्रभाकर समसेर बहादुर उपेंद्र नात या पर दोस्तो मेत्रई पुस्पा और चण बोले कण मुस्काई चण बोले कण मुस्काई ये जो रिपोर्टाज है मुझसर अगर कणिया जी के दरसन एक बार हो जाएं तो चण चण बोल उठेगा और कण कणमुस्का जाएगा यानि कि आपका उत्तर एक नमबर बिलको सही है छन बोले कणमुस्का आए एक नमबर राइट आंसर है ठीक है उसके बाद यहाँ पर आते हैं फाइटर की डायरी 2013 रिपोर्टाज के लेखा कौन है फाइटर की डायरी बताना है फाइटर की डायरी देखते हैं कौन कौन बता पाता है तनू जी बताईए सोबास चंदर जी एल डी प्रजापती जी जली बताईए फाइटर की डायरी 2013 रिपोर्टाज के लेखा कौन है यूपी से रभी संकर जी वेरीगोड रभी संकर जी पाँच नमबर का कॉस्चन इतना अच्चा कॉस्चन पूछा गया पूजा देवी जी अनुपम जी बीरेंदर स्चींग जी पाँच नमबर के कॉस्चन में और आपका उत्तर है फाइटर फाइटर कौन कर रहा है फाइटर पुरिसर हम fight करते हैं किसके साथ मित्रों के साथ हम fight सीखते हैं तो मेत्रई पुस्पा इनका reportage है कौन सा reportage मेत्रई पुस्पा का fighter की diary fighter की diary D number बिल्कु सही answer बताया निता राजपूजी पृती पाल जी अंगला question देख लेते हैं देश की मिट्टी बुलाती है बताओ देश की मिट्टी बुलाती है रिपोर्ट आज के लेखक कौन है कनया लाल मिसर प्रभाकर हैं बताए बिलकुल अध्यान रुकना नहीं चाहिए कुबेड जी कुबेड जी आए बहुत दिनों में सिकायत बहुत बढ़िया देखो कितने दिन में आए हैं आज करना है और बहुत ही बढ़ए कोस्चन पूछा गया ओजस्बी जी सबी लोग बताएं है ना बेरि गुट है बहुत बढ़ए बहुत बढ़ए हैं ना बत बढ़ए कुरेसी जी इस्पिल में कैं उंह भई या बद bother बंगाल का अकाल रिपोर्ट आज के लेखा कुरेशी जी क्या होगे अब या बिनोत कुमार पूजा देवी जी खुरेशी मोहिच जी सबी लोग बताएंगे यहाँ पर बंगाल का अकाल अब देखते हैं कौन-कौन सही आंसर बता पाता है साथ नंबर के क्वेस्चन में चैन क बंगाल का अकाल यह जो रिपोर्टाज है यह रिपोर्टाज के लेखा कौन है साथ नंबर का क्वेस्चन है और साथ में आपका उत्तर होगा कि बंगाल की अकाल में बुली सर प्रिकास करना है तो प्रिकास चंद गुप्त स्री नंबर आपका बिलकुल सही आंसर है स्री न शबी लोग चैन करते रहिए युद्यात्रा रिपोर्टाज इस रिपोर्टाज के लेका कौन है इतना अच्छा क्वेस्चन पूछा गया वड़िया सा क्वेस्चन पूछा गया और आपका सीधा आंसर कहां जा रहा है बताएं आट नंबर के क्वेस्चन में लाइक करना है श युद्यात्रा है ना युद्य की आत्रा बोले सर ये भी धरंबीर ही करते हैं युद्य की आत्रा कुन करते हैं धरंबीर करते हैं धरंबीर ठीके युद्य की आत्रा करते हैं करंबीर धरंबीर अल्मोडे का बजार अल्मोडे का बजार अल्मोडे का बजार जल्दी से बता है नोज नंबर में आपको बताना है गुरिपreeat Kaur जी अरچना जी रानी तिवारी जी चेन कर ये अलमोडे का बचार बजार रेपोर्टाज बोले सरा आज तो रेपोर्टाज रेपोर्टाज है ना तो यहाँ पर दिप् diffuse अच को बेर साओ कोबेर जी किलास में आये हैं है ना इसलिए रिपोर्टाज ही रिपोर्टाज ठीक है अलमोडे का बजार रिपोर्टाज के लेका कौन है तो अलमोडे के बजार में भी हमें क्या करना है प्रिकास करना है ये नंबर ये नंबर आपका बिल्कु सही है नेक देखो अपोलो का रत, रिपोर्टाज के ले का कन है, अपोलो का रत, यह तो कई बार पूछा गлагे, अपोलो का रत, अब आप से बने गा, तो ज़ंदी से कमेंट करिजेगा, वीडियो को लाइक करके, सेर भी करिजेगा, अपोलो का रत इसके रचना कार कौन माने जाते हैं एक अच्छा कॉस्चन है एक बढ़ियासा कॉस्चन है प्रिकास चन्द गुपते श्रीकांत बर्मा है उपेन्ना अतस्के या फिर मैत्री पुस्पा है इतना अच्छा क्वस्चन आप से पूचा गया है अपोलो का रत और देखते हैं सांती बर्मा जी जल्दी से बताईए उत्तर क्या हो जाएगा पटापट से बताना है राइक करना है और आपका उत्तर है श्रीकांद बर्मा बी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा अपोलो का रत स्रीकांद बर्मा बी नंबर करेक्ट और राइट आंसर है बहुती बड़ी आंसर है दीपक पटेल जी अंगला कॉस्चन बताना है आपको पेरिस के नोट्स रिपोर्ट आज के लिए कखवन है पेरिस के नोट्स अब पेरिस के नोट्स पूछ लिया आपसे लगबिंदर जी अनिलते बारी जी चैन करिए और फटा फट से आंसर बताना है चैन करना है और पढ़ते रहना है अध्यन नहीं रुकना चाहिए यग जाम आते रहेंगे जाते रहेंगे अध्यन नरंतर चलना चाहिए ठीक है तो चैन करने के लिए बहुती वड़िया कॉस्चन आपके सामने देखते हैं कौन-कौन क्या उत्तर लगाता है पेरिस के नोट्स रिपोर्ट आज के लेखक और पेरिस के नोट्स रिपोर्ट आज के लिए का कौन है राम कुमार बर्मा है राम कुमार बर्मा अंजू यादाओ जी नेक्स बताइए जहां फबारे लहूर होते हैं रिपोर्ट आज के लिए का कौन है जहां फबारे लहूर होते हैं है ना तो ये आपको बताना है तो बताइए जल्दी से लहू बने के आसू वरसने लगे हैं तो चैन करना है ममता श्रीबास्ताओ जी आर्ती बर्मा जी जहां फबारे लहूर होते हैं बारा नंबर का क्वेस्चन है रिंकी वर्मा जी अनुपम जी मिस्रा चेन करिये और शबी लोग बहुत बढ़ी है अनिल जी बो रहे हम बेट करना गर आजा बिलको लाएंगे भई या क्यों नहीं आएंगे बुलाओगे साधी में बुला लेना अनिल कुमार जी आ जाएंगे हम लोग सबी है ना जहां फब पारे लहूर होते हैं नासरी dram yaş stigma सिर्मर आपका बिलकूँ सही है ठीक है सबी के पास निमंतरन आएगा नहोता भी आएगा ठीक है जलूस रुखा है रिपोर्त आज के लिए खाक्वन है बताइए प्रिकासचेंद गुप्त स्रीकाइध बर्मा नासरी सर्मा विबे की रहे बताना है जल्दी से बताईए और जुलूस रुका है लेकिन कैसे रुका है जुलूस बड़े विबेक से तो विबेक से क्या हो जाएगा विबेक की राय विबेक से रुका है जुलूस 1977 विबे की राय ठीक है डी नमबर आपका बिलकुँ सही है डी नमबर राइट आंसर है ठीक है यह स्वराज भवन रिपोर्ट आज के लेका कौन है हमोरे आएंगे बिलकुल हम लोग सभी साधी में आएंगे अनिल जी की डांस करेंगे आज मेरे यार की साधी है है ना ऐसे करे भेवन रिपोर्ट आज के लेका कौन है जैदी बताओ शुश्मा मोर जी ममता जी अमिस्टिंग जी है ना अध्यन भी करना है मनुरंजन भी करना है जुलूस भी निकालना है और सभी गुरुप में सभी का बिलकुल बताइए यहाँ पर स्वराज भवन स्वराज भवन में बताना है चैन करना है लाइक करना है है ना और उत्तर यहाँ पर क्या जा रहा है स्वराज भवन में स्वराज भवन की बात मत करो यहाँ तो प्रिकास करना प्रिकास तो प्रिकास चंद गुपत यह नमबर आपका बिलकु सही हो जाएगा स्वराज भवन रिपोर्ट आज क कर दोस्तों जिनको एड़ी सर लेना है अभी भी ले सकते हो नयाबेच चालू हुआ है अभी तो हिंदी भासा का चला है अध्यन तो आप ले सकते हो कोई बात नहीं है नीतु गुपता जी बिलको लनिल जी चिंता नहीं करो जितना वड़ा संगर्स होगा उतनी बड़ी जीत ह होगी ठीक है तो याद रहानी रिपोर्टाज के लेका कोन अनिल जी एक बार बोले कि सर साधी की बात नहीं है हमारा तो एक तरपा प्यार है है ना मैंने कहा कोई बात नहीं है सफल होगा अब सुजान के चक्कर में है याद रहानी रिपोर्टाज के लेका कोन एक अच्छा Q&A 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 Q भगवस्ण अपाद्याय क्रश्णा अगनी होत्री नासर्या सर्मा या फिर बिबेकी राय जल्दी से बताईए पठाक से निल कुमार जी बिल्कुल क्यों नहीं रहेगा याद भईया निल जी खून के छीटे रिपोर्ट आज के लेखक कौन है खून के छीटे जल्दी से बताईए हाँ बिल्कुल उतनी ही मजबूत होगी पूजा देवी जी अभी से बता देना कितने लोग आ रहे हैं नहीं तो वहाँ पर भोजन की विवस्ता करवानी पड़ेगी बिचारे को खून के छीटे रिपोर्ट आज के लेका कौन है 16 नंबर का Question है 16 नंबर के Question में बताना है खून के छीटे और आपको मैंने कई बार बताया कि अगर खून के छीटे पढ़आए कि सी के ओपर तो वो भागबत करवा लेता है भागबत भागबत समझते भागबत करवा लेंगे बोले सर खून के छीटे पड़ गएते तो भागबत सरणवपाद्या है ये नमबर आपका भागबत सरणवपाद्या बिलको सही हो जाएगा ये नमबर ठीक है ये नमबर आपका बिलकुँ सही है यहाँ पर आते हैं एक लब्ब के नोड्स रिपोर्टाज के ले खक्वन है एक लब्ब के नोड्स एक अच्छा कॉस्चन है बिंदू लता जी बताईए शबी लोग बताएं सेर भी कर दो स्टेडी बिता जित जी बताईए प्रियंका पांडे जी पुराने स्टुडेंट एक्सपायर हो गया है फिर से बिलकुल बिलकुल ले ले ना बात कर ले ना प्रियंका पांडे जी है ना बताईए यहाँ पर एक लब्ब के नोड्स रिपोर्टाज के लेखक कौन है बगबस्रन पाद्याए फणिशोनात रेणू नासिरा सर्मा बिबे की राय शत्रा नम्मर के क्वेस्चन में और देखते हैं कौन पढ़ रहा है यहाँ पर एक लब्ब के नोड्स रिपोर्टाज है औरे है ना एक लब्ब के नोड्स रिपोर्टाज बताईए तो आपका उत्तर हो जाएगा यह रिपोर्टाज रेणू जी का फणिशोनात रेणू प्रतम आंचले को पन्यासकार माने जाते फणिशोनात रेणू इनकी आज अपनने कहानिया पड़ी थी इनकी ठेस कहानी फणिशोनात रेणू जी इनकी अपन को यात कर लेना है बिल्कुल बहुत बढ़िया अंगले कॉस्चन में आते हैं धर्ती के लिए रिपोर्टाज धर्ती के लिए बताओ कौन जरूरी है धर्ती के लिए रिपोर्टाज किसका है सभी को चैन करना है और सभी लोग बताएंगे धर्ती के लिए धर्ती के लिए रिपोर्टाज कि रिपोर्टाज किसका है सभी को चैन करना है और अध्यन करना है लाइक भी करना है सेर भी करना है धर्ती के लिए बताना भगबस्रन अपात्या है रेणू जी है केलास नारद हैं विबे की राय हैं कोई न माने जाएंगे बताओ अनीता जी दार्शू शर्मा जी शबी लोग बताए रानी तेवारी जी धर्ती के लिए धर्ती के लिए आपने केलास नारद बताया केलास नारद पुरिसर धर्ती के लिए केलास केलास परवत का होना एक गर् बिलको सही आंसर है ठीक है है हमलता जी नेक्स्ट देखो नेक्स्ट क्वेस्टन बाड़ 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 की बाड़ आ गई बताओ रिपोर्ट आज जल्दी से बताओ बाड़ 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 विजय गुपता जी बताए रिम्पी जी राजकुमारी जी बताए सालिनी जी स बाड़ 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 रिपोर्ट आज के लेका कौन है एक अच्छा क्वेस्चन है जल्दी से बताईए रचना गुपता जी खाना बनाते हुए कि लास नहीं बहुत बढ़ बढ़ बनाओ खाना स्वादिश्च बनेगा बताएं मम्तारानी जी जबलपूर से हम जबलपू यहाँ पर बाड़ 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 रिपोर्ट आज के लेका का आपको चैन करना बाड़ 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 की तो बाड़ आ गई वो लिशर बाड़ आ गई लेकिन बाड़ में अगर आपको बिबेक से रहना है अगर बाड़ आ जाए तो थोड़ा बिबेक से अप बाड़ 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 रिपोर्त आज भी बाड़ रेखा सरोच जी अंगला कॉस्चन है रेखाएं और चितर् रिपोर्ताज के लेखा कौण रेखाएं और चित्रमनप्रीत जी बताइए, मन्जु जी कमला कांत रचना गुपता जी संदीप बिसकर्मा जी शबी लोग बताएंगे यहाँ पर चैन करना है आयूश शिंग जी भी आ गए हैं बहुत बढ़िया तो यहाँ पर चैन करना है लाइक कर दो जदीशे है ना राखी जी बोले हैं बाद साधी के बाद फैमली में पिसना पड़ता है कोई बात नहीं यह तो उस परंपरा है है ना परंपरा को कैसे तोड़ सकते हैं पिसना नहीं पड़ता अगर पिसना पीसना पड़े तो वो साधी और परिबार किस काम का है ना परिबार और साधी और जीवन संगनी अभी जब अपनी जबानी है उम्र है तो लगता है कि पिसना पड़ता है है ना बुड़ापे में कोई पानी नहीं देता सहारा नहीं बनता कोई साधी एक पवित्र रिस्ता है इसको दोस्तों बहुत ही अच्छे ढंग से तरीके से जीना पड़ता है ठीक है और मैंने आपको बताया था ना कई बार बताया था ये फल मिल रहा है क्या मुले मैंने आपको कई बार बताया कि जिंदिगी एक नाटक है और नाटक में भगवान ने जो आपको पात्र सौपा है जो अभिनाय सौपा है उस अभिनाय को भली भाती करते जाईए उस अभिनाय को भली भाती करते जाईए नहीं करते हो तब भी करना पड़ेगा जवरजस्ती करना पड़ेगा यहाँ नहीं चलती आपकी कि हम नहीं करेंगे, यहाँ तो नहीं चलेगी, यहना कुछ दिन तो चल जाएगी लेकिन जादा नहीं चलेगी, ठीक है, रेखाएं और चित्र रेपोर्ट आज के लेका कोने 20 नंबर का question रेखाएं और चित्र गुरिश्रम बड़े बिबेक से बनाएंगे बिबेक से तो बिबेकी राय यानि की C नंबर आपका बिल्कू सही होगा C नंबर आपका right answer है इसको याद कर लेना अंगला question है तुल्शी दास की काप बिकला की सबसे मधुरतम अभी व्यक्ति कौनसी रचना है कौनसी ये बताओ कौनसा गरंत है बो बताईए पटापड से बताईए पटापड से बताना है पैसा भगबान तो नहीं लेकिन भगबान से कम नहीं ऐसा कुछ नहीं है है ना कमाईए ना सबको हाथ पैर दिये हैं क्या नहीं दिया भगबान ने दो हाथ दिये हैं दो पैर दिये हैं दो आखें दिये हैं जिनके दो हात नहीं है दो पैर नहीं है वो भी अपन से आंगे हैं क्यों रो रहे हैं नसीब का नहीं रो किसी का रोना मत रो ठीक है तो यहां पर आपको बताना है जल्दी से बताईए फटापट से बताईए बंदना सौनी जी जल्दी बताई शुनेना बर्मा जी नकल करके दे रही हो कोई बात नहीं नकल करते जाओ अकल तो लगा रही हो कम से कम तुल्चिदास की काब कला काब कला की सबसे मदुर्तम किरती अभी व्यक्ति कौन सी मानी जाती है एक नंबर का क्वेस्चन आप से पूछा गया और लाइक करके शियर भी करो प्रेम कोरी जी और आपका साइए काब कला की सबसे मदुर्तम अभी व्यक्ति गीता बली बी नंबर करेक्ट आंसर है रामचेत मानस लगा रहे है बहुत सारे लोग नहीं लगाना भाईया बी नंबर लगाना है ठीक है नेक्स्ट सिवराज भूषण की रचनाकार को ने सिवराज भूषण इसमें से क क्वेस्टन आया था कि सिवराज भूषण में कितने बताईए निम्नमय से बताईए किस गरंत में 105 अलंकारों का बरनन है या क्वेस्टन आ जाए कि सिवराज भूषण में कितने अलंकारों का बरनन है तो आपको पताईए कि सर सिवराज भूषण में 105 अलंकारों का बरनन ह है ना ये अलंकार गरंत है ये भी याद रख लेना सिवराज भूशन के ऐसा गरंत है अलंकार गरंत है कितने अलंकारों का बरनन है पांच अलंका एक सू पांच अलंकारों का बरनन है ये भी अपन को याद कर लेना है उसके बाद सिवराज भूशन की बात करें तो ये भूश पशनकार भूषन है भूषन का दोस्तो बास्त्विक नाम था गन स्याम इनको भूषन की उपादी किस ने दीती तो आपको पता होनी चाहिए किसर इनको जो भूषन की उपादी दीती वो किस ने दीती बताईए किसी को पता है तो कमेंट में लिखिए फटाक से रीती रातमा काब्यस से किसकी उक्ती है बहुत अच्छा क्वेस्चन है टीन नंबर का क्वेस्चन है रीती रातमा काब्यस से इतना अच्छा क्वेस्चन दोस्तों आपने कभी नहीं देखा होगा रीती रातमा काब अगर आपसे पूचा है तो फटाक से कमेंट में लिखिए जल्दी से तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर पुलिसर रीती की बात तो बामन करते हैं बहुत बढ़िया सोहता जी सौलंग की राजा रुद्र ने भूशन को भूशन की उपादी दी थी यहां पर आपका उ फ्रोकती संपरदाय की प्रवर्तक हैं भामाय की बात करें तो यह आलंकार संपरदाय की प्रवर्तक है ठीक है तो आट्पा उत्तर फिलहाल B number, A number सही है बामन सही है ठीक है अलंकार को काब्य की आत्मा मानने वाले अचार कौन है अर्फ जी बताईए पूनम जी आरती बर्मा जी, गुर्प्रीत जी, पबन सींग जी जिन भी सात्यों को नोट्स मंगवाना है वो नोट्स मंगवा सकते हिंदी साहित के अपने घर मंगवा सकते हैं 6-7-8 दिन में आपके घर में दोस्तों इनोट्स पहुच जाएंगे तो आप नोट से भी पढ़ सकते हो यह ना ऐसे हाइलाइटर से पढ़ोगे तो और मज आएगा पढ़ने के लिए ठीक है तो अलंकार को काभब का प्राण मानने बाले आचार कौन है यह जिनको भी नोट से मंगवाना है जिन भी सातियों को यह नोट से दोस्तों हिंदी साहित के आप मंगवा सकते हो दो पार्ट में यह नोट से हिंदी साहित के आप अपने घर मंगवा सकते है एक सब्ता में आपके घर दोस्तों पहुँच जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर अलंकार को कादब का प्राण मानने बाले जो विद्वान है वो कौन है केसा उदास है केसा उदास की बात करें तो इनका जन्म हुआ था 1555 में 1555 में जन्म हुआ था केसा उदास का ठीक है नगेंदर ने नगेंदर ने दोस्तों इने क्या माना है रीति काल का प्रवर्तक माना केसा उदास को तो यहां पर उत्तर आपका बिल्कुल सही है ठीक है नेक्स्ट है रीती कालीन राष्टी कभी कौन है रीती कालीन राष्टी का बधारा के कभी कौन है राष्टी कभी कौन है शौराब बर्मा जी बताइए अमिस सिंग जी ममता जी बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा चबी लोग बताएंगे और बहुत ही बड़िया question है आयूस जी राजकुमारी जी संतोज जी रीती काली राष्टिय कभी कौन है पांच नमबर का question है बहुत ही अच्छा question है भावना सैनी जी जस्बीर जी इतना अच्छा question आपसे पूछा गया और आपने उत्तर क्या लग गय रीती काली राष्टिय कभी कौन है रीती काली राष्टिय कभी तो बोली सर भूषण है कौन है भूषण भूषण है ये नमबर आपका बिलको सही है ठीक है सिवराज भूषण चत्रसाल दसक इनकी रचनाय माने जाती है भूषण जी की रीती काल के दोस्तो रीती बद्ध काब धारा की ये कभी मान जाते हैं कौन भूशन आपको पता है कि रीती काल को स्रंगार काल कहा था विश्वनात ने और स्रंगार काल को नोने तीन काब धाराओं में बाटा था ये रीती बद्ध रीती सिद्ड और रीती मुक्त जिनमें से रीती बद्ध काब धारा की कभी है कौन भूशन और ये राष्टिये कभी मान जाती हैं दोस्तों ये नंबर आपका बिल्कु सही है ठीके अंगला कॉस्चन देखते हिते तरंगनी के रचनाकार कौन है छे नंबर का कॉस्चन है शबी लोग बताईए बीना चोहां जी अनीता सिंग जी आंसर बताना है सेर भी कर रहे हो तो हित तरंगनी के जो रचनाकार है वो कौन है इतना बड़िया सा क्वेस्चन इतना अच्छा सा क्वेस्चन पूछा गया अगर किरपा राम की होगी तो हित ही हित होगा अगर किरपा राम की होगी तो हित हित होगा हित होगा तो हित तरंगनी ये नंबर आपका सही ये किरपा राम हिती तरंगनी है अंगला कोस्चन इसके लता की रचना कार कुषम है इसके लता की रचना है अपने कई बार पड़ा है कि सर एक होता है इसके नामा इसके नामा ठीक है और इसके चमन इसके चमन भी एक रचना है इसके चमन ठीक है इसके चमन नांगरी दास की रचना है इसके नामा बोधा की रचना है इसके में नाम पड़ गया बोधा ठीक है और इसके लता इसके की लताएं कैसी है बोले सर इसक के चक्कर में बोले सर शब बरबाद है, है ना, मुझे तो अपनों ने लूटा, गेरों में कहां दम था, और मेरी किस्तिती डूबी बहाँ, जहां पानी भी कम था, ठीक है, यही होता है, है ना, पहले कामयाब हो जाओ, उसके बाद प्रेम करो, यही होता पहले प्रेम कर लेते हैं लोग एक जीवन की सबसे वड़ी गलती होती है कि लोग पहले प्रेम कर लेते हैं बाद में कामयाब नहीं हो पाते पहले कामयाब हो फिर प्रेम करो जीवन सपल हो जाएगा ठीक है तो इसकी की लता घनानंद इसकी की लताएं कैसी है घनी है घनी ये राम या पिर किर्पा राम है तो बताएं शही आंसर अंग दरपन में आपको पता है यह वाँ हैं कई बार अंग अपने देखते हैं अंग देखते हैं कई बार है ना और दोस्तों सोचते हैं कि भगवान ने मुझे सबसे सुन्दर बनाया है भगवान ने मुझे सबसे रसलीन तो ये अंग दर्पण की रचनकार कौन होंगे रसलीन होंगे की सेना पती बोले नहीं सर अंग दर्पण में देख देख रसलीन ये नमबर करेक्ट हो जाएगा बहुत बढ़ी आंसर अंगला देखो रामचत मानस को छोड़ कर सरबाद एक टीकाई किस गरंत पर लिख कर लेना है हिंदी साहित को बढ़िया मजे से पढ़ना है ट्रिक से पढ़ना है एक अच्छा सैसन अपना चलता यहाँ पर रामचत मानस को छोड़ कर सरबाद एक टीकाई किस गरंत पर लिखी गई एक अच्छा क्वेस्चन है किस गरंत पर लिखी गई सरबाद एक टीकाई यह हिंदी साहित है दोस्तो साहित में जितना भी जो कुछ आता है साहित समाज का दरपन होता है यहां हर प्रकार की बात होती है यहां हर चेप्टर की बात होती है ठीक है रामचित मानस को छोड़ कर सरवाद एक टीका है लिखी गई बिहारी सत्साई ठीक है बिहारी सत्साई क कि टीका किसने लिखी एक क्वेस्चन और आता है राम चंद्री का नाम से बिहारी सत्सई की टीका किसने लिखी है ना राम चरित मानस को छोड़कर सरबाद एक टीका है बिहारी सत्सई की लिखी गई है ना और बिहारी सत्सई के लेखक कौन है बिहारी है इस गरंत में नोने गागर में सागर भरा, 713 दोहे बताए जाते हैं इसमें, ये भी अपन को याद कर लेना है, ठीक है, बहुत बढ़िया, तो अंगला कॉस्चन आ रहा है, घनान अंद को साक्षात रसमूर्ती किसने कहा है, बताईए शंतोस जी, चैन करना है जल्दी, बहुत बढ़िया, डीके किसोरी लाल सिंग जी ने बताया, सर लल्लू डाल जी ने लाल चंद्री का नाम से टीका लिखी थी, बहुत बढ़िया, पताईए यहां पर भावना, गंगवार जी, पुस्पा जी, बताएं, ठैन करना है, राबंत जी, प्रजापती बताओ, बिजय यादव जी, दस नंब चंद्र सुकल लगा दो, राम चंद्र सुकल लगा दो, बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, यह नंबर चेन करके बताना है, ठीक है, नेक्स्ट है, जैसंकर पिरसाद का जन में कब हुआ था, बताओ, जैसंकर पिरसाद का जन में कब हुआ था, वो यहां पर कॉंस्टन आया ह जैसंकर प्रसाद का जन्म बताना है कब हुआ था, इतना अच्छा question पूछा गया 1889, 1889, 1850, 1895, 18-16, तो बताए यहाँ पर, जल्दी से बताईये बताए जैसंकर प्रसाद का जन्म कब हुआ था, एक अच्छा question है और आपका उत्तर होता है कि सर संकर यहाँ है संकर नाम आया तो संकर जी को सीस नवासी सीस नवासी नवासी से क्या हो जागा अठाराशो नवासी राम नरेश तरपाठी का अठाराशो नवासी माखलार चत्रवेदी का अठाराशो नवासी ठीक है तो यहाँ पर प्रिसाद का भी अठारा शोना वासी प्रिसाद को चायवाद का प्रवर्तक माना जाता है इला चंद्र जोसी ने इनको चायवाद का प्रवर्तक किसने माना तो आपका उत्तर था इला चंद्र जोसी ने यहाँ पर यह नंबर बिल्कुस सही आंसर है ठी मैं पूछ लिया गया अब बताओ इमोकुट जो सामने दिख रहा है इमोकुट कितने का है बताओ कितने का मोकुट है मम्ता जी मंजू जी अराधना जी आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा जल्दी से बताएं चैन करिए मोकुट दर पांडे जन में कब हुआ था इनका बीनू जी बताइए अनिलतेवारी जी शुश्मा जी बताइए अंजू यादाओ जी बहुत ही अच्छा कोस्चन किसर आचार रामचंद्र शुकल ने इनी मोकुट दर पांडे जी को चायाबाद का प्रवर्तक माना इनी मोकुट दर पांडे ने छायाबाद सब्दे का सबसे पहले प्रियोग किया इनी मोकुट दर पांडे ने स्वचंद्र बाद सब्दे का सबसे पहले प्रियोग किया ठेक है ये मोकुट दर पांडे है जिनका जन्म हुआ था ठाराशो पंचानवे मे ये नमबर आपका बिल्कु सही है, ये नमबर राइट आंसर है, तोई के ये बिल्कु सही हो जाएगा, अंगले कॉस्चन की जाएगा, अबला जीबन हाई तुमारी यही कहानी, आचल में हैं दूद और आखों में पानी, पंक्ती के रचना कार कौन है, आयू सिंग जी संपर कर सकते हैं, नमबर पर हैं, डी सी पी जी, मुकेश जी, जिनको भी इंदी साहित के नोट्स मंगवाना है, बिस्तरित नोट्स हैं, तिर्की नोट्स हैं, वडिया नोट्स बनाएगा, सरल भासा में नोट्स हैं, अबला जीबन हाई तुमारी यही कहानी, और आचल में हैं द 1886 में हुआ था, जिनने भारत भारती रचना की प्रसिद्धी के कारण, इसकी प्रसिद्धी के कारण, इनको मिला था, इनको दोस्तों राष्ट कभी की उपादी दीती महत्मा गादी ने, तो यह नमबर आपका बिलकुर सही आंसर हो जाएगा, मिट्टी की बरात की रचना प्रसिद्धाकार, सिव मंगल सेंशोमन, अमरत राय, धनपत राय, श्रीपत राय, बताएं, चवदा नमबर का क्वेस्चन है, और इतना बड़िया क्वेस्चन पूछा गया है आपसे, और कोई नहीं पूछेगा आपसे, आज हमने आज से आपसे पूछा इतना अच्छा क मिट्टी की बरात, मिट्टी की बरात, और मिट्टी की बरात क्वेस्चन कई बार आता है, इसको कोई पुरुस्कार भी मिला है, किसी को पता है, बलजीत जी, बताएं, अनीता जी, और मिट्टी की बरात की बात कर रहे हो, तो मिट्टी की बरात यहाँ पर हो जाएगा, स्य किसे कहा जाता है राहों के अनवेस इतना अच्छा कोस्चन पूछा गया 15 नमबर के कोस्चन में तो बताईए राहों के अनवेसी बताओ चैन करिये जल्दी से सेर भी करिए सुनील तेबारी जी बहुत ही बढ़िया कोस्चन है जिन भी सात्यों को एड़िसर लेना है ज्याद है तार सब तक के कभियों को सचंताबादी कभियों को चायबादी कभियों को या फिर हालाबादी कभियों को राहों कान बेसी किस से कहा जाता इतना वड़िया सा क्वेस्चन अगर आप से पूछा गया है और आप बता दोगे तो क्या चला जाएगा और बुरिसर, तार सब तक के कभियों को चार सब तक प्रकासित हुए दोस्तो, आपको पता होगा कितने चार, सबसे पहले सबसे पहले प्रकासित हुआ उनीस सो, तेतालीस में फिर प्रकासित हुआ फिर कप प्रकासित हुआ बुरिसर, फिर प्रकासित हुआ आता है, अंगला आता है, समसेर को किस का बिकरती के लिए साहित अकादमी पुरुषकार मिला है, बात बोलेगी, चुका भी नहीं हूँ मैं, कितने पास अपने, या फिर दोस्तों कुछ और कभी ताएं, कुछ और कभी ताएं, बताइए, हाँ दीपी क्या जी, समसेर को किस का बिकरती के लिए साहित अकादमी पुरुषकार मिला है, जल्दी से बताना है, चैन करना है, और लाइक कर देना है यहाँ पर, बताइए ममतारानी जी, रश्मी जी, भारती यादो जी समसेर को किस का बिकरती के लिए साहित अकादमी पुर इतना अच्छा वडिया सा question पूछा गया और समय देवता कभिता की रचना कार कौन है तो देखते हैं बताईए समय देवता कभिता पूछा गया एक कभिता है कौन बतारा शत्रा नंबर का क्वेस्चन तो आपका उत्तर है गिर्जा कुमार मातुर समय देवता कभिता पूछा गया है कभिता में गिर्जा कुमार मातुर ये नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ये नंबर जिन्होंने बताया है बिल्कु सही है एक नीली आग कभिता के रिचनाकार कौन है एक नीली आग पताए एक नीली आग कविता के रचनाकार भबानी प्रसाद हैं मुक्ती बोध हैं निराला या फिर अग्य है एक नीली आग जलती है एक नीली आग एक नीली आग पूछा इतना अच्छा question पूछा ऐसे कितने साति हैं जिन्होंने Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया दोस्तों अभी तक एप डाउनलोड कर लेना है सबी सातियों को सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को एक नीली आग कविता के रचनाकार कौन है और नीली नीली आग जलती है अंगला question करफ्यू नाटक के रचनाकार कौन है उन्नीश नंबर में करफ्यू बताना राजकुमारी जी सबी लोग बताएं चैन करिये जल्दी से करफ्यू करफ्यू कर रचनाकार कौन है प्रियंका कौर जी कारतिक सींग जी सिद्धी एजुकेशन सबी लोग बताएंगे सेर भी कर देंगे अपने मित्रों तक चैन भी करना है दोस्तों और जिन भी सात्कियों को नोट समंगवाना है नीचे नंबर चला है नंबर पे संपर कर सकते हैं करफ्यू आपको बता है मैंने आपको बताया कि अगर लच्छमी नाराण और लाल यहां से निकल जाए अपने रोड से तो क्या लग जाएगा बुली सर यहां से निकल जाए तो करफ्यू लग जाएगा है ना करफ्यू कोई सामाने सा नेता निकल जाता तो करफ्यू लग जाता है आप कई नंबर बिलकुस है ये खूबसूरत बहु नाटक की रिचनाकार कौन है खूबसूरत बहु नाटक की रिचनाकार कौन है नाग बोड़ा से बाल मुकंद गुपते सीतला परसात्र पाठी या राज लक्षमर से बीच नंबर का क्वेशन है अच्छा क्वेशन पूछा गया है खूबसूरत बहु नाटक की रिचनाकार कौन है इतना वड़िया सा क्वेशन है और अपने पड़ा है कि सर खूबसूरत बहु को नांग ने डस लिया नांग ने डस लिया ये चित्र में देखो नांग ने डस लिया तो नांग से क्या हो जाएगा नांग बोडस कूप सूरत बहु को नांग ने डस लिया नांग बोडस ये नंबर आपका बिल्को सही हो जाएगा उत्तर राइट आंसर हो जाएगा थे क्या नीता जी लगबिंदर जी बहुत बढ़िया है दोस्त इतनी सिद्धत के साथ आप लोग देखते हो हैना अपने परिवार बालों अपने साथ सत्रंज के खिलाडी किसकी रचना है सत्रंज के खिलाडी रचना किसकी है बताओ फटाक से हरी संकर परसाई है सरज जोसी है स्रीलाल सुकल है या फिर प्रेम चंद है सत्रंज के खिलाडी सत्रंज के खिलाडी आपको पता होनी चाहिए फटापट से जितने भी हमारे साथी है लाइक करके सेयर भी कर देना पटापट से बताओ सतरंज के खिलाडी किसकी रचना मानी जाती है रीता सेखर जी चैन करना है जिनको भी एड़िसन लेना सेल्प स्टडी के लासे से एप डाउनलोड कर ले सतरंज के खिलाडी आप से पूँचा गया है और आपने उत्तर लगाया कि सर इसमें डी नंबर लगादो प्रेम चंद्र लगादो सही हो जाएगा दलित वे मर्स पर आधारित करती जूठन के लेखक कौन है जूठन के लेखक कौन है मोहंदास नेमी सराय और प्रकास बालमी की सूरजपाल चोहान या फिर कौसलिया व्यसंत्री तो बताना जूठन के रचनाकार आपको चैन करना है ऐसे कितने साती हैं जिन्होंने अभी तक एप डाउनलोड नहीं किया सेल्फ स्ट्रडी के लासे इसका एप डाउनलोड करो और ऐसे कितने साती हैं जिनको नोट्स मंगवाना हैं दोस्तों ये नोट्स हैं हिंदी साहित के आप नोट्स अपने घर पर मंगवा सकते हैं हिंदी साहित के नोट्स हैं दो पार्ट में एक नोट्स बनाए गए हैं इनको आप अपने घर पे मंगवा सकते हुए एक सब्ता है में आपके घर विजवाय जाएंगे बाई पोस्ट, स्पीट पोस्ट के माध्यम से उत्तर हो जाएगा वंप्रिकास बालिमी की बी नम्मर आपका बिल्को सही है, आचार देव ने किस भाव को 34 संचारी भाव माना है किस भाव को जल्दी से बताईए, बावन नम्मर का क्वेस्चन है, शबी लोग बताएं जल्दी से अचार देव ने किस भाव को 34 संचारी भाव माना है, छल को माना है, पुलक को माना है, किस को माना है, बताईए, इसमिर्ति या फिर रॉमांच को इतना अच्छा बताईए मंजो जी अनीता जी और आपको बताईए कि सर देव जो है रीतीकाल के रीती बद्ध काब दारा के कभी हैं और इनोंने 34 वा संचारी भाव माना किसको छल को छल यानि ये नमबर आपका छल बिल्कु सही हो जाएगा ये नमबर आपका राइट आंसर हो जाएगा के रचनाकार कौन है त्रेपन नंबर में जस्बंतिस हैं राम है ने बाज यह आपे नागरी दास है शकुंतला नाटक इसके रचनाकार आपको चैन करना अर सिदीप जी पताइए पूरिवी जी अंकीता जी अरपता जी शकुंतला नाटक के रचना किसकी है नाटक करने से बाज नहीं आती बाज नहीं आती तो क्या लगाओगे यहाँ पर ने बाज ने बाज लगा दे ना C नमबर लगा दे ना बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा C नमबर में संस्क्रिती के 4 अध्याए किसकी रचना है कई बार पूछा गया है बताइए एमार राकेश जी सभी लोग बताएंगे संस्कृति के चार अध्याई के रचनाकार कोन है अग्ये मुक्तिवो जैसंकर प्रसाद या फिर दिनकर चंगन नंबर के क्वेस्चन में लाइक करते हुए सेयर करना है बहुती बड़िया क्वेस्चन पूछा गया इतना अब्चा क्वेस्चन है और देखते हैं क्या आपका राइट आंसर जा रहा है बुली सर संस्कृति के Чार अध्याई तो हमें दिन में पढ़ना दिन में यानि दिनकर 1908 में जणम हुआ था दिनकर जी का तो यह D number दिनकर आपका बिल्कुल correct answer है सरोज स्मिर्टी किस स्रेणी की रचना है किस स्रेणी की रचना है इसकी रचनाकार कौन है आरती बर्मा जी बताईए राइट answer बताना है माधुरी जी नीतू गुपता जी सभी लोग बताएंगे 55 number का question है बहुती बढ़िया question पूछा गया निल कौमारी जी और जिन भी सातियों को notes purchase करना है हिंदी साहित के notes purchase कर सकते हैं ठेक है तो यहाँ पर सरोज स्मिर्टी किस स्रेणी की रचना है ये question पूछा गया है और उत्तर बताईए सरोज स्मिर्टी और ये पूछा जाता है कि हिंदी संसार का सबसे सोगी तो माना जाता है बी नमबर इसके रचनाकार की बात करें तो निराला है निराला सूरकांतरपाठी निराला जिनका जन्म महिसा अदल मेदनी पूर में हुआ था निराला जी का च्छायाबाद के चार आधार स्तंबों में जिनका नाम लिया जाता है अंगला question पूछा गया योगधारा के रचेता कौन है योगधारा के रचेता कौन है बिजाई जी बताइए रायिट आंसर क्या हो जाएगा मनीशा जी 56न नंबर का question और योगधारा के रचेता कौन है एक अच्छा सा क्वेस्चन है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है लाइक करते हुए शेयर करना है रस्मी गोस्वामी जी बताइए और एक बार शेयर भी कर दीजे बिनीता राय जी योगधारा के रचनाकार कौन है बताएं बिनोत कुमार ज लाइक करना है दोस्तों अभी न्यू बैच इस्टार्ड हुआ है 15 अप्रेल से है ना यानि कि हिंदी बासा बाला चैप्टर ही दोस्तों खतम हुआ है अभी देव नांगरी का चैप्टर चालू होने बाला है ठीक है तो युग धारा के रचेता कौन एक अच्छा क्वेस्चन आपसे पूछा गया 56 नंबर का क्वेस्चन और युग की धारा में नांग बोले सर युग की धारा में बहे गया कौन नांग तो नांग से क्या हो जाएगा नागरजुन जिने आदुने काल का कवीर कहा जाता है नागरजुन को जिनका जन्म हुआ था 1911 में नागरजुन का ठीक है तो यह सी नंबर आपका बिल्कु सही है प्रगती बादी कभी मान जाते हैं अनुबाद में प्रियोक्त उफसर्ग कौन सा है अनुबाद में प्रियोक्त उफसर्ग का नाम बताना है बहुत ही बढ़िया कोस्चन पूछा गया इतना अच्छा कोस्चन पूछा गया दे प्रियोक्त उपसर्ग का नाम क्या है बताएं चैन करिए जल्दी से और आपका उत्तर हो जाएगा बोली सर अनू अनू यानि डी नमबर लगा दो डी नमबर आपका अनू सही हो जाएगा अनू आपका राइट आंसर बहुत बढ़िया किरपन का सही बिलॉम सब्द क्या है कि पुर्णीमा बर्मा जी और आपका उत्तर है कि किरपन का बिलॉम हो जाएगा है कि जाता है दानी दानी हो जाता है दानी आपका राइट अंसर हो जाएगा दानी जिन्हों नहीं लगाए उनका अंसर बिलकुँ सही है राइट अंसर है बी नमबर आपका बिलकुँ राइट अंसर है बर्ग के दुतिये और चतुर्थ बेंजन क्या कहलाते हैं अच्छा क्वेस् देखते हैं कौन-कौन सही बता पाता आरती जी, बताईए ववीता जी, जन्दी से बताईए, पटापट से बताना है, और नीतु जी, दुतिय वा चतुरत बेंजन क्या कहलाते हैं, तब आपका उत्तर आगया कि सर महापराण कहलाते हैं, ये नम्मर आपका बिलकु सही है, मह लिए-ठामार बहसा बूस्ण के रचनाकार आपको बताना सेओकोमार जी, लाइक करिए जडी से और सेर कर दीजी एक बार अंकीता बरमा जी, भासा बूस्ण, भासा बूस्ण तो कई बार ही रचनाः पूछी गई है, अब अगर आपको पता है तो आप सही उत्तर लगाओग रतना कर क्रत गंगा उतरण किस चंद में लिखा गया रतना कर क्रत गंगा उतरण किस चंद में लिखा गया चौपाई में दोहा में रोला में या फिर घनाक्षरी में गंगा उतरण बताना है रतना कर की रचना है गंगा उतरण और यह किस चंद में लिखा गया यह आपको ब तो वो लिखा गया रोला चंद में यायनी c नंबर रोला चंद आपका बिल्कु सई होगा c नंबर आपका right answer हो जाएगा अंगला है महादेवी बर्मा की किस किरिती में जिव जन्तुओं और जिव जन्तुओं और पसु पक्चियों से सम्बंधित संसमरण हैं तो वो उनकी किर्थी कौनसी है बताओ किस कौनसी किर्थी है 62 नंबर का क्वेस्चन है बताइए विनाई जी राइट चेन करिए महादेवी वर्मा की वो किर्थी कौनसी है और यसे कितने साती है Self Study Classes का App डाउनलूट करो सबी साती है ना और Self Study Classes App में जाकर Play Store में एक कमेंट आपका होना चाहिए एक कमेंट आपका होना चाहिए दोस्तो एक कमेंट आपको करना है Self Study Classes App में जाना है एक कमेंट की ये एप जो है आपको कहा तक उपियोगी है ये यूटूब चैनल दोस्तों आपको कहा तक प्योगी कितनी मदद करता है ये आपको बताना है जैसा भी आपको लगा हो सेल्फिश्टडी क्लासे से अपको देख करके यूटूब चैनल को देख करके तो एक कमेंट आपका एप में जरूर होना चाहिए ठीक है तो डाउनलोट कर लेना महादेवी वर्मा की किस किर्थी में जिव जन्तू हों तो आपने 62 नमबर का क्वेस्चर बताए कि सर मेरा परिवार मेरा परिवार यानि D नमबर बिल्कु सही है पर चायाबाद की प्रमुक कवियों में किसमें गीतों की मदूरता गीतों की मदूर बेदना की मरमावी व्यक्ति अधिक है किसमें हैं चैनकरिये 63 नमबर परिसाद पंत महादेवी या फिर निराला में छाया बाद के पिरमोक कभियों में किसमें गीतों की मदुर्ता गीतों की मदुर्ता बताना है आधे के हैं तो बताइए किसमें है 63 नंबर की क्वेस्चन में और बहुत ही अच्छा क्वेस्चन पूछा गया यहां पर बताइए राखी यादाव जी साहिब भाटिया जी त्रेपर त्रेशट नंबर का क्वेस्जन और आपका उत्तर चला गया सी की तरब 1907 में जिनका जन्म हुआ साथ में महादेवी हैं है ना तो महादेवी का जन्म 1907 में हुआ था इनकी रचनाओं की बात करने तो निहार नीरजा रस्मी सांदेगीत दीफिसिका सब्त परणा यामा इनकी रचनाए मानी जाती हैं दोस्तो ठीक है तो इसी नंबर आपका बिल्कु सही है कामाईनी की प्रतम सर्ग का सीर्षक क्या है यानि की कामाईनी जिसका रचनाकाल 1935 है 15 सर्गे जिसमें है कामाईनी कामना नाटक पर आधारित दोस्तो ये लिखा गया महा काब है जैसंकर परसाद का ठीक है अब प्रतम सर्ग का सीर्षक यानि की इसका प्रतम सर्ग का बहे तो बताना है रिंकी यादो जी किलास रोज रात 3 9 बजे चलती है है ना पैड किलास ज तेस्ट रहते हैं और हर संडे को भी टेस्ट होता है ठीक है तो कामाईनी के प्रतम सर्ग का सीर्षक क्या है ये 64 नंबर का क्वेस्चन आप से पूचा गया है और आपका उत्तर हो जाएगा चिंता चिंता है चिंता यानि की डी नंबर आपका बिल्कु सही है प्रबासी के गीत ये किसकी रचना है प्रबासी के गीत किसकी रचना हरी बसरा है बच्चन रामिसर सुक लंचन नरेंद्र सर्मा रामदारी से दिनकर प्रबासी के गीत रचना किसकी है प्रबासी के गीत 65 नंबर का क्वेस्चन है 65 में आपको चेन करना है और प्रबासी के गीत है किसकी नरेंद्र सर्मा यानि सी नमबर आपका नरेंद्र सर्मा बिलकुँ सही है सी नमबर आपका राइट आंसर है बिलकुँ सही है है ना अंगला देखो ब्रह्म राक्षा से किसकी कभीता है दोस्तो ब्रह्म राक्षा कभीता के रचनाकार कौन है ज़दी से बताना है फटापट से बताईए और सेल्फ इस्टडी किलासे इसके जो टिर्की नोट से हिंदी साहित के जिसमें आपके लिए दोस्तों पूरा गद्द साहित पद्द साहित प्रमुक कथन पंक्तियां है ना और दोस्तों बहुत ही महजपूर पत्र पत्रिकाएं और हिंदी में प्रताम गुरू से संपरदा ये सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं पूरे पूरुषकार मिलने वाले हैं तो ब्रह्मराक्षस किसकी कभिता है ये 66 नंबर के क्वेस्चन में आपसे पूचा गया आपका उत्तर हो जाएगा मुक्ति बोध यानि C नंबर मु पहला गीती नाट कौनसा सर प्रतम गीती नाट कौनसा है ये आपको बताना है बताइए सुसांत सिंग जी चैन करिये प्रदीव शर्मा जी 67 नंबर में इंदी का प्रतम गीती नाट कौनसा है पूस्पराज जी संपर कर सकते हैं है ना सर प्रतम गीती नाट आपको बताना ह और वो गेती नाटे करुणा ले, करुणा ले, 1913, 13 करुणा ले, ये सी नमबर सही है, धरमबीर भारती का नाटक, जिसमें महा भारत के, महा भारत के कतानक को लेकर, आधने के योग के अनुकूल, आर्थ प्रस्तुत की आ गया, तो बताएए धरमबीर भारती का वो नाटक है, धरमबीर भारत की बताना है, जन्दी से बताएए, फटापड से बताना है, उत्तर बताएए, जन्दी से लाइक कर दीजे, एक बार सेयर कर दीजे अपने मित्रों तक, और बहुत ही बढ़िया एसेसन अपना रोज चलता है दोस्तों, ऐसे जितने भी साती हैं हमारे, व उसके बाद अंगला कॉस्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, शबी लोग तयार रहें, अंगला कॉस्चन है, धनिया और जुनिया प्रेमचंद के किस उपन्यास के पात रहें, धनिया और जुनिया, धनिया और जुनिया किस बताना है, कौन से उपन्यास के पात रहें, ये जल्दी से बताईए, फटापट से चेन करिए, इतना बड़िया सा क्वेस्चन आप से पूचा गया है, धनिया और जुनिया प्रेमचंद के किस्तो पन्यास के पात्र है, तो 69 नमबर गबन गोदान, गबन गोदान कर्म भूमी या फिर प्रेमास्रम, यानि कि आपका सीधा सी को सही आंसर हो जाएगा, बी नमबर राइट आंसर हो जाएगा, नेक्स्ट देखो भागबती के लेखा क्वन है, भागबती, भागबती के लेखा क्वन है, अच्छा क्वेस्चन आ गया, भागबती पूचा गया, श्री नवास दास हैं, देव की नंदन खत्री हैं, स्रद पिनन्दन कत्री, स्रद्दराम फिल्लोरी, लज्जाराम महता, और भाग में तो अपने पड़ा था, कि अगर स्रद्दा रखोगे, स्रद्दा रखोगे अच्छी है ना, तो भाग जरूर खोलेगा, तो भाग से भाग बती और स्रद्दा से स्रद्दाराम फिल्लोरी, ठीक है बहुत बढ़िया आबारा मसीहा किसके जीवन पर आधारे थे और इसके रचनाकार कौन है ये भी आपको बताना है आबारा मसीहा किसके जीवन पर आधारे थे इसके रचनाकार कौन है ये भी आपको चैन करना है सरत चंद्र बंकिम चंद्र रविंद्र नाट टेगोर या फिर विभूती भूशन बंदो पाद्या है आवारा मसिया बहुती बढ़ी आ कौस्चन है आवारा मसिया किसके जीवन पर आधारे थे 71 नमबर का question है 71 नमबर की question में आपका right answer सरत चंद्र चला गया ये नमबर आपका बिल्कुँ सही answer चला गया ये नमबर आपका सही है सरत चंद्र आवारा मसिया सरत चंद्र right answer है डाक्टर हरीबंस राय बच्चन की करती क्या भूलू क्या याद करूं इसकी बताना क्या भूलू क्या याद करूं इसकी बिधा कौनसी है क्या भूलू क्या याद करूं इसकी बिधा बताना है बिधा कौनसी है बताइए साधना याद हो जी बिल्कुल कभी क्या आपका नाम ले ले रहे है बिल्कुल बिल्कुल आपका नाम ले ले रहा है साधना जी कभी मेरा भी नाम ले लिया करो वाँ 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 बताइए ये बताइए क्या भूलूं क्या याद करूं ये प्रितिनी दिग गद्य किर्टी कौनसी है ये 72 नंबर का question है जल्दी से बताइए 72 नमबर के question में आपका उत्तर है आत्म कथा क्या भूलूं क्या आत्म कथा इनकी चार भागों में दोस्तों परसारित है D नमबर आपका सहिै उन विलन का बिलोम सब़् बताना है 33 नमबर के question में बताइये मोहित जी उन मिलन का बिलोम सब़् जी राजरानी जी शबी को चेन करना है दारसू जी उनमीलन का बिलॉम बताना है लाइक करना है सेयर भी करना है जल्दी से बताईए पंजाब मास्टर के लिए भी है संतों से आदाउ जी बिल्कॉल है ना उनमीलन का बिलॉम सब्दा क्या है तेहित्तर नंबर के question में और सीधा answer जा रहा कि सर यहां पर निमीलन हो जाएगा यानि कि B नंबर आपका सही हो जाएगा देखो बहुत सारे लोग D लगा रहा है बीमीलन कर दिया है ना जबकि उत्तर क्या है निमीलन बी नंबर उन मीलन का निमीलन ठीक है बी नंबर आपका सही है हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भासा किस रूप में दोस्तों सबसे जाना प्रिशिद्ध है किस रूप में प्रिशिद्ध है ब्रज भासा ब्रज भासा जिसका की ये करन नाम पिंगल है ब्रजभासा का ये करने नाम क्या है पिंगल अब बताना कि हिंदी की वो बिसिष्ट बोली ब्रजभासा किस रूप में सबसे ज़्यादा प्रिशिद्ध है राम लीला, गद्ध भासा, नाट भासा या फिर काब भासा के रूप में बताईए तनु जी, चोतर नमबर के कॉस्चन में राइट आंसर क्या हो रहा है आपका चोतर में, बोली सर, ये जो ब्रजभासा है, ये काब भासा के रूप में प्रिशिद्ध है दी नमबर काब भासा सही है, भासा विज्ञान की द्रश्टी से हिंदी किस प्रिकार की भासा है पचतर में भासा विज्ञान की द्रश्टी से हिंदी किस प्रिकार की भासा है ये बताना है, बियोग आतमक है, सिलिस्ट है, या पिर संबिग आतमक है, आसिलिस्ट है 75 का question है बहुत ही बढ़िया question पूछा गया आपसे भासा विज्ञान की द्रश्टी से बताइए मोहिज जी बिलकुर ले लीजिए दुबारा एड़ बीसल ले लीजिए अनिता जी भासा विज्ञान की द्रश्टी से हिंदी किस प्रकार की है बताइए मोहिज जी आपका तो उसमें हो गया था PGT में इंटर्व्यू में इंटर्व्यू था न आपका तो भासा विज्ञान 75 नंबर की question में और 75 का right answer क्या है 75 का answer बताना है और आपका उतर है बियोग आतमक ये नंबर आपका बिलकुस है ठीक है चाक किसका उपन्यास है चाक बताना है बताइए पुषपा देवी जी चाक किसका उपन्यास है प्रसाद का लोचन प्रसाद पांडे महतरी पुषपा या राम ररिश्तर पाटी चाक किसका उपन्यास है आयू सिंग जी बताएं चाक बताना है सेल्प स्टेडी रेखा राजपूच जी बताना है 76 नमबर के क्वेस्चन में बहुत ही बड़ीया क्वेस्चन है चाक किसका पन्यास है एक अच्छा क्वेस्चन पूछा गया है और देखते हैं 76 नमबर के क्वेस्चन में आपका राइट आंसर चला गया बहुत है चाक से मेत्रई होती थी चाक से मेत्रई चाक से मेत्रई यानि कि आपका सी नमबर चाक से मेत्रई बिल्को सही है बना बामंदास के सुपन्यास का पात्र है बामंदास के सुपन्यास का पात्र है पताईए पूजा बर्मा जी बामंदास के सुपन्यास का पात्र है शंदीप जी राइट आंसर चेन करिए बामंदास पूचा गया आपसे बताओ माया राम जी का 29 अप्रेल को इंटर्विव है वेर यूड और 77 अप्रेल के क्वेश्चन में आपको चेन करना है पर उत्तर चला जाता है मैला आचल डी नमबर ठीक है ये बामंदास मैला आचल के पात्र है फणी सुनात रेणू इसकी रचनाकार है मिरनाल के सुपन्यास की प्रमोख पात्र है और लाइक कर दीजे जंदी पूनम जी लगबिंदर जी मिरनाल के सुपन्यास की प्रमुक पात्र है 78 नंबर का question और इतना वड़िया सा question आपसे पूचा गया है कि दोस्तो सभी लोग like करें share करें मिरनाल के सुपन्यास की पात्र है ये पूचा गया 78 नम्बर के question में और सीदा सीदा answer क्या जा रहा है देखते हैं पताएं और मुरनाल जो है ये है त्याग पत्र अपन्यास ये जनेंद्र कुमार का अपन्यास ये त्याग पत्र सुनीता त्याग पत्र ये सबी मान जाते हैं के ये number आपका correct और बिलकुँ सही answer है 6 कादंबरी, 6 कादंबरी बताना है 6 कादंबरी किसका उपन्यास है 6 कादंबरी किसका उपन्यास है फटाक से बताईए 6 कादंबरी उपन्यास के रचनाकार कौन है 6 कादंबरी, 6 कादंबरी किसका उपन्यास है ये इतना अच्छा वड़िया सा question आपसे पूचा गया like कर दीजे जर्दी से share कर दीजे दोस्तों ये रोज रात 3 9 बज़े किलास होती है आपकी ठीक है और इस किलास से सबी लोग जुड़े रहे सेस का अदंबरी किसका उपन्यास है एक अच्छा पूचा है और आपका उत्तर है कि सर ये question कितनी बार पूचा गया एक जामों में तो उत्तर हो जाएगा अलका सराबगी अलका सराबगी C नंबर सेस का अदंबरी अलका सराबगी ठीक है C नंबर साहिए जिंदा मोहावरे किसका उपन्यास है जिंदा मोहावरे उपन्यास की रचनाकार को ने पिंकी जी बताईए तनू जी बताएं दार्शू जी जिंदा मोहावरे किसका उपन्यास है लेकिका जी दिपिका जी सबी लोग बताएंगे मिलकर के बताएं भावना गंगवार जी और जिंदा मोहावरे नासिरा ए नंबर नासिरा सर्मा ठीक है हिंदी का पहला उपन्यास कौन सा है हिंदी का पहला उपन्यास कौन सा है जिसमें मुस्लिम समाज का चित्रन हुआ है जिसमें मुस्लिम समाज का चित्रन हुआ है एक क्यासी नंबर का क्वेस्चन है हिंदी का पहला उपन्यास कौन सा ह जिसमें मुस्लिम समाज का चित्रण हुआ है वो बताना है बताएं बताएं जल्दी बताएं ममतारानी जी नीलम जी बर्मा जी 81 नंबर का question है और सबी लोग self study classes को ये निस्सा हाई हिंडू ये दोस्तों हिंदी का पहला यह सा उपन्यास है जिसमें मुसलिम समाज मुसलिम समाज के बारी में चित्रण किया गया और इसके रचनाकार को वन है तुर आदा कशन Sac तीक है ये यह यद कर ले ना बामा सिक्षक उपन्यास के लेका को वन है बामा सिक्षक बताना रावनत जी बताए अमिता जी अर्सराज जी, पिंकी जी, नीलम जी, रंजीत जी, सभी लोग बताएंगे किरण जी बामा सिक्चक ये उपन्यास किसका है 82 नंबर का कॉस्चन अगर आपसे पूछा गया है तो सभी लोग बताएंगे आरूसी जाड़ डाक्टर रिंकी जी बताएंगे रिता कांत जी, लाइक कर दीजे सभी साती, सेयर कर दीजे और इसके लास से रोज रात्री नौबजी आपको जुड़े रहना है बामा सिक्चक उपन्यास आपसे पूछा गया है बिल्कुल, सुईता रानी जी, बिल्कुल सही है, ठीक है और 82 नंबर का कॉस्चन, बहुती वड़ी या कॉस्चन है बामा सिक्चक उपन्यास आधूरा नहीं है अच्छा कॉस्चन है, अधूरा नहीं है, कभी कभी पूछा जाता अधूरा कॉँछा है कभी कभी पुछ लिया जाता अधूरा कौंसा नहीं है तो 83 नंबर में राबती मंगल सूत्र चोटी की पकड़ या फिर रतना की बात है कौंसा उपन्यास अधूरा नहीं है ये पूछा गया तो जल्दी से बताईए फटा पट से संदीब जी जीवन जोती जी है ना 83 नंबर के क्वेस्चन में और आपका उत्तर जा रहा है बुछ सर 83 में आप पूछ रहे हो यानि कि आप लगा देना रतना की बात बाकी चोटी की पकड़ तो है मंगल सूत्र भी है इराबती भी है ठीक है कि रतना की बात ये अधूरा नहीं है डी नंबर आपका बिलकुँ सही है नाचो बहुत गुपाल उपन्यास की नाईका कौन है नाईका बताना 84 नंबर में नाचो बहुत गुपाल उपन्यास की नाईका कौन है मिरनालनी बुदिया सिलिया या फे निर्गुडिया नाचो बहुत गुपाल बताईए तनू जी पिंकी जी बताईए इसके रचनाकार कौन है ये भी बताना अर्पिता दोबे जी नाचो बहुत गुपाल उपन्यास के रचनाकार कौन है ये भी बताना है आर्ती बर्मा जी पूर्वी जी नीतू सुलंकी जी सबी लोग बताएं दोस्तो लाइक जरू करिए और सेयर करिए अपने मित्रों तक तो फटा-फट से बताना है नाचो बहुत गुपाल इसकी नाई का कौन है एक अच्छा कौस्चन वड़ियासा कौस्चन चोरासी नंबर का कौस्चन और निर्गुनिया आपका बिल्कु सही है निर्गुनिया य मुन्नी मोबाइल किसका उपन्यास है बताए जल्दीशे 85 नंबर के कौस्चन में और लाइक जरू करिए सबी साती मुन्नी मोबाइल किसका उपन्यास है महुआ माजी का प्रदीप सौरब तुलशी राम या फिर नागर्जुन का तो 85 नंबर का कौस्चन बहुत ही बढ़ि प्रदीप का सौरब मुन्नी का मोबाइल प्रदीप के सौरब ने मुन्नी के मोबाइल चुरा लिया मुन्नी का मोबाइल चलाता है बोले प्रदीप का सौरब ठीक है यह अपन को याद लखने ना यह से याद करो प्रदीप के सौरब ने मुन्नी का मोबाइल नंबर ले लि आज बहुत पानी गिरा केंसा बाग के है और सियर्बी कर दिना आज बहुत पानी गिरा साधारन बाग के है मिस्र बाग के है शंड्योकत है या फिर उप बाग के है 86 नमबर का question बताना है और आपका right answer क्या हो जाएगा बुरी से तो साधारन बाग के है आज पानी बहुत गिरा बहुत पानी गिरा तो यह नंबर साधारन बाग के है ना नीम हाकीम खत्रे जान इसका अर्थ क्या है डिंग हाकना बीमारी का गलत इलाज होना खतरनाक चीजें अल पे बिद्या भेंकर 87 नमबर का question है 87 नमबर की question में आपको chain करना है नीम हकीम खत्रे जान और नीम हकीम खत्रे जान यानि की अल्प बिद्या भेंकर अल्प बिद्या भेंकर ठीक है तो ये भी आपको याद करना है D नमबर आपका बिल्कुँ सही है ठीक है ये नीम हाकीम कत्रे जानकार्थ क्या है अल्प विद्या भेंकर होती है ठीक है बिनुपग चले सुने बिनुकाना इसमें कौनसा अलंकार है बिनुपग चले सुने बिनुकाना कौनसा अलंकार है बताओ विभाबना है सले से रूपक है बक्रोकती है बिनुपग चले स सुने बिनुकाणा में बताई एटासी नंबर के question में एतना अच्छा question है कारण ना होते हुए भी कार हो रहा है वहां कौन सा लंकार होता है तो बोले sir यह जो है बिनुपक चले सुने बिनुकाणा यानि कि विभावना लंकार हो जाएगा ये नंबर विल्कु सही हो जाएगा काब के आस्वादन से जो अनंद प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं काब के आस्वादन से जो अनंद प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं अलंकार, छंद, उफसर्ग या फिर रस यानि कि 89 नंबर का क्वेस्चन है काब की आस्वादन से जो आनंद प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं 89 नंबर के question में और उसे कहते हैं दोस्तों क्या क्या कहते हैं उसे उसे कहते हैं रस रस कहते हैं कि आपका जो D नंबर है वो बिल्कुस सही हो जाएगा काब की आस्वादन से जो आनंद प्राप्त होता उसे रस कहते है मातमा गांधी का संबंद किस लिपी से है मातमा गांधी मोहंजास करम चंद गांधी इनकी इनका संबंद बताना किस लिपी से है एक अच्छा क्वेस्चन पूछा गया बड़ियासा क्वेस्चन पूछा गया स सबी साती लाइक जरू करें दोस्तों, सेयर करें, 90 नंबर का question है, इतना वड़िया सा question पूछा गया आपसे, और देखते हैं, महतमा गांदी तो सेबा करते थे, सेबा करते थे, study बिता जित जी बताईए, महतमा गांदी सेबा करते थे, तो इनका सेबा गराम लिपी से इनका स सही है, ठीक है, चा, चा, जा, जा, यह उधारन है काई की उधारन, अब देखो, बहुत सारे लोग यहाँ पर गड़बड कर देंगे, बताओ काई की उधारन है, 91 नंबर का question है, तो बताईए, इस पर सी संगर्सी बेंजन है, इस पर सी बेंजन है, या फिर संगर्सी चैन करिए ज़त इसे 91 नंबर में 91 में कौन-कौन सही चैन करता है जनता जनारदन कहां की ओर जा रही है देखने वाली बात है सुनील तिवारी जी 91 नंबर के कौश्चन में लाइक चैन करना है वीडियो को सेर भी कर देना है और जनता जनारदन जा रही B की और इस पर संगरसी बेंजन है यानि कि आपका जो B number है वो बिलकुँ सही है ठीक है तो यह B आपका right answer हो जाएगा जिन्होंने भी बताया उनका answer बिलकुल correct है बहुत बढ़िया A और I का उच्चान स्थान क्या है A और I का उच्चान स्थान क्या है ये बताना है कंठ है कंठोस्ट है कंठतालब बेयाकरोस्ट है तो बताइए राबंत जी self study classes का app download करने सबी साती और दोस्तों क्या करना है आपको ये जिनको भी notes मंगवाना है रामा सरमा जी हिंदी साहित के जिनको भी टिर्की notes मंगवाना है वो अपने घर पर मंगवा सकते हैं ठीक है तो भटाग से बताइए 92 नंबर के question में जल्दी से बताइए पटापट बताना है प्रदीप सरमा जी A और I का उच्चान स्थान बताना है 92 नंबर का question है और 92 नंबर का question है कि सरी कंठे है ना कंठे विराजो सारदा हो मा ये नंबर आपका बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है सही है ना कि कंठे तालब है 92 नंबर का question है 92 नंबर की question में सही answer बताना है कंठे सही है या कंठे तालब तो आपका उत्तर कंठे तालब चला जाएगा दोस्तो कंठ नहीं है ये कंठ तालब है C नमबर आपका बिल्कु सही है C जोनों ने लगाया correct right answer है दिये गए सब्द लिखेत रूपों मैंसे सुद्ध रूप है सुद्ध रूप का चैन करना है 93 नमबर में बताईए जल्दी से like करिए और share भी करना है और दोस्तो आंगे बढ़ता जाना है 93 में और जल्दी जल्दी से बताईए किन किन सातकियों ने अभी तक like किया इमानदारी से बताईए जल्दी से like किया कि नहीं किया जल्दी करिए फटापड से और 93 नमबर का question 93 नमबर में उत्तर जा रहा है आपका, कि सर रेच इता, ये स़ई है ये नमबर, बेरी गुड, ये नमबर आपका स़ई है, ये जिन्नों ने लगाया, उनका अंसर बिलकूर राइट है, है ना, निम्न बिकल्पों में से किसी एक की बरतनी सुद्ध है, सुद्ध बताओ कौन की बरतनी है, ये question आते ही है रचेता आता है 94 नंबर के question में बताएं मनप्रीत जी जिन भी सातियों को जो भी हमारे पंजाब मास्टर केडर वाले साती है जो भी हमारे LT, TGT, PGT वाले वो सभी साती अडविसल ले सकते हैं और बहुत वड़िया से पढ़ सकते हैं दोस्तों है ना तो किसी कि बरतनी सुद्ध है सुद्ध बरतनी आपको बताना है है ना सभी साती जिनको भी नोट्स मंगवाना अपने घर पर नोट्स मंगवा सकते हैं किलास के बाद नोट्स से भी रिवीजन कर सकते हैं परिक्षा के टाइम पर नोट्स से भी पढ़ सकते हैं निम्र बिकल्पों म में उस सुद्ध वर्तनी का आपको चैन करना है और सुद्ध वर्तनी में आपका उत्तर हो जाएगा कि सर कव इत्री कव इत्री कहा लेका डी नंबर में लेका है डी नंबर में कव इत्री हो जाएगा ठीक है जिस भासा में सासक या सासन का काम होता है उस भासा को क्या कहते हैं बताईए लवली ठाकवर जी बताए मधू सौनकर जी और मोकेस रावल जी 95 नमबर का question इतना अच्छा question आपसे पूछा गया जिस भासा में सासन या सासक का काम होता है उसे क्या कहते हैं शबी लोग बताएंगे और सबी ने बताया कि सर उसे official language यानि कि राज भासा कहा जाता ह यानि आपका उत्तर B, correct answer हो जाएगा दिल्ली मेरट के आसपास कौनसी बोली बोली जाती है 96 नमबर का question है दिल्ली मेरट के आसपास कौनसी बोली जाती है ब्रजभासा, बांगरू, खड़ी बोली या फिर अबदी पताईए चैन करिए दिल्ली मेरट के आसपास कौनसी बो आसपास दिल्ली मिरट की आसपास बोली आती बोली सर खड़ी बोली खड़ी बोली सही है बहुत बढ़िया यानि सी नमबर आपका बिल्कु सही है लेखक के अंत में कौन सा प्रत्य लगा हुआ है लेखक के अंत में 97 में लेखक के अंत में कौन सा प्रत्य लगा हुआ है इतन 7 नमबर का question उत्तर हो जाएगा 1 प्रत्य है 1 प्रत्य है D नमबर सही है 1 प्रत्य है आपका right answer है मान निये में प्रत्य है मान निये में कौन सा प्रत्य है E, I, I अनिये या इनमें से कोई नहीं 98 मान निये में कौन सा प्रत्य है माननीय में कौनसा प्रत्या है एक अच्छा क्वेश्चन और बड़िया सा क्वेश्चन पूछा गया आपसे माननीय में प्रत्या बताना है 98 में जल्दी से बताईए और 98 नंबर का क्कॉस्चन है इसर अनिये हैं अनिये यानि c नंबर आपके सहिए अनिये प्रत्या है शी नंबर बहुत बढ़िया मुकेश जी सूधन आगतम में कौन सी संदी है सूधन आगतम बताना है सेल्फ इस्टेडी किलासेस का एप डाउनलूट कर लें सबी लोग बताईए फटा पट से बताना है और लाइक सियर जरू करिये सूधन आगतम में कौन सी संदी है गुन संदी, आयादी, ब्रदी या फिर यान संदी 99 नंबर का क्वेस्चन है सूधन आगतम में कौन सी संदी है और तो उत्तर कहां जारी? जनतजनारदन रचना जैन जी बताईए सिखा चत्रवेदी प्रीती जी शुख्ष बताईए रिया जी इंद्रजीत जी यान संदी हो जाएगा D नमबर आपका सही हो जाएगा ठीक है सुधन आगतम क्या निकि आपका 99 नमबर क्या हो जाएगा यान संदी ठीक है नेक्स है कबीर जी बताइए कुबेर जी आगे हैं कुबेर जी बहुत बढ़ी है सदेव में संदी विच्छेद होगा सदेव का संदी विच्छेद बताना है बताइए बिनोद जी बलजीत जी बताइए जगदीश कुमार यादव जी रासित कुरेसी जी और प्रीत जी पंच नादर्न हंदोस्तान हिंदी साहित्か इतिहास से जो गरंथ के जो यह के अनम क्या, सीधा-सीदा बताना है कि ताम उड़ार्न डिट्रेच्रान नादर्न हंदोस्तान तकी लि इतिहास्थक है घंदी से बताइए, प्रषनिक्रमां के ए ख है, और बहुत वढ़ को तरीके से बिलियम वर्सवर्थ है या फिर नात परंपरा यहाँ पर एक नंबर का क्वेस्चन है बहुत ही बड़ीया क्वेस्चन है बताएं लगबब सभी को पता है अगर इसका रचना काल भी आपको बता है तो वो भी बताना है है ना तो बताया है सभी लोगों ने ए नंबर जार्ज बिर्ती का संचित पृती विम्ब है, इस पंक्ति के सही जो लेखाक है वो कौन है? इक पंक्ति के जो लेखाक है वो बताना है? या यह कथन किसका है? प्रशन किर्मान के दो नमबर में. दो का आपको चैन करना है? से Eoncesvक तक और आपका उत्तर चला जा रहा है कि सर साहित जंता की चित्वृति का संचित को से है यह ना प्रती बिंबे है यह कहा है सुकले जी ने यानि कि आपका जो सी नंबर है सी नंबर वो बिल्कु सही है दीपी का जी वेरी गॉड है ना wheelchair society आप दोस्तों वंगाल बिल्कु सही है कोल ग्यान निरनाई की रचनाकार कौन है एक अच्छा सा question है कोल ग्यान नरनाई आप से पूछा गया बहुत ही बड़िया question पूछा गया सबी लोग बताएंगे उरे एक बार सेर भी कर देना अपने मित्रों को दोस्तों like भी कर देना कौल कौल के खाते हैं कौन कौन खाते हैं कौल कोल के बताएए गोरकनात जालंधरनात मच्छेंद्रनात या फिर गोपी चंद्र तीन नमबर के question में चैन करना है सेर भी कर देना है निकीता जी बताएए के सोरी लाल सिंग जी प्रश्निक रमांग तीन नमबर और तीन नमबर में आपका उत्तर चला गया कि सर मच्छेंद्रनात अब एक चीज याद रख लेना है है ना जो यूपी के अक्जामों का पेटर्न है अगर यहाँ पर यह पूछा जाता कि नात संप्रदाय की प्रवर्टक कौन है है ना और नात संप्रदाय की प्रवर्टकों में गोरक नात option में भी होता और मतेंद नात आप्सन में भी होता तो मतेंद नात सही हो जाता है ना और अगर मतेंद नात आप्सन में नहीं होता तो गोरक नात सही हो जाता ठीक है यह अपन को याद रखे ना है ठीक है अभी एक question पूछा गया था सुद्धा दोईतबाद के प्रवर्तक कुण है अगर ऑप्सन में दोनों था बललबाचार वीता और विश्नूश्वामी था तो इसके विश्नूश्वामी को माना गया था है ना ऐसा ही दोस्तों पहले भी हो चुका है कही पूछा गया कि बताएं नात संपरदाय की प्रवर्तक कोन है तो नात संपरदाय की प्रवर्तकों में दोनों अप्सन दिखाई दिये गोरकनात और मचेंदरनात तो मचेंद्रनात माना गया और अगर मचेंद्रनात नहीं रहे वो अप्षन में तो गोरखनात माना गया ठीक है तो इस चीज को आपको पकड़ना है हिंदी भासा में रचना करने पर किस सूपी कभी को किस सूपी कभी को मुसलमानों का उपालंब सुनने को मिला उपालंब सुनने को मिला ये भी आपको बताना है प्रश्ण किरमांग चार नंबर में बताना है अंजु यादव जी समझो मैं क्या बोल ला हूँ गोरक नात हैं प्रवर्टक बो तो पता है लेकिन उससे पहले मचेंदर नात भी थे ये चीज भी आपको सुईकार करनी पढ़नेगी और आयोग ने भी यही माना है वो चीज मैं बता रहा हूँ आपको यहाँ पर क्वेश्चन पूचा है हिंदी भासाव रचना करने पर किस सूपी कभी को मुसल्मानों का उपालंब सुनने को मिला चार नंबर का क्वेश्चन है शबी लोग बताएं जायसी उश्मान उश्मान शेक नभी या पर नूर मुहम्मद अच्छा क्वेश्चन है नंबर बिल्कु सही है ठीक है सूर्दास जी को जीवा नुत्सव का कभी किस ने कहा अच्छा क्वेश्चन है सभी लोग लाइक जरू करें अपने मित्रों को सेर भी कर दिया करें पटा पड़ से यहाँ पर क्वेश्चन पूछ नहीं आगया आपसे क्या क्वेश्चन पू पूचा गया राइक कर दो जल्दी से 5 नंबर के क्वेश्चन में और आपको पता है कि अचा रामचंद्र शुक्लिन रामचंद्र शुकलिन शूर्दास जी को जीवा नॐत्सव का कभी का है तो आपका जो एक नंबर है यह नंबर है वो बिलक्स है यह नंबर राइट असर बालकर्ष्ण शर्मा नबीन का सर्वे प्रतम प्रकासित काब जो ग्रंथ है वो ग्रंथ कौनसा है काब संग्रह कौनसा है चैन अमबर का कौस्चन है काब संग्रह पूचा गया यहाँ पर तो बालकर्ष्ण सर्मा नबीन का सर्वे प्रतम प्रकासित काब संग्रह कौनसा माना जाता है बताइए बिंदू लता जी हरप्रीत जी चैन करना है जन्दी से चैन अंबर के question में आपको बताना है और एक बार share भी कर देना है चैन अंबर में right answer चला जारा कि सर कुम कुम में सही लगा दो दी नंबर में आप सही लगा दो कुमकुम आपका राइट आंसर हो जाता है कुमकुम आपका सही आंसर है डी नंबर बिलकुँ सही है बहुत बढ़िया फड़ी सुननात रेडूंके के सुपन्यास में पूर्वी पाकिस्तान पूर्वी पाकिस्तान से विस्थापित होकर विहार के पूर्णिया विहार के पू बिंदर कौर जी राजकुमारी जी जिन भी सात्यों को एड़ीसल लेना हिंदी साहित के संपूर्ण कोर्स में मात्र पंदराशों में आप एड़ीसल ले सकते हैं जिन भी सात्यों को दोस्तों हिंदी साहित के हिंदी साहित के क्या मंगवाना है नोट से मंगवाना है वो से फणी सुनात रहनु के किसो पन्यास में पूर्भी पाकिस्तान से विस्थापित होकर विहार के विहार के पूर्णिया पूर्णिया जिले में आये हिंदू सरनार्थियों की दारुण कता का चित्रन किया गया है दारुन कता सरनार्थियों की सरनार्थियों का पूचा गया भईया तो बताईए कौन सा उपन्या से साथ नंबर सभी लोगों ने लाइन से लगा दिया जोती बासुदियों ने निस्ता त्रिवेदी जी ने लगाया वी, मुकनत जी ने वी लगाया, रती पाल जी ने क्या लगाया, वी और रीमा यादव जी ने वी लगाया और जिन्हों ने ये लगाया उनका गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पर जुलूस है, वी नंबर आपका सही है, सरनार्थियों का पूचा गया, सरनार्थियों की दारण कथा का चित्रण किसमें किया गया तो जुलूस में किया गया भी नमबर आपका बिल्कु सही आंसर हो जाएगा देखो लाइन से ये नमबर लगा रहा है तिशब लोग बहुत बड़ी या अंगला देखो मुझे चांद चाहिए इसकी नाई का कौन है बोले सर चांद के पार ही चलो तो यहां पर आठ नमबर का कौस्चन बहुती बड़ीया कौस्चन है मुझे चांद चाहिए इसकी नाई का कौन है तो जद्दी बताइए नीतु जी आरूसी जी आठ नमबर के कौस्चन में सेयर करते रहे अपने सातियों को, मित्यों को, ठीक है, मुझे चांद चाहिए, ये सुरेंद्र बर्मा जी की यह जो दोस्तों रचना है, इसकी जो नाईका है, वो नाईका कौन सी है, आट नंबर में, बोले सर अगर मुझे चांद चाहिए या चांद के पार जाएंगे तो बरसा होने लगेगी तो क्या करेंगे मैंने का बरसा होने लगेगी तो छत्ता लेकर चलेंगे है ना मुझे चांद चाहिए ठीक है डी नंबर बहुत बड़ा इला चंदर जोसी के उपन्यास जहाज का पंची जहाज के पंची को किस स्रेणी में रखा जा सकता है किस स्रेणी में रखा जा सकता है बता January के शामाज ये के मनू विज्जानिक आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा जहाज का पंची जहाज का पंची बताना है देखते हैं कौन कौन सही आंसर बता रहा है जहाज का पंची मनोबेग्यानिक बता दिया क्योंकि कॉमन सेंस लगा लिया यहाँ पर किसर इला चंजोसी मनोबेग्य बनो विश्रेशनबादी उपन्यास कार माने जाते हैं इसलिए मनोबेग्यानिक ह बहुत बड़िया जहाज के पंची को किस स्नाणी में रखा गया है यह रखा गया आत्म का थात्मक स्नाणी में बताओ कौन का सही हुआ यहाँ पर उत्तर आपका D नंबर हो गया आत्म का थात्मक बताओ किसका सही हुआ बताओ जल्दी से किसका सही हुआ Common Sense नौ नमबर के question में रभी सिंग जी राधना पाल जी पूजा जी बताइए हर्योम जी सही हुआ किसी का की नहीं डी नमबर आत्म कथात्मक सिननी में इसे रखा जाता जहाज का पंची ठीक है उसा प्रेमबदा की बापसी किस बिधा की रचना है उसा प्रेमबदा की जो बापसी है बापसी एक किस बिधा की रचना है उपन्यास, शंसमरण, कहानी, नाटक बताओ जंदी से लाइक कर देना जंदी से सेर भी कर देना है पटापट से बताईए दस नमबर का question है उसा प्रेमबदा की बापसी बापसी बताना है किस बिधा की रचना है अच्छा question है बापसी तो गोली सर बापसी की तो एक कहानी बन जाएगी तो कहानी में आपका उत्तर C नमबर बिल्कुस ही चला जाएगा C नमबर आपका जंता जिनार्दन बिल्कुस राइट आंसर बता रहे है आवारा मसीया किस की जीवनी है आवारा मसीया किस की जीवनी है 11 नमबर के question में बताना है और वीडियो को लाइक जरू कर दें सभी साती share भी कर दें अपने मित्रों को ठीक है और जिन भी सातियों ने अभी तक दोस्तों अभी तक क्या किया है नोर्स नहीं मंगवाए हैं वो नोर्स भी मंगवा सकते हैं बताएए प्रियया सिंग जी चबी लोग बताएंगे जिन्होंने अभी तक नोर्स नहीं मंगवाए वो नोर्स भी मंगवा सकते हैं जिन्होंने अड़िशन नहीं लिया वो अड़िशन भी ले सकते हैं दोस्तों आबारा मसिया एक किसकी जीवनी है एक अच्चा क्वेस्चन है और यहाँ पर सतर चंद लिख दिया सतर तो बुलिसर ओप्सन में थोड़ा सा गलत हो गया कि सरत चंद्र है ना सरत चंद्र के जीवन पर अधारत है और इसकी रचनाकार है कौन विश्णू प्रभाकर कौन है विश्णू प्रभाकर ठीक है तो भी नमबर आपका बिलको जंतर नार्दा राइट से या असतर रसक्रत किसकी आत्मकता है यतना तो आपको बताई है बारा नमबर का कौस्चन कितनी बार तुमेने याद करवाया टृक लगा-लगाके कितनी बार याद करवाया है अब अगर अब भी नहीं वनेगा तो क्या होगा तेरा क्या होगा रिक कालिया जंदी से बताईए फटापट से लाइक कर लेना है बुली सर कालिया की बात मतलो आज मेरी ममता कालिया बन गई थी वाल गुबिंद जी बताईए बारा नंबर दाल भात बना देते दाल चाओल दाल चाओल बना देते हैं हम तो दाल खाते खाते तरस हो गए है ऐसे अगर सूरज भी बोलने लगा कि रोज हम निकलते निकलते तरस हो गए है तरस हो गए तो तरस से तरसकरत आत्म कता किसकी सूरज की गुरेजपाल चोहान, डी नमबर, एक बूंद सहसा उचली, किस विधा की रचना है, तीरा नमबर का क्वेस्चन सबी लोग बताएंगे, बलजीत जी, बंदना जी, बताएंगे, प्रेम कोरी जी, बताएंगे, बहुत ही अच्छा क्वेस्चन है, स्रस्टी ठाकोर जी, राद नमबर में, और तेरा नमबर में, तेरा मेरा का चक्कर भहुत खतरनाक रहता है, तेरा मेरा, तो तेरा और मेरा, तो तेरा में, एक बूंद सहसा उचली, किस विधा की रचना है, उत्तर हो जाएगा, यात्रा संसमरन है, किसका यात्रा संसमरन है, ये भी आपको बताना है, लई कविता और अस्तित्वाद के लेखा कौन है इतना बड़ यासा क्वेस्चन चौदा नंबर के क्वेस्चन है देखते हैं कौन कौन सही बता पाता बता ही अनुराग जी जिनको भी एड़ वीसल लेना है अभी निव वैच चलना है अभी 15 अप्रेल से निव वैच स्टार् करके पढ़ सकते हो दोस्तो अभी भी हिंदी भासा का दोस्तो अभी चेप्टर का एक वीडियो और वाकी है ठिक है और उसके बाद देवनागरी लिप और उसके बाद आदि काल स्टार्ड होगा मतलब अभी आधिकाल नहीं हुआ अगर इंदी साहत आपको सुरुआज से पढ़ना है तो अभी भी आप मात्र पंद्राशों में अडवी सल ले सकते हो न्यू वेच में सामिल हो सकते हो और पढ़ सकते हो ठीक है तो चौदा नंबर के क्वेस्चन में आपको चैन करना बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है और आ समिक छातमक गरंथ के रचनाकार को ने यदी मैं कामाई नी लिखता बताए अंकीता जी चैन करिये जल्दी से और यदी मैं कामाई नी लिखता तो क्या कर लेते भाईया नई नई सो क्या कर लेते बताए शिका जी बंदना जी चैन करिये मनीशा जी बिनोत कुमार जी नई पतापट से, पंद्रा नंबर का क्वस्चन, और 15 नंबर की क्वस्चन, बुलीली सर सही उत्तर बताते there 1, न, तिरंगा की जद्धी से बताना है, पतापट से बताना है, तिरंगा तो बताईए राइट अंसर उत्तर क्या हो जाएगा शबी लोगों को बताना है मोहित जी खटापड से बता है मोहित जी संपर करिए बावगली कटपपा जी आगा है बावगली दम देखाओ तोड़ा सा तिरंगा सब्द में कौन सा समास है छोड़ा नंबर का पूचा गया तिरंगा बताओ दौंद है अब बैभाव है या फिर दिगू है पुलिसर ये में संख्या बाची दिगू संख्या बाची दिगू यानि की दिगू शी नंबर बहुत बढ़िया जनताय नार्दन ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगा है चोरासी बैसनों की बार फटापट से चेहन करना और एक बार बहुती बढ़िया कोस्चना चुका है आपके इस स्क्रीन पर और जल्दी से लाइक भी कर दिया करो फटापट अंगूठा भी चला दिया करो तोड़ा सा अंगूठा चलाने में बड़ी दिक्कत होती आप लोगों को हैना और अगर मैं इसके रचनाकार है गोकोलात है यानि कि आपका जो सी नंबर है बो सई हो जाएगा ठीक है 1568 इसका रचनाकार है 1568 ठीक है ये बी याद रखते हैं na है 84 वेश्णों की बारता और 252 वेश्णों की बारता बल्लबा चार के सिस्यों का वर्नन मिltा इसकी 84 वेश्णों की बारत जी शबी लोग बताएंगे जल्दी जल्दी से बताइए वल्लवाचार का बेदान्त सूत्र पर लिखा गया प्रिशिद्य गरंत कौनशा है वल्लवाचार ये वही वल्लवाचार जिनका जन्म 1478 को हुआ था है ना और इनसे 10 साल बड़े थे कौन इनके सिस कुम्भन दास जि भी हुआ था 1478 में ठीक है तो बल्लवाचार का बेदान्त सूत्र पर लिखा गया प्रिशिद्य गरंत बताना है अठारा नंबर के कौस्चन में राइट चेन करना है और बोले सर अनू परमानू अनू और परमानू अनू में क्या हो जाता बल होता बल बल होता ना तो बल य गडिया और और आंगे बताईए विश्वास मलिक जी पताएं क्या हो जाएगा सही आंसर नोट्स किन किन सातियों को मंगवाना है मंगवा सकते हैं दोस्तों नोट्स अपने घर पर मंगवा सकते हैं संसोदित नोट्स है ठीक है तिरकी नोट्स है और सरण भासा में ये जडिया यानि कि आपका ये नंबर जो है वो बिलको सही है नंदास जडिया ठीक है विडियो को लाइक कर दो शबी लोग ये नंबर आपका बिलको सही है मैं उस जनपत का कभी हूँ ताब रचना किस कभी कि ये बताना है पटापट से नंद दास को जडिया कभी कहा था पंचध्याई और रास पंचध्याई इतनी प्रसित रचना थी तो आचार रामचंद्र सुखल के मुख से निकल गया कि और कभी गड़िया और नंददास जड़िया है ना तो मैं उस जनपत का कभी हूँ जहां के कौन है जहां के कौन है भीश नंबर तेरे को बताईती मैंने भूलोगे रेका सरोज जी क्या सत्पाल विश्णोई जी मैं उस जनपत का कभी हूँ इसके रचनाकार कौन है पुलिसर जहां के त्रिलोचन है यानि की सी नंबर जहां के त्रिलोचन है मैं उस जनपत का कभी हूँ सी नंबर आपका बिलकु सही है रामधारी से दिनकर की का अब विकृती कौन्सी है दिनकर की बताना 21 नंबर में दिनकर जिनका जन्म हुआ था 1908 में 1908 में इनकी एक बहुत ही परिशित रचना उरवसी जिसको 1978 में 1972 में दोस्तों उरवाइद सो ग्यान पीट पुस्कार मिला था ठीक है ये वही रामदारी से दिनकर है ठीक है इनको याद रख देना अब इनको बताना काभिकृती कौन सी है तो अपन मैंने आपको कई बार बताया कि अगर कुरू छेतर में जाना ही है तो दिन में जाना नहीं तो पिटके आ जाओ ठीक है कुरू छेतर में जाना तो दिन मे जाएंगे दिन में जाएंगे तो दिन कर जी कि आप विक्रती ठीक है बहुत बढ़िया अंगला देखो अंधेरे में कविता किस ने लिखी है पटाक से 22 नंबर का क्वेस्चन है अंधेरे में कविता बताना है मुक्ती बोद की है या फिर नागर जो त्रिलोचन या फिर धू मिलकी है बुरिसर अंधेरे में बात मत करो ओजेले में तो मुक्ती हो जाती है फिर तो अंधेरे में तो और जल्दी बुक्ती पुष्पा कुसबाहा जी देखो पुसपा जी भी आ गई है बहुत बढ़िया बंदना जी नीलम जी हर्मिंदर जी शबी लोग बताएंगे यह पर अंधेरे में कभीता किसने लिखी है अंधेरे में कभीता बताना है संजय चोधरी जी बुरिसर अंधेरे में तो मुक्ती ही हो जाएगी यानि कि अगर आपको तीन चार दिन एक अंधेरे बाली कमरे में बंद कर दिया जाए तो आपकी क्या हो जाएगी बुरिसर मुक्त मत पूजो फिर बोले सर मैंने कहा बुद्धी के देवता गजानन को पूजो गजानन माधव मुक्ति गजानन है ना तो 1917 में जिनका जन्म हुआ था मुक्ति वोध का कनू प्रिया के लेका क्वान है तेईस नंबर का क्वेश्चन कनू प्रिया बताना है नंदुलारे बाचप बोले सर रौम रौम खुस हो गया कनू प्रिया आपने पूछ लिया कानो को प्रिये कानो को प्रिये लगता है क्या सभी को लगता है कानो को प्रिये की नहीं लगता है ना कुछ लोग तो होंगे बोले सर धर्म जो है धर्म ये कानो को प्रिये लगता है कनू प्रिया है धर् धर्म कानों को प्रिये लगता है, तो धर्म वीर भारती, डी नमबर आपका जाते हो ना, भागवत सुनने जाते हो, गीता सुनने जाते हो, ठीक है, तो ये धर्म वीर भारती हो जाएं, यात्मत्या के बुरुद्य कभिता संकलनिक आओ, कौन से कभी हैं, मैंने कई बार आपको बताया, कि आत्मत्या के बुरुद्य कोई आपकी सहाय करेगा, क्या, ज़दी से बताओ, मुली सर, आत्मत्या के बुरुद्य सहाय करेंगे, कौन, रगुबीर, रगुबीर सहाय करेंगे, सी नमबर, बहुती बढ़िया अंसर हो जाएगा सी नमबर हरियोम जी बहरी गुर्ड अन्तिम यादव जी अन्तिमा जी जी हाँ हुजूर मैं गीत बैंचता हूँ इतनी बढ़िया सी पंग्ती पूची गई आपसे रानी तेबारी जी चैन करिए यहाँ पर बहुती कुरेशी जी फटापट से लाइक कर देना सेयर भी कर दो अपने मित्रों तक सेयर कर दिया करो थोड़ा सा सभी सातियों तक किलास पहुचे ऐसी दोस्तों हमारी बहुती बढ़िया आसा रहती है कि सभी सातियों इस किलास का फायदा ले है ना जिन भी सात्यों को एड़ी सल लेना वो एड़ी सल लेकर के बारा महीने नरंतर अध्यान कर सकते हैं अड़ी सल लेने से क्या फायदा होता है मैं बता रहा हूँ कम से कम फीस क्यों रखी ये भी मैं आपको बता रहा हूँ ठीक है दोस्तों मैं जब पढ़ता था तब मैं फीस की बज़य से मैं भी नहीं पढ़ पाया काई की बज़य से फीस की बज़य से है ना मैं जादा नहीं पढ़ पाया पाच भी छट भी फैल हूँ आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ थोड़ा बहुत ठीक है बाकी चिंता नह ये पंगतियां किसकी हैं, तो ये भवानी प्रसाद मिस्रि की हैं, C नंबर आपका बिल्कु सही है, C नंबर सही है, संबूक बद के रचनाकार कौन है? 26 नंबर का question है, शबी लोगों को बताना है, उत्तर बताना है संबूक बद के, शंबूक बद इतनी अच्छी रचना पू प्रवाइदा तो यह है नरंतरता हो जाती है कभी कभी कुछ student बोलते है सर जो लिखा है बोई तो बाच रहे हो अलग से क्या पढ़ रहा है मैंने का हाँ बोई तो बाच रहा हूँ आप भी बाच सकते हो लेकिन जब आपकी जिम्बेदारी होती है कि आप बाचो आप नरंतर नहीं बाच पाते जैसे मैं आपको बाच बाच के रोज यहां पर बाचता हूँ या आप अपने उपर अगर छोड़ दो तो आप रोज नहीं बाच पाऊगे इसलिए मैं कहता हूँ आपको बाच बाच के आपको सुनाओंगा आपकी नरंतरता बनी रहेगी ठीक है संबोग या question है और 26 में शंबूक बदा आपसे पूचा गया है तो आप जगदीश गुप्त लगा दो रिसम